श्रीमत भागवत महापुरान भाग एक श्रीमत भागवत कथा में कुल बारा इसकंद हैं जिन्हें पांच भागों में विभाजित करके सुनाया जाएगा श्रीमत भागवत कथा के इस प्रतम भाग में आप मंगला चरण भागवत कथा महात में इसके पश्रात भागवत कथा का प्रतम सकंद दुईतिय सकंद एवं तृतिय सकंद का श्रवन करेंगे इसके आगे के सकंधो का श्रमण आप भाग दो, तीन, चार एवं भाग पाँच में करेंगे आम नम भगवते वासुदेवाः आम भगवते वासुदेवाः आम भगवते वासुदेवाः आप सुन रहे हैं हिंदू रिचुवल्स हिंदू रिदिरिवाः द्वारा पसारित श्रीमद भागवत महापुराण नारायनम नमस कृत्यम नरम चैव नरोतमम देविम सरस्वतिम व्यासम ततो जयमूदी रहेत श्रीमद भागवत कथा आरंब होने से पूर्व सरप्रथम मंगलाचरन करेंगे तता इसके उपरांद श्रीमद भागवत सप्ता के वीधी जानेंगे तत पश्चात श्रीमद भागवत महात्म का श्रवन करेंगे हिंदू रिचुवल्स हिंदू रितिरिवाज सरातन धर्म के प्रसार के लिए अधक प्रयत्न कर रहा है इस यात्रा में अब हमें आप सभी के सहयोग की और अधिकावशकता है ताकि हम अपने वेदों, पुराणों, उपनीशदों और शास्तरों आदी का ओडियो भूग के रूप में पुनर संकलन कर भावी पिडियों के लिए इन्हें संदक्षित कर सके तो आए इस ब्रिहत कारे को सकार करने हितू हम सभी साथ मिलकर इस जिम्मेदारी का वहन करते हैं इस शुब कारे हितू आपसे नियूनतम अंशदान प्रतिव्यत्ती की अपिक्षा है आप अपने समर्थ अनुसार कोई भी राशी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए पेमेंट आइडी के द्वारा हम तक पहुचा सकते हैं तो चलिए कथा शरौन करने से पूर्व सरप्रथम सभी देवों से अनुने विनाए करते हुए मंगलाचरन करते हैं मैं सरप्रथम रिध्धी सिध्धी दायक श्री गणेश जी की बंदना करते हुए उनके श्री चरणों में नमन करता हूँ श्री गणेश जी इस अकिंचन व्यत्ती की संपून मनोकामनाओं को पून करने वाले हैं मैं उनसे प्रार्थना करता हूँ कि वे मुझे शक्ती और वानी प्रदान करें ताकि मैं इस महान गरंत का सार तत्व भक्त जन के समुख प्रस्तूत करने में सफल हो सको साथ ही मैं उस निराकार प्रब्रम्भकों नमन करता हूँ जिसके इक्षा से यह जगत निर्मित हुआ है और जो इस ब्रह्मान के जनक पालन करता और संघारक हैं समस्त जड़ चेतन जीवों में उन्ही का त्यजो में आंश नहीं थै स्रिष्टी के पूर्व आदे और अंत भी वे ही हैं वे ही महाकृष्ण हैं जिनकी सावनी मनोहर सुरत मनुष रुप में इस धर्ती पर अवतार लेती है और जो धर्म के रक्षक तथा दुष्टों के संहारक हैं मैं उन्ह श्री कृष्ण जी की रूप माधुरी पर अपना समस्त अस्तित्व नियोचावर करता हूँ और समरपढभाव से उन्ही की परम ज्योती में लीन होने की आचना करता हूँ मैं उनसे प्रार्थना करता हूँ कि जिस प्रकार उन्होंने अधर्मियों का विनाश करके अपने भक्तों को इस संसार की मोह माया से भरे इस भाव सागर से पार उतारा है उसी प्रकार वे मुझे भी पार उतारेंगे मैं विश्णु जी के चरणों में दंडवत करता हूँ जो सभस्त जीवों के पालन करता है मैं श्री महादेव शिव शंकर के चरणों में नमन करता हूँ जो उचित समय आने पर सभी जीवों का संहार करते हैं और उन्हें नए जीवन की और अग्रसित होने की प्रेणा देते हैं। मैं उन ब्रह्मा जी के श्री चरणों में नमन करता हूं जो इस स्रिष्टी के जनक हैं और जिनकी क्रिपा से सूर असूर सिध्धी फल प्राप्त करते हैं। जिनकी क्रिपा से अग्यानी व्यक्ती भी ज्यान का श्रीफल चकने का पूर्णी प्राप्त करते हैं। मैं ज्यान की देवी महाशक्ती सरसोती देवी और प्रिथवी माता को इस अपने शीष पर धारन करने वाले शेष नाग वो ब्रह्म रिशी नारत जी के चरणों में शीष नवाता हूं जो हर पल और घड़ी भगवान मुरली धर का गुरुगान करते हैं। मैं श्री वसुदेव, देव की और यशोधा के चरणों की धूल अपने मस्तक पर धारन करता हूं। जिनके गोद में भगवान नारायन, मनुष रूप में अवतार लेकर खेलें और कल्स जैसे दुष्ट राजा का संहार किया। मैं श्री वेद व्यास वश्री शुकदेव के श्री चरणों में बैठ कर उनके आश्रिवात का आकांची हूं। जिन होने अपनी अमरित मही बाड़ी से श्री मदभागवत कथा का भगतों को श्रवन कराया। मैं द्यवराज इंद्र, सनकादिक रिश्यवर, श्री बलराम जी, श्री उद्धो जी, श्री अक्रूर जी, राधिका जी, रोहिनी जी, वह मधुरा व्रिंद्धावन की उन गोपियों और ग्वाल बाल के चरणों में गिर कर उनकी धूल को अपने सीर परधारन करता हूं, जिनके मध्य रहकर श्री कृष्ण ने अपनी बाल लिलाओं से सभी को मुग्ध किया और पर्मानंद की अनुभूती कराई। ब्रजभूमी के कीट पतंग, पशु पक्षी, पेड़ पोधे, लता कुंज, गवाल बाल, वीथियां, यमुना के पुलीन, कदंब के व्रिक्ष, गोप गोपियां, गोवर्धन परवत, जल कुंड, जल चर, शितल मन्ध सुगंधित पवन, विवीध रीतुएं, सभी मेरे हिर्दय में हर पल वास करें, यह प्रार्थना मैं श्री गोपाल से करता हूं, कि वे बार बार, ब्रजभूमी के धूल में, लोटने का उसर मुझे प्रदान करें, वे ब्रजभूमी के उन साधू संतों, और भक्तों के श्री चरुणों में स्षिष नवाता हूं, जो प्रत एक बार पुनह मैं समस्त देवी देवताओं और मा सरस्वती को नमन करता हूं और उनसे वरदान मांगता हूं कि वे इस अकिंचन अज्यानी को ज्यान दें शक्ति दें और अपनी कृपा हर पल बनाए रखें ताकि मैं श्री वेद्व्यास वश्री शुक देवजी की उस कथा आमरित वारी का सार तत्व भक्तों के सामने प्रकट कर सको जिसमें भगवान श्री कृष्ण का संपून जीवन चरित्र समाया हुआ है जिस परब्रम्ह का गुरगान करते हुए नारद शारद रिशिमुनी और देवगन एक पल के लिए भी नहीं ठकते उस परमपिता का कैसे संपह होगा जब तक उन भगवान श्री कृष्ण की क्रिपा मुझ पर नहों अतह एक बार पुनह मैं उनसे शक्ति का वरदान मांगता हूं कि वे मुझे मार्ग दिखाएं और स्वयम ही वाडी में ग्राजमान हूं श्रीमर्द भागवत कथा आरंभ करने से पूर्व श्रीमर्द भागवत सप्ताह की विधी जानते हैं श्रीमर्द भागवत सप्ताह को एक महान यग्य के रूप में विभिन गरंथों में मानेता प्राप्त है इसके लिए जिन बातों की जनकारी यग्य करता को होनी चाहिए उसी का संग्षेप में व्याख्यान आगे किया जा रहा है यद्पी भगवान की वनना और पूजा के लिए भाव ही महत्यपून हुआ करते हैं लेकिन यदि किसी विशेश कामना से सप्ताह का आयोजन किया जा रहा हो तो आगी बताए गए विधी विधान पुर्वक कथा वाचनादी करम करना ही लावकारी होता है महूर्त विजार नक्षत्रों में हस्त, चित्रा, स्वाती, विशाखा, अनुराधा, पुनरवसु, पुष्य, रेवती, आश्वनी, मलिक्षीरा, श्रवण, धनिष्ठा तथा पुर्वा भादेप्रदा उद्तम है द्वितिया, त्रितिया, पंचमी, शर्ष्ठी, दश्मी, एकादशी तथा द्वादशी तितियों को इस कारे के लिए श्रिष्ठ बतलाया गया है सोम, बुध, गुरु एवम शुक्र, ये वार सप्ताह आरंभ के लिए सर्वुत्तम है तिति, वार और नक्षत्र का विचार करने के साथ ही यह भी देख लेना चाहिए कि शुक्र या गुरु, अस्त, बाल, अथ्वा व्रिध तो नहीं है कथा आरंभ का महुर्त भदरादी दोशों से रहित होना चाहिए आशाण, श्रामण, भादरपद, आशुन, कार्तिक और मार्गशिर्ष ये मास कथा आरंभ करने के लिए श्रिष्ठ बतलाये गये है कुछ बिद्वानों के अनुसार चैत्र और पौश को छोड़कर इस पवित्रे यग्य के लिए सभी मास उत्तम है नदी का तट, उपवन, देव मंदिर, अथवा अपना निवास सिस्थान ये सभी कथा के लिए उपयोगी अस्थल है यदि भूमी कच्ची हो तो उसे गोबर और पीली मीटी से लीपे यदि आंगन पक्का हो तो उसे अच्छी तरह धोले उस पर पवित्र एवं सुंदर आसन बिछाएं नीला रंग तमोगुन का परतिक है इसलिए इस रंग के वस्तर का उपयोग ना किया जाए इस बात का विशेश ध्यान रखे यजमान के हाथ से सोला हाथ लंबा और उतना ही चोड़ा कथा मंडप होना चाहिए उसे केले के खंपों से सजाएं हरे बास के खंबे लगाएं तथा नूतन पल्लवों की बंधनवारों, पुष्प्रमालाओं और ध्वजा पताकाओं से मंडप को भली भाती सुसजित करें उस पर उपर से सुंदर चंदुवा ताने उस मंडप के दक्षिन पश्चिम भाग में कथा वाचक और मुख्य शोता के बैठने का इस्थान होना चाहिए शेश भाग में देवताओं और कलश आधी का स्थापना करें कथा वाचक के बैठने के लिए उची चौकी रखें उस पर शुद्ध आसन बिछाएं श्रिमद भागवत को इस्थापित करने के लिए एक स्वन मंडित छोटी से चौकी या आधार पीट पनमाकर उस पर पवित्र वस्त्र बिछाएं इस चौकी पर तीन तोला सोना मढ़ा होना चाहिए अपनी शक्ती के नुसार ही यह स्वन सिहासन बनाएं परन्तु शक्ती होते हुए लोगवश संकोच ना करें इससे शद्धा के अभाव का संकेत मिलता है श्रिमद भागवत के पुस्तक को रिशिमी वस्त्र लपेट कर छत्र चौमर के साथ डोली में अथवा अपने मस्तक पर रखकर कथा मंडब में लाना और इस्थापित करना चाहिए कथा मंडब के दिवालों पर भगवान और उनकी लिलाओं का इसमरन कराने वाले चित्र लगाए वक्ता का मुह यदि उत्तर की ओर हो तो मुख्र शोता का मुख्व पूर्व की ओर होना चाहिए वक्ता को चाहिए कि वुद लेने से एक दिन पूर्व ही वह शोर क्रिया कराले सप्ताह प्रारंब होने के एक दिन पुर्व ही देव इस्थापन कर पूजन आदी कर लेना श्रेष्ट रहता है प्रतिजिन सुर्योदा से पुर्व ही इसनान आदी करके अपना नित्य कर्म संध्यावंदन आदी का नियम पूरा कर ले कथा में विग्ण ना आये इसके लिए नित्य प्रती श्री गणेश पुजन करना हितकर होता है सप्ताह के प्रथम दिन यजमान इसनान आधी से शुद्ध हो नित्य करम करके अभिवदैक श्राध करे अभिवदैक श्राध और पहले भी किया जा सकता है यग्य में 21 दिन पहले भी आभिवदैक श्राध करने का भिधान है उसके बाद गणेश ब्रह्मा आदी देवताओं सहीत नवग्रह शोणस मात्रिका सब्त चिरंजीवी अश्वतामा बली व्यास हनुमान विभिषण कृपाचार और परशुराम जी एवं कलश के इस्थापना तथा पूजा करें एक चोकी पर सर्वतो भद्र मंडल बनाकर उसके मद्य भाग में तामर कलश इस्थापित करें कलश के उपर भगवान लक्षमी नरायन के स्वन्य मई प्रतिमा इस्थापित करें कलश के ही बगल में भगवान शालग्राम को सिहासन पर इस्थापित करें सर्वतो भद्र मंडल में इस्थीत समस्त देवताओं का पूजन करने के पश्षात भगवान नर, नरायन, गुरू, वायू, सरसोती, शेश, सनक आधिकुमार, सांख्यायन, पराशर, बिहस्पती, मैत्रे तथा उद्धों का भी आवाहन, इस्थापन एवं पूजन करना चाह फिर त्रैया रूणी आदी छह पूराणिकों का भी इस्थापन पूजन करके, एक अलग पीठ पर उसे सुन्दर वस्त्र से आवरित करके, श्री नारत जी की स्थापना एवं अर्चना करनी चाहिए तदरंतर, आधार पीठ, पुस्तक एवं वक्ता आचारे का भी यथा प्राप्त उपचारों से पुजन करना चाहिए कथा निर्विग्न पूर्ण हो, इसके लिए गणेश मंत्र, द्वादशाक्षर मंत्र तथा गायतरी मंत्र का जप और विश्णू सहस्त्र नाम एवं श्रीमत भगवत कीता का पाठ करने के लिए अपनी शक्ती के अनुसार साथ, पाँच या तीन ब्राहमणों का वरण करें श्रीमत भगवत का मूल पाठ अलग ब्राहमण द्वारा कराएं द्योताओं की स्थापना और पुजा के पहले स्वस्ती वाचन पुर्वक हाथ में पवित्री, अक्षत, फूल, जल और द्रव्य लेकर महा संकल्प करते हुए देव पुजन करने के बाद कथा प्रारंभ होनी चाहिए सुर्योदय से आरंभ करके प्रतितिन साढ़े तीन प्रहर तक कथा का वाचन करें मध्यान में दो घड़ी के लिए प्रातहकाल से मध्यान तक मूल का पाठ होना चाहिए और मध्यान से संध्या तक उसे उसका संग्षित भावार्थ अपनी भाशा में कहना चाहिए मध्यान में विश्राम के समय तथा रात्री के समय भगवान के नाम से किर्टन की विवस्था होनी चाहिए ताकि वातावरन भक्ती भाव की तरंगों से स्पंदित होता रहे भागवत रहश्यों के श्रवन और तत्व चिंतन के लिए मन बुद्धी का सत्व गुन संपन होना अत्यावश्यक है बिल्कुल उसी तरह जैसे विजांकूरण के लिए उपजावू और तयार भूमी आवश्यक होती है श्रताओं के बैठने का इस्थान वक्ता के सामने श्रताओं के बैठने के लिए आगे पीछे साथ पंक्तिया बना लेनी चाहिए पहरी पंक्ति का नाम सत्यलोक है इसमें साधु सन्यासी, विरक्त, वैश्नवादी को बैठना चाहिए दूसरी पंक्ति तपो लोक कहलाती है इसमें वानप्रस्त श्रताओं को बैठना चाहिए तीसरी पंक्ति को जन लोक नाम दिया गया है इसमें ब्रह्मचारी शोता बैठा जाने चाहिए चौथी पंक्ती महर लोग कही गई है यह ब्रामन शोताओं का इस्थान है पाँचवी पंक्ती को स्वर लोग कहते है इसमें शत्रिय शोताओं को बैठाना चाहिए चठी पंक्ती का नाम भुवर लोग है जो वैश्य शोताओं का स्थान है सात्वी पंक्ती भू लोक मानी गई है उसमें शुद्र जातिये शोताओं को बैठाना चाहिए इस्त्रियां वक्ता के वाम भाग की भमी पर बैठकर कथा सुने यह इस्थान नियम उन लोगों के लिए है जो प्रति दिन नियम पुरवग कथा सुनते है जो शोता कथा प्राराम्द होने पर कुछ समय के लिए अनियमित रूप से आते हैं उनके लिए वक्ता के दक्षिन भाग में इस्थान रहना चाहिए शोता के बैठेने का इस्थान हमेशा वक्ता से नीचे होना चाहिए उपर कभी भी नहीं शोताओं के नियम शोता प्रति दिन एक बार हविश्यान भुजन करें हलका भुजन करने से आलस्य प्रमात का प्रभाव तन मन पर नहीं होता इसलिए गरिष्ठ भुजन से यथा संभव बचें यदि शक्ती हो तो साथ दिन तक उपवास करके कथा सुने अने था दूद पीकर सुख पुर्वग कथा सुने इससे भी काम न चले तो फलाहार या एक समय अन्न भुजन करें कथा श्रवण के बाद भुजन करना ज़्यादा उप्युकत रहता है डाल, शहद, तेल, गरिष्ठ अन, भावदुशित अन तथा बासी अन का परित्याग करें पतित, दुर्जन आदी का संग तो दूर उनसे वार्तलाप भी न करें ब्रह्मचर्य पालन, भूमी शयन सब की लिए अनिवारे हैं एक आगरचित होकर कथा सुननी चाहिए दितने दिन कथा सुने, धन, इस्त्री, पुत्र, घर एवं, लोकी किलाब की समस्त चिन्ताएं प्याग दें काम, क्रोध, मद, मान, इर्श्या, लोग, दंभ, मोह, तथा द्वेश से दूर रहे वेद, वैश्नो, ब्राहमण, गुरू, गौ, वरती, इस्त्री, राजा, तथा महापुर्शों की कभी भूल कर भी निंदाना करें रजस्वला, चांडाल, मलेच, पतीत, वरतहीन, ब्राहमण, द्रोही, तथा वेद वहिस्कृत मनुष्यों से वरतलापन न करें मन में सत्य, शौच, दया, मौन, सरल्टा, वीनय, तथा, उदार्था को इस्थान दे कुछ विशेश बातें प्रतियक इसकंध की समाप्ती होने पर चंदन, पुष्प, नवेद आदि से पुस्तक की पूजा करके आरती उतारने चाहिए शुकदेव जी के आगमन तथा शुक्रिष्णी के प्राकट का प्रसंग आने पर भी आरती करें बारहवे इसकंध की समाप्ती होने पर पुस्तक और वक्ता का भक्ती पुरवक पूजन करें वक्ता ग्रिहस्त हो तो उन्हें अपनी शक्ती के अनुसार उदारता पुरवक वस्तरावोशन तथा नकद रुपए भेट दें बिर्दंग आदी वजाकर जोर जोर से किर्टन करें जैजेकार नमसकार और शंखनाद करें ब्रामणू और याचकों को अन एवं धन दें वक्ता के हाथों से शुर्ताओं को प्रसाद एवं तूलसी दल मिलने चाहिए प्रति दिन कथा के प्रारंभ और अन्त में श्रिमद भागवत महापुराण की आरती अवश्य करें कथा का विश्राम प्रति दिन नियत अस्थल पर ही करना चाहिए जैसे की प्रथम दिन मनु करदम समवाद तक दुसरे दिन भरत चरित्र तक तीसरे दिन सात्मे सकंध की समाप्ती तक चोथे दिन श्री कृष्ण की प्रकाठ तक पाचवे दिन रुकमिनी विवाह तक और छठे दिन हंसो पाख्यान तक की कथा बाच कर सात्मे दिन अवशिष्ट भाग को पूर्ण कर देना चाहिए इसकंध के आदी और अंतिम शलोक को कई बार उच्च स्वर से पढ़ना चाहिए कथा समाप्ती के दुसरे दिन वहां स्थापित देवताओं का पूजन करके हवन की वेदी पर पंच भू संसकार अगनी स्थापन एवं कुष्च कंडिका करें फिर वीधी पुरबक व्रत पराहमनों द्वारा हवन तरपन एवं मार्जन कराकर श्रीमत भागवत की शोभा यात्रा निकालें और ब्राहमन भोजन कराएं मधु मिश्क खीर तथा तील आदी से भागवत के दशम इसकंध के प्रती शलोक से या गायतरी मंत्र से आहूती देनी चाहिए खीर के अमहाओं में तील, चावल, जौब, मेवा, शुद्ध घी और चीनी को मिलाकर हवनिय पदार्थ त्यार कर लेना चाहिए इसमें सुगंधित पदार्थ, कपूर, काचरी, नागर मोथा, छड़ चड़ीला, अगर तगर, चंदन चुन आदी भी मिलाने चाहिए हवन के अंत में दिकपाल आदी के लिए बली, शेत्रपाल पुजन, शाया पात्रदान, हवन का दशांश तरपन एवं तरपन का दशांश मार्जन करना चाहिए फिर आरती के पशात किसी नदी, सरोवर या कूप आदी जाकर अवभृत इसनान भी करना चाहिए इसके लिए समूह के साथ शोभः यात्रा निकाल कर, गाजे बाजे के साथ किर्टन करते हुए जाना चाहिए यजमान श्रिमत भागवत गरंथ को अपने मस्तक पर रख कर उसकी शोभः यात्रा निकाले, जिसमें वक्ता तथा शोता सम्मिलित हों हरी किर्टन होता चले भागवत गरंद पर चवंट उलाते रहें घड़ियाल घंटा जांज शंख आदी बाजे बचते रहें जो पून हवन करने में असमर्थ हों वह यथा शक्ति हवनी पदार्थ दान करें अंत में कम से कम बारह ब्रामनों को मधुयुक्त खीर का भजन कराना चाहिए वरत की पूर्थी के लिए सुवन सिहासन पर विराजित सुन्दर अक्षरों में लिखित श्रिमत भागवत की पूजा करके उसे दक्षिना सहित कथावाचक आचारे को दान कर देना चाहिए अंत में सब प्रकार की तुर्टियों की पूर्थी के लिए विश्णू सहस्त्र नाम का पाठ कथावाचक आचारे द्वारा सुन्दना चाहिए विरक्त श्रोताओं को श्रिमत भागवत गीता का शौन करना चाहिए सामगरी के सूचे पूजन सामगरी गंगाजल, रोली, मौली, चंदन, शुद्ध केसर, कपूर, पुष्प, कुष्प माला, तुलसी दल, बिल्व पत्र, दुर्वा दल, धूप, शुद्ध अगर्वत्ती, पंचामरित, दूद, दही, मधु, चीनी, दीप, शुद्ध गोगरित और रुई, पचास पान के पत्ते, पचीस सुपारी, पचीस यग्युपवित, इलायची, लौंग, पेडा, मेवा, गूड, चावल, गेहूं, गेहूं बोने के लिए मिट्टी के दो कुंडे, पीली सरसो, अबीर, गुलाल, रितुफल, केला संत्रा आदी, पांच मिटर सफेद कपड़ा, तीन मिटर लाल कपड़ा, पांच मिटर पीला कपड़ा, डेढ़ मिटर शुद्ध रिश्मी कपड़ा, सर्वतो भदर की रचना के लिए हरा, लाल, काला, पीला, और गुलाबी रंग, गुबर, दो या साथ नारियल, शुद्ध इत्र, कुशा, सिंदूर, आर्ती कपात्र, घंटा, घडियाल, शंक, जांज आदी, कोशा, पचास, दिया सलाई, चौकी, एवं सर्वतो भदर के लिए एक चौकी, एक नारतजी के लिए चौकी, एक नौगरह के लिए चौकी, शुरश मात्रिका और गणेश के लिए एक चौकी, एक चौकी, व्यास, शुकदेव, सब्त चिरंजीवी तथा पौरानेकों के लिए शेश एक पाटा सनत कुमारादी के लिए रखना चाहिए, कलश इस्थापना के सामगरी, तामबे का एक कलश, तामबे या कासी का एक पात्र, मिट्टी के पाँच कलश, सब्त धान, यानि जो, गेहुं, धान, तेल, कंगनी, सावा, चीना, पंच पल्लो, आमी, पीपल, पाकर, गूलर, और बड़, यानि वर्गत के पत्ते, दुर्वा, कुशा, सुपारी, चार सुवन की टिकडी, पंच रतन, हीरा, निलम, लाल, मोती, और सोना, अभाव में यथा साध सुवन्न, चंदन, अक्षत, फूल, तिर्थोदक, समुद्रजल, सप्त मिर्थिका, गुरसाल की, हाथी शाला की, तलाब की, सर्वोशधी, कूट, जटा मासी, हल्दी गाठ दो, राभट, मुरा, शैलेब, चंदन, बचा, चंपक और नागरमोथा, अभाव में किवल हल्दी, नदी संगम का जल, श्रिलक्ष्मी नरायन की स्वन्वई प्रतिमा, चार तोले सोने की, अथवा, अपनी शक्ति के अनुसार, कथा मंडप के लिए सामगरी, चंदोवे का कपड़ा, चौकोर मंडप, चार केले के खंबे, बास के खंबे, मंडप को चारोर से माला, फूल और पत्तों से सजाना, चारो दिशाओं में जंडी लगाना, वस्त्र और गोटे आदी से सजाना, व्यास के लिए चौकी, गद्धी, मसनद, तकिये, कंबल, चादर, पांच जंडियां, पुस्तक का वेश्टन, पुस्तक के लिए चौकी, आम के पत्तों के बंदनवार, गणेश जी, द्योता, श्रिमाद भागवत, और आचारी की पुजा के लिए प्रति दिन चंदन, पुष्प, पुष्प माला, धूप, दीप आदी सामगरी, वरण की सामगरी, वक्ता के लिए चादर, धोती, गमचा, आशन, दक्षिणा, रुद्राक्ष माला, तुलसी माला, जल पात्र आदी, जब करने वालों के लिए भी यथा संभव, वस्त्र द्रवे आदी, पाठ के लिए पुस्तक, शिमद भाग्वत, गीता, सहस्त्र नाम आदी, हवन के समगरी सुची, वेदी के लिए एक बोरा स्वक्ष बालू, अस्ची कीलो सुखी आम की लकडी, कुष कंडिका के लिए कुशा, दुर्वा, अगनी लाने के लिए दो कांसे पात्र, एक बड़ा सा पुन्ण पात्र, यग्य पात्र, प्रणिता, प्रोक्षणी, इस्त्रुवा, इस्त्रुक, पुन्णाहुती पात्र, चर्व स्थाले, आज स्थाले, यानी कांसी का एक बड़ा सा कटोरा, खवनिय पदार्थ, मधु मिश्रित खीर, छाया पात्र दान के लिए कांसे की छोटी एक कटोरी, तथा उसके लिए आधा किलो घी, दस किलो तील, पांच किलो चावल, दो किलो जौव, चार किलो शुद्ध घी, शुद्ध चीनी, दो किलो पंचमेवा, पिस्ता, बादाम, किश्मिश, अखरोट और काजू, इन सब को मिलाकर हवन सामगरी बनाए, फिर इसमें सुगंधित द्रव्य, कपूर काचरे, छड़ छड़ीला, नागर मोथा, अगर तगर, चंदन चून आधे, आवशकता अनुसार मिलाए, बली के लिए पापड, उड़द, दही, चावल, रोई की बत्ते, दक्षिण, शित्रपाल बली के लिए हंडिया, काजल, सिंदूर, दीपक, दक्षिणा आदे, पुर्णाहोती के लिए नारियल का गोला इत्या दे, वितरन के लिए प्रसाद, ब्राहमन भोजन के लिए मधुमिश्रित खीर, तथा अन्याने मधुर पकवान, पूरी साग आदे, हवन करता ब्राहमनों के लिए वरण और दक्षिना आदे, कथा समाप्ति के पश्षाद, कथा वाचक को भेंट देने के लिए वस्त्र, आभुशन और नकद रूपय आदी, इस प्रकार सूची में बताए गए सभी सामगरियों को एकत्रित कर ले, भगवान के श्री मुक्से, ब्रहमा जी के प्रतिक कथित, श्रीमत भागवत महात्मया, जज़ विख्यात श्रीमत भागवत नमक पुरान का प्रति दिन शद्धा युक्त होकर श्रवन करना चाहिए, यही मेरे संतोष का कारण है, जो मनुष्य प्रति दिन भागवत पुरान का पाठ करता है, उसे एक एक अक्षर के उच्चारण के साथ कपिला गोदान देने का उन्य प्राप्त होता है, जो प्रति दिन भागवत के आदे स्लोक या चोथाई स्लोक का पाठ अथवाश्टमन करता है, उसे एक हजार गोदान का फल मिलता है, पुद्र जो मनुष्य प्रति दिन पवित्र चित्द होकर भागवत के एक स्लोक का पाठ करता है, वह अठारह पुरानों के पाठ का फल पा लेता है जहां नित्य मेरी कथा होती है वहां विश्णु पार्षद प्रहलाद आदि विद्यमान रहते हैं जो मनुश्य सदा मेरे भागवत शास्त्र की पूजा करते हैं वे कली के अधिकार से अलग हैं उन पर कली का वश्ण नहीं चलता जो मानों अपने घर में वैश्णों शास्त्रों की पूजा करते हैं वे सब पापों से मुक्त होकर देवताओं द्वारा पूजे जाते हैं जो कली युग में अपने घर के भीतर प्रतिदिन भागवत शास्त्र की पूजा करते हैं वे कली से निडर होकर ताल ठोकते और उचलते कुदते हैं मैं उन पर अध्यंद प्रसंद रहता हूँ पुत्र मनुष्य जितने दिनों तक अपने घर में भागत शास्त्र रखता है उतने समय तक उसके पितर, दूद, घी, मधु और मीठा जल पीते हैं जो लोग विश्नु भक्त पुरुष को भक्ती पुरुवक भागवत शास्त्र समर्पन करते हैं वे हजारों करों कल्पों तक मेरे बैकूंठ धाम में वास करते हैं जो लोग सदा अपने घर में भागवत शास्त्र का पुजन करते हैं वे मानों एक कल्प तक के लिए संपून देवताओं को त्रिप्त कर देते हैं यदि अपने घर पर भागवत का आधा श्लोक या चोधाई श्लोक भी रहे तो यह बहुत उत्तम बात है उसे छोड़कर सैक्रों और हजारों तरह के अन्यकरंथों के संग्रह से भी क्या राब है कल्यूग में जिस मनुष्य के घर में भागवत शास्त्र मौजूद नहीं है उसे यम से कभी छुटकारा नहीं मिलता इस कल्यूग में जिसके घर भागवत शास्त्र मौजूद नहीं है उसे कैसे वैश्णों समझा जाए वह तो चांडाल से भी बढ़कर नीच है लोकेश प्रह्मा, पुत्र, मनुष्य को सदा मुझे भक्ती पुर्वक संतूष्ट करने के लिए अपना सर्वस्व देकर भी वैश्नों शास्त्रों का संग्रह करना चाहिए कलियुग में जहां जहां पवित्र भागवत शात्र रहता है, वहां वहां सदा ही मैं देवताओं के साथ उपस्थित रहता हूँ यही नहीं, वहां नदी, नद और सरोवा रूप में प्रसीध तिर्थ वास करते हैं संपून्य यग्य, साथ पूरियों और सभी पावन परबत वहां नित्यवास करते हैं लोकेश, यश, धर्म और विजय के लिए तथा पाप, शय एवं मोक्ष की प्राप्ति के लिए धर्मात्मा मनुश्य को सदा ही मेरे भागवत शास्तर का अश्रवन करना चाहिए यह पावन पुरान श्रिमत भागवत, आयू, आरूक और पुष्टी को देने वाला है इसका पाठ अथवा श्रवन करने से मनुश्य सब पापों से मुक्त हो जाता है लोकेश, जो इस परम उत्तम भागवत को न तो सुनते हैं और ना सुनकर प्रसंद ही होते हैं उनके स्वामी सदा यमराज ही हैं, वे सदा यमराज के ही वश में रहते हैं यह मैं सत्य सत्य कह रहा हूँ पुत्र, जो मनुश्य सदा ही, विश्यशत है, एक आदशी को भागवत सुनने नहीं जाता, उससे बढ़कर पापी कोई नहीं है जिसके घर में एक शलोक, आधा शलोक, अत्वा शलोक का एक ही चरण लिखा रहता है, उसके घर में मैं निवास करता हूँ मनुश्य के लिए संपून पुन्य आश्रमों की यात्रा, या संपून तिर्थों में इसनान करना भी वैसा पवित्र कारक नहीं है, जैसा श्रीमत भागवत है चतुरमुख, जहां जहां भागवत की कथा होती है, वहां वहां मैं उसी प्रकार जाता हूँ जैसे पुत्र वत्सलागो अपने बचड़े के पीछे पीछे जाती है, जो मेरी कथा कहता है, जो सदा उसे सुनने में लगा रहता है, तथा जो मेरी कथा से मन हिमन प्रसन होता है, उस मनुष्य का मैं कभी त्याग नहीं करता पुत्र जो परम पुन्य मैं श्रीमत भागवत शास्तर को देखकर अपने आसन से उठकर खड़ा नहीं हो जाता उसका एक वर्ष का पुन्य नश्ट हो जाता है जो śrī भागवत महापुरान को देखकर खड़ा हुने और प्रणाम करने आदि के द्वारा उसका सम्मान करता है उस मनुष्य को देखकर मुझे अनुपम आनन्द मिलता है जो श्री मतभावत को दूर से ही देखकर उसके सम्मुख जाता है वह एक एक पग पर अश्रमेग यग के पुन्य को प्राप्त करता है इसमें तनीक भी संदेह नहीं है जो मानोग खड़ा होकर श्रीमत भागवत को प्रणाम करता है उसे मैं धन, इस्त्री, पुत्र और अपनी भक्ती परदान करता हूँ हे पुत्र जो लोग महराज वचित समग्रियों से युक्त होकर भक्ती पुरवग श्रीमत भागवत की कथा सुनते हैं मैं उनके वशिभूत हो जाता हूँ सुरत जो लोग मेरे परवों से संबन्ध रखने वाले सभी उत्समों में मेरी प्रसनता के लिए वस्तर, अभूशन, पुष्प, धूप और दीप आधी उपहार अरपन करते हुए परम उत्तम श्रीमत भागवत पुरान का भक्ती पुरवग श्रमन करते हैं वे मुझे उसी प्रकार अपने वश्म कर लेते हैं जैसे पति वरता इस्तरी अपने साधु सोभावाले पती को वश्म कर लेती हैं इस प्रकार स्वयम श्री हरी के श्री मुख से ब्रह्मा जी के प्रती कथित श्रीमत भागवत महात्मे पुर्ण हुआ इसके आगे आप श्रीमत भागवत महात्मे का श्रावन करेंगे श्रीमत भागवत महात्मे श्रीमत भागवत महात्मे में कुल अध्ययों की संख्या चाह है कृष्णम नारायनम वंदे, कृष्णम वंदे व्रजप्रियम कृष्णम द्वयपायनम वंदे, कृष्णम वंदे पृथासुतम श्रीमत भागवत महात्मे पहला आध्याय भक्ति ग्यान और वैराग्य सचिदान अंद्रूप भगवान श्री कृष्ण को हम नमस्कार करते हैं जो संपून विश्व के उत्पति, इस्थिति और विनाश करने वाले तथा आधी तेविक, आधी भावतिक और अध्यात्मिक तापत्रय का हरण करने वाले हैं पौराणिक युग में एक बार शोनक आधी 88,000 रिशिवर नमी शरण में एकत्र हुए वहां श्री वेद व्यास जी के पौराणिक शिष्य सूत जी विराजमान थें उन रिशियों ने सूत जी से प्रार्थना की कि वे कोई ऐसी कथा सुनाएं जिसमें लीला में परमिश्वर की भक्ति ज्यान और वेरागे का समावेश सरवाधिक हो इस घोर कलियुग में संसारी व्यक्तियों के लिए ज्यान उस राक्षर्स के समान हो गया है जो क्रोध, लोब, मुह और काम को ही सदयो भड़काता है जिसकी वजह से मनुष्य, हर पल, हर गड़ी दुखी रहता है आप कोई ऐसा चरित्र हमें सुनाएं, जिससे सुनकर हमारे हिर्दय में भक्ति का संचार हो और हमारे प्रिती श्रेहरी चर्णों में हो रिशिवर की बात सुनकर सूत जी बोले रिशिवर, इस कलियुग में काल रुपी सर्प के चंगुल में फसें लोगों के उधार के लिए आपने जो कथा सुनने की इक्षा प्रकट की है, वह इस्तुती योग्य है मैं आपको यह कथा सुनाता हूँ, जिससे श्री शुकदेव जी ने राजा परिक्षित को सुनाया था उस कथा का नाम श्रीमद भागवत कथा है सूत जी ने कथा का शुबारंभ करते हुए कहा एक बार श्रिंडी रिशी ने राजा परिक्षित को शाप दे दिया था कि तेरी मिर्तिव आज से सात्में दिन हो जाएगी राजा परिक्षित मिर्तिव के भैसे दुखी होकर श्री शुकदेव जी के पास आया उन दिनों श्री शुकुदेव जी गंगा के किनारे रिशी मुनियों के सामने आध्यात्मिक प्रवचन किया करते थे राजा की प्रार्थना पर उन्होंने उसका मिर्त्यु भहे दूर करने के लिए यह श्रीमत भागवत कथा सुनाई थी जिस समय श्री शुकुदेव जी कथा सुनाने के लिए तैयार हुए उसी समय स्वर्ग के देवगण अमरित कलश लेकर वहाँ उपस्थित हो गए और शुकुदेव जी से बोले रिशीवर आप यह अमरित पीकर अमर हो जाए और हमें कोई सुन्दर कथा सुनाए इस पर शुकुदेव जी ने देवताओं से कहा इस अमरित को पीकर तो लोग देवों की भाती अमर हो जाते हैं यह अमरित हमारे किसी काम का नहीं है स्वर्ग में आयू का कुछ पता नहीं चलता वहाँ ब्रह्मा के एक दिन में 14 इंद्रे बदल जाते हैं तुम्हारे इस अमरित से तो कथा अमरित के समान है जिसमें भगवान श्रीक्रिश्न का चरित्र है और जिसे सुनने के उपरांत मनुष्य जन्मत तथा मिर्तिव के आवा गमन से मुक्त हो जाता है महराज परिक्षित भी इसी कथा को सुनने के एकशुक है यह कथा सनकादी रिशियों ने नारद मुनी को एक सप्ताह के भीतर सुनाने की वीधी बताई थी आप भी यदि सुनने के एकशुक हो तो विराजें सुत जी की बात सुनकर देवतागर तो वहाँ बैठ के पर शोनक आदी रिशियों ने श्री सुत जी से पूछा सुत जी नारद जी तो दो घड़ी से अधिक कहीं रुकते नहीं फिर वे साथ दिन तक एक स्थान पर कैसे रुके रहे सुत जी बोले एक समय सनक, सनन्दन, सनातन और सनत कुमार नामक चारो रिशिभाई घुमते हुए बद्रिकाश्रब में आये वहाँ उन्होंने नारद जी को उदास बैठे देखा तो पूछा कि आज वे किस मानसिक चिंदा में डुबे हुए है इस पर नारद जी ने उन चारो रिशियों को प्रणाम कर अपनी चिंदा का कारण बताते हुए कहा कि इस कलियुग में वे चारो और घुम फिर कराए है तो उन्होंने देखा कि हर तरफ आपाधापी मची है सत्य का पालन, पवित्र तपस्या करने का वरत, दान और दया सभी लोग छोड़ चुके है अपने माता पिता का कोई आदर नहीं करता सभी अपने अपने स्वार्थ और सांसारिक मोह माया में उल्खे हुए है सभी अपना पेट भरने में लगे है बात बात में जूट बोलते है साधू सन्यासी ढों करते है सभी पैसों के लालच में कुछ भी करने पर उतारू हो जाते है सरवत्र अधर्म और नीच कर्मों का बोलबाला है यह सब देखते हुए वे जब मथुरा नगरी में यमुना किनारे पहुँचे तो वहाँ एक इस्तरी को उन्होंने रोते हुए देखा उसके पास दो बूढ़े अच्चेत अवस्था में पड़े थे कोई भी उस इस्तरी की सहायता करने नहीं आ रहा था उन्हें देखकर वह इस्तरी अपना दुखड़ा सुनाने लगी वह कह रही थी कि वह भक्ती है और यह दोनों अच्चेत पड़े उसके दो बेटे ग्यान और वेरागे हैं यहां आस पास जो तीन इस्तरिया बैठी रो रही हैं यह गंगा, यमुना और सरस्वती नदिया हैं जो मेरी सहायता के लिए यहां आई है मैंने द्रविड परदेश में जर्म लिया था कारनाटक में मैं सयानी होकर दक्षिन में रही वहां से चलकर मैं गुजरात पहुँची और वहां मैं बूढ़ी हो गई लेकिन जब से मैं यहां वरिंदावन में आई हूँ तब से मैं फिर से जवान हो गई हूँ परंतु मेरे ये दोनों बेटे ग्यान और वैरागें कलियुक के पापों की अगनी से भस्मी भूत होकर अचेत हो गए हैं इसी से मैं दुखी हूँ मेरे पुत्र तो बूढ़े हैं और मैं जवान हूँ ऐसा देखकर संसारी लोग मेरी हसी उडाते हैं नारद जी ने उसे समझाया कि कलियुक की वज़े से तेरे पुत्रों ने अपनी मर्यादा का त्याग कर दिया है भाव यही है कि कलियुक में भक्ती के द्वारा ही परमात्मा का सहचर्य संभव है ज्यान वैराग को कोई नहीं पूछता राजा परिक्षित ने भी दया करके कलियुक को छोड़ दिया था इसी का परिणाम उन्हें भुगतना पड़ रहा है दुसरे लोगों को भी धर्म कर्म छोड़ देने के कारण दुख उठाना पड़ रहा है केवल भजन किर्टन के द्वारा ही नारायन को प्रसन्य किया जा सकता है कलियुक का यही धर्म है इस युग में तो ब्रहमन दान लेकर भी प्रयाशित नहीं कराता सभी के मन में क्रोध, लोब, काम और अहंकार भरा रहता है नारत जी की बात सुनकर भक्ती ने कहा रिशिवर आप धन्य है मुझे बड़े भागे से आपके दर्शन हुए है आप सभी का दुख हरने वाले है आप कोई ऐसा हुपाय बताए कि मेरे ये दोनों पुत्र ग्यान और वैराग फिर से युवा हो जाए इसे से मेरा दुख छूट जाएगा और मुझे फिर से जीवन दान मिल जाएगा मैं आपको बार बार नमन करती हूँ क्रिप्या मेरा दुख और कलेश दूर के जीए दूसरा अध्याए नारत द्वारा भक्ती को प्रवोधन बोध तथा दुख निवारन है तु साधु पुरुष की खोज नारत जी ने इस्त्री रूपी भक्ती से कहा हे देवी तुम अब श्री कृष्ण का ध्यान करो और समस्थ चिन्ताओं को छोड़कर उन्ही में अपने मन को लगाओ श्री कृष्ण तुम्हारे समस्थ कष्टों को दूर करेंगे उन्होंने ही दुर्योधन की सभा में दुरौपदी की पुकार पर उसकी लाज बचाई थे और जब ग्राह ने जल में हाथी का पैर पकड़ कर खीचना चाहा तब उन्होंने विश्णू रूप में गजंद्र की पुकार पर उसके प्राणों की रक्षा की थे श्री कृष्ण अपने भक्तों को बड़ा प्रेम करते हैं उनकी पुकार पर वे नंगे पैरों भागे चले आते हैं ये भक्ति बैकूंठ नाथ श्री विश्णू को भक्तों से इतना प्यार है कि वे उच नीच का भेद नहीं करते हैं जहां भक्ति का वास होता है वे वहां ततकाल पहुँच जाते हैं सत्यूग, त्रेता और द्वापर यूगों में ग्यानी लोग यग तप दान व धर्म करके मुक्ष प्राप्त करते हैं परन्तु कल यूग में तो भक्ति के द्वारा ही जीवों का इस भव सागर से उधार हो जाता है ज्यान और वेराग को इस यूग में कोई नहीं पूछता जिनके हिर्दय में हे भक्ति तेरा वास रहेगा वे पापी होने पर भी भय मुक्त होकर बैकुंट धाम को प्राप्त करेंगे परमात्मा का दर्शन यग्यादी से इतना शिख्र प्राप्त नहीं होता जितना कि भक्ति के द्वारा सहज रूप में हो जाता है इसलिए परमात्मा ने भक्ति को ही सरोपरी रखा है नारत जी की बात सुनकर भक्ति के शंका दूर हो गई वह बोली हे रिशिवर नारत जी आप धन्य है आपने जिस प्रकार मुझे धीरज बंधाया है उसी प्रकार आप मेरे पुत्रों को भी जगाओ मेरे द्वारा अनेक अनेक प्रयास करने पर भी इनकी चेतना जागरित नहीं हो पा रही है मुझे इनके लिए बड़ी चिन्ता हो रही है नारत जी भक्ती से कुछ कहतें तभी आकाश वारी हुई हे नारत जी ये दोनु बिना सत्संग के जागरित नहीं होंगे इनके लिए किसी साधुजन को खोजो नारत जी ने इधर उधर देखा तो उन्हें अपनी और आते हुए सनकादी मुनिश्वर दिखाई दिये उन्हें देखकर नारत जी ने कहा हे रिशिवर आपके दर्शन करके मेरा जीवन धन्य हो गया आप योगी और ग्यानी हैं आपके तब की बराबरी कोई नहीं कर सकता आपकी ही समर्थ थी कि आपने बैकूंठ पती के द्वारपालों जय विजय को प्रिथ्वी पर गिरा दिया था और आपकी कृपा से ही वे पुनह बैकूंठ लोग पहुँच गए आप दया करके भक्ती ग्यान और वेरागे का दुख दूर के जियें जिससे चारू वण्णों में आपका यश फैले और कलियुग में जन्म लेने वाले प्राणियों का जीवन शुद्ध और पवित्र हो जाए नारद जी की प्राथना सुनकर सनत कुमारों ने कहा नारद जी श्री स्याम सुन्दर के सभी दासों में आप सर्वश्रिष्ट है आपने जिस प्रकार भक्ती को उपदेश देकर उसका दुख हरन किया और भक्ती को ग्यान तथा वेरागय से उत्तम माना वह अपने आप में सर्वश्रिष्ट उदारन है प्राचीन काल में महत्मा लोग ग्यान और धर्म पालन को ही संसारी रोगों को बैकूंठ जाने का मार्ग बताया करते थे परंतु वह ग्यान का मार्ग अत्यंत कठीन था उस मार्ग को बताने वाला कोई उत्तम गुरु भी इस कल युग में नहीं मिलता इसलिए आज के युग में जो कोई भी सच्चे मन से श्रीमत भागवत की कथा को सुनता है उसे बैकूंठ जाने का मार्ग मिल जाता है परमात्मा के श्री चरणों में अगाद भक्ती और प्रेम बढ़ाने का इससे उत्तम कोई अन्य मार्ग नहीं है ऐसा सुनकर नारत जी ने सनत कुमारों से कहा आप सत्थ कहते हैं रिशिवर मैंने वेदव गीता का अध्यान करके ग्यान और वेरागे को जगाने का बहुत प्रयास किया पर उनमें चेतना नहीं आई अब आप ही बताएं कि श्रीमत भागवत की कथा कहने से वे किस प्रकार से जागेंगे सनत कुमारों ने कहा हे रिशिवर नारत जी सभी वेदों का सार तत्व श्रीमत भागवत के नहीं थै उसके एक एक शलोक वपद में वेदों का अर्थ दूध में घी की तरह भरा है उसका उचित मन्थन करके ही घी को प्राप्त किया जा सकता है श्री वेदवियास जी ने वेदों का मन्थन करके उसके सार तत्व को श्रीमत भागवत में भर दिया है आप तो सब जानते हैं फिर अंजान क्यों बन रहे हैं श्री नारायन ने श्रीमत भागवत के चार शलोक श्री ब्रह्मा जी को सुनाय थे आपने भी उन्हें सुना था और उन्हें आपने श्री वेद्व्यास जी को बताया था वेद्व्यास जी ने उन्हें विस्तार देकर श्रीमत भागवत की रचना की है वही कथा सभी प्राणियों का दुख हरन करने वाली है और इस संसार की मोह माया से उनका उद्धार करने वाली है नारद जी ने गदगद होकर कहा रिशीवर भाग से ही सत्संग प्राप्त होता है आपके दर्शनों से यह सवभाग आज मुझे प्राप्त हुआ है अब आप मुझे यह बताए कि इस भागवत कथा का पराइण कहां पर करना चाहिए और कितने दिनों में करना चाहिए तीसरा अध्याय श्रीमत भागवत के सब्ताह वेधि और उसका फल सनत कुमारों ने कहा हे रिशिवर नारत जी हरिद्वार में गंगा की पावन जलधारा के तट पर यह कथा सुनाने का बहुत अच्छा इस्थान है वहाँ पर व्रिक्षों की घनी चाया है बहुत से रिशी वा मनीशी ज्ञान साधना में लगे हुए वहाँ निवास करते हैं उस इस्थान पर यह कथा रुपी यग करने से ज्ञान वैराग में लगे लोग जाग जाएंगे और भक्ती रस के आनन्द में सराबोर हो जाएंगे नारत जी बोले हे रिशिवर आपको भी हमारे साथ चलना होगा बिना आपके यह कथा यग पूरा नहीं होगा नारत जी के आगरह पर चारू भाई बदरिक आश्रम से चलकर हरिद्वार आएं और वहां रहने वाले रिशियों और मूनियों से उन्होंने श्रीमाद भागवत कथा कहने का मन्तव्य प्रकट किया उन्होंने उनसे कहा कि जो कोई भी इस कथामरित का पान करना चाहे वेगंगा तट पर एकत्र हो जाए श्री नारत जी व सनत कुमारों की वाणी सुनकर उस इस्थान पर रहने वाले रिशी भ्रेगु वसेष्ट, च्यवन, मेधादिति, गौतम, परशुराम, मारकंडे, विश्वामित्र, पराशर और वेद पाठी आदी जितने भी रिशी व मुनी वहां उपस्थित थे सभी उस कथामरित का पान करने वहां आए इन रिशी वरों की अतिरिक्त, वेद पाठी, गंधर्व, किन्नर, नागरीक, आबाल, वृद, वह इस्तरी पुरुष, वहां कत्र हो गया जब श्री नारत जी ने शंकद होनी की, तो देवगड़ भी अपने अपने विमानों में चड़कर वहां कथामरित का पान करने आप पहुँचे सभी और से मंगल गान और जैद होनी होने लगे, सभी सोच रहे थें कि देखें कौन परमिश्वर की लीला का बखान करता है नारत जी ने सभी को आदर पुर्वक इस्थान ग्रहन कराया, जब सभी शान्त होकर बैठ गयें, तो सनत कुमारों ने नारत जी से कहा रिशीवर, हम आपको वह कथा सुनाते हैं, जो श्री शुकदेव जी ने राजा परिक्षित को सुनाई थी इस कथा में 18,000 श्लोक हैं, उन्हें सुनने और मनन करने से मुक्ती सामने खड़ी दिखाए देने लगती है हे नारत जी, श्रीमत भागवत की कथा सुनने से जो पुन्यफल प्राप्त होता है, वैसा फल हजारों अश्रमेद वा वाजपे यग करने से भी प्राप्त नहीं होता जब तक इस संसार की मुह माया में लिपत लोग इस कथा को नहीं सुनते हैं, तब तक उनके पाप कर्म उन्हें दूख के गर्त में धाकेलते रहते हैं इस अमरित मै कथा को सुनने के उपरांत सभी पाप इस प्रकार से दूर भाग जाते हैं, जैसे सूर्य के उधित होते ही कोहरा छट जाता है जो लोग श्रीमत भागवत का प्रती दिन एक या दो श्लोकों का पाठ भी करते हैं, उनकी भी मुक्ति हो जाती है और जो नित्य श्रीमत भागवत का पाठ करते हैं और दुसरों को श्रवन कराते हैं, उनके करोणों जन्मों के पाप जल कर भस्म हो जाते हैं जो व्यक्ति श्रीमत भागवत की पोथी सोने के सिहासन पर रखकर वैशनो जन और साधुओं को दान में देता है उसे परमश्वर उस भाव सागर से मुक्ति देकर अपनी परम दिवे ज्योती में लीन कर लेते हैं इस मनुष्य जीवन को प्राप्त करके भी जिसने श्रीमत भागवत की कथा को नहीं सुना उसके जीवन पर धिक्कार है उसे चांडाल के समान समझना चाहिए ऐसे कुपुत्र को जन्म देने से अच्छा था कि उसकी माता बांज ही रहती सनत कुमारों ने आगे कहा उपस्थित सज्जन्वनिंद इस कलियुग में यग तप दान और धर्म इस संसारी व्यक्ती से नहीं हो पाता उसके मन में एकागता भी नहीं आपाती मन सदेव चंचल रहकर इधर उधर भटकता रहता है इसलिए स्वयम परब्रम्भ परमात्मा ने श्रीकृष्ण द्वयपायन वेध व्याज जी का अवतार लेकर यह कथा रची यह कथा साथ दिन में सुनी जा सकती है जो कोई व्यक्ती साथ दिन में चित लगा कर इस कथा को सुनता है उसे सभी प्रकार की यग्य तप व्रत वदान करने का फल प्राप्त हो जाता है और उसका जीवन आवा गमन के चक्र से मुक्त हो जाता है इस महापुराण के ग्यारहवे इसकंध में एक स्थान पर श्री उद्धो जी श्री कृष्ण जी से ज्यानोपदेश ग्रहन करके कलियुक के लक्षण को जानते हैं और श्री श्याम सुंदर के श्री चरणों में नमन करके पूछते हैं कि हे दिनानाथ आप तो बैकुंट को जा रहे हैं फिर इन संसारी व्यक्तियों का उधार कैसे होगा तब इस पर त्रिभुवन पते श्री कृष्ण ने कहा कि हे उद्धो तुम बद्रिकाश्रम में जाकर तपस्या करो वहां तुम्हारी मुक्ति हो जाएगी मेरे जाने के उपरांद भी इस संसार में श्रीमत भागवत रुपी कथा इस जगत में सदैव रहेगी जो मनुष एक सप्ताह तक भागवत कथा को सच्चे मन से सुनेगा उसको मेरा दर्शन अवश्य होगा इसे संसारीक लोगों को दुखों से मुक्ति दिलाने वाला परायर समझना चाहिए इसके सिवाए इस कल्यूग में मुक्ति का कोई दुसरा उपाय नहीं है इतनी कथा सुनाने के बाद सूत जी ने शोनक आदे रिशीवरों से कहा रिशी श्रिश्ट मुनिवर जब श्री सनत कुमारों ने वहाँ सप्ताह का परायान करके श्री मदभागवत की कथा सुनानी प्रारंभ की तब सभी ने उसे पूर्ण मनो योग से सुना उस कथाक श्रमन से भक्ती के वेदोनो पूढ़े पुत्र ज्यान और वेराग अचेता वस्था से चैतन्य होकर उठ खड़े हुए भक्ती का दुख छूट गया सभा में भक्ती के पदारपन से सभी गोविंद हरे मुरारे का जाप करने लगे वहाँ पर भक्ती ज्यान और वेराग का ऐसा समागम हुआ कि सभी भक्ती रस में सराभोर होकर कलियुक के दुख को भूल गये सभी का मन उस सप्ताह कथा से शुद्ध पवित्र और एकागर हो गया चोथा अध्याए सप्ताह सुद्धने वालों को नारायन का दर्शन और आत्म देव ब्राह्मन की कथा सूत जी ने शोनक आदे रिशियों से कहा मुनिवर जब सभी उपस्थित वैश्नोजन वा रिशी श्रेष्ट श्रीमद भागवत की सप्ताह कथा को सुनकर एकागरचित हो गये तब श्री श्याम सुन्दर ने चूपिताम परधारन किये हुए थे करगनी मोर मकूट जडाव कुंडल पहने थे केसर वो चंदन का तीलक लगाए थे उद्धव और बैकूंठ वासी अपने भगतों के साथ वहाँ उपस्थित हुए और अपनी मधूर मुहिनी सूरत से सभी को दर्शन दिये उस अमृत मै कथा को सुनकर सभी की आखों के सम्मुख श्री श्याम सुन्दर की मुर्ती साक्षात प्रकट हो गई उनके दर्शन करके सभी उपस्थित जन उनकी जैजैकार करने लगे चंदन और पुष्पों की उनपर वर्शा करने लगे धूप, दीप और नैवेद्य से उनकी पूजा करने लगे शंक की तुमूल दोनी से उनकी उपस्थिती का जैगोश करने लगे ठट के ठट लोग कुमड कर उनके चरणों में गीर पड़े ऐसा अदभूत आनंद देखकर श्री नारत जी ने सनत कुमारों से कहा कि उन्होंने यह सब्ताह यग्य करके सभी को मुक्ती का धिकारी बना दिया है इनके अतिरिक्त और कौन लोग हैं जी इन्होंने इस कथा को सुनकर मुक्ती प्राप्त की है इस पर सनत कुमारों ने कहा इस कल्यूग में जो मनुष्य अपने पाप कर्मों से पापी कहलाते हैं जो दुष्ट, लाल्ची, चुगल खोर, दुष्चरित्र, कामी और कोधी हैं वे भी इस सब्ताह कथा को सुनकर मुक्ष को प्राप्त करते हैं इस कलियुग में जो व्यक्ति अपने माता पिता की सेवा करता है वह अपने कर्म और धर्म से रहित लोभी होने पर भी इस कथा को सुनकर भव सागर से पार हो जाता है अब हम आपको एक पुरानी कथा सुनाते हैं यह कथा एक ऐसे ब्राहमण की है जिसकी पतनी बड़ी करकशा थी आत्म देव ब्राहमण की कथा दक्ष्य दिशा में तूंग भद्रा नदी के तटपर इस्थित एक नगर में आत्म देव नामक एक ब्राहमण अपनी पतनी धुन्दली के साथ रहता था ब्राहमण बड़ा ज्यानी तेजवान और सदाचारी था जबकि उसकी इस्तरी बड़ी करकशा थी वह सारे दिन संसारिक मोह माया में फसी रहती थी और बात बात में अपने पती से लड़ाई जगडा करती रहती थी वह ब्राहमण जैसी परमेश्वार इक्षा कहकर चुप रहता था और अपना समय काड़ता था उस ब्राहमण के यहाँ कोई संतान नहीं थी उसने संतान के लिए खुब दान दक्षणा बाटे पर उसे संतान का सुख प्राप्त नहीं हो सका एक दिन दुखी होकर वह अपना जीवन समाप्त करने की इक्षा से वन में चला गया वहाँ एक सरूवर के किनारे वह भूखा प्यासा दो पहर तक बैठा रहा चिन्ता के मारे उसका बुरा हाल था संतान नहों होने के कारण उसके पितरों को मुक्ती नहीं मिलेगी उसी समय एक सन्यासी वहाँ आया और उस ब्रहमन को उदास देखकर उसकी उदासी का कारण पुछने लगा ब्रहमन ने संतान नहों होने का अपना दुख उससे बताया और कहा कि उसकी पालित गाय भी बांज है और जो व्रिक्ष उसने लगाया है उस पर भी फल नहीं आते हैं बाजार से जो फल वह लाता है वे भी सुख जाते हैं सन्यासी ने ब्रहमन को सांतोना देते हुए उसकी कर्म रेखा देखी तो कहा कि तेरे भाग में साथ जन्मों तक संतान का सुख नहीं है इसलिए उसके लिए प्रयत्र करने का कोई लाब नहीं है वैसे यह सांसारिक माया जूटी है कल्योग में पुत्र से सुख नहीं दुख ही प्राप्त होता है सभी भाई बंधू मतलब के साथ ही होते हैं तु ब्रहमन पुत्र है तुझे अपना मन हरी भक्ती में लगाना चाहिए इससे तुझे सुख प्राप्त होगा श्रीहरी की शरण के बिना प्राप्त होने वाले सुख अंत में दुख का ही कारण बनते हैं ब्राह्मन को सन्यासी की बातों से संतोश नहीं हुआ वह संतान प्राप्ती की ही रट लगाय रहा उसे अधिक दुखी जानकर उस सन्यासी ने उसे एक फल दिया और कहा कि इसे ले जाकर अपनी पत्नी को खिला देना तुझे अवश्य पुत्र का सुख मिलेगा ब्राह्मन खुशी खुशी अपने घर लोटाया और उसने वह फल अपनी पत्नी को खाने के लिए दे दिया और कहा कि इसके खाने से उसे पुत्र की प्राप्ती होगी फल देकर वह ब्रामण नगर में चला गया उसी समय उसकी पतनी की एक सहेली वहां आई तो ब्रामण की इस्तरी ने उससे अपने स्वामी की बात बताई और कहा कि वह संतान उत्पन करना नहीं चाहती यदि उसे गर्भ रह गया तो घुमने फिरने गाने बजाने उठने बैठने में उससे बड़ा कश्ट होगा गर्भ के कारण वह ठीक से खा पी नहीं सकेगी और जब वह पुत्र को जनेगी तब उससे बड़ी पीड़ा होगी उसका शरीर कॉमल है वह इस दुख को सहन नहीं कर पाएगी यदि बालक हो भी गया तो रात दिन उसके मल मुत्र को साफ करना उससे नहीं हो पाएगा बदबू वह जरा भी सहन नहीं कर पाती इससे तो वह बांज ही ठीक है उसकी सहली ने उसे समझाया कि वह फल को कहीं छिपा दे और पती से कह दे कि उसने फल खा लिया है सहली की बात उसकी समझ में आ गई उसने ऐसा ही किया उसने फल को छिपा दिया और पती से जूट बोल दिया कि उसने फल खा लिया है कुछ दिनों बाद उस ब्राहमणी की बेहन उसके घर आई तो उसने अपनी बेहन को उदास और कमजोर देखा तो पूछा कि यह सब क्या है उसकी उदासी का कारण क्या है इस पर ब्राहमणी ने अपनी बेहन को सारी बात बता दी और बोली कि वह इसलिए चिंतित और उदास है कि गर्भ तो उसके है नहीं फिर वह अपने पती से यह जूट कब तक चिपा पाएगी उसकी बहन ने बताया कि वह एक माहत की गर्भवती है वह पुत्र प्रसव करेगी तो उसे देदेगी यह फल वह गाय को खिला दे ब्राहमणी ने प्रसन होकर वह फल अपनी गाय को खिला दिया समय आने पर ब्राहमणी की बहन ने एक पुत्र को जन्म दिया ब्राहमणी ततकाल चुपचाप उस नौजात शिशु को ले आई और उसने ब्राहमण से कह दिया कि उसे पुत्र हुआ है कुछ समय के बाद ब्राहमणी की गाये ने भी एक सुन्दर मनुश्य रुपी बालक को जन्म दिया उसके कान गाये जैसे बहुत बड़े बड़े थे ब्राहमण दोरी खुशी पाकर खुब प्रसन्न हुआ उसने याचकों को बुलाकर खुब दान दक्षिना दे और घर में धोलक बजवाई ब्राहमणी ने अपने पती से कहा कि उसको दूद नहीं उतर रहा है जबकि उसकी बहन को खुब दूद आ रहा है उसका पुत्र पैदा होते ही मर गया है उसका दूद पीने वाला कोई नहीं है अगर वह कहे तो अपनी बहन को बुला ले ब्राहमणी ने सहर्ष अपनी सहमती परदान कर दी ब्राहमणी की बहन वहां आ गई और उसके पुत्र को दूद पिलाने लगी ब्राह्मन ने उस बालक का नाम धुन्धुकारी रखा और गाय के पुत्र का नाम गोकन रखा वह उन दोनों बालकों का लालन पालन अच्छी प्रकार से करने लगा जब दोनों बालक सयाने हुए तो गोकन पढ़ लिखकर बड़ा पंडित और बुद्धिमान हुआ जबकि धुन्धकारी महा मुर्ख, अधर्मी, चोर, जुवारी और लंपट बना गोकन का समय धर्म कर्म में व्यतीत होता था और धुन्धकारी का कूकरमों में गोकन का समय शास्त्रों के अध्यायन, तिर्थाटन और संत महापुर्षों के संग में बीत था जबकि धुन्धकारी वेश्या गवन करता और घर का सारा धन उस पर लूटाने लगा वह धन न देने पर अपने माता पिता के साथ मार पीट करता और गाली गलोज करता ब्रहमण उसके दशा देखता तो दुखी होकर कहता कि इससे अच्छा तो मैं नहीं संतान ही था पोचता इस जीवन से तो मर जाना ही उचित है इन दुखों से तो छुटकारा मिल जाता पिता को दुखी देखकर गोकर्ण उसे समझाता कि इस संसार में दुख सुख किसे नहीं होता आपको चिंता नहीं करनी चाहिए संसार में राजा रंक धनी निर्धन सभी के साथ दुख लगे रहते हैं जो व्यक्ति संसारिक मोह माया छोड़ कर परमातमा में अपना ध्यान लगाता है सुख उसे ही प्राप्त होता है इसलिए आप इस्त्री और संतान का मोह छोड़ कर वन में चले जाओ और भगवान का ध्यान करो आपको सुख अवश्य मिलेगा संसार में लिपते रहने से तो नरक ही भोगना परता है गोकर्ण की बाते सुनकर ब्राहमन को कुछ ग्यान हुआ और उसने अपने पुत्र गोकर्ण के कहने पर वन में जाकर अपना मन श्रीहरी चरणों में लगा दिया कुछ ही दिनों की एक आगरचित भक्ती करने से उसे मोक्ष मिल गया और उसने अपना संपून जीवन श्रीहरी भक्ती में समर्पित कर दिया पांचवा आद्याए धुन्दकारी की प्रेतिवनी से मुक्ती आत्मदेव ब्राहमन गोकर्ण के कहने पर जब वन में चला गया तो धुन्दकारी ने पैसों के लिए अपने माता को मारना पिटना शुरू कर दिया वह उसे गड़े धन के बारे में पूछता पर धन कहीं था ही नहीं वह कब तक बहाने बनाती एक रात अपने पुत्र के अत्याचारों से बचने के लिए उसने कूएं में कूद कर अपनी जीवन लिला समाप्त कर दी जब गोकर्ण ने दुन्दकारी का यह हाल देखा तो वह भी घर छुड़ कर कहीं चला गया वह विभिन तीर्थस्थानों में जाकर भगवान का भजन पूजन करता और सभी के सुख दुख में समान भाव से सम्मिलित होता गोकर्ण के जाने के बाद दुन्दकारी वेश्या का मन का खर्च उठाने के लिए चोरी चकारी और ठगी का धंधा करने लगा एक दिन वह कहीं से बहुत सारा धन और आभुशन चुरा कर लाया और उसे ले जाकर उसने वेश्या को दे दिया उस रात वह वेश्या के यहां ही सोया रातरी में जब वह गहरी निंद में था तो वेश्या के घरवालों ने विचार किया कि यहां चोरी करके धन लाता है यदि यहां पकड़ा गया तो राजा इसके साथ साथ हमें भी दंडित करेगा इसे से तो अच्छा है कि इसे ही सदैव के लिए मौत के मुह में धकेल दिया जाए उन्होंने उसके गले में फंदा डालकर पहले तो उसे छट से लटका दिया लेकिन जब वह नहीं मरा तो जलती लकडियों से उसका चेहरा जलाकर उसे मार दिया गया और घर के आंगन में एक गड़ा खोद कर उसके लाश को उसमें दफन कर दिया गया वैश्याएं किसी के मित्र नहीं होती उन्हें तो सिर्फ धन से मतलब होता है मुख में जुबान बड़ी मिठी होती है और पेट में विश्वरा होता है लोगों के पुछने पर वैश्या ने कह दिया कि वह व्यापार के लिए परदेश कया हुआ है हत्या किये जाने के कारण दुन्दकारी प्रेतियोनी में पहुँच गया तीर्थ यात्रा के समय किसी ने गोकर्ण से कहा कि उसका भाई मर चुका है परन्तु उसकी अंत्यष्टि ना होने के कारण उसकी आत्मा अभी तक भटक रही है गोकर्ण ने गया तीर्थ में जाकर उसका विधिवत श्राद किया रात्री में जब गोकर्ण अपने डेरे पर आकर सोया तो उसने धुन्दकारी को प्रेतियोनी में देखा वह कभी बैल, कभी हाथी, कभी बकरा, कभी भैसा, तो कभी मनुष्य बन जाता गोकर्ण ने धैरे के साथ उससे पूछा अरे भाई, तू प्रेत कैसे बन गया, मैंने तो तेरा विधिवत श्राद कर दिया है धुन्दकारी ने रोते हुए अपना सारा हाल कहा, और बोला भाई, मैं धुन्दकारी हूँ, मैंने बड़े पाप किया है, उनके गिंती नहीं हो सकते उनहीं पापों के कारण मुझे प्रेतियोनी से मुक्ति नहीं मिल रही है, अब तुम ही अपने धर्म के परभाव से मुझे प्रेतियोनी से मुक्ति दिला सकते हो दूसरे दिन गोकर्ण ने पंडितों को अपने घर गुला कर अपने भाई की प्रेतियोनी से मुक्ति का उपाय पूछा उन पंडितों ने गोकर्ण से कहा कि वह सुर्यो पासना करके भगवान सुर्य देव से उसकी मुक्ति का उपाय पूछे गोकन्ण ने सभी पंडितों को उचित दान देकर विदा किया और जल में खड़े होकर सुर्य उपास ना की सुर्य मंत्र के प्रभाव से भगवान सुर्य देव ने गोकन्ण को दर्शन दिये और जो वरदान मांगने को कहा, तो गोकर्ण ने भगवान सूर्य से ऐसा उपाय बताने की प्रार्थना की, जिससे ये धुन्दकारी प्रितियोनी से मुक्त हो जाए वज्स शेबत भागवत का सप्ताह परायन कराओ और उसे अपने भाई को सुनाओ उसकी प्रेतियोंनी से मुक्ति हो जाएगी सुध्य भगवान की बात सुनकर गोकन्ड प्रसंद हो उठा उसने ततकाल पंडितों, योगियों और महापुर्षों को बुलाकर मंत्रणा की और शास्त्र विधी के अनुसार श्रीमत भागवत का सबताहा परायन कराया उससे सुने बहुत से स्त्री पुरुष, आबाल, बृध, धनी, निर्धन वहाँ आये दुनकारी का प्रेत एक बांस पर जिसमें साथ गाठें थी, बैठा और श्रीमत भागवत की कथा का श्रौन करने लगा पहले दिन की कथा समाप्त होने पर बांस की एक गाठ फट गई, उची शब्द ध्वनी हुई, इसी प्रकार दूसरे, तिसरे और चौथे दिन भी कथा के समाप्ती पर बांस की गाठ भारी शोर करते हुए फट गई फिर पाचवे, छठे और साथवे दिन भी ऐसा ही हुआ श्रीमत भागवत की बारह इसकंधों की कथा सुन्दने से तुन्दकारी के सारे पाप नश्ट हो गए और वह प्रेत योनी को छोड़कर बैकूंठ लोक में चला गया गोकर्ण से जाते समय उसने कहा, भाई मैंने अपने जीवन में अत्यंत जगन्य पाप किये मैं अपनी माता और पिता के मृत्यु का कारण मना, मैंने उन्हें उनके जीवित रहते भी अत्यंत दूख दिये भोगों ने मेरी बुद्धी को मुझे से छीन लिया था मुझे तो लगता था, मैं इन पापों से कभी भी मुक्त नहीं हो पाऊंगा लेकिन आपने मुझे मेरे पापों से मुक्ती दिलाकर मुझे पर बड़ा उपकार किया है श्रीमत भागवत की कथा के अतिरिक्त कोई अन्य उपाय ऐसा नहीं है जो पापों से मुक्ती दिलाने वाला हो इस संसार रुपी की चड़ में फसे लोग श्रीमत भागवत के कथा रुपी तीर्थ में इस नान करने से ही पवित्र होते हैं और इस भाव सागर से पार हो जाते हैं यह कथा अध्यन्त पावन है जो इसका पारायन किसी संसारिक एश्वर भूग की कामना से करता है उसकी उनसमस्त कामनाओं की पूर्थी होती है वैश्णों को इस पारायन कफल प्रेमा भक्ति के रूप में प्राप्त होता है इस प्रकार जो जिस भावना से इसका पाठ करता कराता है वह उन्हें प्राप्त करता है दुन्दकारी के प्रेत योनी से छुटकारा पाने के उपरांत वहाँ उपस्थित पंडितों और महात्माओं ने गोकन्ड से कहा वाद्स हमारे मन में एक संदेह उत्पन हुआ है उसे आप मिटा दीजिए यहाँ उपस्थित हम सभी ने श्रीमत भागवत कथा का सपताह प्रायन सुना परन्तु यहाँ सभी को मुक्ती नहीं मिली केवल धुन्दकारी को ही मुक्ती मिली और वह बैकुंट में चला गया ऐसा क्यूं हुआ गोकन्ड ने कहा महात्माओं इस कथा को जो व्यक्ती एकाग्रचित होकर केवल मुक्ष प्राप्ती के लिए सुनता है उसे संपून फल अवश्य प्राप्त होता है लेकिन जिनका चित सांसारी कार्यों में ही विल्जा रहता है उन्हें वैसा फल प्राप्त नहीं होता एक चित होकर ही मुक्ती प्राप्त होती है ऐसा सुनकर सभी लोगों की प्राथना पर गोकर्ण ने श्रावर मास में पुनह श्रीमत भागवत का सप्ताह परायन कराया जिन्होंने एक चित होकर उसकता को सुना उन्हें लेने के लिए स्वयम श्रीकृष्ण बैकूंठ से अभीमान निकर पधारे और गोकर्ण सहीत उन्हें लेकर बैकूंठ चले गए वैसे ही कैसे त्रेता युग में श्री राम चंद्र जी अयोध्या वासियों को लेकर सदेह बैकूंठ गए थे जिस स्थान पर सूर्य और चंद्र की पहुँच भी नहीं है वहां यह संसारी मनुष्य इस कथा के श्रवन से पहुँच जाता है इस कथा का महात्य में सभी तपों और व्रतों से उचा है ऐसा सभी को समझना चाहिए छठा ध्याय श्री नारद मुनी का सनत कुमारों से श्रीमत भागवत की सपताह विधी पूछना नारद जी ने ऐसे महत्यपून श्रीमत भागवत कथा के सपताह परायान करने की विधी के बारे में श्री सनत कुमारों से पूछा तो उन्होंने कहा रिशीवर आपने यह सुन्दर प्रश्न पूछा है मैं विश्तार के साथ इस सपताह परायान के विधी आपको बताता हूँ श्री सनत कुमार जी ने जो विधी बताई वह इस प्रकार है श्रीमत भागवत कथा का सपताह परायान वैसे तो किसी भी समय किया जा सकता है क्योंकि शुब कर्म करना किसी भी समय उत्तम है वैसे भादो, कुवार, कार्तिक वो अगहन मासों में यह सपताह परायान कराना या करना अधी उत्तम माना जाता है इन मासों में इस कथा को सुनने से बड़ा पुन्य प्राप्त होता है जब किसी के मन में इस कथा को सुनने के इक्षा जागरित हो तब किसी विद्वान व्यास जीद्वारा शुभ महुर्त देखकर इस सब्ताहा का परायन कराना चाहिए इस पारायन में अपने इश्ट मित्रों, बंधु बांधों और सुनने के एक्षुक सभी लोगों को बुलाना चाहिए इस सप्ताहा पारायन के लिए घर का स्वक्ष आंगन, उद्यान, मैदान या तिर्थ इस्थान शुब रहता है ऐसे इस्थान पर चांदनी का चंदोवा, केले और आम के पत्तों की वन्यनवार आधी का परबंध करके उसे अच्छी पकार से अलंकृत कराना चाहिए और बिछावन बिछाकर व्यास जी के लिए उचा सिहासन इस्थापित कराना चाहिए शोताओं को कथा श्रवड से पूर्व, इस्तनान ध्यान से निवृत होकर कथा इस्थान पर आना चाहिए और एक आगरचित होकर कथा का प्रसा स्वाधन करना चाहिए पहले दिन मुख्य शोता को श्री गणेश जी का पुजन करके सप्ताह परायन में बैठना चाहिए ताकि कथा के मध्य में कोई व्याधान उपस्थित ना हो पहले दिन ही एक विद्वान ब्रहमन को विश्नु सहस्तर नाम के पाठ पर बैठा देना चाहिए और ठाकुर जी को तुलसी दल चढ़ाना चाहिए मुख्य शोता को पहले दिन ही कथा प्रारंभ होने से पुर्व कथा वाचक व्यास जी और श्रीमत भागवत पुरान की पोथी को सच्चे मन से पूजना चाहिए तथा यथा शक्ति भेंट रखकर कथा प्रारंभ करने की प्रार्थना करनी चाहिए जब व्यास जी कथा का प्रारंभ करें तब पून्द मन योग और एकागरचित होकर कथा का श्रवन करना चाहिए संसारिक मोह माया और मंधनों का सर्वता त्याग कर देना चाहिए कथा के समाप्ती पर प्रती दिन भगवान श्री कृष्ण की इस्तुती में भजन आदिगाने चाहिए यह कथा चार घड़ी दीन रहने तक की जानी चाहिए दो पहर के समय कथा को विश्राम देकर दूद फल का अलपाहार व्यास जी और शोताओं को ग्रहन कराना चाहिए सबताह परायन के दोरान नित्य संध्या समय एक बार ही भोजन करना चाहिए इसके अतिरिक्त साथ दिन तक पून ब्रह्मचरे का पालन करना चाहिए मन के विकारों को दूर रखना चाहिए भूल कर भी दुशित विचारों और भावों को मन में नहीं आने देना चाहिए लोब, मोह, क्रोध आदी से सदैव दूर रहना चाहिए बासी अन, दाल, शहद, बैंगन, तर्बूज, मसूर, मेथी, उरद, प्याज, लहसुन, मूली, गाजर, कोहना अर्था काशी फल आदी नहीं खाना चाहिए अधिक भोजन कदापी नहीं करना चाहिए इससे आलस होने लगता है और शोतागण कथा के मध्य सोजाते है कथा के मध्य किसी की चुगली, इरश्या, निंदा और क्रोध आदी नहीं करना चाहिए रजस्वला और मलेच को कथा मंडप में बैठकर कथा का श्रवण नहीं करना चाहिए यदि उन्हे कथा सुनने के इक्षा हो, तो वे कथा मंडप से अलग होकर बैठे शोताओं को सत्य बोलने और दया भाव का सदयो प्रयास करना चाहिए कथा के मध्य पारस्परीक वर्थलाप और शोर आदी नहीं करना चाहिए इस कथा को यदि कोई बांज इस्त्री सुने, तो उसे संतान के प्राप्ति अवश्य होती है इसे सुनने से सभी का मनुरत सिद्ध होता है प्रति दिन कथा की समाप्ति पर तुलसी दल वप्रसाद सभी शोताओं को देना चाहिए जब कथा समाप्त हो जाए तो आठवे दिन सब्ताह का पुनाहुती यग दशम इसकंध के सुलकों से अथवा गायतरी महमंत्र के जाप से आहुती देकर करना चाहिए तदुपरांत व्यास जी अर्थात कथा वाचक वा अन्य ब्रामनों को भोजन कराके अपनी समर्थ के अनुसार वस्त्र अभूशन गौव पृत्वी बरतन वा धन आदि देना चाहिए और सम्मान पुरुवक उन्हें विदा करना चाहिए श्री वेद व्यास जी का कहना है कि इस कथा के श्रमर से मनुष्य को धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, सभी पदार्थ मिलते हैं यहां काम का अर्थ सुख और एश्वरे से है, अर्थ से सम्रिधी प्राप्त होती है, धर्म से सद्विचार और पुन्य लाव होता है, और मोक्ष से इस भावसागर से मोक्ती होने का बोध होता है इतनी बात कहने के बाद सनत कुमार बोले, रिशिवर नारद जी, यदि आपको सुनने की अभी भी एक्षा रह गई हो, तो हम इस कथा का दुसरा सब्ताहा परायन प्रारंब करें नारद मुरी ने प्रसन होकर कहा, मेरे अहो भाग, जो मुझे ऐसा औसर प्राप्त हो रहा है, यहां आपका उत्तम विचार है नारद जी के सहमती पाकर सनत कुमारों ने श्रिमत भागवत का दुसरे सब्ताहा का परायन प्रारंब कर दिया उसे सुनने के लिए आस-पास के सैकणू रिशिगण वहां एकत्र हो गया उसी समय अनेक तिर्थों में ब्रहमन करते हुए स्वयम शुकदेव जी महराज भी वहां चले आए उन्हें देखकर सनत कुमारों ने उठकर बड़े आदर भाव से उन्हें व्यास पीठ पर बैठने का निवेदन किया परन्तु शुकदेव जी ने कहा नहीं रिशिवर यह व्यास पीठ आपके लिए ही निर्मित की गई है सब्ताह परायण आप ही करेंगे यदि आप कहें तो मैं शुताओं से कुछ निवेदन करना चाहता हूँ सभी ने एक स्वर से शुकदेव जी को सुनने के इक्षा प्रकट की तो शुकदेव जी शुताओं से बोले उपस्तित शुतागण आप सभी लोग अगहन मासों में श्रीमत भागवत कथा के सब्ताह परायण को एक आगर्चित होकर सुने यह कथा वेद रुपी व्रिक्ष का फल है अर्थात वेदों का सार तत्वे इस कथा में नहीं थे संसार में दुसरे जितने भी फल होते हैं उनमें गुठली और छिल्का रहता है परन्तु यह फल उन सभी फलों से निराला है इसमें अम्रित रसभरा हुआ है इस अम्रित का पान करने से मनुष्य भावबंधन के चक्र से मुक्ती पा जाता है इसलिए इसे बार बार पीना चाहिए यह कथा सबसे पहले श्री नारायन ने श्री ब्रहमा जी से कही थे श्री ब्रहमा जी ने इसे अपने पुत्र श्री नारत जी को बताया श्री नारत जी ने इससे मेरे पुझी पिता श्री कृष्णे दोएपायन वेद व्यास्ची से कहा पिता श्री ने यह कथा मुझे पढ़ाई और मैंने इससे राजा परिक्षित को सुनाया और उसका दुख दूर किया शोतागण पून मनयोग से श्री शुकदेव जी का प्रवचन सुन रहे थे श्री शुकदेव जी आगे बोले मेरे प्रिये शोतागण आप सभी शुध और प्रबुध मन से यहां इस कथा का रसामरित प्राप्त करने के लिए एकत्र हुए है यह आपको जानना चाहिए कि इसमें जो सारतत्त्त विद्यमान है वह अठारों पुराणों के सारतत्त्त से भी उत्तम है साधू और वैश्टों जन का यही सर्वत्तम और बहुमुल्य धन है स्वर्ग में तपस्वी गण, ब्रह्म लोक में स्वयम ब्रह्मा, कैराश अर्थात शिव लोक में आशुतोष शिव और बैकूंठ लोक में श्री लक्षमी जी इस कथा को अपने श्रेमुक से गाती है जिस समय श्री शुकदेव जी शोर्तागण को अपना परवचन सुना रहे थे उसी समय बैकूंठ पती श्री विश्णू, श्री ब्रह्मा, देवराज इंद्र, श्री वरूंड देव, श्री कूबेर देव तथा प्रहलाद आदी भक्त वहाँ उपस्थित हो गए उन्हें देखकर वहाँ उपस्थित सभी जन उनकी जैजैकार करने लगे नारत जीतो हर्शा तिरेक में खड़े होकर नाचने लगे भक्त प्रहलाद ने करताल बजानी प्रारम की तो भक्त उद्धव मंजीरा बजाने लगे दिवराज इंद्र मिर्दंग पर थाप देने लगे उस समय तिर्लोकिनाथ श्री नारायन ने जब सभी को प्रेम में लीम देखा तो कहा भक्तों जिसके मन में जो इक्षा हो सो मांग लो नाराद जी ततकाल हाथ जड़ कर बोले प्रभू आपके दर्शनों का स्वभाग हमें प्राप्त हुआ है इसे से अधिक ऐसी कौन सी वस्तु है जिसे हम मांगे आपने दर्शन देकर हम सभी को कृत कृत कर दिया आप अपने चरणों की भक्ती हम सभी को दीजिए श्री नारायन ने तथास्तु कहा और अंतरधान हो गए सब्ताह यग्यपूर्ण हुआ श्री सूत जी से यह कथा सुनकर शोनक आधी 88,000 रिशियों ने सूत जी से पूछा हे सूत जी श्री शुकदेव जी महराज ने यह कथा राजा परिक्षित को कब सुनाई थी और गोकर्ण तथा सनत कुमारों ने यह कथा कब कही थी यह हमें बताईए श्री सूत जी ने कहा रिशिवर जब श्री कृष्ण जी द्वारकापुरी से बैकूंठ लोग को पधारे तब उसके तीन सो वर्ष पस्चात भादो मास की नवमी के दिन श्री शुकदेव जी ने यह कथा राजा परिक्षित को सुनाई थी और इसका पारायन उन्होंने साथ दिन में किया था वह इस्थान गंगा के तटपर है और कलियुग में उस स्थान को शुक्रताल के नाम से जाना जाता है यह शुक्रताल नाम शुक्रताल का अपब्रांश है यहाँ एक विशाल वटव रिक्ष है इसी के नीचे बैठकर श्री शुकदेव जी ने यह कथा कही थी आज यह इस्थान एक तीर्थ इस्थान के रूप में विक्सित हो चुका है इस कथा के 200 वर्ष पस्षात गोकर्ण ने गया तिर्थ में इस कथा का सब्ताह परायन कराया था उसके 300 वर्ष पीछे इस कथा का सब्ताह परायन श्री सनत कुमारों ने श्री नारत जी क्यों पस्तिती में कराया था यहाँ उसी कथा का वर्णन किया गया है इस अम्रितमई कथा का जो भी प्रेम से श्रमन करता है या दुसरों को सुनाता है उसको सभी फल प्राप्त होते हैं और वह जीवन मुक्त कहलाता है जीवन से मुक्ती कदात पर्य यहां सभी प्रकार की मोह माया और सांसारी के बंधनों से मुक्त हो जाना है ऐसा भागवत पुरुष अर्थात जीवन मुक्त इस संसार में रहकर भी निश्प्रिह भाव से सभी के प्रती प्रेम और संभाव रखता है उसे अपने लिए किसी पदार्थ का लोब नहीं रहता वह संसार में रहकर भी संसार से परे होता है उसका हर पल और हर घड़ी श्री भगवान मुरली धर की रूप माधुरी में खोया रहता है इस प्रकार श्रीमत भागवत महत्म पून हुआ इसके आगे आप प्रथम इसकंध के अध्यायों का अश्रावन करेंगे प्रथम इसकंध प्रथम इसकंध में कूल अध्यायों की संख्या 19 है तो चलिए कथा आराम करते हैं प्रथम अध्याय से हिंदू रिचुवल्स हिंदू रितिरिवाज सरातन धर्म के प्रसार के लिए अधक प्रयत्न कर रहा है इस यात्रा में अब हमें आप सभी के सहयोग की और अधिकाव शक्ता है ताकि हम अपने वेदों, पुराणों, उपनीशदों और शास्त्रों आधी का ओडियो भुग के रूप में पुनर संकलन कर भावी पिडियों के लिए इन्हें संदक्षित कर सके तो आए इस बिहत कारे को सकार करने है तूँ, हम सभी साथ मिलकर इस जिम्मेदारी का वहन करते हैं इस शुब कारे है तूँ आप से नियूनतम अंशदाल प्रतिव्यत्ती की अपिक्षा है आप अपने समर्थ अनुसार कोई भी राशी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए पेमेंट आइडी के द्वारा हम तक पहुचा सकते हैं पहरा अध्याए श्री सूत जी से शोनक आधी रिश्यों द्वारा प्रश्ट करना मंगलाचरण जिससे इस जगत की श्रिश्टी, इस्थिती और विलय होता है जो समस्त पदार्थों में इस्थित है जो अस्तित्व विहीन पदार्थों से अलग है जो जड़ नहीं अपितु चेतन है जो परतंत्र नहीं अपितु स्वयम प्रकाश है जो ब्रह्मा अथवाहिरन गर्व नहीं अपितु अपने संकल्प मात्र से ही जो वेद ग्यान को देने वाला है जिसे जानने के लिए बड़े-बड़े मनीशी और विद्वान भ्रहमित हो जाते है जैसे सूर्य रश्मियों में जल का जल में अस्थल का और अस्थल में जल का भ्रहम हो जाता है वैसे ही जिसमें यह त्रिगुन में जागरत, स्वप्न और सोशुप्ती स्रिष्टी मिथ्या होने पर भी वस्ततह सत्य प्रतीत होती है उस स्वयम, प्रकाश तथा सर्वता माया से परिपूर्ण होते हुए भी उस से मुक्त रहने वाले परम सत्य स्वरूप परमात्मा का हम ध्यान करते हैं नैमी शरने में एकत्र शोनक आदी रिशियों ने सूत जी से प्रार्थना की हे सूत जी, आपने श्री वेद व्यास जी के पास बैठकर सभी पुरानों और धर्म शास्तरों का अध्यान किया है कृप्या हमें भी बताईए कि उन पुरानों और धर्म शास्तरों तथा गुरुजनों के उपदेशों में ऐसा क्या है जिसे से कलियूग में निवास करने वाले जीवों का कल्यान हो सके आप संत समाज के भूशन है आप तो जानते हैं कि इस कलियूग में लोगों की आयू कम है और धर्म कर्म तथा साधना में उनकी रूची भी नहीं है लोग आलसी और भौतिक वादी हो गए है इसी कारण वे विविध प्रकार की विग्ने बाधाओं में घिरी रहते हैं साथ ही धर्म शास्त्र और पुरान भी इतने बड़े हैं कि उन्हें सुनने या पढ़ने का धहरे भी लोगों में नहीं रह गया है आप अपनी बुद्धी से उनका सार तत्व हमें बताईएं ताकि हमारा कल्यान हो सके एक अन्य रिशी ने कहा हे सूत जी महामुनी वेद व्यास जी ने श्रीमत भागवत पुरान में मोक्ष के लिए फल की कामना से रहिते श्रेष्ठ धर्म का उल्लेक किया है इस गरंथ में सत्पुर्षों के लिए जानने योग्य उस सत्य स्वरूप परमात्मा के साकार स्वरूप का चरित्र वर्नित हुआ है जो जीवन के तीनों पापों आधि पौतिक अर्थात शालिरिक और मानसिक दुख आधि देविक अर्थात देविय आपदाय भूत परित आधि के दुख तथा आध्यात्मिक अर्थात परमात्मा या आत्मा को जानने का दुख इन सभी दुखों का जड़ से विनाश करने वाला है और परम कल्यानकारी है हे सोत जी आप निश्पाप हैं आपने समस्त इतिहास पुराण और धर्म शास्त्रों का विधीवत अध्यायन किया है आपका हिर्दय बड़ा सरल है आप गुरू की कृपा वा अनुगरह के पात्र बने हैं आप हमें कृपिया यदुवश्यू के रक्षक भक्त वतसल भगवान श्री कृष्ण के अवतार की कथा सुनाईए और हमारे जीवन को परमात्मा के उस अध्भूत चरितर से रसामरित करके हमें जीवन मिर्थिव के इस चक्र से मुक्ति देलाईए तीसरे रिश्य ने कहा हे सूत जी आप जैसे परम विरक्त परम शांत मुनी जनी भगवान के श्री चरणों में निवास करते हैं आपके संसर्ग से संसार के जीव पवित्र हो जाते हैं आप जैसे भक्त जब भगवान की लिलाओं का गान करते हैं तब ऐसा कौन मनुष्य होगा जो आत्म शुद्धी के एक्षा रखने पर उसका शवन नहीं करेगा श्री नारत जी जैसे दिवर्शी तक ने जिन श्री कृष्ण की लिलाओं का गान किया है उस लिला को आप हमें सुनाईए हे सुद्धी जी भगवान श्री कृष्ण की पूर्ण कीर्थी और उनकी लीला सुनने की हमारे उतकट एक्षा है श्री हरी की कथा सुनने के लिए हमारे पास दिर्ग कालीन आउकाश है जैसे समुद्र पार जाने वालों के लिए कोई कर्णधार मिल जाता है उसी प्रकार इस भव सागर से पार जानी के इक्षा रखने वाले हम लोगों से स्वभाग वशही ब्रह्मा ने आपको हम से मिलाया है कृपया हमें बताईए कि धर्म रक्षक ब्रहमन भक्त योगश्वर भगवान श्रीकृष्ण के अपने धाम में पधार जाने पर धर्म ने अब किसकी शरण लिया हमने सुना है कि कलिव के प्रारंभ में श्रीकृष्ण जी ने सगुं रूप धर कर श्रीबल राम जी के साथ इस धरा पर अवतार लिया था उस परब्रम्भ परमिश्वर की लिलाओं की कथा सुनकर 84 लाख योनियों में जन्म लेने वाला जीव आवा गमन के चक्र से मुक्ति पा जाता है हमें कृप्या उन भगवान श्रीकृष्ण की पावन कथा सुनाने की कृपा करें दूसरा अध्याए भगवान की कथा और भक्ति का महत्व शोनक आदे रिशियों के प्रश्ण सुनकर सुथ जी बहुत प्रसन हुए उन्होंने रिशियों से कहा जिस समय श्री शुकदेव जी का यग्यो पवित संसकार भी नहीं हुआ था उन्होंने अकेले ही सन्यास लेने का निर्णे किया वेवन को जाने लगें तो उनके बिछडने के विरह से व्याकुल होकर श्री वेद व्यास जी पुत्र मोह में उन्हें पुकारने लगें किन्तु शुकदेव जी ने उनके पुकारने को अनसुना कर दिया और मन ही मन सोचने लगें कि पिता श्री सांसारिक मोह माया से ग्रसित हो रहे हैं उसी समय वन के व्रिक्षो ने व्यास जी से कहा रिशिवर इस संसार में न कोई किसी का पिता है और न किसी का पुत्र प्रतियक जीव का यह शरीर सदेव जीवन मिर्तिव के आवागमन चक्र में फसा रहता है शरीर मरता है आत्मा नहीं आपको शरी शुकदेव जी के भक्ती मार्ग में व्योधान उपस्थित नहीं करना चाहिए यह सुनकर व्यास जी को संतोश हुआ और वे वापस लोटने लगे परन्तु फिर न जाने क्या सोचकर वे वन में शुकदेव जी के पीछे पीछे चलने लगे शुकदेव जी श्री कृष्ण की भक्ती में लीन आगे चले जा रहे थे तभी मार्ग में एक सुन्दर सरोवर दिखाये दिया उस सरोवर में कुछ सुन्दर इस्त्रिया नगने होकर इसनान कर रही थे उन्होंने शुकदेव जी को आते देखा तो किसी प्रकार की लज्जा नहीं की और उसी प्रकार इसनान करती रही शुकदेव जी आगे बढ़ गए कुछ देर बाद व्यास जी वहाँ आये तो इस्त्रियों ने ततकाल अपने वस्त्र पहन लिये और लज्जा से सिर जुका कर एक और खड़ी हो गई व्यास जी ने उनसे पूछा तुमने मेरे पुत्र को देखकर तो परदा नहीं किया और मुझे देखते ही वस्त्र पहन लिये इसका भेद क्या है उन इस्त्रियों ने कहा रिशिवर आपको इस्त्री पुरुष का ग्यान है जबकि शुकदेव जी को इस्तरी पुरुष का कोई भेद ग्यात नहीं है इसलिए हमने उनसे लज्जा नहीं की और आपको देखकर वस्तर पहन लिए इस्तरीयों के वचन सुनकर व्यास जी सोचने लगे कि निस्प्रिह और निश्चर भाव से जो भक्त परमात्मा में भक्ती रखता है उसे इस संसार का कोई मोह नहीं रहता मेरा पुत्र निश्च ही परमात्मा का भक्त है भविश्य में यह लोग हीत में ही अपना जीवन यापन करके लोगों का कल्यान करेगा तब ही तो इन इस्त्रियों ने मेरी नहीं इसकी प्रशंसा की है ऐसा विचार कर वे वापस लोट पड़े सूद जी बोले रिशिवर मनुष्यों के लिए सर्वश्रेश धर्म वही है जिसे से भगवान श्रिक्रिष्ट में भक्ती भाव उत्पन होता है यह ऐसी भक्ती होती है जिसमें किसी लोकिक पदार्थ के कामना नहीं की जाते इस भक्ती से मनुष्य का हिर्दय सच्चिदानन स्वरूप परमात्मा की उपलब्धी से कृत-कृत्य हो जाता है भगवान श्रिक्रिष्ण की रूप माधुरी में समर्पित हो जाने से निश्काम, ग्यान और वैरागे का जन्म होने लगता है धर्म का फल है मोक्ष उसकी सार्थक्ता भोतिक कामनाओं के पूर्ती में नहीं है भोग विलास का कर्म किवल इंद्रियों की संतुष्टी के लिए नहीं होता उसका अर्थ जीवन निर्वाह से होता है भक्त और भगवान के मध्य जब भेद समाप्त हो जाता है तब मुक्ती हो जाती है विचारवान पुरुष भगवान के चिंतन से कर्मों के बंधन को काट डालते है हे रिशियों पवित्र तीर्थों का सेवन करने से उनमें श्रद्धा रखने से भगवत कथा में सहज ही रूचि उत्पन हो जाती है भगवान श्री कृष्ण के यश का अश्रवन करने तथा उनके नाम का जब किर्दन करने से जीवन पवित्र हो जाता है श्रीमद भागवत और भगवान के भगतों का निरंतर श्रवन करने से अश्रूभ वासनाएं तथा विकारों का नाश हो जाता है चित्ते निर्मल हो जाता है हे रिदय में आत्म स्वरूप परमात्मा के सक्षतकार होते ही सारे बंधन स्वयम ही तूट जाते हैं और हिर्दय परमानंद की अनभूती से भर जाता है सूत जी ने आगी कहा रिशियों इस प्रकृती के तीन गूड हैं सत्व, रज और तम इनहीं गूडों से लिप्त इस सिष्टी के उत्पती, इस्थिती और विनाश होता है धर्म शास्त्रों में श्री ब्रह्मा को इस सिष्टी का जनक, श्री विश्ण को पालक और श्री शिव को संहार करने वाला देउता कहा है परंतु ब्रह्मान का सत्व गूड ग्रहन करने वाले श्री हरी हैं तमोगुण से रजोगुण श्रेष्ट है और रजोगुण से सत्वगुण श्रेष्ट है यह सत्वगुण ही भगवान से योग कराने वाला है प्राचीन काल से ही महत्मा लोग अपने कल्यार अथ्वा मुक्ती के लिए विश्वध रूप परमात्मा श्रीहरी की अराधना करते रहे हैं जो लोग इस भव सावर से पार जाना चाहते हैं वे न तो किसी के निंदा करते हैं और न किसी का दोश ही देखते हैं वे भगवान विश्णू और अनेक अंशावतारों में अपने आपको समर्पित करते हैं वेदों का तातपर श्रीकृष्ण से है यग्यों का उदेश श्रीकृष्ण की आहूती देने से है योग श्री कृष्ण के लिए किया जाता है और समस्त कर्मों की परिसमापती भी श्री कृष्ण मही होती है ज्ञान से तप से धर्मों के अनुष्ठान से और समस्त गतियों से होने वाले अर्थ की परणिती श्री कृष्ण मही होती है अगनी एक ही है किन्तु विविध्य प्रकार की लकड़ियों को जलाते समय उसका रंग रूप परिवर्तित हो जाता है और वह अलग अलग दिखलाई पढ़ने लगती है जबकि अगनी का स्वरूप उसका प्रभाव उसके वृति एक ही रहती है इसी प्रकार सभी जीवों के आत्मरूप परमात्मा एक ही है वे संपूम लोकों की रचना करने वाले हैं वे ही देव, दैत, पशुपक्षे, इस्तरी पुरुश और सभी जलचरों में निवास करते हैं और उनका पालन करते हैं तीसरा अध्याय भगवान श्रीहरी के अवतारों का वर्णन सूत जी कहते हैं जब स्रिष्टी के आदी में भगवान ने लोकों के निर्मान की एक्षा की तो उन्होंने अपनी माया से संयुक्त होकर पुरुश रूप में अवतार लिया उनका यह पुरुश रूप सोलह कलाओं, दस इंद्रियों, एक मन और पांच महाभूतों जल, पृत्वी, अगनी, वायू और आकाश से परिपूर्ण था तब वे शीर साजर में शेश नाक की स्षया पर शयन कर रहे थे उस समय भगवान ने अपनी योग नित्रा का विस्तार किया उनकी नाभी से निकले कमल पुष्प पर प्रजापती ब्रह्मा प्रकठ हुए यह पुरुश रूप भगवान नरायन का विराट रूप था इसी विराट रूप से तीनों लोकों स्वर्ग, पृत्वी और पाताल की कलपना की गई है यह भगवान का विशुध सत्व मैं श्रेश्ट रूप है भगवान के इस स्वरूप में हजारों सीर, हजारों हाथ, हजारों पैर, जांगे, भुजाएं, मुख, कान, आँखें, नासिकाएं आदि हैं भगवान का यह विराट रूप नरायन विविध अवतारों को जन्म देता है लाखो जीओं योनिओं में इसी नरायन का सुक्ष्म अंश्विध्यमान है सबसे पहले भगवान ने कौमार सर्ग में सनक, सनन्दन, सनातन और सनत कौमार नाम के चार ब्रहमनों के रुप में उतार लिया और अखंड ब्रहमचले का कठोर व्रत का पारन किया दूसरी बार जल में डुबी हुई प्रिथिवी के उद्धार के लिए सुकर का अवतार लिया तीसरा अवतार दिवर्शी नारत के रूप में लिया और नारत पांच रात्र का उपदेश दिया चौथा अवतार नर नारायन के रूप में उन्होंने धर्म की पत्नी मुर्थी के गर्व से लिया इस समय उन्होंने रिशी रूप में मन और इंद्रियू के नियंत्रन अर्थात सैयम करने का कठोर तप किया पांच वे अवतार में वे सिद्धों के स्वामी कपिल के रूप में आए छठे अवतार के रूप में वे अनसुया के पुत्र दत्ता त्रे बने सातवा अवतार उन्होंने यग्जी के रूप में रूची प्रजापती की पत्नी आकूती के गर्व से लिया और अपने पुत्र यम आदी देवताओं के साथ मिलकर स्वायम्भुव मनवंतर की रक्षा की आठवा अवतार रिशव देव के रूप में राजा नाभी की पत्नी मेरु देवी के गर्भ से लिया और आश्रम वासियों को परम हंसों का मार्ग दिखाया नववा आवतार उन्होंने रिशियों की प्राथना पर राजा प्रिथु के रूप में लिया इस आवतार के रूप में भगवान ने प्रिथवी पर फैली समस्त औशदियों का दोहन किया यह आवतार लोग कल्यान के लिए लिया गया था दस्वा आवतार मत्सिक रूप में तब लिया जब चाक्छुस मनवंतर में त्रिलों की समुद्र में डूप गई थी उस समय प्रिथवी रूपी नौका पर बैठा कर भगवान ने अगले मनवंतर के अधिपती वेबस्वत मनु की रक्षा की थी जिस समय देवता और देते समुद्र मन्थन कर रहे थे तब भगवान ने कच्छप रूप में ग्यारावा आवतार लिया था और मन्राचर परवत को अपनी पीठ परधारान किया था 12 आवतार धरवंतरी के रूप में लिया जब ये समुद्र से अम्रित कलशलेकर निकले थे 13 आवतार मोहन रूप में लिया और दैतियों को अपनी मोहिनी छबी से मोहित करके वह अम्रित देवताओं को पिलाया था चौद्रहवा अवतार निरिस्सिह का था और अपने भक्त प्रहलाद की रक्षा के लिए दैतिराज हिरन कशिप को मारा था पंद्रहवा अवतार वामन का लिया था और दैतिराज बली के यग में जाकर तीन पग में पूरे ब्रहमान को नाप लिया था सुलाहमा अवतार परशुराम के रूप में लिया और बहमर द्रोही छत्रियों का 21 वार विनाश किया सत्रहमा अवतार सत्यवती के गर्ब से कृष्ण दुएपायन व्यास के रूप में लिया और वेदों की कई शाखाएं बनाकर अनेक पुराणों महाभारत आदी धर्म ग्रंतों की रचना की 18 वा अवतार उन्होंने दश्रत नंदन अयोध्यापती श्री राम चंद्रिग रूप में लिया और आक्छास राज रावन का वत किया 19 वा अवतार श्री बलराम के रूप में और 20 वा अवतार श्री कृष्ण के रूप में लिया तथा कंस जरासंध और दुर्योधन जैसे पापियों का वद्ध करके पृत्वी का भारहल का किया कल्यूग आने पर बुद्ध के रूप में 21 वा अवतार लिया और 22 वे अवतार के रूप में भगवान कल्यूग के अंत में विश्णु यश नामक ब्राहमन के घर कल की रूप में आवतिर्ण होंगे हे रिशियों श्रीहरी के असंख आवतार महापुर्शों के रूप में यदा कदा इस पृत्वी पर आवतरीत होते रहते हैं जब जब भी इस पृत्वी पर अधर्म और पाप अचार बढ़ता है तभी भगवान उस पाप को नश्ट करने के लिए किसी ना किसी रूप में इस धर्थी पर आवतार लेते हैं और अपने भक्तों की रक्षा करते हैं भगवान श्रीहरी की यह कथा अत्यंत गोपनिये और रहस्य मई हैं जो भी मनुष एकागर चित होकर नियम पुरुवक सुबह शाम प्रेम से श्रीमत भागवत कथा को पढ़ता या सुनता है वह सभी प्रकार के दुखों से छूट जाता है प्रकिर्थी स्वरूप माया से अच्छादित भगवान का यह साकार स्वरूप अत्यंत मनुषारी और अनंत गुणों से युक्त है उसे स्वयम भगवान के द्वारा कल्पित किया गया है इसके रहसे को वेही प्रेमी जन जान पाते हैं जो शुद हिर्दै से भगवान के मनभावन मोर मुकूट पितामबर्धारी श्रीक्रिश्न के रूप माधरी पर तन मन से वारी वारी जाते हैं बार बार उन पर नेउशावर होते हैं इस इस्थूल रूप से परे भगवान का जो सुक्ष्म अव्यक्त स्वरूप विद्यमान है उसे पाना अत्यंत कठीन है वो हनिराकार रूप सुक्ष्म रूप में परतेक जीव में विद्यमान रहता है यही आत्मा है इसी के प्रवेश से ने जीव का आविर्भाव होता है तथा इसी के चले जाने से जीव के मिर्ति हो जाती है यहाँ आवागमन का चक्र निरंतर चलता रहता है यहाँ सुक्षम और इस्थुल शरीर आविद्या के कारण आत्मा में आरोपित रहता है जिस समय ग्यान के आविर्भाव से यहाँ आरोप दूर हो जाता है उसी समय ब्रह्म के उस निराकार रूप से साक्षतकार हो जाता है फे रिशियों भगवान के लीला बड़ी रहस में है वे अपनी लीला से ही इस जगत का स्रिजन, पालन और संहार करते हैं परन्तो वे स्वयम इसमें आसकते नहीं होते प्राणियों के अंतः करण में चीपए रहकर समस्त ग्यानेंद्रियों और मन के माध्यं से यह जीव के सभी भावों और विशयों को ग्रहन करते हैं फिर भी उनमें लिपते नहीं होते हैं जैसे आम लोग जादवर के कर्तबों को अपनी खुली आखों से भी नहीं समझ पातें, उसी प्रकार दुर्बुद्धी व्यक्ति अनेकानेक तर्कों से ही परमात्मा की लिलाओं को नहीं समझ पातें भगवान के शक्ति अपरिमित और पराक्रम आनन्त है, उनकी थाह पाना असंभव है, वे जगत और जीव में रहती हुए भी उसे से परि है उन्हें वही जान पाता है, जो निश्कपट भाव से नित्य उनके चरणों का चिंदन करता है और अपने आपको उनमें समर्पित कर देता है रिशियों, भगवान वेद्व्यास जी ने भगवान के पावन चरित्र से परिपून यह श्रीमत भागवत नामक पुरान रचा है उन्होंने इस कल्यानकारी पुरान को लोक हित के लिए अपने पुत्र श्री शुकदेव जी को कंठस्त कराया था इसमें समस्त वेदों का सार्तत्व विद्यमान है श्री शुकदेव जी ने इसे राजा परिक्षित को गंगा किनारे बैठ कर सुनाया था उस समें मैं भी वहावपस्थित था और मुझे भी श्री कृष्ण भगवान का वह महान मनोहारी चरित्र सुनने का सवभाग प्राप्त हुआ था कल्यूग में जो लोग अग्यान रुपी अंधकार में गिर कर अंधे हो रहे हैं उनके लिए यह पुराण सुर्य की रश्मियों के सद्रिश प्रकट हुआ है मेरा जैसा अध्यायन है और जैसी मेरी बुद्धी है उसी के अनुरूप मैं श्री कृष्ण के इस महान चरित्र को आप सभी विद्वानों को सुनाने का प्रयत्न करूँगा चौथा अध्याय महार्शी व्यास द्वारा राचित पुराणों और महाभारत का परिचाय भगवान श्री हरी के अवतारों की कथा सुनकर सभी रिशी आती पसंद हुए तब सौनक जी बोले सूत जी आपने जो कथा शुकदेव जी को कही थी वह पुन्यमई कथा कृपा करके हमें भी सुनाईए वह कथा किस युग में किस इस्थान पर और किस कारण से हुई थी श्री शुकदेव जी तो एक इस्थान पर अधिक देर तक खहरते नहीं है फिर वह किस कारण से कथा सुनाने तक रूके रहे पान्डव नंदन राजार्शी परिक्षित का श्री शुकदेव जी के साथ समभात कैसे हुआ हमने सुना है कि अभि मन्यू नंदन परिक्षित तो भगवान के बड़े प्रेमी भक्त थे किस कारण से उन्होंने समराज लक्ष्मी का परत्याग करके गंगा तड़ पर मिर्त्यू पर्यांत अनुशन वरत ग्रहन किया था सूत जी ने कहा इस वरतमान चतिर्योग के तीसरी योग द्वापर में महर्शी पराशर और वसू कन्या सत्यवती के गर्व से श्रीकृष्ण द्वैपायन व्यास जी का जन्म हुआ था एक दिन सरस्वती नधी के तट पर सुर्योदय के समय वे बैठे हुए थे वे सोच रहे थे कि धर्म में आस्था न रहने के कारण संसार के लोग श्रधा हीन हो जाते हैं उनकी बुद्धी करतब्यों का ठीक प्रकार से पालन नहीं कर पाती है ऐसे में समस्त वर्णू के लोगों का हीत किस प्रकार से हो इसके लिए सरवप्रथाम उन्हों ने एक ही वेद के चार भेद कियें रीग वेद, यजूर वेद, साम वेद और अथर वेद फिर उन्होंने इतिहास और पुराणों की अलग-अलग रचना की ऐसा उन्होंने इसलिए किया था कि जीन लोगों की इसमरण शक्ती प्रबल नहीं है वे भी वेदों के मर्म को जान सके उस समय क्योंकि इस्तरिया परिवार चलाने में शुद्र दास कर्म करने में और पतित ब्राह्मन अपने हीत संधान में ही व्यस्त रहते थे यही देखकर उन्हें वेदों के अध्यायन और श्रवन से मुक्त रखा गया था लेकिन व्यास जी ने विचार किया कि कल्यानकारी शास्त्रों के आचरनों में जो लोग भूल कर बैठते हैं उन्हें भी धर्मलाव मिले इसके लिए उन्होंने महाभारत की कथा रची और उसमें वेदों का सार तत्व कथा प्रसंगों के माध्यम से लोगों के सामने प्रस्तूत किया यह दपी व्यास जी इस प्रकार अपनी पूरी शक्ती और लगन से प्राणियों के कल्यान में सदेव लगे रहें किन्तू उन्हें तब भी संतोश नहीं हो पा रहा था सरस्ती नदी के तठ पर बैठे वे सोच रहे थे कि उन्होंने महाभारत की रचना करके वेद के मर्म को खोल तो दिया है और इस्तरियों शुद्रों तथा पाप कर्म में लगी अन्य जातियों को भी धर्म कर्म में लगे रहने का सरल मार्ग बताया है फिर भी उन्हें संतोश क्यों नहीं हो रहा है शायद अभी तक उनसे भगवान के प्राप्ति करने वाले धर्म का निरूपण नहीं हो पाया है उनकी अपुनता का कारण संभावत यही है श्री कृष्ण द्वयपायन जब अपने को अपून मानकर खिन हो रहे थे उसी समय वहां दिवर्षी नारदा पहुंचे है उन्हें आया देखकर व्यास जी ततकाल उठ खड़े हुए और विधी विधान के अनुसार उन्होंने दिवर्षी नारद की पूजा की तथा उन्हें उचित आसन ग्रहन कराया पांचवा अध्याय दिवर्षी नारद द्वारा भगवान श्री हरी का गुड़गान और अपना पुर्व चरीत्र सुनाना श्री नारद जी ने अपने निकट बैठे व्यास जी से पूछा हे महाभाग व्यास जी आपने धर्म आदी से परिपून महाभारत की रचना की है उसे से आपको संतुष्ट होना चाहिए परंतु आपके चेहरे पर विशात की चाया क्यों है व्यास जी ने कहा हे दिवर्शी आपका ग्यान अगाध है आप सक्षात ब्रह्मा जी के मानस पुत्र है आप सुर्य की भाती तीनों लोकों में ब्रह्मन करने वाले है आपने तो पुरान पुरुष्ट की उपासना की है आप योगबल से सब के अंतह करण की बात जानते हैं आप ही बताएं कि मेरे दुख का कारण क्या है श्री नारत जी ने कहा व्यास जी आपने अभी तक अपने किसी ग्रंथ में भगवान के निर्मल यश का गान नहीं किया है यही आपके विशात का कारण है जिस ग्यान से भगवान संतुष्ट नहीं होते हैं वह ग्यान वह शास्त्र अधूरा है जब तक श्री हरी के अवतार भगवान श्री कृष्ण के यश का गान नहीं किया जाता तब तक वह रचना कौवों को फेक्यू ही जूठन के समान है वियास्ची दुशीत शब्दों और असुंदर भावों से रची गई रचना में यदि भगवान श्री कृष्ण के प्रती प्रेम दर्शाया गया है तो वह रचना उत्तम मानी जाती है और उससे रचनाकार के सभी पाप नश्ट हो जाते हैं सत्पुरुष ऐसी ही वाणी का श्रमण गान और कृतन किया करते हैं जिसमें भगवान श्री हरी के सुयश का वर्णन होता है वह निर्मल ग्यान भी जिसके द्वारा मोक्ष्खी प्राप्ती होती है यदि भगवान की भक्ती से शुन्य है तो वह व्यार्थ है हे महाभाग व्यास जी मैं जानता हूं कि आपकी किर्थी पवित्र है आप सत्य का पालन करने वाले द्रिढ़ वर्ती हैं आपको अब भगवान श्री कृष्ण की लिलाओं का अस्मरन करना चाहिए संसारी लोग विशे वासनाओं में पढ़कर अपना जीवन व्यर्थ कर रहे हैं वैराग से भगवान की भक्ती सिद्ध नहीं होती जो लोग भ्रमित होकर धर्म के स्वरूप को नहीं समझ पा रहे हैं और भगवान की भक्ती से दूर जा रहे हैं आप उनके लिए कोई ऐसा ग्रंथ लिखें जिसे श्रवन करके वे भगवान की प्रेम लीला में पूरे भक्ती भाव से लग सकें उनके श्री चरणों में अपने स्वर को विसरजित कर सकें हे व्यास जी जो लोग भवान श्री कृष्ण के चरण का मल के सेवक हैं वे भजन न करने वाले मनुश्यों के समान दैववश कभी वीपरीत इस्थितियों में फसने के बाद भी जीवन मिर्थिव के चक्र से मुक्ती पा जाते हैं इसलिए आप विश्वरूप पुर्षत्तम भगवान श्री कृष्ण की लेलाओं का कृतन कीजिए नारत जी का पूर्वजन्म हे मुनिवर पीछले कल्प में अपने पूर्वजन्म में मैं वेद पाठी ब्राह्मणों की एक दासी का पुत्र था मेरी माँ ने मुझे उनकी सेवा में नियुक्त कर दिया था मैं उनकी सेवा करता और उनकी आग्या से उनके बरतनों में लगी जुठन को खा लेता था उसके खाने मात्र से ही मेरे सारे पाप धूल गये और मेरा हिर्दय शुद्ध हो गया वे भजन पूजन करते तो मैं ध्यान पुर्वक उसे सुनता उन्होंने मुझे श्रीक्रिष्ण की मनोहारी कथाएं सुनाई उसे सुनकर मेरी रूची भगवान श्रीक्रिष्ण में हो गई उस रूची के कारण मेरी बुद्धी निश्चल हो गई और मैं सत असत के भेद को समझनी लगा परब्रम्भ परमात्मा को मैं अपने भीतर आत्मा में माया से कल्पित देखनी लगा तब ही रजोगुण और तमोगुण का नाश करने वाली भक्ती मेरे भीतर जागरित हो गई उन महात्माओं ने मुझे ज्यान दिया कि पुरुषत्तम भगवान श्रीक्रिष्ण के प्रती अपने समस्त कर्मों को समर्पित कर देना ही संसार के तीनों तापों से चुटकारा पाना है हे व्यासी मनुष्ठ जीवन के सभी कर्म मनुष्ठ को जन्म और मिर्ध्यू के चक्र में डालने वाले होते हैं परंतु जब इन कर्मों को श्रीक्रिष्ण को अरपन कर दिया जाता है तब इनका दुशित प्रभावन नश्ट हो जाता है और पुन्य ही शेष रह जाता है भगवान के प्रती किये गए कर्मों से ही मुक्षदायनी भक्ती प्राप्त होती है इसलिए कर्म करते हुए परतेक पल श्रीक्रिष्ण का ही ध्यान और नाम किर्थन करना चाहिए हे वी प्रवर जब मैंने इस प्रकार उनकी आग्या का पालन किया तब भगवान श्रीक्रिष्ण ने मुझे आत्म ज्यान आश्वर्य और अपनी भावना रुपी प्रेमा भक्ती का दान दिया अतह व्यास्ची आपका ज्यान पून है और आप समर्थ हैं इसलिए आप भगवान श्रीक्रिष्ण की प्रेम मैं लिला का वर्णन केजिएं बड़े बड़े ज्यानियों के जिग्यासा इसी प्रेमा भक्ती से पून होती है दुखी जन्म के कष्टों को हरने का इसके अधरिकते कोई दुसरा उपाय नहीं है छठा अध्याय नारत जी द्वारा अपने पुर्व जन्म का शेश भाग सुनाना श्री व्यास जी ने दिवर्शी नारत से पूछा हे दिवर्शी जब आपको ग्यान का उपदेश देकर वे महात्मा लोग चले गए तब आपने क्या किया तब तो आप उम्र में बहुत छोटे थे आपकी शेश आयू किस प्रकार व्यतीत हुई श्री नारत जी ने कहा हे व्यास जी उनके जाने के बाद मैं अपनी मा की सेवा में लग गया क्योंकि मैं अपनी मा का एकलोता पुत्र था और उसे भी मेरे अतरिक्त कोई अन्य सहारा नहीं था मैं अपनी मा के सन्ह बंधन में बंध कर उस ब्रामर बस्ती में ही रहा उस समय मेरी आयू पांच वर्ष की थे मुझे दीशा, देश और काल के संबंध में कुछ भी ग्यान नहीं था एक दिन संध्या के समय मेरी मा गाय का दुध दोहने के लिए घर से निकली तो एक साप ने उसे डस लिया और काल के क्रूर पंज से वह नहीं बश सकी मैं अनात हो गया एक दिन मैं उत्तर दिशा की ओर चल दिया उस समय मुझे कुछ भी पता नहीं था कि मुझे कहा जाना है उस ओर मार्ग में मुझे अनेक धन धाने से संपन देश, नगर, गाउं और अहिरों की बस्तियां मिली नदी, परवतों के तटवर्ती पड़ाव, वाटिकाएं और उपवन मिले सुन्दर जल से भरे जलाशे और भयान को वन मिले मैं अकेला था, एक गोर जंगल देखकर मैं रुक गया उसमें भयानक हिंसत पशु गुमते दिखाई पड़ रहे थे चलते चलते मेरा शरीर ठक कर चूर हो गया था तभी मुझे बड़े जोरों की प्यास लगी और भूक भी सताने लगी मैंने एक नदी में स्नान किया और उसका शितल जल पिया मेरी ठकान मिट गई मैं एक पीपल के व्रिक्ष के नीचे बैठ गया और जैसा महात्माओं से सुना था वैसा ही भगवान का इसमर्न करने लगा धीरे धीरे भगवान के दर्शन की मेरी अविलाशा तिवरे होने लगी और मेरा रोम रोम पुल की थो उठा तभी भगवान ने मुझे साक्षात दर्शन दिये उनका दर्शन पाकर मेरा तन मन शांत और शितल हो गया तभी भगवान अंतरदान हो गये भगवान का वहरूप समस्त शोकों को हरनी वाला और अत्यधीक लुभावना था भगवान के अंतरधान होते ही मिरे हिर्दे की चाहना बहुत अधीक बढ़ गई और मिरा मन बार बार उनके दर्शनों के लिए तडपने लगा मुझे व्याकूल देहकर वहां आकाश वाड़ी हुई वद्स अब इस जन्म में तुम मेरे दर्शन पुनह नहीं कर पाओगे जिनकी वासनाए पूरी तरह से शान्त नहों हो गई हो उनके लिए मेरा दर्शन अत्यंत दुरलब है तुम्हारे हिर्दय में मुझे प्राप्त करने के लालसा जागरित हो इसलिए मैंने तुम्हें अपने रूप की एक जलक दिखाई है अल्पकालिक संत सेवा से तुम्हारे चितिवरिती मुझे में इस्थित हो गई है मुझे प्राप्त करने का तुम्हारा संकल्प अब कभी नहीं तूटेगा स्रिष्टी के प्रलय हो जाने पर भी मेरी स्मृति तुम्हारे हिर्दय में बनी रहेगी ऐसा कहकर वहवाणी शांत हो गई एव व्यास जी तभी से मैं निरंतर भगवान के रहस्य मैं और मंगल मैं मधूर नामों और लिलाओं का संकिर्टन करते हुए भटक रहा हूँ उनकी खोज में न जाने मैंने कितने जन्म लियें मुझे इसका स्मर्ण नहीं है केवलव रूप माधुरी हर जन्म में मुझे स्मर्ण रहती है मेरा मन और हिर्दय भगवान के क्रिपा से शुद्ध हो गया है समस्त वासनाय मिट गई है मेरा जीवन श्री कृष्ण के चरणों में अर्पन हो गया है मेरा पंच भौतिक शरीर कभी का नश्ट हो चुका है एक सहस्तर चतुर्योग बीत जाने पर जब ब्रह्मा जी जागें और कल्प के अंत में उन्होंने पुनह स्रिष्टी की रचना करने की इक्षा की तब उनकी मानसिक शक्ती से मेरा पुनह जन्म हुआ मेरा यह शरीर पंच भूतों से अच्छादित दिखाई देने पर भी उसे से परे है अब मैं भगवान की क्रिपा से इक्षा करने मात्रे से ही तीनों लोकों में विचरन कर सकता हूँ मेरे जीवन का वरत भगवान का भजन करना है जो निरंतर चलता रहता है उन्ही की क्रिपा से विभोशीत इस वीणा के तारों को छेड़ कर मैं नारायन नारायन का जाप करते हुए सभी लोकों में विचरता रहता हूँ श्रीहरी के चरन कमल ही समस्त तिर्थों के उद्गमस्थल है उनका ये शोगान करना मुझे अत्यंते प्रिया है अब वे हर पल हर छण मेरे हिर्दय में वास करते है भगवान की लिलाओं का संकिर्टन संसार सागर से पार उतारने का एक मात्र अद्भूत जल्यान है हे व्यास जी काम और लोब की चोड़ से आहत हुआ हिर्दय भी श्री कृष्ण की एकागर सिवा से ततकाल शांती प्राप्त कर लेता है यह मेरा प्रत्यक्ष अनभव है व्यास जी आपका हिर्दय निश्पाप है आपने मुझ से जो पूछा मैंने यथा संभव उसका उत्तर आपको दे दिया है सूत जी ने कहा हे शोनक आदे रिशिवर दिवरश्री नारद ने इस प्रकार कहकर जाने की अनुमते लिए और वीणा बजाते हुए वहां से चल दिये पीछे व्यास जी सोचते रह गए हे दिवरश्री आप धन्य है श्री कृष्ण के नाम संकिरतन से आप स्वयम तो आनंदित होते हैं दुसरों को भी आनंदित करते हैं सात्वा अध्याय व्यास जी द्वारा श्रीमत भागवत की रचना और सूत जी द्वारा महा भारत के अंशो का उल्लेक शोनक आधी रिशियों ने सूत जी से पूछा सूत जी दिवरश्री नारत जी के जाने के उपरांत महारश्री व्यास जी ने क्या किया सूत जी ने कहा हे रिशिवर नारत जी के जाने के उपरांत बदरिकाश्रम में बैठकर व्यास जी ने श्री कृष्ण के चरित्र और लीलाओं को लेकर श्रीमत भागवत नामक महापुरान की रचना की और उसे अपने पुत्र श्री शुकदेव जी को कंठस्त कराया उन्होंने भी पून मनयोग से इस ग्रंथ का अध्ययन किया राजा परिक्षित के जन्म और कर्म की कथा सूत जी ने कहा हे रिशिवर अब मैं आपके सम्मुख वह कथा कहता हूँ जिसके कारण राजा परिक्षित को गंगा तट पर अन्शन करना पड़ा और श्री शुकदेव जी द्वारा श्री मत भागवत की कथा कहकर राजा परिक्षित को मोक्ष के प्राप्ति होई इस कथा में भगवान श्री कृष्ण के जीवन की अनिकू कथाओं का वणना आता है और उनके द्वारा प्रतिपादित धर्म का संदेश भी इसमें नहीं थै जिस समय महाभारत युद्ध में कौरवो और पांडवों के दोनों पक्षों के अधिकांश वीर वीरगती को प्राप्त कर चुके और भीम सेन के प्रहार से दुर्योधन की जांग तूट चुकी तब अश्वत्हामा ने अपने मित्रे दुर्योधन का प्रिय करने के लिए द्रोपदी के पांचों पुत्रों को माडा ला था उस समय वे सो रहे थे अश्वत्हामा ने उन्हें ही पांडो समझ लिया था रात्री के अंदकार में वह उन्हें पहचान नहीं पाया था यह घटना दुर्योधन को भी बहुत अप्रिये लगे उसकी दृष्टी में सोते व्यक्ती का वध करना जगन्य नीच कर्म था उन बालकों के वध से उनकी माता द्रौपदी विलाप करने लगी अर्जुन ने द्रौपदी को सांतोना देते हुए क्रोध में भर कर कहा ही कल्याणी मैं तुम्हारे आसु तभी पोछूँगा जब उस आतताई नीच ब्राहमण का सीर काट कर तुमें भेंट नहीं कर दूँगा पुत्रों की अंतेष्टी के बाद तुम उस पर पैर रख कर इस्नान करना ऐसा कहकर अर्जुन अपने मित्री श्री कृष्ण को अपना सार्थी बनाकर गुरु पुत्र अश्वत्हामा को डूंडने निकल पड़े जब अश्वत्हामा ने अर्जुन को अपनी और आते देखा तो उसने अपनी रक्षा के लिए ब्रहमास्तर का प्रियोग करने का विचार किया वह उसे चलाना तो जानता था पर वापस लोटाने की विधि उससे मालुम नहीं थी परन्तु अपने प्राणों पर संकट आया देखकर उसने ब्रहमास्तर का संधान किया उसके संधान करते ही समस्त दिशाओं में प्रशंड तेज भैल गया अरजुन को लगा कि यदि अश्रुथामा ने ब्रहमास्तर चला दिया तो उसके प्राण निश्चित रूप से संकट में पड़ जाएंगे उसने ततकाल श्रीकृष्ण से उसकी काट का उपाय पुछने के लिए प्रार्थना के भगवान श्रीकृष्ण ने कहा हे पार्थन यह श्रुथामा का छोड़ा गया ब्रहमास्तर अमोग है इसकी कोई काट नहीं है इसे ब्रहमास्तर से ही रुका जा सकता है तब अरजुन ने भगवान की परिक्रमा करके ब्रहमास्तर का संधान किया तब दोनों ब्रहमास्त्रों के टकराने से मानों प्रलय आ गई, सर्वत्र अगनी वर्षा होने लगी, भयानक रव आकाश में गुझनी लगा, उस अगनी से प्रजा का नाश होते देखकर श्री कृष्ण की अनुमती से अर्जुन ने दोनों ही बाणों को वापस लोटा लिय परन्तु अर्जुन का क्रोध शांत नहीं हुआ, उसने जपट कर अशुत्थामा को पकड़ लिया और उसे बांध कर अपने शीर की ओर चल दिया श्री कृष्ण ने कहा, हे अर्जुन यह नीच ब्राह्मन है, ऐसे नीच ब्राह्मन को मारने में अधर्म नहीं है, इसे मार डालो परन्तु अर्जुन ने उसे नहीं मारा और कहा हे माधो यहाँ गुरु पुत्र है ये दिपी इसने सोते हुए मेरे पुत्रों को मार कर जगने पाप किया है फिर भी इसका वध करने को मेरा मन नहीं करता इसका न्याय द्रौपदी ही करेगी अर्जुन ने अश्वत्रामा को लाकर द्रौपदी के सम्मख खड़ा कर दिया अश्वत्रामा नीच कर्म करने के कारण सीर जुकाय खड़ा था गुरु पुत्र को इस प्रकार बांध कर लाया जाना द्रौपदी को अच्छा नहीं लगा उसने कहा स्वामी ये ब्राहमण है हम लोगों के पुज्य है इन्होंने जो दुश्कर्म किया है उसके लिए परमात्मा इन्हें दंड देगा आप ब्रह्म हत्या के दोशी ना बने इन्हें छोड़ दे सुद्र जी ने कहा हे शोना कादे विश्यों द्रौपदी की बात धर्म के अनुकूल थी शमा इस तरी का सबसे बड़ा धर्म है वहाँ उपस्थित सभी द्रौपदी की बात सुनकर चुप खड़े रह गए परंत भीम बौखला उठे वह चिल्लाए इस दुष्ट ने सोते हुए बच्चों की हत्या की है इसका वध करना ही उचित है भगवान श्री कृष्ण उसकी बात सुनकर बोले हे पार्थ शास्तरों में कहा गया है कि पतित ब्राह्मन का वध नहीं करना चाहिए और आतताई व्यक्ति को ब्राह्मन होने पर भी कभी नहीं छोड़ना चाहिए ये दोनों बाते ही सत्य है इसलिए तुम्हें मेरी आग्या का पालन करना चाहिए तुमने द्रौपदी को सांतोना देते समय जो परतिक्या की थी उससे अब पूरा करो कहकर श्रीक्रिष्ण मंद मंद मुस्कुराने लगे सूत जी बोले हे रिशिवर अरजुन ततकाल श्रीक्रिष्ण के मन की बात को समझ गए उन्होंने अपनी तलवार से अश्वत्हामा के सीर की मणी उसके केशों सहित उतार ली और कहा हे माधो केशों से रहित होने पर अश्रत्हामा श्रीहीन हो गया है और इसके मस्तक की मड़ी उतर जाने से इसका ब्रह्म तेज भी समाप्त हो गया है किसी ब्रह्मन का सीर मुन देना उसका ज्यान और धन छीन लेना उसे सब समाज के मध्य से निकाल देना ब्रहमन की हत्या के समान है अब इसे यहां से निकाल देना चाहिए इन शब्दों के साथ ही अर्जुन ने उपस्थित सभी सिमानों स्विकृति देने का आगरह किया हो श्रिक्रिश्न और वहां उपस्थित सभी लोगों ने अर्जुन के कथन का मौन समर्थन किया और अश्रथामा के बंधन खोल कर उसे अपमानित करते हुए श्रिक्रिश्न ने कहा यहां अश्रथामा कभी मिर्थिव को प्राप्त नहीं होगा और अपने मस्तक पर घाओ को लिए यह मिर्तिव के लिए तरस्ता खुमेगा इसके घाउं से रक्त और पीव बहकर सदैव इसे इसके पाप कर्म का स्मरण कराता रहेगा तदुपरांथ श्री कृष्ण ने शोक संतप्त पांडवो और द्रौपदी को सांत्वना दी आठवा अध्याय गर्भ में परिक्षित की रक्षा और कुंती द्वारा भगवान के इस्तुति सूत जी ने कहा रिश्यवर इस घटना के उपरांथ सभी पांडव अपने स्वजनों का तरपन करने की एक्षा से गंगा तट पराएं और जलान्जली देकर अपने सभी मिर्थक बंदू बांधों की आत्मा को शांती प्रदान करने की प्रार्थना इस्ष्वर से की गंगा इसनान करके पांडव गंगा तट पर बैठे हुए थे उनके साथ भगवान श्री कृष्ण, रिशी धौम्य, गांधारी, कुंती, धृतराश्र, द्रौपदी और अभिमन्यू की पत्नी उत्तरा भी वहां बैठी हुई थे शोक, संतप्त, कौरो, पांडवों को श्री कृष्ण और अन्यमुनिगण सांतोना दे रहे थे युधिष्ठिर को उनका राज्य वापस मिल गया था सारे कारे संपन कराने को परांत श्री कृष्ण ने महाराज युधिष्ठिर से वापस द्वारका जाने के एक्षाव्यक्त की उसी समय आकाश मार्ग से एक ब्रहमास्त्र तिवर गती से उनकी और आने लगा उसे देखकर सभी चिंतित हो उठे भगवान श्री कृष्ण ततकाल समझ गये कि पांडवों का वंश भीज नश्ट करने के लिए अश्वतामा ने जो ब्रहमास्त्र छोड़ा था वह अर्जुन के मंत्र के प्रभाव से कुछ समय के लिए शान्त अवश्य हो गया था किन्तु जिसने उसे छोड़ा था उसके द्वारा वापस ना बुला जाने के कारण वह अभी तक सक्रिय होकर आकाश में घूम रहा था पांडवों का वंश भीज उत्तरा के गर्भ में पल रहा था देखते देखते वह ब्रह्मास्त्र छह भागों में विभक्त हो गया पांच बाण पांचु पांडवों की ओर और छठा बाण उत्तरा के गर्भ की ओर तिव्रगती से आने लगा कुंती ने व्याकुल होकर श्री कृष्ण से प्रार्थना की हे कृष्ण मेरे वन्ष की रक्षा करो उत्तरा ने भी व्याकुल होकर श्री कृष्ण से कहा हे देवाधिदेओं हे जगदिश्वर आप महायोगी हैं आपके सिवाय मेरे रक्षा कौन करेगा इस लोक में मुझे अभय देने वाला कोई नहीं है हे प्रभू आप तो सर्व शक्तिमान है मुझे अपने जीवन का भय नहीं है परन्तु मेरे गर्व की आप रक्षा करें सूद जी ने कहा हे रिशिगर भगवान श्री कृष्ण तो इस जगत में भक्त वत्सल है अपने भक्तों पर विपत्ती आई देहकर अपने सुदर्शन चक्र से उन्होंने वहाँ माया कवच बना दिया ब्रहमास्तर का लक्ष कभी खाली नहीं जाता क्योंकि वह श्रस्त्र अमोग है उसे कोई नहीं काड़ सकता परन्तु भगवान श्री कृष्ण तो समस्त संसार के पालन हार है उनके तेज के सम्मुख भला कौन सा श्रस्त्र ठैर सकता है श्री कृष्ण के माया कवच के निकट आकर ब्रहमास्तर का तेज नश्ट हो गया और वह शांत हो गया यह कोई आश्चर की बात नहीं थी भगवान स्वयम सभी आश्चरियों के स्वामी है उनसे पार कुछ भी नहीं है वे स्वयम अपनी शक्ती माया से अजन में होकर भी इस संसार के स्रिष्टी अपने इक्षा से करते हैं उसकी रक्षा करते हैं और स्वयम ही उसका संहार कर देते हैं ब्रहमास्तर से सभी पानों को मुक्त कर श्री कृष्ण रत पर सवार होकर चलने लगे तो सभी ने उनकी स्तुती की कुंती ने कहा हे प्रक्रिती से परे आदी पुरुष परमेश्वर मैं आपको नमन करती हूँ आप हिंद्रियों द्वारा अनभो गम्य हैं किन्तु माया से आवरित आपका स्वरूप सभी प्राणियों के लिए अज्यात है मैं अबोध नारी आप अविनाशी पुरुषत्तम को भला कैसे जान सकती हूँ आप शुद्ध हिर्दय विचारशिल और निश्पाप जीवन मुक्त परमहंसों के हिर्दय में अपनी प्रेमा भक्ती का स्रिजन करने के लिए ही इस धर्थी पर आवतिर्ण हुए हैं फिर हम अल्प बुद्धी लोग आपको कैसे पहचान सकते हैं हे देव की नंदन हे यशुदा की लाडले हे गवाल बाल सखा हे गोपियों के इर्दय में वास करने वाले मुरली मनुहर हे गोविंद हम बार बार आपको नमन करते हैं जिनकी नाभी कमल से ब्रहमा का जन्म हुआ जो सुन्दर कमल पुष्पों की माला धारन करते हैं जिनके नेत्रे कमल धल के समान विशाल और रतनारे हैं जिनके चरणों में कमल के चिन्ह हैं हे रिशीकेश आप सर्वशक्ति मान हैं आपकी शुभा का बखान मैं नहीं कर सकती आपके गुणों की कोई समता नहीं है आप दुखी जनके उद्धारक हैं मैं बार बार आपको नमन करती हूँ हे कृष्ण मैं आपको अनादी अनंत सर्वव्यापक सभी के नियंता सभी के काल रूप पर मिश्वर मानती हूँ संसार के सभी जड़ चेतन जीवों में आपकी ही सत्ता विद्यमान है यह सारा संसार आपकी लिला से ही निरंतर गतिमान है आपका न कोई प्रिय है न अप्रिय है आप सभी में संभाव से इस्थित हैं आप ही विश्वरूप हो और विश्वात्मा हो आप ना जन्म लेते हो ना कोई कर्म करते हो फिर भी समस्त जीवों में रहकर आप जन्म लेते हो कर्म करते हो यह आपकी कैसी लीला है प्रभू आपकी बाल छबी पर मैं बार बार बलिहारी जाती हूँ हे भक्तवत्सल अब हम आशिर्तों को छोड़ कर आप जाना चाहते हैं अब हमें यहां कौन सहरा देगा हे प्रभु जैसे गंगा की अखंड धारा समुद्र में गिरती है वैसे ही मेरी बुद्धी कहीं और न जाकर आपके प्रती ही प्रेमा भक्ती के सागर में गिरती है हे कृष्ण अपने प्रिये सखा अर्जुन को छोड़ कर तुम कहां जा रहे हो तुम्हारा वियोग हमसे सहा नहीं जाएगा सूथ जी कहते हैं इस प्रकार कुंती के प्रेम पून वचनों को सुनकर भगवान श्री कृष्ण मंद मंद मुस्कूर आने लगे और बोले अच्छा बुआ चलो मैं तुम्हारे साथ हस्तिनापुर चलता हूँ वहां कुछ दिन रुख कर ही द्वार का जाओंगा श्री कृष्ण उनके साथ हस्तिनापुर आ गए और कुछ दिन उनके पास रहे वहां अपनी बहन सुभद्रा आदी से विदा लेकर जब वे जाने के लिए पुनह तयार हुए तो राजा युधिष्ठिर ने प्रेम पुर्वक आगरह करके उन्हें रोक लिया हे शोनक आदी रिशियों धर्म पुत्र राजा युधिष्ठिर को अपने स्वजनों के वद से बड़ी पीड़ा हो रही थे वे प्रायह शोक में डूबे रहते थे मैं भी कितना दुरात्मा हूँ अज्ञानी हूँ मैंने सियार कुत्तों के आहार के लिए असंख सेना का विनाश करा डाला मैंने अपनी सभी प्रिये बंधुजन और परिजन से द्रोह किया है करोणों वर्ष तक नरक वास करने के उपरांत भी मिर्य मुक्ती नहीं हो सकती जैसे कीचड से गंदा हुआ जल सुक्ष नहीं किया जा सकता मदिरा से उसके माधक प्रभाव को दूर नहीं किया जा सकता वैसे ही हिंसा युक्त यग्यों के द्वारा किसी प्राणी की हत्या का प्रायशित नहीं किया जा सकता नौवा अध्याय युधिष्ठिर का श्री कृष्ण के साथ भिश्म जी के पास जाना सूत जी कहते हैं हे रिशियों धर्मराज युधिष्ठिर की आत्म पीड़ा बढ़ती जा रहे थे उन्हें प्रजाद रोह का भैस अताने लगा था तब सभी धर्मों का ज्यान प्राप्त करने की एक्षा से वे श्री कृष्ण के साथ कुरु शत्र में उस स्थान पर पहुँचे जहां बाडों के शैया पर भिश्म पितामह पड़े हुए थे उनके सभी भाई उनके पीछे पीछे वहां पहुँच गए भिश्म पितामह ने संकल्प लिया हुआ था कि जब तक सूर्य उत्रायन नहीं होंगे तब तक वे अपने प्राण नहीं छोडेंगे श्री भिश्म पितामह के दर्शनों के लिए अनेकानीक रिशी मुनी वहां एक कत्र हो गए थे भिश्म पितामह भगवान श्री कृष्ण के प्रभाव से परिचित थे वे मन ही मन उनकी आराधना कर रहे थे सभी पांड़ों बड़े प्रेम से पितामह के चारों और बैठ गए उन्हें देह कर पितामह की आखें प्रेमाश्रूमों से भर उठी उन्होंने उनसे कहा ए धर्मपुत्र तुम्हें जो दुख और कश्ट भोगने पड़ें तुम कदापी उनके योगे नहीं थे परंतु प्रारब्ध और होनी को कौन टाल सकता है जिस प्रकार आकाश के मेग वायू के वशिभूत होते हैं वैसे ही यह सारा संसार काल भगवान के अधीन रहता है तुम लोगों के जीवन में जो भी घटनाय घटी हैं वे सभी उनहीं के लिलाए हैं अन्यथा जहां धर्म पुत्र युदिष्ठिर जैसे राजा हो वायू के समान प्रचन गदाधारी भीम हो दिव्य गांडिव को धारन करने वाले धनुधारी अर्जुन हो और स्वयम सुदर्शन चक्रधारी योगी राज भगवान श्री कृष्ण जिनकी रक्षा करते हो वहां भला विपत्ती का क्या काम ये काल रूप श्री कृष्ण कब क्या करना चाहते हैं इसे कौन जानता है पुत्र युदिष्ठिर संसार में घटित होने वाली सभी घटनाए इश्वर के अधीन है ऐसा ही सोच कर अब तुम अपनी प्रजा का पालन करो अब तुम ही उसके स्वामी हो उनका दुख दर्द अब तुम्हारा है ये पुत्र तुम्हारे साथ ये जो श्रिक्रिष्ण खड़े हैं इन्हें साधारन जन मत समझो ये साक्षात भगवान है परम पुरुष्ण नरायन है अपनी माया से यदुवंशियों को महित कर ये लीला कर रहे है इनका स्वरूप और प्रभाव अत्यंत गूढ और रहस्य में है भगवान शंकर ब्रह्मा जी और दिवर्शी नारत के सिवाए इनका रहस्य कौन जानता है हे युधिष्टि जिन्हें तुम अपना हितैशी अपना दूत अपना मंत्री और अर्जुन का सार्थी मानते हो वे स्वयम परमात्मा है ये सदैव अपने भगतों पर समदर्शी होकर कृपा करते है यही कारण है कि अब जब मैं अपने प्राणों का त्याग करने जा रहा हूं इन्होंने मुझे साक्षात दर्शन दिये हैं भक्त और योगी पुरुष पूर्ण भक्ती भाव से इन में अपना मन लगा कर और वानी से इनके नाम का किर्थन करते हुए अपने शरीर का त्याग करते हैं श्री कृष्ण की कृपा से ही वे सभी कामनाओं के बंधनों से मुक्त हो जाते हैं सूत जी ने कहा रिशिवर युदिष्ठिर ने उनकी बात सुनकर भिश्म से नाना प्रकार के धर्मों के विशय में अनिक प्रश्ण पूछे इस पर पितामह ने युदिष्ठिर को वन्न और आश्रम के अनुसार पुरुष के सभावी के धर्म और कर्म वताएं निवर्ति और प्रविर्ति के स्वरूपु को समझाया धर्म, दान, राजधर्म, मोक्ष, इस्त्री धर्म, भक्ति, अर्थ, काम आदी के विशय में विस्तार से बताया जिस समय भिश्म पितामह इस प्रकार धर्म का परवचन कर रहे थे उस समय उनकी द्रिष्ठि एक टक श्री कृष्ण के मंद मंद हास से करते चेहरे पर हिटी की थी तभी सूर्य देव उत्तरायन आ गए इक्षा मिर्थ्यू का वरदान पाय भिश्म पितामह ने सब और से मन हटा कर अपने सामने बैठे आदी पुरुष भगवान श्री कृष्ण में लगा दिया बड़े प्रेम से उन्होंने भगवान की स्तुथी की हे प्रभू अब यह शरीर छोड़ते समय मैं अपनी यह बुद्धी आपके श्री चरणों में समर्पित करता हूँ भगवान बिना यह शरीर मेरा अंतह करण और आत्म आपको समर्पित है हे दीनानाथ युद्ध भूमी में मैंने आपको क्रोध दिलाकर शष्ट्र नव ठान्य के आपके प्रण को तोड़ जाला था फिर भी आपका अनुगरह मेरे प्रती था उसी अनुगरह को साक्षी मानकर मैं अपनी गती आपमें आश्रित करता हूँ सूत जी कहते हैं इस प्रकार भिश्म पितामा ने मन, वचन और कर्म से अपनी समस्त वृतियों को आत्म स्वरुख भगवान श्रेक्रिश्न में लीन कर दिया उनके प्राण वहीं विलीन हो गए उस समय सर्वत्र वातावरण में शांती चा गई आकाश से देवगन पुष्प वर्षा करने लगे युदिष्ठिज ने पूर्ण राज किये सम्मान के साथ विधी पुरुबक भिश्म पितामा का दाहा संसकार कराया उसके बाद वे सभी हस्तिना पुर्लोटे और सभी बंधु बांधों तथा प्रजा को पितामा के स्वर्गवासी होने का समाचार देकर उन्हें सांतो ना दी श्री कृष्ण के परामर्ष पर युदिष्ठिज ने राज काश संभाल लिया दस्वा आध्याय श्री कृष्ण का द्वार का अगमन सूत जी ने कहा हे रिशिवर युदिष्ठिर को राज सिहासन पर बैठा कर श्री कृष्ण बहुत प्रसन्न हुए कुछ दिन अपनी बहन सुभद्रा के कहने पर विहस्तिनापुर में रहे फिर एक दिन उन्होंने युदिष्ठिर से द्वार का जाने की अनुमती मांगे तब राजा ने उन्हें हिर्दय से लगाकर जाने की स्विकृति दे दे भगवान सभी से यतोचित विदा लेकर अपने रत पर सवार हो गए सभी ने भरे मन और उमरते अशुव के मध्य उन्हें विदा किया उद्धो और सात्य की उनके सात्य थे मार्ग में सभी ने उन पर पुष्प वर्षा की हस्तिनापोर की इस्तिरियां उनके दर्शन करके हर्शित हों आपस में कहती है सखी ये वे सनातन पुरुष्भगवान है जो प्रलय के समय भी अपने अध्वतिय स्वरूप में इस्थित रहते हैं इस सनसार में जिसके स्वरूप का साक्षात कार करके जितंद्रीयय योग्ई अपने प्राण को वश्म करने में समर्थ होते हैं और जिसकी भक्ती से हिर्दय सदयों प्रफुलित रहता है ये श्रिक्रिष्ण वेही साक्षात परब्रम्भ है सकी इनकी प्रेमा भक्ती से ही हिर्दय के पुर्ण शुद्धी संभव है योग द्वारा नहीं दुसरी सक्षी उत्तर देती है तुम ठीक कहती हो सक्षी वास्तों में ये वही श्रिक्रिष्ण है जिनकी सुंदर लीलाओं का गायन रिशियों ने वेदों में और दुसरे धर्म शास्तरों में व्यास जीने किया है यही परमिश्वर हैं जो अपनी लीला से जगत की स्रिष्टी, पालन और संहार करते हैं तथा उसमें आसकते भी नहीं होते तिसरी सखी कहती है सखी यह यदवंश का अहो भागे हैं जिसमें जन्म लेकर लक्ष्मी पती पुरशत्तम श्रिकृष्ण भगवान ने उसे सम्मानित किया है वह पवित्र मधुबन भी अत्यन्त धन्य है जिसे इन्होंने अपनी बाल सुलब क्रिणाओं से सुशोभित किया है स्वर्ग का भी तिरसकार करने वाली वह द्वार का और वहां की प्रजा कितनी सभाग शाली है जहां श्रीकृष्ण निवास करते हैं सक्षी जिन इस्त्रियों को श्रीकृष्ण जैसे पती का सानिध्य प्राप्त हुआ है उन्होंने अवश्य ही कोई महान वरत और पुन्य किया होंगे जिनके स्वामी साक्षात कमल नयन भगवान श्रीकृष्ण है वे एक पल के लिए भी इन्हें छोड़ कर कहीं नहीं जाती होंगे हस्तिनापूर की इस्त्रियां इस प्रकार बात चित कर रही थी कि भगवान श्रीकृष्ण मन्द मन्द मस्कुराते हुए और प्रेम पूर्ण चितवन से उनका अभिनंदन करते हुए वहां से विदा हो गए ग्यारहवां अध्याए द्वारका में श्रीकृष्ण का राज्योचित स्वागत सूत जी ने कहा हे रिशिवर भगवान श्रीकृष्ण अपने समरिद आनर्त देश पहुँचकर नगर के बाहार रुके और उन्होंने अपने पांच जन्य शंक का तुमूल जैगोश किया उसे सुनकर द्वारका के लोग तरह तरह के उपहार लेकर दोड़ पड़े और नगर के बाहर श्रीकृष्ण के रत को देखकर प्रेम से वशिभूत हो अश्रू बहाने लगे श्रीकृष्ण के मधूर मुस्कान ने उनके सारे विरह को हर लिया उनके जहरे प्रसनता से खील उठे नाना प्रकार की भेटों से प्रजा ने उनका स्वागत किया नगर प्रमुख ने आगे बढ़कर श्रीकृष्ण से कहा स्वामी हम आपके चरन कमलों की सदा वंधना करते हैं जिनकी वंधना स्वयम ब्रहमा शीव और देवराज इंद्र तधा असंख रिशी मुनी करते हैं उन चरनों के शरन में आने पर हमें अपनी सुरक्षा का भै कभी नहीं सताता आप ही हमारे पिता हैं, माता हैं, स्वामी हैं, बंधु हैं, हमारे अराध्य हैं आपके बिना हम सभी अनात हो गए थे अब आपको अपने बीच पाकर हम फिर से सनात हो गए हैं भक्तवत्चल भगवान श्री कृष्ण ने प्रजाक्य मुक्ष से ऐसे मधूर वचन सुनकर अपनी कृपाद श्टी से उन पर अनुग्रह किया और सभी के साथ द्वारका में प्रविश्च किया भगवान की वहद्वार का पूरी मधू, भोज, दशार, अर्ह, कुकुर, अंधक और व्रिश्ण वन्शी यादवों से जिनके परागरम के तुलना और किसी से नहीं की जा सकती थी पूरी तरह सुरक्षित थी प्रकृती के अध्भुत संदर सेमंडित वह नगरी, अती संदर उध्यानों, पुष्प वाटिकाओं, उंचे उंचे भब भवनों, और क्रिणा वनों से अच्छा दित थी बीच बीच में कमल पुष्पों से भरे जलाशे नगर की शोभा को बढ़ाते थे नगर में श्रीकृष्ण के स्वागत के लिए जगह जगह तोरण द्वार बनाए गए थे और तरह तरह की रंग बिरंगी ध्वजाएं फहराई गई थी इस्थान इस्थान पर इस्त्रियां मंगल गान कर रही थी और प्रजा उन पर फूनों की वर्षा कर रही थी बलराम प्रद्यूम्न सामब आदी ने श्रीकृष्ण का स्वागत किया और बुजुर्गों ने उन्हें हिर्दय से लगाया तथा छोटों ने उनके चरण इसपर्ष करके अपने को धन्य माना महल में जाकर भगवान श्रीकृष्ण ने सबसे पहले अपनी माताओं के चरण इसपर्ष करके प्रणाम किया और उनकी कुशल शेम पुछी माताओं की आग्या लेकर वे अपने महल में गए जहां उनकी पतनीँ ने प्रेम पुर्वक उलाहाना दे कर उनका स्वाधत किया और अपनी अपनी विरह कथा उन्हें सुनाई भगवान ने सभी के हिर्देवं में बसी विरह अगनी को अपने प्रेम पुन्ड वचनों से शांत किया बारहवा अध्याए परिक्षित का जन्म और राजा युदेश्ठिर का प्रसन्न होना शौनक आदे रिशियों ने सूत जी से परिक्षित के जन्म की कथा सुनाने का आगरह किया तो सूत जी बोले हे शौनक आदे रिशियों धर्मराज युदेश्ठिर अपनी प्रजा की प्रसन्नता का पूरा ध्यान रखते थे श्रीक्रिश्न के सानिध्य ने उन्हें समस्त भोगों से निस्प्रिह कर दिया था वे एक प्रकार से वितराग योगी की भाती प्रजा का पालंग करते थे समय समय पर वे बड़े बड़े यक्य करते थे और खूल कर दोनों हाथों से याचकों, निर्धनों और ब्रहमनों को दान दिया करते थे वे जम्बुदीप के एक छत्र समराड थे और उनकी किर्ती देख दिगंत तक फैली हुई थी भगवान श्री कृष्ण द्वारा अश्वतामा के ब्रहमास्तर से उतरा के गर्भस्त शीचू की रक्षा किये जाने के उपरांत गर्भ का शीचू समय के साथ बढ़ने लगा समय आने पर समस्त सद्गूणों को विकसित करने वाले शुब समय में उतरा ने एक पुत्र को जन्म दिया अपने पौत्र के जन्म पर राजा युधिश्ठिर और उनके भ्राताकन अत्यधिक प्रसन्न हुए आचारे धौम्य, क्रिपाचारे और अनिश्रिष्ट ब्रामणों के समुदाय से उन्होंने बालक के सभी जात संसकार कराये और राजे में खूब दान पुर्ण्य कराया जगह जगह उत्सो और मंगलगान कराये गए ब्रामणों ने बालक के कुंडली बनाकर राजा युधिश्ठिर से कहा राजन यह बालक मनुपूत्र के समान अत्यंत तजस्वी होगा और भगवान श्रीडाम के समान मर्यादा का पालन करने वाला होगा इसका यश चतुर्दिक फैलेगा यह समस्त सद्गुणों को धारन करने वाला श्री कृष्ण का अनुयाई होगा और राजा ययाती के समान धार्मिक विचारों का होगा इसकी आने वाली संतान राजर्शी का पदग्रहन करेगी यह तक्षक के द्वारा गंगा तड़ पर अपना शरीर त्याग करेगा सूद जी ने कहा जो तीशियों की भविश्यवानी सुनकर राजा युधिष्टिर ने भेट पूजा देकर उन्हें विदा किया रिशिवर क्योंकि इस समर्थ बालक को गर्भ में ही परम पुरुष्ट के दर्शन हो चुके थे और वह जन्म के उपरांत लोगों के चेहरों में उस परम पुरुष्ट की छाया ढूनने का प्रयत्न करता था और उनकी परिक्षा लेता रहता था इसलिए लोगों ने इसे परिक्षित कहना प्रारंध कर दिया था यही नाम उसका पड़ गया और वह राजा परिक्षित के नाम से प्रसिद्ध हुआ राजा युधिष्ठिर ने उसकी शिक्षा दिक्षा का पूरा प्रबंध कर दिया था धीरे धीरे बालक बड़ा हो गया राजा ने उसकी प्रसन्नता के लिए कई अश्वमेध यग्य भी किये तेरहवा अध्याय विदूर का उपदेश और धृत राश्ट्र तथा गांधारी का वन गमन सूत जी ने कहा रिशीवर उन दिनों विदूर जी तिर्थ यात्रा पर गये हुए थे वे महर्शी मैत्रेय से आत्म ज्यान का उपदेश लेकर हस्तिनापूर लोटे थे सभी में विदूर जी का भव्य स्वागत किया विदूर जी ने उन्हें तिर्थों के संसमरन सुनाए विदूर जी साक्षात धर्मराज थे कहा जाता है कि किसी जन्म में मांडवे रिशी के शाप से इन्हें सो वर्ष के लिए दास्य पुत्र होना पड़ा था विदूर शाप की कता एक समय किसी राजा के अनुचरों ने मांडवे रिशी के आश्रम में कुछ चोरों को पकड़ा था उन्होंने मुनी को भी चोर समझ कर पकड़ लिया राजा ने सभी चोरों के साथ रिशी को भी सूली पर चड़ा दिया राजा को जब अपनी गलती का पता चला तो उसने रिशी को सूली पर से उतरवा कर उनका यतोचित दहा संस्कार कराया और अपने अपराज की शमा मांगे उधर मांडवी रिशी की जीवात्मा सुक्ष्म शरीर से जब यमराज के पास गई तो उसे ने पूछा धर्मराज मुझे किस बात का दंड मिला है धर्मराज ने बताया कि लड़कपन में उन्होंने एक नुकिली कुशा से एक टिड़ी का शरीर छेद दिया था या उसी का दंड है इस पर मुनी ने कहा कि उससे अज्यानता वश ऐसा हुआ होगा उसके लिए उसे इतना कठोर दंड दिया गया या उचित नहीं है इसके लिए तुम्हें सो वश तक दासी पुत्र के रूप में जन्म लेना होगा उस शाप के कारण ही धर्म राज को विदूर के रूप में जन्म लेना पड़ा था सूत जी बोले रिशीवर पांडव विदूर जी की द्योता के समान सेवा सतकार करते थे वे कुछ दिनों तक अपने भाई धरितराश्ट के साथ हस्तिनापूर में रहे परिक्षित के जन्म का समजार सुनकर उन्हें बहुत प्रसनता हुई परंतु उन्हें देखा कि धरितराश्ट्र और गांधारी इससे बहुत अधिक प्रसन नहीं है विद्यूर जी ने काल गती को समझ कर धरितराश्ट्र से कहा महाराज ब्रिधा वस्ता में अत्यधिक संकटों का सामना करना पड़ता है इससे अच्छा है कि हमें यहां से निकल कर अब वन गमन करना चाहिए आपके सभी हितैशी परलोग सिधार चुके हैं आप दूसरों के घर में पड़े हुए पराधिंता का टुकड़ा खा रहे हैं यह गौरव की बात रही है अब आपको ममता का बंधन काट देना चाहिए इस बुढ़ापे के शरीर से अब आप कौन सा स्वार्थ सिध्ध कर पाएंगे जो व्यक्ति इस संसार को दुख रूप समझ कर इसे से विरक्त हो जाता है और अपने अंतह करण को वश में करके खिर्दय में भगवान का ध्यान करते हुए सन्यास ग्रहन कर लेता है वही उत्तम पुरुश है आपको चाहिए कि आप चुप चाप यहां से निकल कर उत्तरा खंड में चले जाए जब विदूर जी ने उन्हें इस प्रकार समझाया तो उनके नेत्रे प्रग्या से खुल गए वे चुप चाप विदूर के साथ उनके बताय मार्ग पर निकल पड़े दूसरे दिन जब युधिष्टिर को पता चला कि धृत राश्र, गांधारे और विदूर सन्यास क्रेहन कर वन में चले गए हैं तो उन्हें बहुत दुख हुआ कुछ समयवाद दिवर्शी नारद ने आकर युधिष्टिर का शोक दूर करने के लिए प्रवचन किया हे राजन, इश्वर के एक्षा से ही जीवन में प्राणियों का संयोग और वियोग होता है तुम्हें मोह में पढ़कर शोक नहीं करना चाहिए हे धर्मराज, वे तीनू हिमाले में गंगा के सब तश्त्रोत नामकिस्थान पर रिशियों के आश्रम में निवास कर रहे हैं अब उनके मन में किसी बात की कामना नहीं है उनके हिर्दै से सभी विकार नश्ट हो चुके हैं आज से पाँचवे दिन धितराश्व और गांधारी अपना शरीर त्याग कर स्वर्ग के लिए और विदूर जी तिर्थाटन करने निकल जाएंगे नारद जी के उपदेश सुनकर विधिश्टिर का चित्त शान्त हो गया दिवर्शी नारद उन्हें आशिरवाद देकर स्वर्ग चले गए चोगहमा अध्या आए अब शकुम देखकर विधिश्टिर का चिंतित हो ना और अरजुन का द्वारका से लोटना सूत जी बोले हे रिशिवर अरजुन श्रीक्रिश्टिर जी से मिलने द्वारका गए हुए थे कई महिनें बीत जाने के उपरांत भी वे द्वारका से लोटकर नहीं आये थे और ना उनका कोई समचार ही आया था इधर धर्मराज युधिश्टिर को बड़े भयानक अब शकून दिखने लगे थे उन्होंने देखा कि काल के गती बड़ी विकट हो गई है रित्वों का समय उल्टा हो गया है लोग जीवन निर्वाह के लिए पाप पोन विवहार करने लगे हैं कली काल के आजाने से लोगों के सभाओं में लोब दंभ और बैमानी आने लगी है ऐसा देखकर युधिश्टिर ने अपने भाई भीम को बुला कर कहा भीम अरजुन द्वार का इसलिए गया था कि वह हमारे परम हितैशी श्री कृष्ण और उनके परिजन का समाचार ले कर आए परन्तु उसे गय साथ माह हो चुके हैं उसकी कोई खैर खबर अभी तक हमें नहीं मिली मेरा मन बड़ा उद्विग्न हो रहा है नित्य गय औप शकुनों से तरह तरह की आशंकाई मुझे घेरने लगी है दिवर्शी नारद ने कहा था कि बहुत ही खराब समय आने वाला है कहीं वह समय तो नहीं आ पहुँचा भाई तुम देखो तो कि आजकर आकाश से कैसे उलका पात होते रहते हैं जगह जगह से भुकम्पो के द्वारा विनाश के समाचारा रहे हैं महामारियों से प्रजा का बुरा हाल है मेरी बाई आख और बाई भुजा बार बार फड़कती रहती है लगता है कि कहीं कोई अनिष्ट होने वाला है भीम से इनने युधिश्चिर को आश्वस्त करते हुए कहा भाताश्री समय के साथ ऐसे परिवर्टन होते रहते हैं धीर पूर्षों को इन अपशकनों पर अधिक विश्वास नहीं करना चाहिए युधिश्चिर बोले तुम ठीक कहते हो भीम तुम बाहु बली हो, शक्ती संपन हो तुम्हें तो इन अपशकनों से कोई प्रभाव नहीं पड़ता परन्तु मैं राजा हूँ मुझे प्रजा के समस्त दुखों का ध्यान रखना पड़ता है जरा देखो तो कि सियारेने सुर्योदय के समय सुर्य की और मुह करके किस प्रकार से रोती रहती है कुत्ते मेरी और देखकर भोकने लगते है गदहे मुझे दाहिनी और करके निकल जाते है मेरे घोडे तक मुझे देखकर रोने लगते है ऐसा लगता है कि मिर्तिव दूत हमें चारो और से घेर रहे है अंतरीक्ष में जैसे आग लगी है नदी तलाब और तलिया सुखने लगी है बचड़े गायों का दूद नहीं पीते और गायों ने दूद देना बंद कर दिया है चारों और आकाल के छाया मंडराने लगी है ऐसे उद्पातों को देह कर लगता है कि जैसे यह भुमी भागहीन होकर भगवान श्री कृष्ण के अभाव में रोने लगी है इसकी श्री नश्ट हो गई है भीम राजा युधिष्ठी को सांतवना देने लगे तभी सभी को प्रसन करते हुए अर्जुन के आने का समाचार मिला लगा मानो तप्ती भुमी को वर्षा के बादनों की गरदना सुनाई दे गई हो वे अर्जुन से मिलने के लिए आतुर हो उठे उसी समय चेहरा लटकाए और आखों में अश्रु भरे हुए अर्जुन ने वहाँ प्रवेश किया अर्जुन की दशा देखकर युधिष्ठी एकदम से धक रह गए उन्होंने व्याकुल होकर अर्जुन की अभिवादन का उत्तर देते हुए पुछा पार्थ सब कुषल तो है तुम्हारी यह कैसी दशा हो रही है जैसे तुम लूट पीट कर कहीं से आ रहे हो बताओ द्वारकापुरी में सभी कुषल मंगल से तो है तुम बहुत दिनों तक कहां रहे किसी ने तुम्हारा अपमान तो नहीं किया हे अरजुन तुम्हारी आखों में ये अश्रू क्यों है तुमसे कोई अपराथ तो नहीं हो गया तुम्हारे सखा भगवान श्री कृष्ण और बड़े भहिया बलराम पता उनके सभी परिजन वा मित्रगन कैसे है तुम चुप क्यों हो कुछ बोलते क्यों नहीं कुछ तु बताओ मुझे युधिष्ठिर के प्रश्णों के जड़ी से अरजुन कहरदे व्याकूल हो गया और वह हेचकिया लेका रोने लगा भीम और युधिष्ठिर उसकी ऐसी दशा देखकर चिंतितो उठे उन्हें लगने लगा कि कहीं अवश्य कोई बड़ा आहित हुआ है कुछ ऐसा हुआ है जिसे कह पाने की इस्थिती में अरजुन नहीं है वे दोनों उसे धहरे बंधाने लगे और पहले उसके स्वस्थ हो जाने की बाट जोहने लगे अरजुन जैसे टूट गया था प्रतीत हो रहा था मानों उसका सर्वस्थ लूट गया हो उसके चहरे से हताशा साफ जलक रही थी वह चाह कर भी स्वयम को संभाल नहीं पा रहा था पंद्रहमा अध्याय श्रीक्रिष्ण के आवसान का दुखत समचार और पांडवों का परिक्षित को राजगद्धी सौप कर स्वरगारो हन सूत जी ने कहा भगवान श्रीक्रिष्ण के प्यारे सखा अर्जुन श्रीक्रिष्ण के विरह से अत्यंत दुखी थे ब्राता श्री युधिश्ठीर के प्रश्णों ने अर्जुन को और भी अधिक दुखी कर दिया अतिधीक शोक के कारण अर्जुन का चेहरा मलीन हो रहा था बड़ी कठिनाई से अर्जुन ने अपने हिर्दय में उठते हुए शोक के जन्जावात को रोका और रुंदी हुए गले से कहा भ्राता श्री जिस प्रकार प्राणों के ना रहने से यह शरीर मृत हो जाता है उसी प्रकार आज सखा श्री कृष्ण के ना रहने से मेरा यह शरीर मृत प्राय हो रहा है मेरे जिस प्रवल प्राक्रम के सामने बड़े से बड़े शूर विरों का हिर्दय दहल जाता था मेरा वह प्राक्रम अब श्री कृष्ण ने छीन लिया है अभी तक मैंने जो भी विर्ता दिखाई जो भी साहस और धैर दिखाया जो भी बल्र पराकरम दिखाया वह सब मेरे प्रिये सखा श्रिक्रिष्ण के कारण ही था द्रोपदी सोयंवर, स्वर्ग विजय, खांटव वन दाह, पितामह भीश्म की पराजह, दुर्योधन के शड्यंत्रों का प्रतिकार, पार्शुपात अस्त्र प्राप्त करना, महाभारत युद्ध में शूर वीरों से टक्कर, जैदरत वध, अश्रतामा के ब्रहमास्तर की का आदी जितने भी पराकरम मेरे द्वारा किये गए, उनमें मैं कहा था, सभी के पीछे प्रिये क्रिश्न की महान शक्ति का ही जैगोश्ट था, उस श्री क्रिश्न के द्वारा आज मैं ठका गया हूँ, भ्राताश्री, युद्ध भुमी में गुरु द्रोण, शल्य, कंड, भुरिश्टोवा, सुशर्मा और बालहीक आदी वीरों ने असंख्य बान मुझ पर चला है, परंतु उन्होंने श्री क्रिश्न द्वारा बनाएगे रक्षा कोज के कारण मुझे इस पर्ष तक नहीं किया, यह सब प्रिये सखाश्रे क्रिश्न के छत्रे छाया में रहने के कारण ही संभा हो सका था, भाताश्री, श्रेष्ट पुरुष्ट संसार में मुक्ती पाने के लिए जिन चरण कमलों का सहरा लेते हैं, उन्हें मुझ पातकी ने अपने स्वार्थ के लिए अपना सार्थी बना लिया, ओफ, जिस समय मेरे अश्र ठक जाते थें, और मैं रत स से उतर कर नीचे खड़ा हो जाता था, उस समय बड़े-बड़े महारती शत्रु भी मुश्पर प्रहार करने का साहस नहीं जूटा पाते थे, क्योंकि श्री कृष्ट के प्रभाव से उनकी बुद्धी कुंद हो जाती थे, सोते, जाकते, उठते, बैठते, खाते, पीते, जब कभी भी मैं अपनी अलप पुद्धी के कारण उन्हें अपना मित्र समझ कर कुछ ऐसा वैसा कह बैठता था, तो जैसे पिता अपने पुत्र का अपराध सह लेता है, और पुत्र को शमा कर देता है, उसी प्रकार वे भी मेरे सारे अपराधों को सह लेते थे, और मुझ इससे बहुत दूर चले गए है, मैं उन भगवान पुशुत्तम से विलग हो गया हूँ, युदेश्ठीर और भीम ने चौक कर पुछा, यह तुम क्या कह रहे हो अर्जुन, क्या श्रीकृष्ण अब नहीं रहे, हाँ भ्राता श्री, अर्जुन ने रोते हुए कहा, वो ब बैकुंठ वासी हो गया है, यही नहीं सारा यदुवंश आपस में लड़ लड़कर मर खप गया है, मैं जब भगवान की पत्नियों को द्वारका से अपने साथ ला रहा था, तो मार्ग में दुष्ट गोपों ने मुझ पर आकरमन कर दिया, और मुझे एक अबला नारी की भाती हरा दिया, मैं चाह कर भी उनकी रक्षा नहीं कर सका, यह वही मेरा गांडिव धनुशे, वही बार है, वही रत है, जिसके सामने बड़े से बड़े शुर्वी राजाओं के सिर जुक जाया करते थे, परंतु श्री कृष्ण के मिना ये सभी एक पल में शक्ति विहीन हो गए हैं, आपने अपने जिन सहरदय द्वारकावासी संबंधियों के बारे में मुझसे पूछा है, वे ब्राह्मनों के शाप वश मोह ग्रस्त हो गए थे, और वारुणी मदिरापान से मदवनमत होकर अपरशितों की भाती आपस में हे लड़ मरे, यह सब प्रभु श्र क्रिष्ण की ही लीला है, जो उनके जाते ही संपन्न हो गई, वे प्रजापालक हैं, तो संहारक भी हैं, उन्होंने मुझे जो शिक्षाएं दी थी, वे सभी देश, काल और प्रयोजन के अनुरूपी थी, उनका इस मन आते ही, चित के शांती नश्ट हो जाती है, समझ पे न इस प्रकार अपनी हिर्दय गत प्रेम पुन भावनाओं को श्री क्रिष्ण के चरन कमलों में अर्फित कर, अर्जुन का हिर्दय कुछ शांत हो गया, श्री क्रिष्ण के प्रती उनकी प्रेमा भक्ती और भी अधिक बढ़ गई, भक्ती के आवेग ने मन के सारे विकारों क नश्ट कर दिया, माया का आवरन नश्ट हो गया और वे द्वैत के संशय से मुक्त हो गया, अर्जुन ने माता कुंती के पास जाकर द्वारका का सारा विर्तान सुनाया, तो उन्हें बहुत दुख हुआ, उन्होंने अपने हिर्दय को अनन्य भक्ती से श्री क्रिष्ण के स्मृती में लगा दिया, युधिष्ठी ने अपने सभी भ्राताओं और पत्नियों तथा माता कुंती से परामर्ष करके स्वरगारोहन का निश्चय किया, जब भगवान श्री क्रिष्ण ने हि अपना लक्ष पुरा करके प्रिथ्वी लोक सदव के लिए त्याग दिया, तब उनके बने रहने का यहां कोई औचित नहीं था, उन्होंने अपने विनई पोत्र परिख्षित को बुलाकर उससे हस्तिनापुर का राज सिहासन सौप दिया, और मथुरा में शूर सेनाधिपती के रूप में अनिरुध के पुत्र वज्र का भिशेक कराया, उसके अपने शेश बंदू बांधवों के साथ परब्रह्म का ध्यान करते हुए उत्तर दिशा में हिमालय की ओर उन्होंने अपनी यात्रा प्रारंभ कर दिये, उनके हिर्दय में भगवान श्री कृष्ण के प्रती हार्दिक भक्ति भावु मनने लगा था, सभी पांडवों ने एक एक करके हिमालय के बरफीले प्रदेश में पहुँचकर एक के बाद एक अपने प्रार छोड़ दिये, सबसे अंतिमे योधिश्षीर स्वर्ग लोग को गये, दुसरी और तिर्थो में अभ्रहमन करते हुए विदूर जी भी जब प्रभास छेत्र में पहुँचे तब उन्होंने भी अपना शरीर त्याग दिया, सुलाहमा अध्याय, परिक्षित की दिगविजय तथा धर्म और प्रिथवी का संवाद, सुथ जी कहते हैं, हे रिशिवर, पांड़ों के स्वर्गवासी हो जाने के बाद, भगवान श्री क्रिष्ण के भक्त, राजा परिक्षित, कोरु समराज का शासन करने लगे, वे अत्यंत धर्मात्मा और नियाय प्रिय राजा थे, उत्तर की पुत्री इरावती से राजा परिक्षित का विवा हुआ था, जीसे से उन्हें चार पुत्र हुए, सबसे बड़ा जन्मेजय था, क्रिपाचारे को आचारे बनाकर राजा परिक्षित ने गंगा तट पर तीन बार अश्वमेध यग्य किये थे, और ब्राह्मणों को प्रचूर दान दिया था, एक बार दिख्वीजय के समय, राजा परिक्षित ने देखा, कि कलियोग शुद्र का रूप धारन करके, एक गाय और बैल के जोड़े को लात घुंसों से मार रहा है, तब उन्होंने उसे बुला कर भारी दंड दिया, शौनक रिशी ने पूछा, सूद्र जी, महाराज परिक्षित ने कलियोग को दंड देकर क्यों छोड़ दिया, उसे तभी मार क्यों नहीं डाला, गाय को लात मारने वाला वह नीची ही था, उसके काल में मनुश्य का जीवन अल्प है, फिर भी वह मोक्ष की कामना करता है, मित्यू के भैस से ग्रसित इस यूग में भगवान की अमरित मई लिला का श्रौन करके वह अपना उद्धार कर सके, कुछ ऐसा सुनाईए, अनिथा जीवन व्यर्थ ही जा रहा है, सूत जी ने कहा, शोनक जी, जिस समय राजा परक्षित की सेना दिगविजय करती हुई, अपने कुरू जंगाल देश वापस पहुची, तो उन्होंने सुना, कि उनके देश में सुरक्षित सेना के होती हुए भी कलियुक का प्रवेश हो गया, वे ततकाल अपने श्याम वण्ण के अश्व पर सवार हो, तथा अस्त्र शास्त्र से लैस होकर उसे से युद्ध करने के लिए निकल पड़े, एक विशाल चतुरंगडी सेना उनके पीछे पीछे चल रही थी, प्रदेश में इधर उधर घुमते हुए श्री कृष्ण का या शोगान उन्हें सुनाई देने लगा, पान्डवों की किर्ती तथा उनके पारस्परिक प्रेम की चर्चा भी इस्थान इस्थान पर सुनाई परती थी, इससे उनका मन प्रसन्न हो उठा, जगह जगह से लोग उपहार देने के लिए उनके निकट आते थे, तो वे उसे बड़े प्रेम से स्विकार कर लेते थे, एक दिन अपने शिवीर के पास उनके देखा, कि एक बैल एक पैर से इधर उधर गूम रहा है, और पास में ही एक गाय खड़ी होकर उसे निहार रही है, पुत्र की दशा देखकर गाय की आखों से अश्रू ज़र रहे हैं, बैल ने गाय से पूछा, हे कल्याडी, तुम अश्रू क्यों बहा रही हो, तुम्हें क्या दुख है, कहीं तुम मेरे इंट तोटे हुए तीन पैरों को देखकर तो दुखी नहीं हो रही हो, इसकी अतरि जिक्त कोई अन्य कारण हो तो कहो, ऐसा लगता है कि बड़े बड़े बलवानों को भी पराजित कर देने वाला काल तुम्हारे सवभाग को छिनने आ पहुँचा है, क्या बात है, अपने दुख का कारण मुझे बताओ, गाय बोली, हे पुत्र, मैं जानती हूँ कि तुम बैल के रूप में अपाहिज होकर चलने वाले धर्म हो, मैं भी गाय के रूप में प्रिथवी हूँ, जिस भगवान को पाल श्री कृष्ण के सहारे तुम प्रिथवी पर अपने चारों पैरों से विचरन करते थे, और जन जीवन में सत्य, दया, शमा, पवित्ता, त्याग, संतोष, सरल्ता, शांती, शक्ती, वेराग, साधना, समता, सहंशीलता, सैयम, विवेक, ज्यान, एश वीर्ता, तेज, सम्रिती, स्वाधिन्ता, धैर्य, कोमल्ता, निर्भेक्ता, विनय, शील, साहस, उत्साह, सभाग, गांभेर्य, इस्थिर्ता, आस्तिक्ता, किर्थी, गौरव, और अहंकार विहिंता के गुणों को वियापक रूप से फैलाया करते थे, और एक पल के लिए भी अपने कर्तव से विलग नहीं होते थे, उन सभी गुणों को भगवान श्री कृष्ण ने जैसे समेट लिया है, और इस संसार में पापी कलियुक का प्रवेश हो गया है, इसी कारण मुझे गहरा दुख हो रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है, कि मेरे स अभागि का अब अंत हो गया है, गोपाल श्री कृष्ण ने मुझे अभागिन की भाति छोड़ दिया है, उनका विरा ही मेरे दुख का कारण है, राजा परिक्षित एक और खड़े होकर गाय रुपी प्रिथिवी और बैल रुपी धर्म का वार्तलाप सुनने लगे, सत्रहमा अध्याए महराज परिक्षित द्वारा कलियूग का दमन सूत जी ने कहा, उसी समय राजवेशधारी कलियूग शुत्र के रुप में हाथ में डंडा लिये वहाँ आया, और गाय बैल के जोड़े को देख कर पीटने लगा, कभी वह डंडा मारता, तो कभी लात घुंसे मारने लगा, जैसे वही उनका स्वामी हो, वे दोनु उसकी मार से अत्यंत दीन हो रहे थे, मार की पीडा से बार बार मल मुत्र त्याग कर रहे थे, उसी समय राजा परिक्षित ने धनुष पर बान चढ़ा कर उसे ललका रहा, अरे दुष्ट, तु कौन है, जो बलवान होकर भी मेरे राज में इन दुर्वल प्राणियों पर बल परियोग कर रहा है, तेरी वेश भूशा तो राजा जैसी है, पर तेरी कर्म शुद्रों जैसे है, आज दाधा श्री अर्जुन और भगवान श्रीक्रिष्ट नहीं है तो क्या हुआ, निरप राधो पर प्रहार करने वाले को इस समराज का स्वामी परिक्षित अपराधी मानता है, अतह तू वध करन योग्य है, राजा की ललकार सुनकर कलियोग ठहर गया और राजा की और निर्भिक्ता से देखने लगा, तभी राजा ने बैल रुपी धर्म से पूछा, हे श्वेद वन्नी, तीन पैरों के तूटने पर भी आप एक पैर से चलते फिरते हैं, यह देखकर मुझे बड़ा कश्ट हो रहा है, आप बैल के रूप में कौन है, आप यह न समझिये कि भूमंडल से कुरूवन शीर नर्पतियों का बाहुबल नश्ट हो गया है, वह अभी भी सुरक्षी थे, हे धेनों पुत्र आप शूक न करें, इस शुद्र से आप निर्भय हो जाएं, गव माता को कश्ट देने वालों को मैं भयानक दण्ड देने वाला हूँ, जिसकी राजी में दुष्टों के उपद्रों से वहाँ की प्रजा दुखी और तरस्त रहती है, उससे राजी के राजा की किर्थी, आयू, एश्वर्य और परलोक शिर्य नश्ट हो जाता है, राजा का परमधर्म जनता का दुख दूर करना है और दुष्टों का संहार करना है अतह मैं इसे मार डालूँगा जो उद्धन्ड व्यक्ति, निरपराध और निरिह प्राणियों को दुखी करता है वो चाहे साख्षात देवता ही क्यों नहो मैं बाजूबंद से विभुशित उसकी भुजा को काट डालूँगा बिना किसी अपत्तिकाल के मर्यादा का उलंगहन करने वाले को दंड देना राजा का परमकर्तव्य है बैल रुपी धर्म ने कहा राजन आप महराज पांडू के वन्शज है आपका प्राणियों को इस प्रकार अभयदान देना आपके कूल की परमपरा के अनुसार ही है जिनके सार्थी भगवान श्री कृष्ण रहे हो वे पांडो सदैव धर्म के रक्षक रहे है जो लोग परमात्मा से अपने आपको अलग नहीं मानते वे कभी दुखी नहीं होते है कुछ लोग कर्म को, कुछ भागे को, कुछ स्वभाव को और कुछ परमात्मा को ही दुख का कारण मानते है दुख को तर्क और वाणी से नहीं जाना जा सकता जिस युग में सतकर्मों का हरास होने लगता है वहाँ धर्म भी अपने तीन पैरों को तुड़ा बैठता है सूत जी बोले शौनक जी धर्म का ऐसा प्रवचन सुनकर राजा परिक्षित तत्काल समझ गए कि उनके सम्मुख साक्षात धर्म ही खड़ा है शान्त चीत होकर राजा परिक्षित ने धर्म से कहा व्रिशब्देव आप स्वयम धर्म होकर भी धर्म का उपदेश दे रहे है है धर्म देव सत्यूग में आपके चार चरण तप पवित्रता दया और सत्य सुरक्षित थे इस कलिकाल में अधर्म के अंश गर्व आसत्ती और मद से आपके तीन चरण नश्ट हो गए हैं अब आपका एक ही चरण सत्य शेश है उसी के बल पर आप चल फिर रहे हैं असत्ती के कारण यह अधर्मी कलियूग उसे भी ग्रस लेना चाहता है यह गव माता साक्षात प्रिथवी है भगवान श्री कृष्ण ने दुष्टू और अधर्मियों का विनास कराके इसका भार उतार दिया था परन्तु श्री कृष्ण के अभाव में अब फिर से यह प्रिथवी कलियूग की चपेट में आती जा रही है अब तो शुद्र, नीच और दुष्ट लोग राजा का स्वांग भरकर इसका दोहन करेंगे भाव यही है कि कलियूग के आने से दुष्ट और नीच लोगों की बन आएगी और वे अपने अत्याचारों से इस धर्ती पर फिर से अधर्म का राजे स्थापित करने से बाज नहीं आएंगे सहिर्दे, सत्यवादी, विनई और सदाचारी व्यक्तियों का फिर अपमान होगा और दुष्ट लोग शासक बन कर उन पर मनमाने अत्याचार करेंगे पवित्र बंधनों की डोर तूट जाएगी और पूरे समाज में भरष्टाचार सुर्सा के मुख की तरह फैल जाएगा सूत जी बोले ऐसा देख और सुनकर परिक्षित ने धर्म और प्रित्वी को सांतोना दी और अधर्मी कलियूग को मारने के लिए अपनी तलवार उठाई राजा को क्रोधित होते देखकर कलियूग ने अपने राज जोचित चिन उतार फेके और गिड़ गिड़ाते हुए अभैदान मांगने उनके चरणों में गीर पड़ा परिक्षित तो दीन वक्सल थे उन्होंने जब कलियूग को अपने पैरों में पड़े गिड़िगड़ाते देखा तो उन्होंने अपनी तलवार म्यान में डाल ले और उससे कहा हे दुष्ट जब तु मेरी शरण में आही कया है तो ये शश्वी अरजून के वन्ष में उत्पन हुए किसी भी वीर से तुझे भैभीत नहीं होना चाहिए क्योंकि शरण में आए हुए व्यक्ति की हत्या करना अधर्म और पाप कहलाता है परन्तु क्योंकि तु अधर्म फैलाता है इसलिए तुझे मेरे राजे में नहीं रहना चाहिए तेरे यहां रहने से यहां के राजा और प्रजा दोनों के शरीर में लोग, चोरी, जूट, दंब, दुष्ठता, अधर्म, दरिदता, छल, कपट, कलह और अन्य कई प्रकार के पापों का उध्य होने लगेगा भश्टाचार और व्याभिचार का बोलबाला हो जाएगा अतह तुझे एक छण के लिए भी यहां नहीं ठहर ना है मेरे इस राजे में धर्म और सत्य का निवास है यग्यू द्वारा उनकी पूजा होती है और उनसे यग्य करने वालों का कल्यान होता है इस देश में श्रीहरी यग्य रूप में निवास करते हैं जिनकी क्रिपा से समस्त सत्यवादी, रिशीगन, ब्रहमन, यग्य करता और समान्य जन के साथ-साथ समस्त जड़ प्रकिरती, संतुष्ट और सुखी होती है श्रीहरी सभी जड़ चेतन जीवों में वायू की भाती एक रस होकर निवास करते हैं और उनका कल्यान करते हैं कल्युक बोला, हे सार्व भौम राजन, आपकी आग्या से में जहां कहीं भी जाकर रहने का विचार करता हूँ, वहीं आप मुझे धनुष बान लिए खड़े दिखाई देते हैं हे धर्म शीरोमणी, मुझे कृप्या वह इस्थान बताईए, जहां मैं आपकी आग्या का पालन करते हुए इस्थिर होकर रह सकूँ सूत जी ने कहा कल्युक के प्राथना सुनकर राजा परिक्षित ने उसे चार इस्थान बताए वे इस्थान है जियुत यानि जुवा, मध्यपान अर्थात शराब घर, इस्त्री प्रसंग अर्थात काम भोग विलास और हिंसा अर्थात हत्या करने वाले इस्थान इस प्रकार के इस्थानों में क्रमशा, असत्य, मध्य, आसक्ति और निर्दैता आदी अधर्म निवास करते हैं किन्तु कल्युक को इन चार इस्थानों से संतोश नहीं हुआ उसने कुछ और इस्थान राजा से मांगे तब राजा ने उसे एक इस्थान और दिया इन पांच स्थानों से जूट, मद, काम और वैर के साथ रजुवृती का भी जन्म हो गया कल्युग इन पांचों स्थानों पर राजा अग्या से रहने लगा अत्म कल्यान के लिए प्रेरीत व्यक्ति को ऐसे स्थानों पर पदापी नहीं रहना चाहिए एक राजा को, समाजिक नेता को और धर्म उपदेशकों को तो बड़ी साउधानी से इनका त्याग कर देना चाहिए राजा के अश्वासन के उपरांथ कल्युग ने वहां से पलायन करना ही उचित समझा उसके जाने के उपरांथ राजा ने अपने धार्मिक कृत्यों से उस बैल के तीन पैरों तपस्या, शौच, अर्थात पवित्रता और दया को जोड़ दिया और कल्युग से आश्वस्त होकर अपनी प्रजा के सुख संपन जीवन की श्रीवरिधी करने लगे ऐसे महान परम यशश्वी सभाग शाली चक्रवर्ती समराट राजा परिक्षित इन दिनों हस्तिनापुर के राज सिहासन पर शुभाय मान है अठारहवा अध्याए राजा परिक्षित द्वारा महार्शी शमीक के गले में मृत साप डालना और रिशी पालक द्वारा राजा को शाप सूत जी ने कहा भगवान श्री कृष्ण की कृपा से परिथवी पर जब तक अभिमन्यू पुत्र महाराज परिक्षित ने राज किया तब तक उनके समराज की चारों सिमाव से बाहर रहते हुए भी कलियो का साहस परिक्षित के राज में प्रवेश करने का नहीं हुआ जिस दिन इस प्रिथवी से श्री कृष्ण का वर्चस्व समाप्त हुआ उसी दिन से प्रिथवी पर अधर्म का मूल कल्यूग आ गया था समराज परिक्षित जानते थे कि पुन्य कर्मों का श्रिष्ट फल संकल्प मात्र से ही प्राप्त हो जाता है परन्तु शरीर से पाप कर्म करने पर उसका दुष्प्रभाव अवश्य प्राप्त होता है यह कल्यूग शूर वीर धर्मग्य लोगों के सामने बड़ा कायर वबड़ा डर्पोक है किन्तु प्रमादी और दुष्प्रविर्थियों में लिप्त रहने वालों को यह पल भर में ही दबोच लेता है वहाँ पस्थित रिशियों ने सूत जी से कहा हे सूत जी आप मिर्द्यू के मुख में पड़े हुए लोगों को भगवान श्री कृष्ण की लिलाओं का श्रवन करने के लिए कहते हैं यग्य करते करते हमारे शरीर यग्य के धूमें से धूमील हो गया है फिर भी हमारे इस कर्म से हमें भगवान श्री कृष्ण का सानिध्य प्राप्त हो जाएगा अत्वा हमें कोई मुक्ति का मार्ग दिखाई देगा इसकी कोई भी संभौना दिखाई नहीं पड़ रही जबकि भगवान श्री कृष्ण की भक्ती से प्रेमी भक्तों को पल मात्र महीं मुक्ति प्राप्त हो जाती है हे सूत जी, समस्त प्राकृत गुणों से युक्त आदी स्वरूप भगवान के अरंद का ल्यानकारी गुणों से पार तो ब्रह्मा और श्यू जैसे योगेश्वर भी नहीं जा पाते आपने तो अपने जीवन का लक्ष दुरूब तारे की भाते श्री कृष्ण को ही माना है इसलिए आप सत्पुर्षों के एक मात्र आश्रे भगवान श्री कृष्ण के उदार और विशुद चरित्र का अश्रवन हम्शद्धालूं को कराईए हमें बताईए कि माहराज परिक्षित ने श्री शुकदेव जी से मोक्षदाता भगवान श्री कृष्ण का चरित्र किस प्रकार सुना ऐसा रसमे मधूर लीला वन्नन सुनकर आत्मा को बड़ा सुख मिलता है और जीवन श्री कृष्ण के चरन कमलों में प्रेमा भक्ति द्वारा अर्पित हो जाता है सूत जी बोले हे रिशिवर आज हमारा जीवन सफल हो गया क्योंकि आप जैसे महतमाओं के संगती और समवाद से नीच कूल में उत्पन होने पर भी समस्त हीन भावनाओं का दमन हो जाता है फिर उन लोगों की तो बात ही क्या है जो सुदैव सत्पुर्षों के एक मात्र आश्रे भगवान श्री कृष्ण का नाम जबते है भगवान के शक्ती अनंत है क्योंकि वे स्वयम अनंत है उनके गुनों की कोई थाह नहीं है ब्रह्माजी ने भगवान श्रीहरी के चरणों का प्रक्षालन करने के लिए जो जल समर्पित किया था वही जल उनके चरणों के नखों से निकल कर स्वर्ग और भू मंडल में गंगा की पावन धारा के रूप में प्रवाहित हुआ हे सुर्य के समान प्रकाश्वान महात्माओं आप लोगों ने जो कुछ मुझ से पूछा है वह मैं अपनी समझ के अनुसार आपको सुनाता हूँ जैसे पक्षी आकाश में अपनी अपनी शक्ती के अनुसार आकाश में उड़ते हैं उसी प्रकार विद्वान लोग अपनी अपनी बुद्धी के अनुसार श्री कृष्ण की लिलाओं का वंडन करते हैं एक तिन राजा परिक्षित वन में आखेट के लिए गया हिर्णों के पीछे दौरते दौरते वह ठक गया उसे बहुत जोर से भुख प्यास सताने लगी जब उसे कोई जलाशे दिखाई नहीं दिया तो वह वन में एक रिशी के आश्रम को देखकर उसमें प्रवेश कर गया वहाँ उसने देखा कि शमीक मुनी शान्त भाव से आखे बंद किये समाधी में लीन है मुनी का शरीर कृष्ट मर्ग के चरम से ढखा था और उनके जटाएं चारों और बिखरी हुँ थी चहरे पर निर्विकार भाव था जैसे जागरत, स्वप्न और सुशुप्ती तीनों अवस्थाओं से वे तटस्त थे राजा को वहाँ न तो कोई बैठने का इस्थान ही दिखाए दिया न जल का कोई पात्र प्यास के मारे उसका बुरा हाल हो रहा था रिशी को भी उसकी उपस्थिती का भान नहीं हुआ राजा को अपने अपमान का बोध हुआ इससे उसे क्रोधा गया वह वहाँ से लोट पड़ा पास में ही एक मरा हुआ साप पड़ा था राजा ने धनुश की नोक से उसे उठाया और उसे रिशी शमिक के गले में डाल दिया रिशी तब भी उसी भाती बैठे रहे तभी रिशी का पुत्र श्रेंगी अपने मित्रों के साथ खेलता हुआ वहाँ आया उसने अपने पिता के गले में राजा को साप डालते देख लिया था पास आ कर वह राजा से बोला हे राजन आप ब्राह्मनों के दास हैं ब्राह्मनों ने शत्रियों को अपना रक्षक बनाया है न कि उन्हें घर में घुसकर अपने स्वामी का अपमान करने के लिए अब आप मेरा तपोबल देखिये मुझे मातर बालक मत समझे आपने मेरे पिता का आप मान किया है मैं आपको शाप देता हूँ कि आज से सात्वे दिन मेरी प्रेणना से तक्षक सर्प आपको डस लेगा राजा ने बालक की बात पर ध्यान नहीं दिया और अपने राजमहल वापस आ गया बालक श्रिंगी ने अपने पिता के गले से साप को निकाल कर दूर फेंक दिया और रोने लगा अपने पुत्र के रोने की आवाज से शमिक मुनी की समाधि टूटी तो उन्होंने उससे रोने का कारण पुछा श्रिंगी ने पिता को राजा परिक्षित द्वारा किये गए पापाचार के विशे में बताया और अपने द्वारा उसे शाप देने की बात भी बता दी ब्रहमर्शी शमिक ने पुत्र द्वारा राजा को दिये गए शाप की बात सुनी तो अपने पुत्र को डाटा मुर्ख बालक तुने यह क्या कर दिया राजा की जरा से गल्थी के लिए तुने इतना बड़ा शाप दे दिया तुझे भगवत सुरूप राजा को साधारन मनुष्य नहीं समझना चाहिए था राजा अपने तेज से ही निर्भय होकर प्रजा की रक्षा और पालन करता है राजा के नर रहने पर चूर डाकूओं का दबदबा पृत्वी पर बढ़ जाएगा पापी लोगों को दंड का भह नहीं रहेगा पशूओं और इस्त्रियों को लूटेरे अप्रहित करके ले जाएंगे जरा जरा सी बात पर समाज में लोग मार पीट करने लगेंगे जो शक्ति शाली होंगे वे निर्धरूं और दलीतों पर अत्याचार करने लगेंगे पुत्र समराट परिक्षित ने कितने ही अश्रमेध यगे किये हैं वह धर्मात्मा राजा है ब्रामुनों को उसने प्रशूर दान दिया है उसी के कारण हम सुरक्षित हैं मुझे तो तुक है कि वह भुखा प्यासा मेरे पास आया किन्तु समाधिस्त होने के कारण मैं उसकी कुछ भी सेवा नहीं कर पाया उपर से तुने उसे शाप दे दिया वे शाप के योगे कदाप ही नहीं थे तुने ना समझी में घोर पाप कर दिया है भगवान ही तुझे शमा करेंगे महामनी शमीक अपने पुत्र के द्वारा किये गए इस अपराध पर बहुत दुखी हो उठे और सोचने लगें कि इस अपराध का प्रयाश्चित कैसे किया जाए राजा परिक्षित ने उनका जो अपमान किया था उस पर तो उनका ध्यान ही नहीं था वास्तों में महात्माओं का सभाव ही ऐसा होता है कि संसार में जब दूसरे लोग उनका बुरा कर बैठते हैं तब वे प्राया न तो दुखी होते हैं और न हर्शित ही होते हैं वे सुख दुख में समदर्शी बने रहते हैं उनका चित गुड अउगुणों से परे होता है। उन्निस्वा अध्याय परिक्षित का आत्म पश्चताप और अनुशन व्रत लेकर गंगा तट पर बैठना। सूथ जी ने कहा। राजधानी पहुँचकर राजा परिक्षित को अपने किये निंदित कर्म के लिए बड़ा पाश्चताप होने लगा। वियत्यधीक उदास होकर सूच में पड़ गए। मैंने व्यर्थ में कुरोधित होकर उस निरपराध रिशी के प्रती दुष्ट व्यर्थी की भाती नीच व्यवहार किया। मुझे कदा भी ऐसा नहीं करना चाहिए था। अब जो विपत्ती मुझ पर आने वाली हैं मुझे उसका साहस के साथ सामना करना चाहिए। तभी मैं अपने पाप का प्रयाश्चित कर पाऊंगा। पहुत दिनों से इस लोक में मैं भोग विलास में लिपत था। मुझे अब इसे छोड़कर श्री कृष्ण की भक्ती में लग जाना चाहिए। ऐसा सोचकर राजा परिक्षित ने अपने बड़े पुत्र जनमेजय को बुलाकर उसका राज दिलक कर दिया। और स्वयम भगवान श्री कृष्ण की चरन कमल सेवा का वृत लेकर आमरन अंशन वृत का संकल्प करके गंगा तड़ पर बैठके। उस समय तीनों लोकों को पवित्र करने वाले बड़े-बड़े महनुभाव वहां पधारने लगे। महरश्य अत्री, वशिष्ट, विश्वामित्र, च्यवन रिश्य, अरिष्ट नेमी, भ्रीगु, अंगीरा, पराशर, परशुराम, मेघातिति, देवल, भारतवाज, गोतम, पिपलाद, मैत्रेय, और्व, अगस्त्य, व्यास्जी, देवर्शी नारद आदी महरश्यों का आगमन वहां होने लगा, राजा ने सभी का यतोचित स्वागत किया और उनकी चरन वंदना की, राजा परिक्षित ने उन्हें आसंद कर प्राथना की, हे रिशिवर, मेरा समस्त राजाओं में परम सभागे है कि मुझे आपके सहाचर्य और कृपा का आउसर प्राप्त हु दाने के लिए यहां उपस्तित हुए हैं, हे वी प्रवर, मैंने अपने चित्त को भगवान श्री कृष्ण के चरनों में समर्पित कर दिया हैं, आप लोग मुझे मा श्री गंगा जी के शरनाकत जानकर मुझे पर अपना अनुगरह प्रकट करें, तक्षक मुझे डस ले, इसकी मुझे कोई चिंता नहीं है, मैं आपके श्री चरनों में पड़ाम करके आपसे यही प्रार्थना करता हूं, कि मुझे कर्म वश चाहे जिस योनी में जन्म मिले, पर भगवान श्री कृष्ण के चरन कमलों में मेरा अनुराग बराबर बना रहे, जगत के सभी जीवो ऐसे दुश कर्मों में ना लगे। भावित हो, उनकी सेवा में अनुरक्त होना पांडू वंशियों का स्वभाव है। आपके लिए राज्य मोह को छोड़ देना कोई आश्यार की बात नहीं है। हम सभी तब तक यही रहेंगे जब तक आप अपने इस नश्वर शरीर को त्याग कर भगवान के श्रिधाम नहीं चले जाते। रिशियों के मधूर वचन सुनकर राजा परिक्षित ने आश्योस्त हो उनसे पुनह भगवान के मनोहर चरित्र को सुनाने की प्राथना की और पूछा। हे रिशिवर आप लोग मुझे मेरे कर्तवियों का बोध कराएं कि इस अल्प समय में मृत्यों की और अग्रसर होने वाले व्यक्ति को क्या क्या करना चाहिए। उसी समय श्री कृष्ण द्वयपायन व्यास जी के सुपुत्र भगवान श्री शुकदेव जी वहां प्रकठ हो गए। वे वनाश्रम के बाहर चिन्हों से पुरी तरह सिरहित अवधूत रूप में थे। उनकी अवस्था सोलह वर्ष की थे। उनके चहरे पर परम संतोष था। इस्त्रियों और बच्चों ने उन्हें गेर रखा था। उनके नेत्र अत्यंत मनोहर थे। श्याम वन शरीर पर तेज की लालिमा दूर से ही लक्षित की जा सकती थी। ब्रह्मचरे की आभा उनके चहरे से कांती बनकर उदभासित हो रही थी। उनका सारा शरीर अत्यंत सुकुमार था। लंबी लंबी भुजाएं, सिर पर घुंगराले बाल, चोड़ी उबरी हुई छाती, भवर के समान गहरी नाभी, दिगंबर वेश, चित्त को हरन करने वाला सौंदर्य, होटू पर मंद मंद मुस्कान, नंगे पैर, वे बिना किस आडंबर के सहज भाव में इस्थित वहां आग खड़े हुए। राजा परक्षित ने पातिती रूप में पधारे श्री शुकुदेव जी को शीष जुका कर पडाम किया, उनके साथ ही अन्य रिशिगण भी उन्हें सम्मान देने के लिए उठ खड़े हुए थे। उनके स रूप की महिमा को न जानने वाले इस्तरी बच्चे वहां से लोट गए। राजा ने आदर सतकार के साथ श्री शुकुदेव जी को आसन ग्रहन कराया। वे वहाँ उपस्थित सभी रिशिमुनियों के समुह में सबसे अलग तारों और नक्षत्रों में घिरे चंद्रमा के समान शुभायमान हो रहे थे। जब श्री शुकुदेव जी शांत भाव से बैठ के तब भगवान के परम भक्त राजा परिक्षित ने उनके चरणों में सीर नवा कर पड़ाम किया और खड़े होकर प्राथना की। आपके दर्शनों ने मुझे तिर्थ तुले पवित्र बना दिया है। आप जैसे संतों के दर्शन मातर से ग्रिहस्थों के घर पवित्र हो जाते हैं। जैसे एकांत वासे शिद्ध पुर्शों ने स्वयम यहां पधार कर मृत्यू की ओर बढ़ते हुए मुझे दर्शन दिये। आप योगियों के भी परम गुरु हैं। इसलिए मैं आपसे प्रश्ण कर रहा हूँ कि जो व्यक्ति सर्वता मरनासन है उसको क्या-क्या कर्म करने उचित हैं। साथ ही यह भी बताईए कि उसको किसका श्रवण, किसका जब, किसका स्मरण, किसका भजन और किसका त्याग करना चाहिए। हे भगवत सरूप मुनिवर आपका दर्शन अत्यंत दुरलब है। क्यूंकि जितनी देर गायदु ही जाती है, आप उतनी देर भी किसी ग्रिहस्त के घर नहीं ठहरते। सूत जी ने कहा, जब राजा परिक्षित ने मधुरवानी में इस प्रकार उनसे समबात किया, तब समस्त धर्मों के ग्याता वेद मर्मग्य श्री व्यास नंदन भगवान शुक देवजी ने सभी रिशियों को नमन कर अपना प्रवचन प्रारंभ किया। इस प्रकार उननिस्वे अध्याय के साथ श्रीमत भागवत महापुराण का प्रथम इसकंध पूर्ण हुआ। श्रीमत भागवत महापुराण के दिवतिय इसकंध में आपका स्वागत है। प्रतम अध्याय, ध्यान वेधी और भगवान श्री हरी का विराड स्वरूप श्री शुकदेव जी ने राजा परिक्षित से कहा हे राजन जो अज्यानी मनुष परमेश्वर की महिमा को नहीं जानता और केवल अपने भौतिक सुखों तथा भोग विलास में डूबा रहता है उसकी सारी उम्र ऐसे ही बीत जाती है रात दिन धन की हाय हाय और परिवार के भरण पोशण में ही वह समाप्त हो जाती है मुह में फसा जीव मिर्थ्यू को निकट आते देखकर भी साउधान नहीं होता जबकि जीवन मिर्थ्यू के इस आवा कमन चक्र से मुक्त होने के लिए उसे श्री कृष्ण की ही लिलाओं का श्रवण किर्तन और स्मरण करते रहना चाहिए मनुष्य जन्म का यही तो लाब है कि वह अपने ज्यान से अपनी भक्ती से और अपने धर्म के प्रती पूर्ण निष्ठा से अपने जीवन को ऐसा बना ले कि मृत्यू काल के निकट आने पर उसके हिर्दय में भगवान के प्रती पूर्ण आस्था और मन में उसकी स्मृती बनी रहे राजन भगवान के क्रिपा और दया के बिना सुख की प्राप्ति नहीं होते निर्गून स्वरूप परमात्मा में ये दपी मेरी पूर्ण श्रद्धा और निष्ठा है फिर भी भगवान श्री कृष्ण के मधूर लिलाओं के प्रती मेरा आकर्षन निरंतर बना रहता है इसी कारण पिता श्री कृष्ण दोयपायन वियास जी द्वारा राचित इस श्रीमत भागवत पुराण में मेरा मन सदयो रामा रहता है तुम भगवान श्री कृष्ण के परम भक्त हो क्यूंकि तुम्हारा यहाँ जीवन उनहीं की देन है इसी लिए यहाँ कथा मैं आपको अवश्य सुनाऊंगा जो नर्नारी इस कथा में रूची रखते हैं उनके चित्वरिती शुद्ध और पवित्र हो जाती है तथा शिर ही श्री कृष्ण के चरण कमलों में लग जाती है हे राजन जो लोग इस संसार की मोह माया के बंधनों से मुक्त होना चाहते हैं उन्हें भगवान के विविध नामों का संकिर्टन करते रहना चाहिए आ सावधानी पुर्वक लंबी आयू जीने से अच्छा है कि सावधानी के साथ दो घड़ी का श्रेष्ट जीवन जी आ जाए राजर्शी खटवांग अपनी आयू के अंतीम पड़ाओं पर पहुचकर सब कुछ त्याग कर भगवान द्वारा अभय पद को प्राप्त करने में सफल हो गये थे तुम्हारे जीवन के अभी भी साथ दिन शेश है इस बेच तुम आत्म कल्यान के लिए जो करना चाहो कर लो राजन मिर्त्युकाल के निकट आने पर मनुष्य को कदापी नहीं घवराना चाहिए उसे चाहिए कि वह विरक्ती से सभी बंधनों को काट कर फेक दे धैरे के साथ उसे स्वक्ष जल में सनान करके मिर्त्युका स्वागत करने के लिए तत्पर हो जाना चाहिए एक आंत और पवित्र स्थान में बैठ कर उसे परमात्मा का ध्यान करना चाहिए परमात्मा के ध्यान के लिए सर्वत्तम उपाय ओम का जाप है जिसे मन ही मन करते रहना चाहिए उसे एक पल के लिए भी भगवान का ध्यान नहीं त्यागना चाहिए प्राण वायू को वश्म करके मन पर नियंतरन करना चाहिए अपनी सभी इंद्रियों की ओर से मन को हटा कर भगवान के कल्यान कारी रूप में ध्यान को लगाना चाहिए भगवान में पून रूप से तलीन होने पर विशय वासनाओं की ओर से मन स्वता ही हट जाता है भगवान विश्णु का यही वह परमपद है जिसे प्राप्त करके मन भगवत प्रेम के आनन्द से भर जाता है इसे ही शास्त्रों में ब्रह्मानन्द के नाम से पुकारा जाता है राजन यदि इश्वर का ध्यान करते समय मन भटकता है तो घबराना नहीं चाहिए धैरे के साथ परमात्मा के विगरह में लीन होते चले जाने का प्रयत्न निरंतर करते रहना चाहिए इसे ही योग धारना कहा जाता है यह धारना सभी दोशों को मिटा कर मन के चंचल सभाव को नियंतरित कर देती है और जब मन शान्त होकर इस्थीर हो जाता है तब उसे ततकाल भक्ती योग के प्राप्ती हो जाती है परिक्षित ने पूछा विप्रवर यह धारना किस साधन से किस सवस्तु में किस प्रकार से की जाती है और उसका क्या स्वरूप है जो शिक्रही मनुष्य के मन का मैल धो देती है श्री शुकदेव जी ने कहा राजन एकांत आसन श्वास संतूलन इष्ट में आसकती और इंद्रियों पर कठोर नियंतरन करके बुद्धी के द्वारा मन को भगवान के साकार स्वरूप में लगाना चाहिए श्री कृष्ण की साकार मुर्ती अत्यंत मनुहारी है श्यामवण, पितामपरधारी, मूर मुकुट, मुरली अधरों पर और कमल नयन का मद भरा आकरशन सहज ही मन को अपनी और खींच लेता है वैसे यह संपून चराचर विश्व अपने इस्थुल स्वरूप में भगवान का ही विराड़ स्वरूप है यह जल, अगनी, वायू, आकाश, एहंकार, महतत्वे और प्रकृतियादे साथ आवरणों से गिरा हुआ है इस ब्रह्मान रुपी शरीर में ही विराड़ पुरुष भगवान अथ्वा परमात्मा ही धारणा का आश्रा है उन ही की धारणा की जाती है तत्वगे पुरुषों ने उस विराड़ पुरुष की कलपना इस ब्रह्मान से ही की है वे पताल को उसके तलवे कहते हैं और एडियों और पंजों को रसातल मानते हैं एडियों की गाठें उसकी महातल हैं पैर के पींड तलातल हैं दोनों घूटने सूतल, जांगे, वितल और अतल, पेडू, भूतल, नाभी, सरोवर और छाती स्वर्ग लोख है गले को वे महर लोक, मुख को जन लोक, ललाट को तपो लोक, मस्तक को सत्य लोक मानते हैं इंद्रादी देवगण उसकी भुजाएं हैं तथा दिशाएं, कान और शब्द श्रमरेंद्रियां हैं दोनों अश्वनी कुमार उसकी नासिका के च्छिद्र हैं गंद ध्राणिंद्रियां हैं और धधक्ती हुई अगनी उसका मुख है अंतरिक्ष उसके नेत्र हैं पलके रात और दीन हैं देखने के शक्ति सुर्य हैं भुविलास ब्रह्म लोक है जीवा रस है तालू जल है माया उसके मुसकान है दाणे यम है लज्जा और लोब उसके उपर नीचे के होट है धर्म सीना और अधर्म पीठ है परवत उसकी हड्डियां है नदिया नाडियां है वक्ष रोम है वायू श्वास है काल उसकी चाल है बादल उसके केश है संध्या वस्त्र है चंद्रमा उसका मन है पशू उसके नक है मनुष का हिर्दे उसके निवास इस्थान है दैते उसका वीर्य है ब्रहमण मुख है शत्रिय भुजाए है वैश जंगाई है और शुद्र उस विराट पुरुष के चरण है हे परिक्षित विविध विचारों को ग्रहन करने वाला मनुश्य उसे अपने अपने अनुभों के अनुसार देखता है किन्तु वह एक ही है उस आनंद निधी परमात्मा का भजन और स्मरन करने वाला प्राणी सभी पापों से मुक्त हो जाता है उसके अतिरिक्त संसार की भौतिक वस्तुवों में आसकत होने वाला मनुश्य पतन के गर्त में गिर जाता है दूसरा अध्याए भगवान का इस्थूल और सुक्ष्म रूप तथा मुक्ति का साधन शुकदेवजी ने कहा राजन परमात्मा का ध्यान करने के लिए दो मार्ग है पहला मार्ग तो यही परमात्मा का विराट रूप है जो संपून ब्रह्मान में अव्यक्त रूप से चाया हुआ है यह धर्ती, यह आकाश, यह चांद, यह सितारें, यह सूरज, यह पवन, यह सागर, यह अंतरिक्ष सभी उस परमपिता परमात्मा के अंग है प्राणी मात्र में जो जीवनी शक्ति विद्यमान है वही सुक्ष मरूप में परमात्मा का अंश है इस रूप को वही व्यक्ति पा सकता है जिसका मन संसारिक मोह माया के बंधनों से विरक्त हो चुका है तभी उसका ध्यान उस नरायन की ओर लग पाता है जो लोग ज्यानी हैं बुद्धिमान हैं वे आठों प्रहर हरी चरणों में ध्यान लगाकर सांसारिक प्रपंचों और नित्य प्रती के विवहारों से दूर हो जाते हैं परिक्षित सम्होता तुम सोच रहे होगे कि विश्वरू पे इस नरायन का ध्यान करने के लिए जो व्यक्ति वन में जाता है वह बिना भोजन पानी और वस्त्रों के बड़ा कलेश सहता होगा उस समय उसका मन परमात्मा के भजन पुजन में किस प्रकार लगेगा परन्तु नरायन तो सब के पालन करता है अपने भक्तों के लिए वन में उन्होंने पहले से ही सारे पदार्थ सजा कर रखे हुए है संसार में भले ही मनुष्य को कड़ा परिश्रम करने को परांत ऐसी वस्तुय उपलब्द होती हो किन्तु वन में परमात्मा के क्रिपा से सभी पदार्थ बिना किसी परिश्रम के ही प्राप्त हो जाते है सोने के लिए धर्ती, तकीय के लिए कुहनी, खाने के लिए फल, मेवे, प्रियूग में बर्तनों की जगा दो हाथ है ना संग्रह करने के जरूरत, ना चोरी चकारी का डर, जितना चाहो उतना उपलब्द है पहनने के लिए व्रिक्षों की छाल और पत्तियां, जिसके न खोने का डर, न पटने का प्रकिर्ती के मध्य, शरीर की प्रतिर्वधात्मक शक्ति इतनी अधिक बढ़ जाती है कि सर्दी, गर्मी और बरसात का उसके उपर कोई प्रभाव नहीं पढ़ता अधिक सर्दी सताएं तो लकड जलाकर आग की सेंक और शरीर पर धुनी की राख मलने से ही काम चल जाता है और गर्मी सताएं तो घने व्रिक्षों के शितल चाया, जलाशयों और नदियों का स्वक्ष शितल जल, सुगंधित ठंडी हवा, बरसात में वर्षा से बचाव के लिए गुफाएं, कंदराएं और घने व्रिक्षों के जुर्मोट हे राजन, जो मनुष्य वन में जाकर परमेश्वर की शरण में जाता है, उसे जंगली पशू तंग नहीं करते परमेश्वर उन जंगली और हिंसक पशूँ से उसकी रक्षा करता है जो मनुष्य इश्वर के भजन पुजन से दूर रहता है उसे वैतरनी नदी पार कर रौदव नर्क में जाना पड़ता है परन्तु जो लोग परमात्मा की अराधना के लिए वन में चले गए हैं वे कभी किसी ग्रिहस्त से भोजन मांगने शहरों और कस्बों में नहीं जाते हैं धनियों से उनका कोई सरुकार नहीं होता वे उनके लिए कर भी क्या सकते हैं हरी भक्तों के तो सारे कारे परमात्मा ही पूरे करते हैं मनुष्य को सदेव इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जिस परमात्मा ने हमें जन्म दिया है वही हमारी सुरक्षा और पालन पोशन का भी ध्यान रखता है मा के पेट में आने के बाद से ही परमात्मा जीव के पालन पोशन और विकास का ध्यान रखने लगता है उसके जन्म से पहले ही माता के अस्तनों में दूध उतराता है ऐसा चमतकार देखने के उपरांत भी जो ग्यत्ती अपने खाने पीने के जुगार में लगा रहता है और परमात्मा को भूले रहता है उससे बड़ा मुर्ख और कौन होगा हे राजन नारायन जीतों सभी को जीविका देने वाले हैं वे भला अपने भक्त के चिंता छोड़कर उसे भूखा कैसे रख सकते हैं अतह इसकी चिंता छोड़कर मनुष्य को प्राणायाम द्वारा उस्परमपिता परमात्मा से तदात्म इस्थापित करने का प्रयास करना चाहिए प्राणायाम के द्वारा मनुष्य शांत चित्त होकर एक आंत में बैठ जाए और फिर श्वास खीच कर योगा व्यास द्वारा अपने प्राण को ब्रहमान में ले जाने का प्रयात्र करना चाहिए परमात्मा वहां सहस्थ दल कमल के पुष्प में विराजमान रहता है उस फूल का मुख नीचे की ओर रहता है ध्यान साधना से उस पुष्प को सीधा करने का प्रयास करना चाहिए ऐसी साधना से साधक का मन निरिमल हो जाता है और तब वह अपने मन की आखों से परमात्मा का दर्शन करता है उसके दर्शनों से उसे जो सुख प्राप्त होता है वही परमात्मा का सच्चिदानान स्वरूप है यह एक ऐसा सुख है जिसकी कलपना नहीं कि जा सकती इसे वही जान पाता है जो इसका अनुभव करता है इस अनुभव के उपरांत ही मनुष्य योगिश्वर हो जाता है तब उसे यश तब आदे कुछ करने की जरूरत नहीं रहती वह समदर्शी हो जाता है सभी जीवों के प्रति उसके मन में न तो शत्रुता रहती है और ना मित्रता अता है राजन, पहले तुम शान्त चित्त होकर उस विराट स्वरूप परमात्मा का ध्यान करो और मन को इस्थिर करके उसी में अपना ध्यान लकाओ इस ध्यान से ही तुम्हें परमात्मा के इस्थुल स्वरूप के दर्शन होंगे परमात्मा का अंगुठे के पराबर चत्रभोजी श्याम रूप जो नील मडी के समान है दिखाई देगा उसके हाथों में शंख, चक्र, गदा और पद में दिखाई देगा मस्तक पर जड़ाव मकुट, मोर पंखी, कानों में जड़े कुंडल, गले में वेज्यंती महला, नौरतनों से जड़े बाजुबंद, करधनी, पितामबर, कंधों पर श्वेत ओढ़नी का दुपट्टा, लंबी पोजाएं, कमल नेत्र, ताप हरने वाली, बाकी चित्वन और होटों पर मंद मंद मुस्कान, यही परमात्मा का इस्थुल स्वरूप है, हे राजन, परमात्मा के इस सकार रूप को एक साथ आत्मसाथ करना बड़ा कठीन होता है, इसके चर्णों से उप्रारंभ करके एक एक अंग को आत्मसाथ करते हुए चलना चाहिए, परमात्मा से आत्मसाथ होने पर जीव आवा गमन के चक्र से मुक्त हो जाता है, उसका सिधा प्रवेश बैकूंठ में होता है, जो लोग योग साथना से परमात्मा से सक्षात्कार करते हैं, उनके प्राण सूर्य को भेद कर बैकूंठ पहुंचते हैं, उन्हें पुनह आवा गमन के चक्र में नहीं पढ़ना पड़ता, किन्तु जो लोग यश, तप, दान, तिर्थाटन आती करते हुए अपना शरीर त्यागते हैं, वे चंद्र लोक से होकर देव लोक में अपने अपने कर्मों के अनुसार पहुंचते हैं, वहां का सुख दुख भोग कर उन्हें फिर से जन्म लेना पड़ता है, राजन, मकर राशी से मिथोन राशी तक का संक्रान्थी काल चाह माह का होता है, इन दिनों सूर्य वो तरायन रहते हैं, इन्हें देवताओं का दीन कहा जाता है, इन च्छा महीनों में मिर्त्यू को प्राप्त होने वाले जिव सूर्य द्वार से होकर बैकुंठ जाते हैं, और करक राशी से धनु राशी का संक्रान्थी काल भी च्छा माह का होता है, इन दिनों सूर्य दक्षडायन रहते हैं, यह देवताओं के रातरी कहलाती है, इन च्छा महीनों में मरने वाले लोग चंद्रद्वार से होकर अपने अपने कर्मों के अनुसार देवलोक जाते हैं, यह राजन, मुक्ति की ये दो राहे हैं, इनके आलावा कोई तिसरी राह नहीं है, जो व्यक्ति मनुष्य जिवन पाकर भी परमात्मा से मिलने का प्रयास नहीं करता, वह जन्म और मिर्तिव के चक्र में पड़ा हुआ, 84 लाख योनियों में बटकता रहता है, और असंख्य दुखों को सहन करता है, वह संसार में बार बार आता है, और मोह माया के बंधनों में पड़कर पच्चताता है, और नश्ट होता रहता है, उसे सदेव या ध्यान रखना चाहिए, कि परतियक पल के साथ उसकी आयू छिर होती जा रही है, इसलिए जो भी समय उसके पास है, उसे वह परमात्मा के स्मर्ण में लगाए, और जो मनुष ऐश्वर का भजन नहीं करता, वह पशु के समान है, जो मनुष परमात्मा को अल्प समय में भी इस्मर्ण करता है, परमात्मा उसे अवश्य मुक्ति देते है श्री कृष्टन ने गीता में कहा है जब मनुष्य रूग ग्रस्त होकर किसी से मिलन के इक्षा लेकर किसी कार्य की सिद्धी अथो बिगड़ा काम बनाने के लालसा से और किसी वस्तु को पाने के अभिलाशा से मुझे समर्ण करता है तथा ज्यानी जब मुझे पहचान लेते हैं तब मैं उनसे प्रसंद होकर उनका अभिष्ट पूरा करता हूँ अता हे परिक्षित तु अपने मन में किसी प्रकार भी संदेह मत कर परमात्मा का समर्ण कर इन साथ दिनों में निश्चित रूप से तेरी मुक्ति हो गई मैं श्री मदभागवत की कथा कहता हूँ तुम उसे चित लगा कर सुनो तीसरा अध्याए किस द्योता की अराधना से कौन सा फल प्राप्त होता है श्री शुकदेव जी ने कहा परिक्षित ब्रह्म तेज को प्राप्त करने वाले व्यक्ति को ब्रहस्पति की पूजा करने चाहिए इंद्रियों के शक्ति के लिए इंद्र की संतान के इक्षा रखने वाले को प्रजापतियों की लक्षमी अर्थात धन संपति के लालसा रखने वाले को माया देवी के, तेजस्पी होने के लिए अगनी देव की, प्रभावशाली बनने के लिए वसुमों की, विरत्व की चाह के लिए रुद्र देव की, अन्न प्राप्त करने के लिए अदिती की, स्वर्ग की कामना रखने वाले को अदिती के पुत्र देवताओं की, राजी के अभिलाशा के लिए विश्व देवों की और प्रजा को अनुकूल बनाने के लिए साध्य देवताओं की उपासना करनी जाहिए लंबी आयू के लिए अश्वनी कुमारों की पुष्टी और दिढ़ता के लिए पृत्वी की प्रतिष्ठा की चाह के लिए आकाश की सौंदरी के लिए गंधर्वों की पत्नी प्राप्ती के लिए उर्वशी अपसरा की सबका स्वामी बनने के लिए ब्रह्मा की यश की इक्षा के लिए यग्य पुरुष की खजानी की लाजसा के लिए वरून की विद्या प्राप्ती के लिए देवी सरस्वती और भगवान शंकर की दामपत्य प्रेम के लिए पार्वती जिकी धर्मो पार्जन के लिए विष्ण भगवान की वंश की सुरक्षा के लिए पितरों की बाधाओं से मुक्ती के लिए यक्षों की और शक्तिशाली बनने के लिए मरूद गणों की पूजा करनी चाहिए राज्य प्राप्ति के लिए मनवंतरों के अधिपती देवों की, भोगों के लिए चंद्रमा की, निश्कामना के लिए परम पुरुष्ट नारायन की, मोक्ष के लिए भक्ति द्वरा पुरुषुत्तम भगवान की अराधना करने चाहिए हे राजन, संसार में जितने भी उपासक हैं, उनका सबसे बड़ा हीत इसी में हैं कि वे भगवान के प्रेमी भक्तों की संगती करके, भगवान में अविचल भक्ती और प्रेम को प्राप्त करें ऐसे भक्त जन के संसर्ग से भगवान की अनुपम लिलाओं का श्रवन करने का सुवसर प्राप्त होता है उन लिलाओं के श्रवन से दुरलब ग्यान के प्राप्ती होती है उस ग्यान से संसार के तीनों ताप सत्व, राजस और तमस शांत हो जाते हैं हिर्दय शुद्ध हो जाता है और अश्रव आनंद की अनुभूती होती है इंद्रियों में आसक्ति समाप्त हो जाती है और मुक्ष का भक्ति योग सहज ही प्राप्त हो जाता है प्रभू की लिलाओं के श्रवन का चसका जिसे लग जाता है उसे प्रभू श्री कृष्ण का माधूर्य भाव प्राप्त करने में विलंब नहीं लगता पांडू नंदन महारती राजा परिक्षित बाल्या वस्था से ही श्री कृष्ण की लिलाओं में रस लेते थे उन्होंने सुन रखा था कि जिस व्यक्ति के कानों में भगवान श्री कृष्ण की मधूर लिलाओं का रस नहीं पड़ा वह नर पशुव से भी गया बिता है जो नर श्री कृष्ण की कथा नहीं सुनता उसके कान बिल के समान है और थात उनमें कोई चूहा या विश्धारी सर्प ही प्रव्यश कर सकता है जो जीवा भगवान की मधूर लिलाओं का गान नहीं करती वह मेढग की जीव के समान टर टर करने वाली है जो शीष कभी भगवान श्री कृष्ण के चरनों में नहीं जुखता वह मुकुट से सुशोभित होने पर भी बोज मातर है जो हाथ भगवान की सेवा पुजा में नहीं लगते वे स्वन कंगनों से सुशोभित होने के उपरांत भी मूर्दे के हाथों के समान है जो आखें भगवान का स्मरन दिलाने वाली यमना नदी, मूर्ती, तीर्थ, गुरिंदावन, गुवर्धन परवत, मतुरा नगरी, गोकूल, बरसान, द्वारका और नंद गाउं आधी का दर्शन नहीं करतें वे मोर पंख में बनी आखों के समान निर्जीव हैं, निरर्थक हैं, जो पैर भगवान श्रिक्रिष्ण के लिला अस्थली की यात्रा नहीं करतें, वे न चलने वाले पेड़ों के समान हैं जिस मनुष्य ने भगवान के प्रेमी भगतों की चरन रज अपने मस्तक पर नहीं चढ़ाई, वे मनुष्य जीते जी मुर्दे के समान हैं जिस मनुष्य ने भगवान के चरणों पर चड़ी हुई तुलसी की सुगंध लेकर उसकी प्रशंसा नहीं की वह श्वास लेता हुआ भी श्वास रहित शव के समान है वह हिरदे नहीं अपितु जंग खाया लोहा है जो भगवान श्रीकृष्ण के मंगलमे नामों का श्रमन किरतन नहीं करता जिस समय यह जंग खाया लुहा पिघल कर भगवान श्री कृष्ण के सुखधाम की और बहने लगता है उसी छण से शरीर का रोम रोम खिल उड़ता है और आखों से अश्रू बहने लगते है राजा परिक्षित ने श्री शुकदेव जी से कहा श्री शुकदेव जी आपकी वाड़ी हमारे हिर्दय को मधूरस से भर देने वाली है आप भगवान श्री कृष्ण के परम भक्त है आप आत्म विशारत और ज्ञान के भंडार है आप कृफिया हमें श्री कृष्ण का अध्भूत रा सामरित प्रदान करने वाला कथानक सुनाईए चोथा आध्याए परिक्षित के आगरह पर श्री शुकदेव जी द्वारा कथा का शुबारंब श्री शुकदेव जी ने कहा राजन भागवान पुर्षत्तम श्री टिश्न के चरण कमलों में मैं बार बार नमन करता हूँ वे संसार की उत्पती इस्थिती और प्रलाय के कारण है संसार में व्याप्त तीन गुणों सत्व रज और तम के वे नियामक है वे ही ब्रह्मा विश्नु और शंकर का रूपधारन कर अभिव्यक्त होते हैं वे सचिदानन स्वरूप भगवान समस्त शर अचर प्राणियों के हिर्दय में अव्यक्त रूप से विराजमान है उनका दिव्य स्वरूप इन भौतिक आखों से नहीं देखा जा सकता और ना मनुष्य अपनी बुद्धी से उन्हें उपलब्द ही कर सकता है वे अनन्त है और उनकी महिमा भी अनन्त है हम बारंबार उनके श्री चरणों में अकिंचन की भादे नमस्कार करते हैं ये राजन वे सत्पुर्षों का दुख हरन करने के लिए और पापियों का विनाश करके धर्म के इस्थापना के लिए इस धर्ती पर अवतार लेते हैं वे समदर्शी हैं और कभी किसी के साथ पक्षपात नहीं करते हैं वे अत्यंत भक्त वत्सल हैं हट पूर्वक और भक्ती के बिना कोई उनकी छाया तक कोई सपर्ष नहीं कर सकता है वे अत्यंत एश्वर्य से युक्त होकर भी अपने ब्रह्म स्वरूप बैकुंट धाम में विहार करते हैं ऐसे श्री कृष्ण भगवान को मैं बार बार नमन करता हूँ जिनका किर्टन, स्मरण, दर्शन, वंधन, श्रवण और पूजा जीवों के पाप कर्मों को ततकाल नश्ट कर देती है उन पुन्य किर्टी भगवान श्री कृष्ण को मैं बार बार नमस्कार करता हूँ विवेकी पुरुष जिनके चरण कमलों की शर्णों लेकर संसारिक मुह माया के बंधनों को त्याग कर परम पदप्राप्त कर लेते हैं बड़े बड़े तपस्वी, दानी, यशस्वी, मनस्वी, सदाचारी, मंत्रवित्ता और योगी जन अपनी अपनी साधनाओं को जिनके चरण कमलों में अरपित कर देते हैं नीच जातियां भी जिनके भक्तों की संगती से पवित्र हो जाती हैं ऐसे मंगलकारी, दया निधान, कल्यानकारी और यश्र देने वाले भगवान श्री कृष्ण के सर्वशक्तिमान स्वरूप पर मैं बार बार बलिहार जाता हूँ और उन्हें नमन करता हूँ हे राजन, भगवान श्री कृष्ण समस्त जीवों के आत्मा है, भक्तों के स्वामी है, ज्यानियों के ज्यान है, कर्म कांडी ब्राहमनों के लिए वेद मूर्ती है, धार्मिकों के लिए धर्म मूर्ती है, और तपस्वियों के लिए तपह स्वरूप है स्वयाम ब्राह्मा विश्णू महेश और सैकणों देवगण भी जिनके अद्भूत स्वरूप को देखकर निरंतर चिंतन करते रहते हैं और आश्चर चकित होते रहते हैं वे मुश्पर अपने अनुगरह की कृपा करें ऐसी मैं उनसे प्रार्थना करता हूँ हे राजन जो समस्त संपतियों की स्वामिनी श्री लक्षमी जी के पती हैं जो समस्त यग्यों के भोकता और फल देने वाले हैं जो संपून्द प्रजा के पालं करता और रक्षक हैं जिन होने यदुवंश में अवतार लेकर अंधक, वृष्णी, भोज और यदुवंशियों की रक्षा की हैं तथा जो एक मात्र उनके आश्रे दाता हैं वे भक्त वक्सल संत जन के सर्वस्व श्री कृष्ण मुझ पर प्रसन्न हूँ वे दुआन पुरुष जिनके चिंतन से आत्म तत्व का साख्षातकार करते हैं जो अपनी कृपा से भक्तों को प्रेम और मुक्ष प्रदान करते हैं जिन होने ब्रह्मा के हृदय में ज्यान की देवी सरस्वती को प्रकट कर वेदों की रचना की जिन होने पंच भूतों से शरीर की रचना करके जीव रूप में उसमें शयन किया जिन होने समस्त इंद्रियों को सक्रिय किया मन और सोलह कलाय निर्मित की वे सर्व भूत में भगवान मेरी वाणी को अपने गुणों से अलंकरित करें मैं वासुदेवा वतार सर्वग भगवान व्यास के चर्णों में बार बार नमन करता हूँ और कथा प्रारंध करता हूँ पांचवा अध्याय शुकदेव जी द्वारा ब्रह्मा नारत समवाद से स्रिष्टि वण्नन शुकदेव जी ने कहा राजन एक समय की बात है कि देवर्श्री नारत ने अपने पिता ब्रह्मा जी से पूछा पिता जी आप मुझे वह ग्यान दीजे जिसे से आत्म तत्व का सक्षतकार हो जाता है इसका आधार क्या है इसका निर्मान किस ने किया है वास्तों में यह क्या वस्तु है आपको यह ज्यान कहां से मिला आपका आधार क्या है आपका स्वामी कौन है आपका स्वरूप क्या है आप क्या अकेले ही सिष्टी का निर्मान कर लेते हैं आप यह सब कैसे कर पाते हैं ब्रह्मा जी ने नारत को उत्तर दिया पुत्र मुझसे परे स्वयम भगवान है जब तक कोई उन्हीं जान नहीं लेता तब तक लोग मुझे ही स्रिष्टी का करता समझते हैं परन्तु यह सूर्य, चंद्र, सितारे, अगनी, ग्रह, नक्षत्र आदी सभी उसी परमात्मा के प्रकाश से प्रकाशित हो रहे हैं मैं भी उन्हीं स्वयम प्रकाश भगवान के दिवी प्रकाश से उद्भासित हो रहा हूँ मैं उन वासुदेव भगवान की बंदना करता हूँ जिनकी दुर्जय माया से मोहित होकर लोग मुझे ही स्रिष्टी आदी करता मान लेते हैं उनकी माया से मोहित होकर ही लोग यह मैं हूँ यह मेरा है जैसे भ्रह्म में पड़े रहते हैं मेरा आधार और ज्ञान उनहीं के द्वारा इस्थित है धे नारद इस जगत में द्रव्य, अर्थात धन, कर्म, काल, जीव और स्वभाव वस्तुत भगवान से भिन्य नहीं है वेद और देवगण भी उनहीं नारायन के अंगो से कल्पित हुए है समस्त यग्य नारायन की प्रसनता के लिए किये जाते हैं समस्त योग साधनाय, तपस्याय, भक्ति, भजन किर्तन, ज्यान परिमार्जन, कर्म, कांड और उपासनाय उसी परमपिता को पाने के लिए की जाती हैं वेद रश्टा है, स्वामी है, निर्विकार होने पर भी सर्व सरूप है उन्होंने ही मुझे बताया है, और उनकी इक्षा के अनुसार ही मैं स्रिष्टी की रचना करता हूँ स्रिष्टी, इस्थिती और प्रलय के लिए तीन गुण, सत्यगुण, रजोगुण और तमोगुण, माया के द्वारा उनमें स्विकार किया जाते हैं इनसे मोहित होकर ही कार्य, कारण और करतापन के अहंकार से मनुष्य अपने को ही सब कुछ माल लेता है इंद्रियूं से परे भगवान ने इन तीन गुणों के आवरण से अपने को ढख रखा है इसलिए लोग उन्हें नहीं जान पाते हैं इस जगत के और मेरे स्वामी वे ही वासुदेव भगवान है हे नारद जब माया पती भगवान ने एक से बहुत होने के इक्षा की तब उनके अनेक रूप हो गए उनकी नाभी कमल से निकली कमल नाल के उपर विराजमान कमल के पुष्प पर मेरा जन्म हुआ मुझे श्री नारायन ने स्रिष्टी रचना किया गया दे तब उन्ही के माया से मैंने सात्विक, राजस और तमस तीन घून उत्पन किये मैंने उन्ही के द्वारा पांच तत्व, जल, अगनी, प्रिथवे, आकाश और वायू का निर्मान किया और इन पांच तत्वों से मिलकर जीव बनाया। इस जीव में शब्द, इसपर्ष, रूप, रस, गंध की पांच तनमात्राओं के लिए पांच ज्यानिंद्रियां और पांच ही करमिंद्रियां बनाई पांच ज्यानिंद्रियों में कान, तवचा, नेत्र, जीवा और नाक है जिनके द्वारा जीव सुनता है, इसपर्ष का अनुभव परता है, देखता है, स्वाद लेता है और सुंगता है पाश कर्मिंद्रियों में वाड़ी, हाथ, पैर, गुदा और जननिंद्रिये हैं जिनके द्वारा वह बोलता है, कर्म करता है, गमन करता है, मल त्याग करता है और नए जीवत्यूत पती करता है इसके अतिरिक्ते इन सभी इंद्रियों के संचालन के लिए मन बनाया और इस शरीर को सक्रिय करने के लिए परमात्मा ने अपने जोतिर में अंश से खिरदय में जीवनी शक्ति आत्मा के रुप में परदान की तथा उपयोगिता समाप्त हो जाने के स्थिति में अत्वा शरीर का दुरुपयोग किये जाने पर उसे नश्ट करने के लिए दिशाय, सोर्य, चंद्र, तारे, नक्षत्र, ग्रह, वरूण, अश्वनी कुमार, अगनी, वायू, इंद्र, विष्णु, शंकर, मित्र, प्रजापती, आधी देवगन और उनके शक्तियां उत्पन की। हे पूत्र, इन पंच भूतों, इंद्रियों, मन, सत्व, रज और तम, आधी के मिश्रण से ही ब्रह्मान का निर्मान संभाव हो सका। उस प्रारंभिक दशा में ये सभी तत्व एक विशाल अंडे के रूप में जल में पड़े हुए थे। फिर काल, कर्म और स्वभाव से भगवान ने उस निर्जीव से पड़े अंडे को सक्रिय कर दिया और उसे फोड़ कर उसमें से एक विराट पुरुष को निकाला। उस पुरुष के जंगाएं, चरण, भुजाएं, नेत्र, मुख और सीर सहस्त्रों के संख्याओं में थे। उसके कमर के नीचे साथ पातालों की और कमर से उपर साथ स्वर्गों की कलपना की जाते हैं। ब्रहमण इस विराट पुरुष का मुख है, भुजाएं, शत्रिय हैं, जांगे, वैश्य हैं और पैर, शुद्र हैं। इस प्रकार यह विराट पुरुष सर्वलोक में हैं। छठा आध्याय ब्रहमाची द्वारा विराट पुरुष के विभूतियों का वणन। ब्रहमाची ने कहा, उस विराट पुरुष के मुख से वाड़ी और तजस्वी अगनी देव प्रकट हुएं। उसकी जिहवा से अम्रित में अन्न सभी प्रकार के रस और विश उत्पन करने वाले वरून देव प्रकट हुएं। उसकी नाक से पांचु प्रकार के प्राण और वायु देव उत्पन हुएं। अनेक प्रकार की औशधियों और विविध गंध उत्पन करने वाले देव अश्वनी कुमार प्रकट हुएं। उसके नित्रों से केजों में प्रकाश से अंधकार को दूर करने वाले सुर्य देव प्रकट हुएं। उसके कानों से शब्द और आकाश निकलें। वस्तुतह उस विराट पुरुष का शरीर संसार की समस्त वस्तुओं का विशाल कोश है। सारे यग्य, मेग, बिजली, शिला, विवित धात्वे, लोकपाल, आनंद की परमान भूती, विवित भाव, जीवन मिर्त्यो, स्वर्ग नरक, धर्म अधर्म, ज्यान विज्यान, अज्यान, नदी, सरोवर, पर्वत श्रिंकलाएं। समुद्र, समस्त प्राणी, दैत्य, देव, मनुष्य, नाग, परिंदे, पशु, रेंगने वाले जीव, कीट पतंग, गंधर्व, अपसराएं, यक्ष, भूत प्रेत, वृक्ष, ग्रह नक्षत्र, चंद्रमा आदे सभी कुछ उस्विराट पुरुष के शरीर से जन में है और उसी में समा जाते हैं, हे नारद, यह संपूर्ण विश्व, जो पहले कभी था, जो अब विद्यमान है, और जो आगे रहेगा, उस सब को यह विराट पुरुष अपने में समेटे हुए हैं, यह सारा विश्व, उसके भीतर, मात्र दस अंगुल की मात्रा में घिरा हु हुआ है, जो कुछ भी मनुष्य के कर्मों और संकल्पों से बनता बिगड़ता है, वह उस सबसे परे है, और एक तटस्थ दर्शक की भाति समस्त जीवों के क्रिया कलापों को देखता रहता है, वह मुक्ष का स्वामी है, उसका पार पाना सहज नहीं है, उसके चरणों में भू लोक, हिरदय में भूवर लोक, अर्थात अंतरिक्ष और मस्तक में महर लोक है, उसके भी उपर तीन लोकों जन, तप और सत्य लोक में क्रमशह, अमृत, शेम और अभय का नित्य निवास रहता है, परमात्मा का सानिध्य प्राप्त करने के लिए शास्त्रों में दो मा मार्ग बताए गए है, पहला मारग अविद्या रुपी कर्म मारग है, जो सकाम पुरुषों के लिए है, तथा दूसरा मारग उपासना रुपी विद्या का मारग है, जो निशकाम उपासकों के लिए है, मनुष्य दोनों में से किसी भी एक मारग से चल कर मुक्ष प्राप कि यात्रा कर सकता है मनुश्य दोनों ही मार्गों के आधार भूत हैं जहां सूर्य अपनी किर्णों से सभी को प्रकाशित करते हुए भी सभी से अलग है वैसे ही जिस परमात्मा से इस जगत के उत्पती हुई है वह परमात्मा में रहती हुए भी उससे तटश्त है हे पोत्र स्रिष्टी के निर्मान में मुझे जो भी समग्री मिली वह उस विराट पुरुष के अंगों से ही प्राप्त हुई है उसी समग्री से मैंने उस विराट पुरुष की अराधना की क्योंकि संपून विश्व उन्ही भगवान श्री नारायन में स्थित है मैं उन्ही की प्रेड़ना से इस संसार की रचना करता हूँ उन्ही के अधीन होकर रुद्रदेव इसका संघार करते हैं और वे स्वयम विश्णु रूप में इसका पालन करते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है जो परमात्मा से विलग हो प्रिय नारद मैं प्रेम पुर्वक उत्कंठी थिर्दय के उत्गारों से धगवान का नित्ते स्मर्ण करता हूँ और सदेव उन्ही में मगने रहता हूँ इसी से मेरी वाड़ी कभी असत्य नहीं होती मेरा मन कभी असत्य का संकल्प नहीं करता मेरी इंद्रियां मन के विपरीत होकर कभी भी मर्यादा विहिन नहीं होती मैं उन्ही की क्रिपा से वेद मूर्ती हूँ और बड़े बड़े प्रजापती मेरी वंदना करते हैं मैं परम मंगल में शरण वतसल कल्याण स्वरूप जीवन मिर्तीू के आवागमन चक्र से मुक्ती दिलाने वाले ऐसे वासुदेव भगवान नरायन को नमन करता हूँ उनकी माया अपरम पार है वे अनंत और असीम है बद्धी विलास से उन्हें जानना असंभव है इसलिए हम भक्ती भाव से उनकी अवतारी लिलाओं का वन्नन करके उनके प्रती अपनी श्रद्धा के सुमन चढ़ाते हैं वे तीनों कालों में सत्य एवं परिपून हैं वे परतेक जीव की अंतरात्मा में स्वयमिस्थित हैं महात्मा लोग अपने अंतह करण इंद्रिये और शरीर को शांत करके उनका साक्षातकार करते हैं परमात्मा के अनेका अनेक लिलाओतारों का शास्त्रों में वन्नन प्राप्त होता है उन लिलाओं के श्रवण से कानू को अम्रित रसका अनुभव होता है तुम्हें मैं उन अतार लिलाओं का वन्नन इहां सुनाता हूँ तुम साउधान होकर उसे सुनो सात्वा अध्याय भगवान के लिलावतारों की कथा का वन्नन ब्रह्मा जी ने कहा सरपर्थम जब प्रले काल में प्रित्वी जल में डुबी हुई थी तब प्रित्वी का उध्धार करने के लिए भगवान ने वराह अवतार लिया था उस समय का दैते फिरन्याक्ष जल के अंदर ही उनसे लड़ने सामने आया जैसे इंदर अपने वजर से पर्वतों को खंड खंड कर डालते हैं उसी प्रकार वराह अवतार रुपी भगवान ने अपने पैने दातों से उस दहते के टुकड़े टुकड़े कर दिये और प्रिथवी को जल से बाहर निकाला फिर उन्होंने प्रजापती की रूची नामक पतनी के घर्व से जन मिलिया उस समय प्रभु को सुयग्य के नाम से पुकारा गया उस अवतार में प्रभु ने दक्षिडा नामक पतनी से सुशम नामक पुत्र उत्पन किया जो देवता कहलाया उन्होंने तीनों लोकों के संकट हर लिये इसी से स्वयंभु मनु ने उन्हें हरी नाम से पुकारा हे नारद करदम प्रजापती के घर देव हूती के गर्भ से नो बहनों के साथ भगवान ने कप्ली के रूप में तिसरी बारा उतार लिया उन्होंने अपनी माता को आत्म ग्यान का उपदेश दे कर उनके हिर्दय के सभी मल को दो दिया दब वे कपिल भगवान के वास्तविक रूप को जान सकी इसके बाद अत्री मुनी के इक्षा पूर्ण करने के लिए उन्होंने उनकी पत्नी अनसुया के गर्व से जन्म लिया और भगवान दत्तत्रे के नाम से जाने गए भगवान दत्तत्रे ने राजा यदू और राजा सहस्त्रार्जु नादी को योग भोग और मुक्ष की सिद्धी प्रदान के नारद स्रिष्टी के अप्रारम में जब विभीन लोकों की रचना के लिए मैंने तपस्या की तब उन्होंने सन नामक से युक्त होकर सनक, सनन्दन, सनातन और सनत कुमार रूप में अवतार लिया इस अवतार में प्रलय के कारण पहले कलप में प्राप्त आत्म ज्यान को भुला बैठे रिशियों को उन्होंने आत्म ज्यान का उपदेश दिया और उन्हें परम तत्यों का ज्यान करा के आत्म सक्षात कार कराया एक कल्प में विधर्म की पत्री दक्ष कन्या मुर्थी के गर्व से नर नरायन के रूप में प्रकठु है उनकी तपस्या से भैभीत होकर इंद्र ने उनका तप खंडित करने के लिए संदर अपसराय भेजी परन्तु उनके सामने पहुँचकर वे अपना काम भाव ही भूल बैठी नर नरायन के निर्मल हिर्दय में क्रोध के लिए कोई इस्थान नहीं था फिर काम भाव का प्रविश्च कैसे हो पाता पुद्र एक बार राजा उत्तान पादी के निकट बैठे बालक ध्रूब को उसकी सोतेली माता सोरुची ने फटकार दिया उसे से आहत होकर बाल्य वस्था में ही ध्रूब ने वन में कठो तप किया उसकी तपस्या से प्रसन होकर भगवान विश्णू रूप में प्रकटूएं और ध्रूब को आकाश में ध्रूब पद का बरदान दिया उसी ध्रूब की परिक्रमा आज भी आकाश में सबतर्शी करते हैं राजा वेन अत्यंत विलासी प्रविर्थी का था ब्रामनों के शाप से उसका एश्वरे और पौरुष समाप्त हो गया वह नरक में जागिरा रिश्यों की प्राथना पर भगवान ने उसके शरीर का मंधन करके प्रिथू के रुप में उतार लिया और उसे नरक के भोगों से उबार कर पुत्र शब्द को चरितार्थ किया पुत्र शब्द का अर्थ है पूत नामक नरक से रक्षा करने वाला इसी अवतार में भगवान ने पृत्वी को गाय की भाती दोहन करके समस्त और शधियों को लोग कल्यान के रिये प्रस्तूत किया राजा नाभी की पतनी सुदेवी के गर्व से भगवान ने रिश्यव देव के रूप में जन्मलिया इस अवतार में उन्होंने समस्त आसक्तियों से विलग होकर मन और इंद्रियों को शांत किया और समदर्शी रूप में जन्मों की भाते योगा आचरन किया इस इस्थिती को महार्शी लोग परम हंस्पद या आवधुताचारे के नाम से पुकारते हैं इसके बाद मेरे यग्य में उन्होंने स्वन्न के समान कांती वाले है गृव को रूप में अवतार लिया भगवान का यह रूप वेद मैं यग्य मैं और सर्वदेव मैं कहलाता है है गृव की नासिका के श्वास से वेदवानी प्रकट हुई चाक्षुष मनवंतर के अंत में भावी मनु सत्यवर्त ने मतस्यावतार के रूप में जन्म लिया उस समय सर्वत्र फैली जल राशी के मध्य एक मात्र नौका को उन्होंने आश्रय दिया प्रले काल के उस जल में मेरे मुख से गिरे वेदों को लेकर वे उसी में विहार करते रहें समुद्र मन्थन के समय भगवान ने कच्छप आउतार लिया और मेरू परवत को अपनी पीठ परधारन करके समुद्र मन्थन में देवो दानों को सहयोग दिया राजा हिरन कश्रिपूर द्यते राज था वह अपने आपको ही भगवान मानता था जबकि उसका पुत्र प्रहलाद भगवान का बड़ा भक्त था राजा को वरदान प्राप्त था कि उसे किसी हतियार से न उपर न नीचे न बाहर न भीतर न दिन में न रात में न मनुष्य न पशु न जल में न धर्ती पर कोई भी उसे मार नहीं सकता था तब अपने भग्त प्रहलाद की रक्षा के लिए भगवान ने नरसी अवतार लिया और उस राक्षस को दहलीज के मध्य सांधिकाल में अपने घुटनों पर गिरा कर अपने पैने नाखुनों से उसके छाती को फार दिया एक बड़े सरोवर में एक ग्राह ने हाथी का पैर पानी पीते समय पकड़ लिया और उसे पानी के भीतर खीचने लगा तब गजंद्र की पुकार पर भगवान चक्रधारी गरूँ पर सवार होकर भागे आए और चक्र से ग्राह को मार डाला इस प्रकार उस शरनागत हाथी का भगवान ने धार किया दैतिराज बली बड़ा दानी था उसे अपनी दान विरता पर अभीमान हो गया था उसका अभीमान तोड़ने के लिए भगवान ने वामन अवतार लिया और राजा बली द्वारा किये गई यग्य की समाप्ति पर उसे से तीन पग भूमी मांगे राजा बली के संकल्प छोड़ते ही भगवान ने अपना विराट रूप बनाया था दो पग में ही तीनों लोक नाप लिये और जब तिसरा पग धरने को धर्ती ना मिली तो राजा बली ने अपना शिष जुका दिया भगवान ने उसके शीष पर पैर रखकर उसका उद्धार कर दिया नारद तुम दो जानते ही हो कि भगवान ने तुम्हारे प्रेमभाव से प्रसन होकर हंस रूप में तुम्हें योग, ज्ञान और आत्म तत्तो को प्रकाशित करने वाले भागवत धर्म का उपदेश दिया था भगवान के शरण में जो भी जाता है वे उसका कल्यान करते हैं उन्ही भगवान ने सभी मनवंतरों में स्वयंभू मनु के रूप में ओतार लिया है और मनुवंश की रक्षा करते हुए समस्त दिशाओं में धर्म चक्र प्रिवर्तन किया है तीनों लोकों से उपर सत्य लोक तक उनके चरित की यश्किर्ती फैली हुई है इसलिए प्रिथवी पर दुष्टों का दलन करने तथा धर्म के स्थापना के लिए वे बार बार जन मलेते हैं जन जन के रोगों का निदान करने के लिए भगवान धनमंतरी रूप में प्रकट होते हैं वे अमरित पिलाकर देवताओं को अमर करते हैं और दैत्यों का विनाश करते हैं संसार में आयुर्वेद का परवर्तन करने वाले भगवान धनमंतरी ही है जब संसार में ब्राहमर द्रोही राजाओं का वर्चस्व बढ़ जाता है तब भी भगवान परशुराम के रूप में जन्म लेते हैं और दुष्ट तथा विलासी राजाओं का बार बार संहार करते हैं महाबली रावन और उसके राक्षस वंश का विद्वन्स करने के लिए वे एक्षवाकू वंश में लक्षमन, भरत और शत्रुगने के साथ दश्रत नंदन श्रीडाम के रूप में अवतार लेते हैं जिस समय धर्ती पर दैत वंश और दुष्ट राजाओं का वर्चस्व सरवाधिक रूप से बढ़ जाता है उस समय प्रिथवी का भार हलका करने के लिए भगवान श्री बलराम जी सहीत श्री कृष्ट के रूप में अवतरित होते हैं उस समय वे ऐसी ऐसी अद्भूत लिलाएं करते हैं जिन्हें समझना प्रतियक व्यक्ति के बस में नहीं है पूतना के उप्राण हरना यशोदा माता को अपने मुख में ब्रह्मान के दर्शन कराना बालिया वस्था में ही अपने पैर के अंगूठे से बड़े भारी छकड़े को हवा में उच्छाल देना यमुलार्जुन व्रिक्षों का उद्धार करना कालिया नाग का देहन करके यमुना के दुशित जल को शुध करना दावागनी से ब्रजवासियों को बचाना नंद बाबा को अजगर के भैस से मुक्ति दिलाना मै दानव के पुत्र व्योमा सूर से ग्वाल बालों को छुडाना इंद्रे के कोप से ब्रजवासियों को गोगर्धन परवत को अपनी उंगली पर उठा कर बचाना और इंद्रे का मान मरदन करना। वरिंदावन विहार में गोपियों के साथ रास लीला करते हुए गोपियों को कुबेर के सेवक शंक चूर द्वारा अपहरन करने से बचाना। शंबरा सुर, विदूरत, रुकमी, शेशुपाल, कामबोज, कूरु आदी राजाओं का संगहार करना ऐसी अनेक लिलाए हैं जिन्हे भगवान श्री कृष्ण ने अपने जीवन काल में किया। भगवान श्री कृष्ण प्रतिय के कल्प में सत्यवती के गर्व से जन्म लेकर व्यास रूप में वेदों का परायन करते हैं और इसे विभिन शाखाओं में विभाजित करके उनकी परंपरा को आगे बढ़ाते हैं। जब मनुश्यों में कली काल के आने पर असंख पापों का उदय होगा तब वे भगवान बुद्ध के रूप में उनका कल्यान करेंगे और कली काल के अंत में जब सत्पुर्शों के घर भी भगवान की कथा में विगने पढ़ने लगेगा। ब्राहमण, शत्रिये और वैश्य पाखंडी हो जाएंगे और शुद्रों का राज्य आ जाएगा तथा कहीं भी धर्म का आहवान और यश्क की ध्वनी सुनाई नहीं देगी तब कली युक पर शासन करने के लिए भगवान कल की अवतार लेंगे। हे नारद, जब स्रिष्टी का जन्म होता है और संसार की रचना का समय आता है तब तपस्या, नोव प्रजापती, मरिची आदिरिशी और मैं स्वयम ब्रह्मा स्रिष्टी की रक्षा करता हूँ. उसी समय धर्म, विश्नु, मनु, देवगण और राजा लोग प्रिथ्वी परशासन करते हैं. जब स्रिष्टी के प्रलय का समय आता है तब अधर्म, क्रोध, रुद्र, सर्प, दैते, पंच भूतों का विखंडन आदी भगवान की मायावी विभूतियां प्रकट होती हैं. ऐसा कौन है जो भगवान की शक्तियों की गड़ना कर सकें? समस्त स्रिष्टी की रचना और संगहार करने वाली माया उनकी ही शक्ति हैं. ऐसी अनंत शक्तियों के स्वामी भगवान के स्वरूप को मैं स्वयम भी नहीं जानता, फिर दुसरों का तो कहना ही क्या है? आदी देव भगवान शेश भी अपने स्थास्त्र मुखों से उनका यशोगान करते आ रहे हैं. परन्तु वे अब भी उनके आदी और अन्त स्वरूप की कलपना नहीं कर सकें. जो व्यक्ति निश्काम और निश्कपट भाव से अपना सर्वस्वे और अपने आपको भी उनके श्री चरन कमलों में निवशावर कर देता है, उस पर अनंत भगवान स्वयम ही दया करते हैं और उनकी दुस्तर माया को पार करके वह उनके निकट जा पाता है. ऐसा व्यक्ति यह मैं हूँ यह मेरा है ऐसा भाव कभी प्रकट नहीं करता। वैदिक शब्द की पहुँच वहां तक नहीं है। अनेक साधनों से संपन्न होने वाला करमों का फल भी वहां तक नहीं पहुँच पाता। स्वया माया भी उसके निकट नहीं जा पाते। परम परुष भगवान का यही परमपद है। महात्मा लोग और प्रेमी भक्त गण उसी परमपद का शोक रहित होकर आनंद स्वरूप ब्रह्म के रुप में सक्षापकार करते हैं। सैयमशील मनुष्य उसी में अपने मन को समाहित करके इस्थित हो जाते हैं। समस्त करमों का फल भी स्वयम भगवान देते हैं। मनुष्य उनहीं की प्रेर्णा से शुभ अशुभ करम अपने स्वभाव के अनुसार करता है। इस शरीर में वह अजन्मा सदैव इस्थित रहने वाला आत्मा है जो कभी नश्ट नहीं होता। भागवत में उनहीं भगवान की वी भूतियों का संक्षित वन्नन है। जो नित्य उसका श्रवन करता है उससे माया कभी मोहित नहीं करती। तुम भगवान के गुणों का प्रचार जन जन में करो। यह मेरा आदेश है। आठमा अध्याय राजा परिक्षित द्वारा श्री शुकदेव जी से अनेक प्रश्ण पूछना। राजा परिक्षित ने श्री शुकदेव जी से पूछा। भगवन आप वेद विताओं में श्रिष्ट हैं। मैं आपसे यह जानना चाहता हूँ कि जब ब्रह्मा जी ने नारत जी को भगवान के स्वरूपों का वर्णन सुनाकर भगवान के गुणों का प्रचार करने का देश दिया। तब उन्होंने कीन कीन को किस रूप में उपदेश दिया। क्योंकि भगवान की चरित्र लिलाएं जन्मानस के लिए अत्यन्त मंगलकारी हैं। आप मुझे बताए कि मैं अपने मन को आसकती रहित करके किस प्रकार भगवान श्रिक्रिष्ण में तन्मे होकर अपना यह शरीर छोड़ सको। मैं जानता हूँ कि लोग उनकी लिलाओं का शद्धा के साथ नित्य श्रवन करके थोड़े से समय में ही अपने हिर्दय में भगवान को प्रकट कर लेते हैं। श्रिक्रिष्ण के हिर्दय में प्रवेश करते ही समस्त मैल नश्ट हो जाते हैं। जिसका हिर्दय शुद्ध हो जाता है वह श्रिक्रिष्ण के चरण कमलों को एक श्रण के लिए भी छोड़ना नहीं चाहता। भगवन यह सत्य है कि जीव का पंच भूतों से कोई संबंध नहीं है। फिर भी उसका शरीर पंच भूतों से ही बनता है। ऐसा किस कारण सो होता है। क्या सभाव वश अथवा इसका कोई अन्य कारण है। आपने बताया कि ब्रह्मा की उत्पती भगवान के नाभी कमल से हुई। और उन्होंने भगवान की प्रेणा से लोकों की रचना की। इस जीव को आपने सिमीत अव्यवों से ढखा हुआ बताया है। उसी प्रकार परमात्मा भी सिमीत अव्यवों अर्थात माया के अविछिन है। फिर इन दोनों में क्या अंतर है। माया के स्वामी परम पुरुष परमात्मा अपनी माया का त्याग करके किस रूप में शयान करते हैं। भगवन लोकपालों की विराट पुरुष के अंगों से रचना और लोक तथा लोकपालों के रूप में उसके अंगों की कलपना से आपका क्या अभिप्राय है। भगवन, महा कल्प और उसके अंतरगत अवांतर कल्प किसे कहते हैं भूत, वर्तमान और भविष्य काल का अनुमान किस प्रकार से किया जाता है क्या इस्थुल धारी जीवों की आयू बंधी हुई है काल के इस सुक्षम गती और तूटी को तथा इस्थुल गती वर्ष्ट को किस प्रकार से जाना जाता है विविध कर्मों से जीवों को कितनी और कैसी गतिया होती है विप्रवर, देव, मनुष्य आदी की योनिया, सत्व, रज और तम इन तीन गुणों के फलसरूप ही प्राप्त होती है किस योनी में जाने के लिए कौन से अभिष्ठ कर्म करने चाहिए प्रित्वी, पाताल, दिशा, आकाश, ग्रह, नक्षत्र, परवत, नदी, समुद्र, द्वीप और उनमें रहने वाले विविध जीवों की उत्पती कैसे होती है ब्राहमन का परिमान अंदर से और बाहर से कितना है महापुर्शों के चरित्रों का वा नाश्रम के भेदों का और धर्म का सार क्या है इसका निरूपन कीजिए मनुष्व के साधारन और विशेश धर्म कौन से है तत्वों की संख्या कितनी है उनके स्वरूप और लक्षन क्या है भगवान की अराधना हम कैसे करें? योग की उत्तम रिती कौन सी है? उसे से कौन सी गती प्राप्त होती है? योगियों का भौतिक शरीर किस प्रकार नश्ट होता है? पुरानों और धर्म शास्त्रों का स्वरूप और तात्पर ये क्या है? हे शुक देवजी, समस्त प्राणियों की उत्पती, स्थिती और प्रले कब और कैसे होती है? धर्म कर्म की साधना विधी क्या है? पाखंड कैसे परप्ता है? आत्मा के मुक्ष का स्वरूप क्या है? भगवान पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं, फिर वे अपनी माया से किस प अंदन शुक देवजी, मैं आपके शरण में हूँ, आप कृपा करके मेरे प्रश्णू का एक एक करके उत्तर देजिए, भगवन मेरे प्राण उस कुपित ब्रहमण के शाप के अतिरिक्ते किसी और प्रकार से नहीं निकल सकते हैं, आप मुझे भगवान की अमरित में लील का पान कराई, सुद्ध जी ने कहा, शौनक आदिरेशियों, राजा परक्षित की प्रार्थना पर श्री शुक देवजी ने प्रसन्न होकर राजा के प्रश्णों का उत्तर इस प्रकार दिया, नौवा अध्याय ब्रह्मा जी की अपने जन्म के बारे में जिग्यासा और भागवत कथा के चार मूल शुलोकों का वण्नन श्री शुक देवजी ने राजा परक्षित की जिग्यासा को शांत करते हुए कहा, राजन, जैसे स्वपने देखने वाले व्यक्ति का सीधा संबंध स्वपने में देखे पदार्थों से नहीं होता, वैसे ही देह का माया से ढखी आत्मा के साथ कोई संबंध नहीं होता, वह अपनी एक्षा से शरीर में रहता है और अपनी एक्षा से शरीर को छोड़ जाता है ब्रह्मा जी के निश्कपट तपस्या से प्रसंद होकर भगवान ने उन्हें अपने रूप का दर्शन कराया था और आत्म तत्यों के ग्ञान के लिए उन्हें परम सत्य परमार्थ का उपदेश दिया था वह ग्ञान श्रिमत भागवत कथा के मूल चार श्लोकों के रुप में इस्थित है उसका सार मैं तुम्हें क्रम वार यहां सुनाऊंगा परमात्मा के नाभी कमल से जब ब्रहमा जी का जन्म हुआ तो वे अपने जन्म इस्थान कमल पर बैठ हुए सोचने लगे कि मेरी रचना किसने की है मैं स्रिष्टी का निर्मान कैसे करूँ तभी उनके कानों में त और प अक्षरों की ध्वनी सुनाए दी तप करो ऐसा उन्होंने दो बार सुना या किसने कहा ऐसा सोच कर उन्होंने चारों और देखा पर उन्हें सीवाय जल के कुछ दिखाई नहीं दिया फिर वे उस तप को ही करता का आदेश मान कर तपस्या में लीन हो गये परिक्षित महात्मा लोग इस तप को ही त्यागियों के संपती स्विकार करते हैं राजन ब्रह्मा जी ने उस कमल दल पर बैठकर एक सहस्त्र दिव्य वर्ष तक एकागरचित होकर तप किया उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान ने उन्हें अपना वह लोक दिखाया जो सबसे श्रेष्ट है और जिससे परे कोई दुसरा लोक नहीं है उस लोक में किसी भी प्रकार का कलेश, मोह और भै नहीं है उस बैकूंठ लोक में चत्रभूज भगवान विश्णू लक्षमी जी के साथ निवास करते हैं ब्रह्मा जी ने देखा कि उस दिव्य लोक में समस्त भगतों के रक्षक लक्षमी पती, विश्व पती और यक्षपती भगवान विराजमान है सभी पार्षद उनकी सेवा में लगे हुए हैं भगवान के शिश पर मकुट, कानों में कुंडल और कंधे पर पितामबर सुशो भी थे उनकी चार भुजाएं हैं जिन में शंक, चक्र, गदा और पद में इस्थित है उनके पार्षव में लक्षमी जी लाल वस्त्रों में विराजमान है एश्वर, धर्म, कीर्ती, श्री, ज्यान और वैरागे नामक सिध्धियां उनके साथ खड़ी हैं उनका दर्शन करके ब्रह्मा जी का हिर्दय आनंद से भर गया शरीर पुल की थो उठा, आखों से प्रेमाश्रू बहने लगे ब्रह्मा जी ने जूक कर उन्हें प्रणाम किया श्री भग्वान ने ब्रह्मा जी से कहा तुमने निश्काम भाव से मेरी कठोर तपस्या करके मुझे प्रसन्न किया है मैं निश्पाप तपस्या से सृष्टी की रचना करता हूँ इसका पोशन करता हूँ और फिर प्रले काल में इसे अपने में लीन कर लेता हूँ तपस्या मेरी दूरलब शक्ति है मैं स्वयम तपस्या की आधमा हूँ ब्रह्मा जी बोले प्रभू, मैं आपके सगून निर्गून स्वरूप को जानना चाहता हूँ आप अपनी माया से संसार की रचना, पोशन और फिर उसे अपने में ही लिन कर लेते हैं ऐसा आप कैसे कर पाते हैं कृप्या यह मर में मुझे समझाए ताकि मैं सजग होकर स्रिष्टी रचना कर्म में आपकी आग्या का पालन कर सकूँ श्री भगवान ने कहा हे ब्रह्मा जी, अनुभव, प्रेमा भक्ति और साधना आदि से अत्यंत गोपनिये अपने स्वरूप का मैं तुम्हें दर्शन कराता हूँ मेरा जितना भी विस्तार है, मेरा जितना सभाव है, मेरे जितनी भी लिलाएं, रूप और गूड है तुम उनका अनुभव करो भगवान ने आगे कहा स्रिष्टी के प्रारंभ से पूर्ब मैं ही मैं था मेरे अत्रिक्त न इस्थूल था और न सुक्ष्म और न दोनों का कारण अग्यान स्रिष्टी के संहार के बाद जो भी शेष रहेगा वह मैं ही रहूँगा वास्तो में मेरे अत्रिक्त यहां कुछ भी नहीं है पंच भूतों से निर्मित इस शरीर में मैं आत्मा के रूप में प्रविश करके भी तटस्थ रहता हूँ वास्तविक सत्य मैं ही हूँ आत्मा और परमात्मा के एकत्व को आत्म साथ कर लेने के उपरांते विविध कल्पों में स्त्रिष्टी रचना करते समय तुम्हें मोह नहीं होगा श्री शुकदेव जी ने कहा इस प्रकार लोग पितामह ब्रह्मा जी को ग्यान का उपदेश देकर भगवान अंतरधान हो गए तब ब्रह्मा जी ने उन्हें प्रणाम कर पहले कल्प की रचना के और विविध लोकों को बनाया उन्होंने विश्व कल्यान और विवस्था के लिए यम नियमों को बनाया उस समय उनके सरवाधिक प्रिय पूत्र दिवर्श्री नारत थे उन्होंने भगवान के द्वारा सुना हुआ दस लक्षन वाला भागवत पुरान अपने पूत्र नारत को सुनाया तब नारत जी ने उनका उपदेश मेरे पिता श्री कृष्ण द्वैपायन व्यास जी को दिया व्यास जी से वह अग्यान मुझे प्राप्त हुआ परिक्षित विराट पुरुष से जगत की उत्पती कैसे हुई और जो अन्य प्रश्ण तुमने पूछे हैं उसका उत्तर मैं तुम्हे भागवत पुराण का रूप में दूँगा उससे ध्यान पुरपक्ष्ण वन करना तुम्हारा निश्चित रूप से कल्यान होगा दस्वा अध्याय भागवत कथा के दस लक्षणों का उल्लेक श्री शुकदेव जी ने कहा परिक्षित भागवत पुराण में जिन दस लक्षणों का उल्लेक किया गया है वे इस प्रकार हैं सर्ग, विसर्ग, इस्थान, पोषण, उति, मनमंतर, इशानुकथा, निरोध, मुक्ति और आश्रय इन दसो लक्षणों में दसवा लक्षण आश्रय तत्व का सीधा संबंध परमात्मा के आश्रय से हैं इसी आश्रय को प्राप्त करने के लिए ही प्रथम नौ लक्षणों का उल्लेक किया जाता हैं एक प्रकार से प्रथम नौ लक्षण साधना के अंतरगत आते हैं और दसवा लक्षण साध्य अथवा लक्ष है इश्वर की प्रेर्णा से पंच भूतों जल, प्रिथवी, अगनी, आकाश और वायू का निर्मार होता है फिर उनके सम्मिलन से विराठ शरीर बनता है और शरीर में दस इंद्रियां एहंकार और महतत्व अर्थात बुद्धी का जन्म होता है इसे सर्ग कहा जाता है उस विराठ शरीर अथवा पुरुष से उत्पन ब्रह्मा जी जिस चराचर स्रिश्टी का निर्मार करते हैं उसे विसर्ग कहा जाता है यह सृष्टी इस्थाई नहीं है यह निरंतर प्रतिपल संहार अथवा प्रलय की और अग्रसर होती रहती है इस सृष्टी का पोशन करके भगवान विश्णू इसे मर्यादित किया रहते हैं इसी से उन्हें विशेश श्रिष्टता प्राप्त होती है। उसे स्वान का नाम दिया जाता है। श्री विश्णु द्वारा सुरक्षित स्रिष्टी में भक्तों पर उनके सदा कृपा बनी रहती है। उसे पोशन कहते हैं। दो मनुओं के मध्य काल को अथवा स्रिष्टी के प्रारंब से प्रलय के मध्य काल को मनवंतर कहा जाता है। इस काल में जो मनवंतरों के अधिपती मनु भगवान की जो भक्ती करते हैं और प्रजा का पालन करते हैं तथा शुद्ध धर्म के स्थापना करते हैं उसे भी मनव कहा जाता है जीवों की वासनाएं अर्थात एक्षाएं जिन कर्मों के द्वारा उन्हें भव बंधन में डाल देती है उसे उती कहा जाता है भगवान की विविध आउतारों द्वारक की गई लिलाओं की कथाएं इश कथा कहलाती है भागवत कथा में प्राय है श्री कृष्ण की लिलाओं का वन्नन है जब भगवान योग निद्रा में शयन करते हैं तब जीव अपनी योग साधनाओं के द्वारा भगवान में लीन हो जाते हैं इस लीन हो जाने की अवस्था को निरोध कहते ह इसमें साधक अपने मन और संपून इंद्रियों को नियंद्रित करके परमात्मा में लीन हो जाता है अग्यान के द्वारा किये जा रहे कर्मों और भोग विलास में लिप्त हो जाने वाले कर्मों का निश्काम भाव से परित्याग करके अपने आत्म सरूप से परमात्मा में इस्थित हो जाने को मुक्ति कहा जाता है ही परिक्षित इस चराचर जगत की उत्पती जिस तत्व से होती है तथा प्रलय काल में यह जगत जिसमें लय हो जाता है वह परम ब्रह्म ही आश्रे है शास्तरों में उसे ही परमात्मा कहा गया है जो व्यक्ति, जिव, आत्मा और परमात्मा के भेद को जानता है वह परमात्मा के आश्रे तत्व को जान पाता है सरवपर्थम विराट पुरुष ने आश्रय के लिए जल की उत्पती की उसका पुरुष रूप नर से उत्पन होने के कारण उसे नार कहा गया नार में वह पुरुष हजार वर्षों तक रहा इसी से उसे नारायन कहा गया उस नारायन की कृपासे ही द्रव अर्थाद जल, कर्म, काल अर्थाद समय और मिर्त्यो, स्वभाव और जीव अर्थाद प्रान के सत्या प्रकट होती है उसकी उपेक्षा होने पर किसी का भी अस्तित्वे नहीं रहता श्रिण नारायन प्रार dishonे में अकेले ही थे जब उन्होंने बहुत होने के एक्षा के तब उन्होंने अपनी माया से समस्त ब्रह्मार्ण के बीज रूप शक्ति को तीन भागों में विभक्त कर दिया आधिद्यविक, आधिभौतिक और आध्यात्मिक इन तीनों शक्तियों से ही जीव, शरीर, हिंद्रिया, मन और चराचर प्रकृति का जन्म होता है इन्ही तत्वों में जीव अथो अप्राण भगवान का सुक्ष्म रूप है जो आत्मा के रूप में शरीर में रहता है और शरीर तथा समस्त भौतिक पदार्थ परमात्मा के इस्थुल रूप है ये दोनों ही भगवान की माया, अर्थात, शक्ति के द्वारा रचे गए है भगवान सोयम निश्क्रिये हैं किंतु अपनी शक्ति से वे विवीध रूप धारन करते हैं भगवान का निश्क्रिये रूप सुक्ष्म है निर्विकार अथवा निराकार है जबकि उनका सक्रिये शक्ती रूप साकार है, इस्थुल है भगवान का यह भोतिक स्वरूप सत्व, रज और तम तीन प्रकार के गुणों से आच्छादित है सत्व में धर्म है रज में भोग विलास है और तम में पापमे वृतिया है सत्व से मनोश्य परमात्मा के निकट पहुंचता है रज से दूर होता है और तम से नरक गामी हो जाता है सोयाम भगवान स्रिश्टी के पालन के लिए और धर्म के इस्थापना के लिए विश्णू का मानवी रूप धारन करते हैं और विभिन आवतारों के द्वारा जगत का कल्यान करते हैं प्रलय का समय आने पर वेरुदर अर्थात शिवृ का आवतार लेकर स्रिष्टी का संहार करके उसे अपने में लीन कर लेते हैं हे परिक्षित विभिन महातमाओं ने परमेश्वर का यही रूप वन्नित किया है परन्तु तत्व ज्यानी साधकों को केवल स्रिष्टी पालन और प्रले करने वाले रूप में ही भगवान के दर्शन नहीं करने चाहिए भाव यही है कि मात्र ब्रह्मा विश्णू और महेश ही भगवान नहीं है भगवान उनसे भी परे हैं वह अजन्मा और नित्य हैं उसका अंश आत्मा के रूप में प्रतेक जीव में विद्यमान है इसी आत्मा के सक्षातकार द्वारा परमात्मा तक पहुँचा जा सकता है और आत्मा को जानने के लिए चित्वृतियों का निरोध परम आवश्यक है शोनक जी ने सूत जी से पूछा सूत जी आपने हमसे कहा था कि भगवान के परम भक्त विदूर जी ने अपने परिवार को त्याग कर विविध तिर्थों का भ्रमन किया था उस यात्रा में मैत्रे रिशी के साथ अध्यात्मे के संबंध में उनकी बात चीत हुई थी वह कहां हुई थी और उन्होंने क्या कहा था आप विदूर जी का चरित्र सुनाते हुए उस अध्यात्मे चर्चा का सार तत्व हमें सुनाईए सूत जी ने कहा शोनक आदे रिशियों राजा परिक्षित ने भी यही प्रश्ण श्री शुकदेव जी से पूछा था उनके उत्तर में श्री शुकदेव जी ने जो कहा उसे ध्यान पुरुवक सुनिये हिंदू रिचुवल्ज, हिंदू रितिरिवाज सरातन धर्म के प्रसार के लिए अधक प्रयत्न कर रहा है इस यात्रा में अब हमें आप सभी के सहयोग की और अधिकावशकता है ताकि हम अपने वेदों, पुराणों, उपनीशदों और शास्तरों आदी का ओडियो बुक के रूप में पुनर संकलन कर भावी पिडियों के लिए इन्हें संदक्षित कर सके तो आए इस ब्रिहत कारे को सकार करने हेतु, हम सभी साथ मिलकर इस जिम्मेदारी का वहन करते हैं इस शुब कारे हेतु आपसे नियूनतम अंशदान प्रतिव्यक्ति की अपिक्षा है आप अपने समर्थ अनुसार कोई भी राशी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए पेमेंट आइडी के द्वारा हम तक पहुचा सकते हैं इस प्रकार दसवे अध्याय के साथ श्रीमत भागवत का दिवितिय इसकंध पूर्ण हुआ श्रीमत भागवत कथा तृतिय इसकंध है तृतिय इसकंध में कूल अध्यायों की संख्या तैंतीस है तो चलिए कथा आराम करते हैं पहले अध्याय से पहला अध्याय उद्धाव जी और विदूर जी की भेंट श्री शुकदेव जी ने कहा परिक्षित जब भगवान श्री कृष्ण पांडवों के दूत बनकर हस्तिना पुर गये तो दुर्योधन ने उन्हें राज भवन में भोजन के लिए आमंत्रित किया किंतु भगवान श्री कृष्ण ने दुर्योधन का आमंत्रन ठुकरा दिया और वे बिना बुलाए ही श्री विदूर जी के घर को अपना घर समझ कर उनके यहां चले गए इससे महात्मा विदूर बहुत प्रसन्न हुए उन्होंने अश्रु पूरित आखों से श्री कृष्ण का भक्ती भाव से स्वागत किया श्री कृष्ण जी ने विदूर जी को समझा कर महराज धितराश के पास भेजा परन्तु धितराश अपने पुत्र मोह में इतने अंधे हो रहे थे कि उन्होंने दुर्योधन द्वारा किये गए सभी अत्याचारों को अंधेखा कर दिया लाक्षा ग्रिह दाह में पांडवों को जलाकर मार डालने का प्रसंग कपट द्यूत में शकुनी द्वारा पांडवों को हराना और भरी सभा में द्रौपदी को अपमानित करने का प्रसंग छल से पांडवों को द्यूत किरिणा में हरा कर उन्हें बारह वर्ष का वर्मास और एक वर्ष का अज्यात वास देने का प्रसंग सभी कुछ उन्होंने फुला दिया विदुर के नीती पुर्ण वचन भी दृतराश्ट को सद बुद्धी नहीं दे सके दुर्योधन ने श्रीक्रिष्ण से कहा कि वह पांडवों को उनका राज या पांच गाउं तो क्या उन्हें सुई की नोक बराबर भी भुमी नहीं देगा उसको उपनांत कौरवों और पांडवों में युद्ध अनिवार्य हो गया विदुर्जी का मन युद्ध की आशंका से दुखी हो उठा वे हस्तिना पर छोड़ कर विभिन तिर्थूं की यातरा पर निकल पढ़ने का मन बराही रह थे कि दुर्योधन ने विदुर्जी के साधू सोभाव की परवाहन ना करके उन्हें सुनाते हुए दुशासन से कहा दुशासन इस कुटिल दासी पुत्र को यहां किसने बुलाया है यह जिनके टुकडे खाकर जीता है उन्हीं के प्रतिकूल होकर शत्रू का पक्ष लेता है जी चाहता है कि इसके प्रान लेलो किन्तु तुम इसके प्रार तो मतलो परन्तु इसे हमारे नगर हस्तिनापुर से बाहर निकाल दो अपने भाई धितराष्ट के सामने ऐसे कठोर वचन सुनकर विदूर जे काहरेदय आहत हो उठा धितराष्ट को चुप बैठे देखकर वे दुखी हो उठे और बिना कुछ कहे राजमहल से निकल कर चले गए फिर वे एक पल के लिए भी हस्तिनापुर में नहीं रुके और अपने राजसी वस्त्र और अस्त्र शस्त्र राजभवन के द्वार पर रख कर चुप चाप हस्तिनापुर से चल दिये हस्तिनापुर से चल कर वे अनेका नेक पुर्ण्य तिर्थों में विचरन करने लगें उन्होंने साधु वेश्धारन कर लिया था जिसे से आत्मीय जन उन्हें पहचार न सके वे शुद्ध और सधारन वृति से अपना जीवन यापन करते थे इस प्रकार भारत वर्ष में विचरते हुए वे एक दिन प्रभास शेत्र में पहुँचे वहाँ उन्हें पता चला कि भगवान श्रीकृष्ण की सहता से पानों ने कौर्वों का नाश कर दिया है महाराज विधेष्टे हस्तिनापुर के राजा होकर प्रित्वी पर एक शत्र अखंड राजे करने लगे हैं युद्ध में महा विनाश दोनु पक्षों का हुआ है कौरव वंश के विनाश का समाचार सुनकर उन्हें दुख तो हुआ परंथु अपने शोक को दबा कर वे चुप चाप सरसोती नदी के तट पर आये वहाँ उन्होंने अनेक तिर्थों का सेवन किया वहाँ से चलकर सौराश्र, सौवीर, मत्स और कुरू जांगल आदी परदेशों में होते हुए वे यमना तट पर पहुँचे वहाँ उनकी भेट श्री कृष्ण के बचपन के सखा उद्धो जी से हुई उद्धो जी ने विदूर जी को पहचान कर उनका हार्दिक स्वागत किया वहाँ परस्पर वार्ता करते हुए दोनों ने द्वारका और हस्तिनापुर के समाचारों का आदान परदान किया भगवान श्री कृष्ण जन्म और कर्म से रही थे फिर भी दुष्टों का विनाश करने के लिए और धर्म की स्थापना के लिए उन्होंने अपने दिवे जन्म कर्म के जहां की लोगों को दिखाई है उनका यशोगान बार बार सुनने के उपरांत भी मेरा मन नहीं भरा आप कृपिया उनकी पवित्र यशोग किर्थी मुझे सुनाईए दूसरा आध्याय उद्धोजी द्वारा भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का वंडन श्री शुकदेव जी ने कहा हे राजन श्री विदूर जी द्वारा पुछने पर उद्धोजी का हिरदय भर आया उन्हें श्री कृष्ण जी के साथ विदाय बचपन से लेकर रुधा अवस्था की बातें याद आने लगी उनका हिरदय विरह से व्याकूल हो उठा उनका गला अवरुद्ध हो गया मुह से बोल नहीं फुटा उद्धोजी श्री कृष्ण के चरण कमलों के स्मृती में डूबे हुए दो घड़ी तक कुछ भी नहीं बोल सके अत्यधीक रुमांज के कारण उनके अश्रू बहने लगें कुछ पल अपने को सईयत करके वे विदूर जी से कहने लगें उद्धोजी बोलें विदूर जी श्री कृष्ण रुपी सूरी के चिप जाने से हमारे जीवन में अंधकार चा गया है हम श्रीहीन हो गया है यह मनुष्य लोक बड़ा अभागा है जो उनके भगवत स्वरूप को नहीं पहचान पाया विशेशकर यदुगंशी तो बड़े भागेहीन है जिन हुने निरंतर श्री कृष्ण के साथ रहते हुए भी उन्हें नहीं पहचाना समस्त विश्व के आश्रे श्री कृष्ण को वे एक मात्र श्रेष्ट यादव ही समस्ते रहें यह कैसी विणमना है कि जिन हुने अपने जीवन में कभी तप नहीं किया उन्हें श्री कृष्ण अपनी भूवन मुहनी छवी दिखा कर अंतरधान हो गया भगवान श्री कृष्ण ने अपनी बाल लिलाओं का जो द्रिश उपस्थित किया था उसे देहकर हम सब ग्वाल बाली क्या सारा जगत मुहित हो जाता था उन लिलाओं में स्वभावय और सुन्दर्ता की पराकाष्ठा थी उनके रूप को किसी अभूशन की आवशक्ता नहीं थी अपितु अभूशन ही उनके रूप से सुशोभित हो जाते थे विदूर जी आप तो स्वयम साक्षी हैं कि युधिश्चिर के राज सुय यगे के आवसर पर इंद्रप्रस्थ में जब उनके त्रिभूवन मोहिनी रूप पर राजाओं के दृश्चिर पड़ी थी तब सभी ने एक स्वर से उन्हें परमातमा की अरफम कृति स्विकार किया था और उसी अवसर पर उन्होंने अपशब्त कहने पर शिशुपाल को मार डाला था ब्रज भूमी में ब्रीज की ललनाएं उनकी बाकी चित्वन और मधूर मुस्कान के सम्मुख सब कुछ काम धाम छोड़कर मूर्ती की भाति खड़ी हो जाती थी अजन में होकर भी उन्होंने वासुदेव जी के यहां देवकी की कोक से जन्म लिया और सभी को अभै देने वाले होकर भी वे ग्यारह वर्ष तक गोकुल में ग्वाल बालों के मध्य छिपी रहे वस्ततह उन्होंने प्रिथ्वी से दुष्टों का भार हटाने के लिए अपने जन्म लेने की लीला की थी उनसे पहले शेशावतार बलराम जी को वे रोहनी के गर्व से ब्रज मंडल में भेज चुके थे उनके जन्म लेते ही कंस के बंदिग्री के द्वार खुल गए थे और अक्षक सो गए थे वासुदेव कृष्ट जी भादो मास की अश्रमी के दिन उस भयानक काल रात्री में धर्ती पर आउतरित हुए थे कंस को भय था कि उसकी बेहन के गर्व से जो पुत्र होगा वह उसका काल होगा इसी भय से उसने वासुदेव और देवकी को बंदिग्री में डाल रखा था और वह एक एक करके देवकी की च्छा संतानों को पत्थर के शिला पर पठक कर मार चुका था उसे हर समय अपनी मिर्त्यू का भय बना रहता था विदूर जी आप तो जानते ही हैं कि वासुदेव जी किस प्रकार उस भयानक काली रात में उमर्ती हुई यमुना को पार कर श्री कृष्ण को यशोधा की गोद में डाल आय थे और किस प्रकार कंस ने वहम और भय के कारण ब्रज के नौजात शीशू की हत्या करानी प्रारंब की थी परंतु श्री कृष्ण का वह कुछ भी नहीं बिगार सका था उसने पूतना नामक राक्षसी को उसके अस्तनों में वीश लगाकर गोखुल भेजा प्रकृष्ण ने उसका अस्तन पान करके उसे धाय का पद दिया और उसके प्राण अपने होटों से खीच लिये उस परंद यालो श्री कृष्ण के अतरिक्त ऐसा कौन है जो अपने वध को आय व्यक्ति को ऐसी परंगती प्रदान करे विदूर जी श्री कृष्ण की जब बातें याद आती हैं तो मेरा मन व्यथित हो जाता है ऐसा कौन पुरूश है जो उनके चरन कमलों की एक बार छवी देखने के उपरांत उन्हें भुला सकता है महाभारत के युद्ध में जिन युद्धाओं ने उन्हें अपने नेत्रों से देखा था वे सभी अर्जुन के बानों से बिंध कर परमगति को प्राप्त कर गए थे स्वयम श्री कृष्ण तीनों लोकों के स्वामी है वे स्वतह सिध एश्वरे से सरवधा पूर्ण काम है परंतु उनकी लीला देखिए कि एक और वे कंस का वध करते हैं और दुसरी और काल यवन के पराकरम से घबरा कर मथुरा छोड़ कर द्वार का परी भाग जाते हैं और रणशोड कहलाना पसंद करते हैं उनकी अद्भूत नीतियों से भला कौन पार पा सकता है मैं तो उन असुरों को भी उनका भक्त समझता हूँ जो वैर भाव के कारण हर समय उनही का ध्यान करते रहते हैं गोकुल प्रवास में यमुना के किनारे उपवनों में हरे भरे व्रिक्षों पर कलरव करते असंख्य पंक्शियों के जून रहते हैं भगवान श्री कृष्ण ने बच्षणों और गौवों को चराते समय गौवाल वालों के साथ वहां विहार किया था ब्रज के वासियों को अपनी और आक्रिष्ट करने के लिए वे अनेक बाल लिलाएं दिखाया करते थे कभी उनके साथ रोते, कभी हसते, कभी गोपियों का माखन और दही चुराते, कभी उनकी हांडिया तोड़ डालते, कभी अपने होठों पर मूरली धर कर ऐसी धुन बजाते कि सारा ब्रज मंडल अपनी सुध बुद भुला बैठता कंस ने उन्हें मारने के लिए मनमाना रूपधरन करने वाले कितने ही मायावी राक्षस वहाँ भेजें, पर क्रिष्ण ने देखते देखते उन्हें मार डाला यमुणा किनारे कालिया नाग ने जल में विश गोल दिया था, उसे पीकर कितने ही गौाल बाल आचित हो गय overall आचित हो गय थे क्रिष्ण ने कालिया नाग का वध करने के लिए लीला रची हैं, खेलते समय अपनी गेंद काली दह में फेंक दी फिर उसे निकालने के बहाने वे यम्रा में कूद पड़े और कालिया नाथ को नाथ कर ही वे बाहर आए गुवर्धन पुजा के लिए उन्होंने इंद्र की पुजा बंद कर दी इंद्र ने कुपित होकर ब्रजभुमी को जल में डुबो देने के लिए भयानक जल बरसाया भगवान श्री कृष्ण ने देखते ही देखते गुवर्धन परवत को छतरी की भाती अपनी उंगली पर उठा लिया और ब्रजभासियों तथा पशू की रक्षा के इंद्र कमान मरदन किया चांदनी रात में जब मुरली के मधुर स्वरों के मध्य वे गूप गोपियों के साथ रास क्रिड़ा करते हैं तब जो दृष्ष सामने होता है वो नैना भिराम होता है विदुर जी और मैं आपसे क्या कहूं सोयम मुझे जिसे निराकार इश्वर के ग्यान का बड़ा एहंकार हो गया था एक बार क्रिश्ण ने गोपियों का हाल चाल पुछने के लिए मतुरा सिब्रज भूमी वरिंदावन वगोकुल भेजा मैंने वहाँ पहुचकर उन्हें निराकार ब्रह्म का उपदेश दिना चाहा और उनसे क्रिश्ण को भूल जाने के लिए कहा परंतो गोपियों के माधूरी भाव के सामने मेरा सारा ग्यान उनके प्रेमाशुरू में बह गया और मैं लुटा पिटा सा वापस लोटाया उस समय क्रिश्ण के मंद मंद वुसकान में मेरा सारा अस्तित्वे बर्फ की भाति पिखल गया तीसरा अध्याए भगवान श्री क्रिश्ण के अन्य लीला चरित्रों का वड्णन उद्धो जी ने कहा विदूर जी श्री क्रिश्ण और बलराम ने कंस का वध करके अपने माता पिता को उसके बंदी क्रेह से मुक्त कराया और उन्हें उच्च सीहासन पर बैठाया उसके बाद वे सांदीपनी मुनी के आश्रम में शास्त्रों के सिक्षाले ने तथा योग साधना के लिए चले गया वहाँ उन्होंने गुरु दक्षिणा के रूप में उनके मिर्थक पूत्र को पंच जन नामक राक्षस के पेड़ से बाहर निकाला और उसे जिवित कर दिया यहीं पर उन्हें पांच जन नामक शंख प्राप्त हुआ विदुर जी भिश्मक की पूत्री रुकमिडी श्रीकृष्ण से प्रेम करती थी उसने संदेश भेज कर श्रीकृष्ण को बुलाया वहां भिश्मक अपनी पुत्री का विवाह शिशुपाल से करना चाहते थे परंतु श्रीकृष्ण ने डुकमिडी का हरन कर उसे से विवाह कर लिया इसी प्रकार एक अन्य सोयमवर में साथ बीना नथे बैलों को नाथ कर उन्होंने सत्या से विवाह रचाया सत्यभामा को प्रसन करने के लिए वे स्वर्ग से कल्प व्रिक्ष उखाण लाया प्रित्री पर भौमा सुर को मार कर उन्होंने उसके द्वारा हर कर लाई राज का न्याव को उसके बंदिग्री से चुड़ाया इस प्रकार प्रित्री पर अनिकानेक दुष्ट राजाओं का श्रीक्रिष्ण ने या तो स्वयम वद किया या अपने समर्थन से पांडवों द्वारा उनका वद कराया पांडवों के वंश बीज परिक्षित की उन्होंने अश्रतामा के ब्रह्मास्तर से रक्षा की और युधिष्टिर से तीन अश्रमेध ही यगे कराये विश्वात्मा श्रीक्रिष्ण ने द्वारका में रहते हुए अनेक सुखों का अपुभोग किया धीरे धीरे उन्हें सभी भोकों से वेराग्य हो गया वे जानते थे कि द्वारका में रहने वाले यदुवंशी अत्यंत विलासी और मदिरा पाई होते जा रहे हैं इसके लिए उन्होंने रिशी मुनियों के अपमान के लीला रची और उनसे यदुवंश के विनाश का शाप दिलाया जिसके कारण सभी यदुवंशी आपस में लड़ मरे शेश यदुवंशीयों ने प्रभास शेत्र में जाकर इसनान किया और पितरों का तरपन किया तथा ब्राह्मनों को नाना प्रगार के दान दिये इसके पश्यात प्रित्वी पर सिर्टिका कर उन्हें प्रणाम किया चौथा अध्याय उद्धो जी से विदा लेकर विदुर जी का मैत्रे रिशी के पास जाना उद्धो जी ने कहा विदुर जी यादों का विनाश देखकर श्री बलराम जी बैकूंठ पासी हो गए और स्वयम श्री कृष्ट वन में जाकर एक वरिक्ष के नीचे बैठ गए उन्होंने मुझसे पहले ही कह दिया था कि मैं बद्री का अश्रम चला जाओ वे मिर्त्व लोग को छोड़कर अपने धाम वापस जाना चाहते थे मैं उनकी आग्या का उलंगा नहीं कर सका अश्रू बहाता हुआ मैं वहां से चला आया विदुर जी मैं प्रभू के च्रणों की वनना करके यहां आया हूँ उन्होंने ही मुझे आत्म तत्व का आदेश दिया था और अपने विश्व रूप का ज्यान कराया था इस समय उनके विरह से मेरा चित्य अत्यंत व्याकूल है श्री शुकदेव जी बोले राजन इस प्रकार उद्धो जी के मुख से श्री कृष्णी की लिलाओं का वननन सुनकर विदुर जी का हिर्दय भर आया आखों से प्रेमाश्रू बहने लगे उन्होंने उद्धो जी से श्री कृष्णी के गुढ़ रहस्य को प्रकट करने वाले परम ग्यान को जानने के इक्षा प्रकट की तो उद्धो जी ने उन्हें मुनिवर मैत्रे जी के पास जाने के लिए कहा उसके बाद विदुर जी उनसे विदा होकर मैत्रेय जी से भेंट करने की एक्षा से चल पड़े वहां से चल कर वे गंगा के किनारे उस आश्रम में पहुँचें जहां मैत्रेय रिशी रहते थे राजा परिक्षित ने पूछा भगवन यदु वंश्तु नश्ट हो गया यहां तक की तिलोकिनाथ श्री हरी को भी अपना मानवी रूप छोड़ कर जाना पड़ा फिर उद्धोजी कैसे बच गए श्री शुकदेव जी ने कहा राजन अपने वंश्क विनाश्क उपरांत श्री हरी ने अपने विग्रह को त्यागते समय यही सोचा था कि अब इस लोक में मेरे चले जाने के बाद संयम शिरोमणी उद्धोजी ही मेरे ज्ञान को ग्रहन करने के सच्चे अधिकारी है अतह मेरे ज्ञान के शिक्षा देने के लिए वे अभी यहीं रहे वेदों के मूल कारण श्री कृष्ण जी के इस प्रकार आग्या देने के कारण उद्धोजी बद्रिकाश्रम में जाकर समाधी योग द्वारा श्री हरी की अराधना करने लगे और परम भागवत का उपदेश देने लगे पाँचवा अध्या है विदूर जी और मैत्रे रिशी का वार्तालाप श्री शुकदेव जी ने कहा परिक्षित श्री मैत्रे जी हरिद्वार शित्र में निवास करते थे शुद्ध भक्ती भाव से विदूर जी जब उनके पास पहुँचे तो मैत्रे जी ने उनका प्रेम वश आत्मिक स्वागत किया विदूर जी ने उनसे पूछा भगवन संसार में सुख पाने के लिए सभी कर्म करते हैं परन्तु उनसे उन्हें न तो सुख मिलता है और न उन्हें दुख दूर करने का उपाय ही सुझाई देता है अता इस विशे में ऐसा क्या करें जिसे से सुख की प्राप्ति हो क्रिप्या मुझे बताईए श्री मैत्रे जी ने कहा विदूर जी आपने सभी मनुष्यों पर कल्यान की भावना से यह उत्तम प्रश्ण पूछा है आप वियास जी के औरस पुत्र हैं आपका हिर्द नित्य श्रीहरी में लीन रहता है आप मन लगा कर सुने जो मनुष्य परमेश्वर से विमुख रहते हैं वे सदैव दुख के सागर में पड़े रहते हैं और जीवन मरण के चक्र से वे कभी भी नहीं छूट पाते हैं वे जो भी कर्म करते हैं उनसे उन्हें सुख कम और दुख अधिक प्राप्त होता है ये दीवे अपने जीवन में परमात्मा का ध्यान और भजन थोड़ा बहुत भीक करें तो संसार के दुखों से उन्हें उसी प्रकार छुटकारा मिल जाए जिस प्रकार औशदी सेवन करने से शरीर का रोग नश्ट हो जाता है इस संसार में मनुष्य जैसा भी अच्छा बुरा कर्म करता है उसे वैसा ही फल प्राप्त होता है मनुष्य संसारी के मुख में पढ़कर अपने पुत्र, पत्नी, कन्या, पौत्र पौत्री और अन्य निकट संबंधियों के लिए सुख की कामना तो करता है परन्तु इस मोह माया के बंधन से छुटकारा पाने का कोई उपाय नहीं करता भगवान श्रीक्रिष्ण का इसमरण सभी भव बंधनों और दुखों को दूर करने वाला है जिस समय मनुष्ण इन बंधनों से मुक्त हो जाता है उसी समय से सुख के मार्ग उसके लिए खुल जाते हैं इश्वर की कृपाक बिना किसी सुख की कलपना करना वेर्थ है विदूर जी ने पूछा हे साधो शीरो मड़ी आप मुझे उस शांती के साधनों का उपदेश दीजी जिसके अनुसार अराधना करने से भगवान अपने भक्तों के हिर्दय में आकर विराजमान हो जाते हैं और अपने स्वरूप का अपरोग्ष रूप से अनुभव करने वाला सनातन ग्यान प्रदान करते हैं मैत्रे जी ने कहा विदूर जी जब मनुष्य इंद्रियों के सुखों का त्याग करके अपना मन सांसारिक भगों से विरक्त कर लेता है और परमिश्वर का स्मरण और भजन करता है तब वह माया के बंधनों से छूट जाता है इस बंधन के तूट जाने पर उसका मन अतिशय शान्त हो जाता है उसे शुद्ध और शान्त हिर्दय में ही भगवान अपने भक्त के भक्ती भाव से खीच कर आ बैठते हैं हिर्दय में भगवान के प्रविश करने के उपरांत भक्त को किसी भी ग्यान की आवशकता नहीं होती क्योंकि उस समय जो सनातन ग्यान उसे प्राप्त होता है वह उसे परम पुरुष परमात्मा के आनंद लोक में ले जाने वाला होता है विदूर जी ने पूछा रिशिवर इस त्रिलोकी के नियंता श्री हरी अनेका अनेक दिवे लिलाएं जन का लियान के लिए किया करते हैं शास्त्रों में उन्हें अकरता कहा गया है फिर वे किस प्रकार इस स्रिष्टी की रचना करते हैं किस प्रकार वे इस जगत के जीवों का पालन करते हैं और किस प्रकार से वे समस्त संसार को अपनी योग माया से नश्ट करके शयन करते हैं यह रहसे आप हमें बताईए मैत्रे जी ने कहा विदूर जी स्रिष्टी रचना के पुर्व समस्त जीवों के आत्मा एक पूर्ण परमात्मा ही थे न कोई द्रश्टा था और कोई द्रिश्य था उस समय परमात्मा अकेले ही थे जब वे स्वयम द्रश्टा होकर देखने लगे तो कोई द्रिश्य दिखाई नहीं दिया क्योंकि उस समय वे ही सर्वत्रे अपने अद्विती तेज से वहां प्रकाशित हो रहे थे सब और प्रकाश ही प्रकाश फैला हुआ था ऐसे में उन्होंने अपनी सोई हुई शक्तियों को जागरित किया उन्हें कारे और कारण रूपा माया दिखाई दी उस माया के द्वारा ही अपनी इक्षा से उन्होंने अपने को अनेक में परिवर्तित करने के लिए विश्व का निर्माण किया सरप्रथम उस माया से त्रिगूण मई महतत्व ब्रह्मा को प्रकट किया और फिर उस महतत्व से विश्व की रचना के लिए अपना रुपांतर किया उसमें एहंकार की उत्पती होई जो कारे, कारण और करता रूप होने के कारण भूत, इंद्रिया और मन का कारण है तामसिक तीन प्रकार का है, सात्विक एहंकार से मन और इंद्रियों के अधिश्चाता देवता हुए राजसिक एहंकार से ग्यानेंद्रियां और कर्मेंद्रियां बने तथा तामसिक एहंकार से सुक्ष में पाँच तत्वों और उनकी तनमात्राओं का निर्माड हुआ ये पाँच तत्व जल, अगनी, वायू, पृत्वी और आकाश थे और इनकी पाँच तनमात्राओं क्रमशह, रस, रूप, गंध, इस्पर्श और शब्द है इनका सीधा संबन्ध जीव के जीवा, नेत्र, नाक, त्वचा और कानों से है विद्वर जी, महतत्व के विकारों स्ते उत्पन ये सभी अंश परमात्मा के ही अंश है परंतु इतना होने पर भी उनमें जीवन के सक्रियता उत्पन नहीं हो सकी तब भगवान ने विराट पुरुष की कलपना की और स्वयम को उसके हिर्दय में इस्थित किया उस जीवनी शक्ती के आते ही सारी सिष्ठी सजग हो उठी विदूर जी ने कहा ऐसा किस प्रकार से संभ़ हो सका क्रिप्या आप इस पश्ट करके हमें बताईए आप तो दीनों पर क्रिपा करने वाले हैं भवरा जैसे फूरों का रस निकाल लेता है उसी प्रकार इन रहस्यमई लोकी कथाओं में से इनका कल्यानकारी सार तत्वे छाट कर हमारे कल्यान के लिए आप सुनाईए मैत्रे जी आपके कथामरित का पान करने से खिर्दे में भक्ती का आवेग उमर पड़ता है अंतह करन निर्मल हो जाता है आपसे जो आत्मे ग्यान प्राप्त होता है उसे से बैकूंट धाम का मार्ग खुल जाता है जिन देवताओं के निर्विकार वे पुरान पुरुष है आधी कारण है अजन्मे है सत्व गुणों के मूल तत्व है उन सचिदानन परमात्मा ने ब्रहमान की रचना को सक्रिय कैसे किया यह ज्यान आप हम को दिजिए छठा आध्याए विराठ शरीर के शक्रियता का वन्णन मैत्रे जी ने कहा विदोर जी सर्व शक्तिमान भगवान ने जब देखा कि आपस में संगठित न होने के कारण ये मेरी महतत्व आदे शक्तियां विश्व रचना के कारे में असमर्थ हो रही है तो उन्होंने काल शक्ति को स्विकार करके एक साथ ही महतत्व, अहंकार, पंच भूत, पंच तनमात्रा और मन सहित 11 इंद्रियों अर्थात इन 23 तत्वों के समुदाय में प्रविष्ट हो गए जब भगवान के अंश ने उस शरीर में प्रविश किया तब विश्व रचना करने वाला महतत्व आदी का समुदाय एक दूसरे से मिलकर जागरित हो उठा और परिणाम को प्राप्त हुआ तत्वों का वह परिणाम ही विराट पुरुष है जिसमें यह चराचर जगत विद्यमान है इसे आप इस प्रकार जानिये कि जलक भीतर अंडरूप आश्रय स्थान में वही रण्यमे विराट पुरुष संपून जीवों को साथ लेकर एक हजार दिवे वर्षों तक वही रहा उस समय विश्व रचना करने वाले तत्वों का वह गर्भ काल था और ज्ञान, क्रिया तथा आत्म शक्ति से संपन्न था यह विराट पुरुषी प्रथम जीव होने के कारण समस्त जीवों का आत्मा, जीव रूप होने के कारण परमात्मा का अंश और प्रथम अभिव्यक्त होने के कारण भगवान का आदी अवतार है समस्त जीव इसी अंश से प्रकाशित होते हैं उस विराट पुरुष को जागरित करने पर उसमें पहले मुख प्रकट हुआ फिर वाणी, तालो, जीवा, नथुने, आखें, तवचा, वायू, कान, लिंग, गुदा, हाथ, पैर, पेट, हृदय, मन, बुद्धी, एहंकार, महतत्व, चेतना, सीर, केश, नाभी आदी प्रकट हुएं जिसे से करमश हवा बोलता है, स्वरों का उतार चड़ाव पैदा करता है, स्वाद लेता है, सुंगता है, देखता है, इसपरश का अनभो करता है, सुनता है, नए जीव की उत्पति करता है, मल्त्या करता है, कर्म करता है, चलता है, भोजन ग्रहन करता है, रक्त संचार करत विचार करता है अच्छा बुरा निर्ने करता है गर्व पदर्शित करता है श्रिष्टी का निर्मान और संतूलन करता है अंतरिक्ष का अनुभो कराता है इन सभी में तीन गोड सत रज और तम अपना अपना कारे करते हैं सत से देवताओं का वास शरीर में होता है रज से मनुष्य होने का बोध होता है और तम से पाप तथा प्रेतियोनी का एहसास होता है विदुर जी वेद और ब्रहमन भगवान के मुख से प्रकठ हुए उन्हें सब वर्णों में श्रिष्ट माना गया उन्हें गुरु होने का प्राप्त हुआ उस परम पुरुष की भुजाओं से शत्री उत्पन हुए जो रक्षक का कारे करते हैं भगवान की दोनों जांगों से वैश्यों का प्रदुर्भा हुआ जो सभी की जीविका चलाते हैं भगवान के चरनों से सेवा वृती करने वाले शुद्र उत्पन सेवा भाव से श्रीहरी अतिप्रसंद रहते हैं यह विराट पुरुष, काल, कर्म और सुभाव की शक्ति से युक्त होकर भगवान की योग माया के प्रभाव को प्रकट करने वाला है उसे कौन वर्णन कर सकता है जितनी मेरी बुद्धी है उसी के अनुसार मैं श्रीहरी के गुणों का बखान कर सकता हूँ जो व्यत्ती भगवान श्रीहरी के गुणों का बखान करता है और उन्हें श्रवन करता है उससे बड़ा सुयश्ष प्राप्त होता है हमारी तो विसात ही क्या है स्वयम ब्रह्मा जी आदि काल में एक हजार वर्षों तक योग साधना श्रीहरी के बारे में विचार करते रहें फिर भी उनकी महिमा का पार नहीं पा सके विदूर जी भगवान की माया बड़े-बड़े मायावियों को भी ब्रहमित कर देने वाली है उसकी गती अतित्तिव्र और अनंत है उसकी थाह पाना अत्यंत कठीन है जिनके रूप का वन बड़े-बड़े योगी ज्यानी देवता और रुद्य तक नहीं कर पाते जो इंद्रिया तीत हैं उन भगवान श्रीहरी को हम नमन करते हैं सात्वा अध्याय विदूर जी की जिग्यासा और प्रश्ण विदूर जी ने मैत्रे रिशी की बातें सुनकर अपनी जिग्यासा को शांत करने के लिए उनसे प्रश्ण किया विप्रवर भगवान तो बोध सोरूप, शुद्ध, निर्विकार और निर्गून कह जाते हैं फिर उनके साथ उनकी लिलाएं, उनके गूण और कर्म किस प्रकार से संबंध स्थापित कर पाते हैं बालक में तो कामना और दुसरों के साथ खेलने के इक्षा होती है इसी से वह खेलने के लिए प्रयत्न करता है परन्तु भगवान तो स्वयम त्रिप्त है, नहीं संग है, पूर्ण काम है फिर वह खेलने का प्रयत्न क्यों करेंगे भगवान ने अपनी त्रिगुण मैय माया से जगत की रचना की है उसका वे पालन करते हैं और फिर उसका संहार भी कर देते हैं जिनके ज्यान का देश काल अथवा किसी भी अवस्था से लूप नहीं होता उनका माया के साथ संयोग कैसे हो सकता है जब सर्वत्र ही भगवान साक्षी रूप में इस्थित है फिर उन्हें दुर्भाग अथवा कर्म जनित कलेश की अनुभूती कैसे हो सकती है आप किर्पिया मेरे भ्रम को दूर कीजिए श्री मैत्रे जी ने मुस्कुराते हुए कहा विदूर जी जो आत्मा सबका स्वामी और स्वतंत्र है वह दीनता और बंधन को प्राप्त नहीं होता यह बात मुक्ति युक्त है किन्तु यही तो उस परमात्मा की माया है जिस प्रकार स्वपन में सीर कटने का आभास होने पर भी सीर वास्तों में कटता नहीं है उसी प्रकार यह जिव संसारिक बंधनों में बंधा ना होने पर भी बंधा हुआ प्रतित होता है यही अज्ञान है जो सत्य को आखों से दूर रखता है जिस प्रकार जल में प्रतिविंबीत चंद्रमा हिलता हुआ दिखाई पड़ता है परंतु वास्तों में वह इस्तिर होता है इसी प्रकार देह के अभिमान में पड़ा व्यक्ति अपने द्वारा किये कर्मों की प्रतिती कराता है जबकि देह में सुक्ष रूप में विद्यमान परमात्मा का अंश आत्मा इसकी प्रतिती नहीं करता भगवान की कृपा से भक्ति योग द्वारा यह प्रतिती धीरे-धीरे नश्ट हो जाती है और समझ में आने लगती है विदूर जी जिस समय जीव अपनी समस्त इंद्रियों को विशेयों से अलग कर लेता है और श्री हरी के साक्षी भाव में इस्थित हो जाता है उस समय जीव के समस्त कलेश और ताप नश्ट हो जाते है श्रिक्रिष्ने के गुणों का वर्णन और श्रमण समस्त दुखों को नश्ट कर डालता है और मन शान्त हो जाता है विदूर जी बोले भगवन आपके युक्ती युक्त वचनों को सुनकर मेरे सारे भ्रम दूर हो गया अब मेरा चित्त शान्त है मैं भगवान की जगत से तटस्थता, स्वतंत्रता और जीव की परतंत्रता को खुब अच्छी तरह से समझ रहा हूँ यह किवल माया का आवरण ही है जो हमें ब्रह्म में डालता है इस संसार में दो ही प्रकार के लोग सुखी हैं एक अत्यंत अज्यानी, मुढ और बुद्धिहीन दूसरे जो ज्यान द्वारा इश्वर के स्वरूप को जान चुके हैं बीच के लोग संशय में पढ़कर सदेव दुखी रहते हैं भगवान मदुसुदन के चरण कमलों में नित्य भक्ती भाव से सेवा और प्रेम से निश्य ही आनंद की प्राप्ती होती है यह वह आनंद है जो जीवन और मृत्यु के आवा का मन चक्र से जीव को मुक्ती देने वारा है महात्मा लोगों के संगती से जहां सदेव श्री हरी के गुणों का गान होता है वहां अल्प पुन्य पुरुष को सेवा का औसर प्राप्त नहीं होता उसके लिए पुन्न शुद्ध मन से तथा एकात्म भाव से भगवान के गुणों का गान और श्रवन करना चाहिए तभी उसे परमात्मा की कृपा प्राप्त होती है भगवन आपने मुझे विराठ पुरुष्ट के द्वारा स्रिष्टी के जन्म का वर्टान सुनाया अब आप मुझे उनकी ब्रहमादी विभूतियों का वर्णन सुनाये जिन से पुत्र, पोत्र, नाती और कुटोंबियों सहीत विविद प्रकार की प्रजावुत पन होई आप मुझे बताईए कि उन्होंने किस प्रकार से प्रजापतियों, सर्ग, अनुसर्ग और मनवंतरों के अधिपति मनुओं की रचना की आप मुझे यह भी बताईए कि किस प्रकार से मनुष्य, देवगण, रेंगने वाले जियों, पक्षी, जलचर, आदिवद पन हुए श्री हरी ने स्रिष्टी की रचना करते समय, जगत की उत्पति, इस्थिती और संहार के अपने अंशावतार, ब्रह्मा, विश्नु और महादेव द्वारा जो कल्यानकारी लिलाए कराई, आप कृपिया उनका वन्नन कीजिए मैत्रे जी, आप तो शास्त्रों के प्रकान ग्याता हैं, आप मुझे वन्नाश्रम, रिश्यों के जन्म कर्म, वेद विदान्त, यग्यों के स्वरूप, योग के मार्ग, ज्यान मार्ग, सांख मार्ग, विविद धर्म शास्त्रों का सार तत्व, वन्न संकर संतानों के प्र विप्रवर, धर्म, अर्थ, काम और मुक्ष के साधनों का, वानिजे, दंड नीती और शास्त्रों को सुनने की वीधियों का, शाध वीधी का, पित्री गड़ों के स्रिष्टी का, काल चक्र में घुमती हुए ग्रह नक्षत्रों वा तारा मंडल का, दान, तप, इश्ट और पूरे किये हुए कर्मों के फलों का, प्रवास और अपत्ती के समान, मनुश्यों के धर्मों का, धर्म के मूल कारणों का, गुरुश्य के संबंधों का, भगवान की योग निद्रा का, जीव और परमेश्वर के स्वरूपों का, ज्यान प्राप्ती के उपायों का, ज्यान भक्ती और वैरागे का विवेचन आप कीजिए भगवन मैं अग्य हूँ और आप मेरे अत्यंत सहिर्दे है माया मोह के कारण मेरी विचार्द रिष्टे नश्ट हो गई है कृपया मुझे ज्ञान देजिए आठवा अध्याय ब्रह्मा जी की उद्पती का वण्णन श्री शुकदियो जी ने कहा राजन जब कुरुश्रेश्ट विदूर जी ने मुनिवर मैत्रे जी से इस प्रकार प्रश्ण किये तो मैत्रे जी बहुत प्रसन्न हुए मस्कुरा कर उन्होंने विदूर जी के प्रश्णों का उत्तर इस प्रकार दिया श्री मैत्रे जी ने कहा विदूर जी आप धन्य है जो पगपग पर श्री हरी के लीलाओं का श्रावन करके उनकी कीर्ती के गुड़गान करते हैं अब मैं आपको श्री मत्भागवत पुराण की वह कथा सुनाता हूँ जिसे सोयम भकवान ने सनकादी रिश्यों को सुनाया था स्रिष्टी के प्रारभ में संपून विश्व प्रलह के बाद जल में डुबा हुआ था उस समय एक मात्र श्री नारायन योग निद्रा में 6 शैया पर लेटे हुए थे वे उस योग निद्रा में आनंद मगन हो रहे थे उस समय उन्होंने अपनी काल शक्ती से अपने शरीर में व्यापत अनंद लोकों को देखा उन्हें देखकर उनके मन में स्रिष्टी रचना की पुना इक्षा जागरेत होई तभी उनके नाभी परदेश से कमल कोश्ट के रूप में एक सुक्ष्म तत्व उपर उठा उसके प्रकाश से संपून जल राशे उद्भासित हो उठी उस कमल पुष्प कर्णिका पर संपून वेदों के ग्याता ब्रह्मा जी प्रकट हुए उन्होंने चारों और द्रिष्टी घुमा कर देखा पर उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दिया वे सोचने लगें इस कमल की कर्णिका पर बैठा हुआ मैं कौन हूँ इस कमल का आधार कहा है ऐसा सोच कर वे कमल नाल के सुक्ष्म शिद्रों में से होकर जल में प्रविस कर गए किन्तु आधार का नाल नहीं खोच पाए उस अपार अंधकार में अपनी उद्पती का इस्थान खोशते खोशते उन्हें बहुत काल बीद गया यह काल ही भगवान का चक्र है जो प्राणियों को भैभीत करता हुआ उनकी आयू को श्ण करता है विदूर जी विफल होकर ब्रह्मा जी वापस लोटा है और प्राण वायू को खिच कर समाधिस्त हो गए सहस्त्र वर्षत की योग साधना करने के उपरांत उन्हें ज्यान हुआ और उन्होंने अपने अंतह करण में शेश नाक की शैया पर योग निद्रा में लेटे हुए भगवान श्री नारायन को देखा शेश जी के दस हजार फन उनके उपर च्छाय हुए थे उनके मस्तक पर रत्न जडित किरिट शुभायमान था कानों में कुंडल थे उनके चेहरी के तेज से सारा चल परदेश उद्भासित हो रहा था उनके नेत्रे कमल दल के सद्रिश थें मेगों की आभा के समान उनका वन्न था उनकी कमर में पितांबर शभायमान थी छाती पर वे जन्ती माला की अद्भूत चमक थी उनके लाल लाल अधरों पर मधूर मुस्कान थी सीर पर भौरों की भातिक केश लहरा रहे थे उत्तम मडियों से उनके भुज़दन सुशोभित थे और अद्भूत अस्त्र शस्त्रों से उनका शरीर जगमगा रहा था तब विश्व रचना करने के इक्षा रखने वाले लोक विधाता ब्रह्मा जी ने अपने आपको भगवान की नाभी से प्रकट कमल पर देखा उन्होंने वहां कमल, जल, आकाश, वायू और अपने शरीर के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं देखा वे लोक रचना के लिए उत्षुक, ध्यानस्त होकर श्रीहरी की स्तुति करने लगे नवा अध्याय ब्रह्मा जी द्वारा, भगवान की स्तुति ब्रह्मा जी ने कहा हे प्रभू, आपने मुझ पर स्रिष्टी रचना का दाईत्य सौपा है किन्तु आपकी क्रिपा के बीना, मैं इसे करने में असमर्थ होकर आपकी शरण में आया हूँ ये विश्व का तल्यान करने वाले प्रभू, मैं आपका उपासक हूँ आपने मुझे अपनी छवी के दर्शन देकर मुझ पर बड़ा उपकार किया है आप भक्त जनों के हिर्दे कमल से कभी दूर नहीं होते क्योंकि वे अपनी प्रेमा भक्ती की दोर से आपके चरणों को बांध लेते हैं जब तक जीव आपके चरण कमलों का आश्रे नहीं लेता तभी तक उसे संसारिक मोह, भय और शोक सताते रहते हैं वे नहीं जान पातें कि मैं और मेरे पन का भाव ही उनके दुख का एक मात्र कारण है जो लोग अमंगलों को दूर करने वाले आपके श्रमन किरतन में मन नहीं लगाते इंद्रिये सुक के मोह में लिपत रहते हैं वे बुद्धी हीन लोग भाग के मारे ही कहलाते हैं हे प्रभू, भौतिक दुखों में पड़े हुए जीवों की दशा देखकर मिरा मन बड़ा आहत होता है जब तक जीव विशय भगों के अनन्द को शनिक मानकर उन्हें नहीं छोड़ता तब तक वह माया के प्रभाव से अपने आपको आपसे दूर ही रखता है ऐसे जीवों को कभी मुक्ती प्राप्त नहीं होती औरूं की तो बात ही क्या, जो साक्षात ग्यानी और मुनी हैं यदि वे भी आपकी कथा प्रसंगों के श्रमण से दूर रहते हैं तो उन्हें संसार के बंधनों में बंधना पड़ता है और असहय दुखों को सहना पड़ता है उनका हर पल दुष्चिंताओं में उलज कर जीवन का सारा रस छिन करता रहता है वे पगपग पर विफल और विकल होते रहते हैं हे नाथ आपको किवल आपके गुण श्रमण से ही जाना जा सकता है आप जीव के भक्ती योग से शुद्ध हुए हिर्दे कमल में ही निवास करते हैं आपके भक्त जन जिस जिस भावना से आपका इसमरन करते हैं उन पर अनुग्रह करने के लिए आप वही रूपधारन कर लेते हैं हे प्रभु आप एक ही हैं और अपने सुक्ष्म अंशों से सभी जीवों में विभक्त होकर निवास करते हैं वे जो भी कर्म आपको अरपन करने केले करते हैं उनका कभी नाश नहीं होता अतह यग्य, दान, इस्तुति, कठोर तप और वृत उपवास आदि से आपको प्रसन करना ही मनुष्य के लिए सबसे बड़ा कर्म फल है आप सदेव अपने दिवि प्रकाश से प्राणियों के भै, भ्रम और संशयों को दूर करते रहते हैं प्राणियों पर दया करने से आप प्रसन होते हैं, आपके प्रसन होने पर ऐसा कौन सा फल है जिसे साधक प्राप्त नहीं कर सकता आप ग्यान के अधिश्ठान साक्षात परम पुरुष हैं, संसार के उत्पती, स्थिती और संघार के नियामक हैं मैं आपकी माया के खेल को कुछ कुछ समझ रहा हूँ, हे परमिश्वर, मैं बार बार आपको नमन करता हूँ, आप मुझ पर कृपा करें जो लोग मिर्तिव काल में प्राण त्याक करते समय, आपके विविद रूपों में से किसी एक नाम का भी उशारन करते हुए आपको इस्मरन करते हैं, वे अनेकों जन्मों के पापों से ततकाल छूट जाते हैं, और माया के आवरणों को भेद कर आपके परमपद, हे प्रभू, आप नित्य हैं, अजन में हैं, विश्वरूप हैं, मैं आपकी शर्ण लेता हूँ, आपने अपने स्वरूप को ब्रहमा, विश्णु, महेश के रूप में विभक्त करके प्रजापती और मनु आदि का विस्तरित परमपरा का शुभारंभ किया है, और अपने स्वरूप को विस्तरित लोकों में फैला दिया है, आपने अपनी अराधना को ही कल्यानकारी स्वधर्म के रूप में विस्तरित किया है, मैं आपको नमन करता हूँ प्रभू, यदपी मैं सत्य लोक का अधिश्ठाता हूँ, तो भी आपके इस काल रूप के सम्मुख मेरा क कोई अस्तित्य नहीं है, मैंने आपको जानने के लिए जो तप किया, यग्य किया, इस्तती की, उसके यग्य रूप आप साक्षी है, कृप्या मेरी प्राथना और नमन स्विकार करें, आप पून्न काम हैं, आपको किसी चीज के इक्षा नहीं है, आप सभी भौतिक वस्तो से अना सक्त हैं, आपने धर्म और मर्यादा की रक्षा के लिए मनुष, पशुपक्षी, देवता, असुर आदी का रूप धारन कर कितनी ही लिलाएं की हैं, आप अविद्या, राग, द्वेश, अस्मिता और अनुराग किसी के भी अधिन नहीं हैं, यह सारा संसार आपके उधर में समाया हुआ है, आपकी प्रेणा से ही मैं इसे देख पा रहा हूँ, और स्रिष्टी रचना के लिए ततपर हुआ हूँ, मैं बार बार आपको नमन करता हूँ, हे प्रभु, आप मेरी बुद्धी और कल्पना को जागरित करें, ताकि मैं पुर्व कल्प के अनुस सारही जगत की रचना कर सकूँ, इसकी रचना में आप मेरे ज्ञान को प्रेडित करते रहें, और मुझे शक्ती प्रदान करें, ताकि मैं स्रिष्टी रचना के एहंकार से दूर रह सकूँ, आप करुना में पुरान पुरुष हैं, आप अपनी भुवन मुहिनी मुस्कान क साथ अपने कमल नेत्र खोली और श्रेश्या से उठकर विश्व के उद्भव के लिए अपनी मधूर वानी से मेरा मार्गदर्शन करते हुए मेरा विशाद दूर की जिये, श्री मैत्रे जी ने कहा, विदूर जी, इस प्रकार ब्रहमा जी भगवान के स्तुती करके मौन हो गए, भगवान ने देखा कि ब्रहमा जी स्रिष्टी के कार से कुछ अधिक ही भैभीत हो रहे हैं, तब उन्होंने ब्रहमा जी का मन शांत करते हुए कहा, हे वेदगर्भ प्रहमा जी, तुम विशाद के वशिभूत होकर आलत से न करो, स्रिष्टी रचना के कारे में लग जाओ, तुम मुझसे जो चाहते हो, उसे तुमें पहले ही कर चुका हो, स्रिष्टी रचना में तुमें कोई कठिनाई नहीं आएगी, तुम जो भी कलपना करोगे, वह तुम्हें अंतह करण में स्वता ही दिखाई पड़ेगी, प्रिया ब्रहमा जी, तुमने मेरी लीलाओं के द्वारा, मेरी जो इस्तुती की हैं, और तपस्या में तुम्हारी जो निष्ठा है, वह मेरी ही क्रिपा का फल है, मैं समस्ते कामनाओं और मनोर्थों क पून करने में समर्थ हूँ, जो मेरी इस्तुती निष्काम भाव से करता है, मैं उस पर शिक्र ही प्रसन हो जाता हूँ, हे ब्रहमदेव, हे विधाता, मैं आत्माओं का भी आत्मा हूँ, और इस्तरी पुतरादी प्रियजनों का प्रिय हूँ, समस्त जीव मुझे प्रिय ह इसलिए उन्हें मुझे ही प्रेम करना चाहिए तीनों लोकों की जो प्रजा इस समय मुझे में लीन है उसे तुम पुर्व कल्प के समान पुनह रचो इस प्रकार ब्रहमा जी को स्रिष्टी रचना के लिए प्रेरित करके भगवान श्री नारायन अद्रिष्य हो गए दस्वा अध्याय विविध प्रकार के स्रिष्टियों का वण्णन विद्युर्जी ने मैत्रे जी से पूछा मुनिवर भगवान नारायन के अंतरधान हो जाने पर ब्रहमा जी ने कितने प्रकार के स्रिष्टी रचना की श्री मैत्रे जी ने कहा विद्युर्जी अजन में भगवान श्री नारायन के कतना नुसार ब्रह्मा जी ने कमल कोश से ही स्रिष्ठी रचना प्रारंभ की उन्होंने कमल कोश के तीन भाद किये भुः, भुवः और स्वह जिन से ब्रह्मा जी ने नो प्रकार की स्रिष्ठी की तथा प्राकृत और वैकृत भेद से एक दस्वी स्रिष्ठी भी की इस प्रकार कुल दस प्रकार के स्रिष्टी उन्होंने की पहली स्रिष्टी महतत्व की है भगवान की प्रिर्णा से सत्वादी गुणों में विशमता का होना ही इसका स्वरूप है दूसरी स्रिष्टी एहंकार की है जिसे से पृत्वी आदी पंच भूतों एवं ग्यानेंद्रियों और करमेंद्रियों के उत्पती होती है तिसरी स्रिष्टी भूत सर्ग है जिसमें पंच भूतों को उत्पन करने वाली तनमात्राय रहती है चोथी स्रिष्टी इंद्रियों की है, जो ग्यान और क्रिया शक्ती से समपन्ण होती है पाँछवी स्रिष्टी, सात्वीक अहंकार से उत्पन हुए इंद्रियों के अधिपति देवताओं की है मन इसी स्रिष्टी के अंतरगत रहता है छटी स्रिष्टी अविद्या की है जिसमें घ्रिना, द्वेश, प्रोध, नाराकिये जीवन, अंधकार, मुह, आसक्ती, पाप, कर्म, आधी का समावेश होता है इससे मनुष्य का जीवन अज्यान के अंधकार में गिर कर नाराकिये कश्टों को भोगता है ये उपर्युक्त च्छा स्रिष्टिया, प्राकृत श्रिष्टिया हैं श्रीहरी के द्वारा ही इन स्रिष्टियों का स्रिजन होता है जो लोग भगवान श्रीहरी का चिंतन करते हैं, उनके सभी दुख भगवान हर लेते हैं इन चह प्राकरितिक स्रिष्टियों के अतिरिक्त चार वेकृत स्रिष्टिया हैं। इन्हे स्वयम नारायन ब्रह्मा के रूप में रचते हैं। सात्वी स्रिष्टि चह प्रगार के व्रिक्षों की है। ये इस्थावर व्रिक्षे वनस्पति, औशधी, लता, तुकसार, विरुध और दुरुम श्रेणी के हैं। वनस्पति व्रिक्षों में गूलर, बड़ और पीपल आदी आते हैं। ये व्रिक्ष बिना बौर आय फलते हैं। आशधी व्रिक्ष फलों के पक जाने पर नश्ट हो जाते हैं। जैसे धान, गेहूं, चना आदी। लता, किसी का आश्रे लेकर बढ़ती हैं। जैसे ब्र जैसे बांस आदी। विरुध वह लता है, जो प्रिध्वी पर ही फैलती हैं। जैसे खरबूजा, तरबोज, सीता फल आदी। दुरूम में पहले बौर का फूल आता है, फिर फूलों के इस्थान पर फल लगता है। जैसे आम, जामुन आदी। इनका संचार नीचे उपर की उर होता है, इनमें ज्ञान शक्ती नहीं होती, ये मातर इसपर्ष का अनुभव करते हैं। आठवी स्रिष्टी पशु पक्षियों की है, या 28 प्रकार की मानी जाती है। इनहें काल का ज्ञान नहीं होता, इनमें तमो कुण की अधिकता होती है। इसलिए ये मातर खाना पीना, मैथुन करना और सोना ही जानते हैं। सुंगने से इनहें वस्तूओं का और खत्रे का ग्यान हो जाता है। विचार शक्ती और दुर्दरशिता से ये शुन्य होते हैं। इनमें गौव, बकरा, भैसा, म्रिग, सुवर, भेड, उट, गधा, घोडा, खचर, कु पाफ, कचुवा, गोह, मगर, आदी, पशु आते हैं। इसके अलावा बगुला, हंस, गिद, बटेर, कबुत्तर, चील, मोर, सारस, चकवा, कौवा, निलकंठ, उल्लू, चमगादर आदी, उडने वाले पक्ची भी इसी स्रिष्ठी के अंग हैं। नवी स्रिष्ठी इनमें रंग भेत तो होता है, पर मनुष एक ही है, इसमें इस्त्री और पुरुष दो की संग्या है। इसका आहार प्रवाह उपर मुह से नीचे की और होता है। मनुष रजोगुन प्रधान, कर्म परायन और दुख सुख का अनुभव करने वाला होता है। दस्वी स्रिष्ठी देव सर्ग की है। इसे देव स्रिष्ठी भी कहते हैं। इसमें देवता, पीतर, असुर, गंधर्व, अपसराय, यक्ष, राक्षस, सिध, चारण, विद्याधर, भूत प्रेत, पिशाच, किन्नर आदियाते हैं। इस प्रकार, दस प्रकार की इन स्रिष्ठियों में ही सारा ब्रह्मान समाया हुआ है। हिंदू रिचुवल्ज, हिंदू रितिरिवाज, सरातन धर्म के प्रसार के लिए अधक प्रयत्न कर रहा है। इस यातरा में अब हमें आप सभी के सहयोग की और अधिकावशकता है। ताकि हम अपने वेदों, पुराणों, उपनीचदों और शास्तरों आदी का ओडियो बुग के रूप में पुनर संकलन कर भावी पिडियों के लिए इन्हें संदक्षित कर सकें। तो आए, इस ब्रिहत कारे को सकार करने हेतु, हम सभी साथ मिलकर इस जिम्मेदारी का वहन करते हैं। इस शुब कारे हेतु आपसे नियूनतम अंशदान प्रतिव्यत्ती की अपिक्षा है। आप अपने समर्थ अनुसार कोई भी राशे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए पेमेंट आडी के द्वारा हम तक पहुचा सकते हैं। ग्यारहमा अध्याय मनवंतर आदी तथा काल विभाजन आदी का वण्नन श्री मेत्रे जी ने विदूर जी से कहा। विदूर जी, ब्रहमान का सुक्षतम अंश परमाडू है। परमात्मा इस परमाडू से भी सुक्षम और ब्रहमान से भी विशाल है। उस सुक्षमतम परमाडू में अनंत शक्ति विद्यमान है। उसके विखंडन से प्रड़य का द्रिश्य उपस्थित हो जाता है वह असीम शक्ति परमात्मा की ही शक्ति है इसे से भगवान के काल स्वरूप की सुक्ष्मता और इस्थुलता का अनुमान लगा जा सकता है दो परमाड़ूं के मिलने से एक अडू बनता है और तीन अडूओं के मिलने से एक त्रस्रेडू बनता है इसे सुरी की उन किरणों में देखा जा सकता है जो खिड़की के जहरोखों से प्रकाश करूप में कमरे में गिरती है ऐसे तीन त्रस्रेडूं को पार करने में सुरी की किरणों को जितना समय लगता है उसे तुरूटी कहते हैं इसे सो गुनाकाल वेध कहलाता है तीन वेधों का एक लव होता है तीन लवों को एक निमेश कहते हैं और तीन निमेशों को एक शण कहा जाता है पास शणों की एक काश्ठा होती है और पंदरह काश्ठ का एक लगु कहलाता है पंद्रह लगू की एक नाडिका अर्थात दण कही जाती है दो नाडिका का एक महूर्त होता है और दीन के घटने बढ़ने के कारण दीन और राती की दोनों संधियों के दो महूर्त छोड़कर छह या साथ नाडिका एक प्रहर कहलाता है इसे याम भी कहते हैं जो मनुष्य के दीन या रात का चोथा भाग होता है चार-चार प्रहर के मनुष्य के दीन और रात होते हैं और पंद्रह दीन रात का एक पक्ष होता है इसे शुकल पक्ष अर्थात चांदनी रात वाला और कृष्ण पक्ष जो अंधेरी रात वाला दो प्रक्षों में बाटा गया है इन दोनों प्रक्षों को मिला कर एक मास होता है जो पितरों का एक दिन रात है दो मास की एक रितु और छे मास का एक आयन होता है आयन एक वर्ष में दो दक्षिडायन और उत्तरायन होते हैं ये दोनों अयन मिलकर देवताओं का एक दिन रात होते हैं। मनुष्य लोक में एक वर्ष बारह मास का होता है। ऐसे सो वर्ष की मनुष्य की परम आयू मानी जाती है। विदुर जी चंद्रमा आदिग्रह नक्षत्र तथा समस्त तारा मंडल के अधिपती काल स्वरूप भगवान सूर्य तथा सुक्ष में परमानु तक पूरे समवत्सर काल में बारह राशियों सहित निरंतर संपून भूवन कोश की निरंतर परिक्रमा किया करते हैं। ये सुरी देव पंच भूतों में तेज स्वरूप हैं और अपनी काल शक्ति से धर्ती में अनेक प्रकार के दियांकुर उत्पन करते हैं। ये ही मनुष्य को जीवन देने वाले हैं, जीवों का कल्यान करने वाले हैं और उनकी आयू को शय करने वाले हैं। विदोर जी बोले हैं, मुनिवर, आपने दियोता, पितर और मनुष्य की परम आयू का वण्णन तो किया, अब आप उन सनक आधी ज्यानी रिशियों की आयू का वण्णन भी किजिए, जो तीनों लोकों से बाहर अधिक काल तक रहते हैं। क्योंकि ज्यानी और सिद्ध लोग अपनी योग सिद्ध दिविद रिश्टी से काल की गती का आकलन करके संसार को देखते हैं। मैत्रे जी ने कहा, विदूर जी, शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि सत्युग, त्रेता युग, द्वापर युग और कल युग, ये चार युग अपने संधी काल सहीत देवताओं के बारह हजार वर्ष तक रहते हैं। अनुपात में इन चारों युगों में चार, तीन, दो और एक सहस्त्र दीव्य वर्ष हैं। और प्रदेक में जितने हजार वर्ष होते हैं, उसे से दुगने सो वर्ष उनके संधी काल में होते हैं। इस अनपात से सत्यू के 4000 दिव्य वर्ष और 800 संधीकाल के वर्ष मिलकर 4800 दिव्य वर्ष होते हैं। इसी प्रकार अन्य युगों के भी दिव्य वर्ष होते हैं। त्रेता युक के 36 सो वर्ष, द्वापर युक के 24 सो वर्ष और कल युक के 12 सो दिवे वर्ष होते हैं। मनुष्यों का एक वर्ष देवताओं का एक दिन होता है। इस प्रकार देवताओं का एक वर्ष मनुष्यों के 360 वर्षों के बराबर हुआ। मानविय कड़ना के अनुसार इस प्रकार कल यूग में कुल 4,32,000 मानव वर्ष हुए इससे दुगने द्वापर में तिगुने त्रेता में और चोगुने सत्यूग में हुए विद्वर जी, प्रतेक यूग में एक-एक विशेश धर्म का उल्लिख प्राप्त होता है सत्यूग में धर्म अपने चारों चरणों से विद्यमान रहता है उससे आगे के यूगों में अधर्म फैलने के कारण एक-एक चरण शिन होता जाता है त्रिलोकी से बाहर महर लोक से ब्रह्म लोक तक यहां के एक हजार चत्रियुक का एक दिन होता है और इतनी ही बड़ी रातरी होती है जिसमें ब्रह्मा जी सोते है उस रातरी का अंत होने पर इस लोक का कल्प आरंब होता है जब तक ब्रह्मा जी का एक दिन पूरा होता है तब तक स्रिष्टी निर्मान का यह क्रम जन्म लेता है और नश्ट होता रहता है इस एक कल्प में 14 मनु हो जाते हैं प्रतीक मनु 71 चतुर्योगी काल को भोगता है इसे एक मनवंतर कहते हैं प्रति एक मनवंतर में भीन भीन मनुवंशी राजा लोग सब्तरशी, देवगण, इंद्र, गंधर्व, अपसराय और मानवी प्रजा अपने अपने करमों के अनुसार अपना फल प्राप्त करते हैं प्रहमाजी प्रति दिन इसी प्रकार तीनों लोकों की संरचना करते हैं। अपने अपने करमानुसार उन्हें विविध योनियों मनुष्य, पशुपक्षी, कीट पतंग, रेंगने वाले जिव, पेड़ पोधे और जलचर आधी का जीवन प्राप्त होता है। विदोजी, इन मनवंतरों में भगवान सतो गुण का आश्रे लेकर मनुआधी के द्वारा विश्व का पालन करते हैं। प्रले काल आने पर तीनों लोक ब्रह्मा जी में लोप हो जाते हैं। उस समय शीर सागर में भगवान योग निद्रा में शेश नाक की शैया पर विश्राम करते हैं। विदूर जी यह ब्रहमान भीतर से पचास करोण योजन विस्तार वाला है तथा इसके बाहर चारों और दस दस गुने साथ आवरण है। इनके मध्य करोणू ब्रहमान राशिया हैं जिनका स्वामी अक्षर ब्रहम कहलाता है। यही अक्षर ब्रहम पुरान पुरुष परमात्मा श्री विश्णु भगवान का श्रेश्ट स्वरूप है। बारहमा अध्याय श्रिष्टी का विस्तार वण्नन। श्री मैत्रेव जी ने कहा। विदुर जी यहां तक मैंने भगवान की काल रूप की महिमा का बखान किया था। अब आप ब्रहमा जी द्वरा रची गई स्रिष्टी का वण्नन सुनिये। ब्रहमा जी ने सबसे पहले अज्यान की पांच विद्यों। तम अर्थात अविद्या, द्वराग, द्वेश अर्थात तामिस्त्र और अभिनिमेश अर्थात अन्ध तामिस्त्र की रचना की। परन्तु उन्हें इन पापमई वृतियों से संतोष नहीं हुआ तो उन्होंने भगवान का ध्यान कर सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार ये चार योगी मुनी उत्पन की हैं ब्रह्मा जी ने इन चारू पुत्रों से स्रिष्टी का विकास करने के लिए कहा, परन्तु मुक्ष मार्व का अनुसरन करने वाले उन मुनीों ने ऐसा करने से मना कर दिया उनके मना करने पर ब्रह्मा जी को प्रोधा आ गया तब उनकी भौहों के मध्य से एक नील लोहित बालक का जन्म हुआ वह रोने लगा तो ब्रह्मा जी ने उसे रुद्र नाम से पुकारा उसके द्वारा रहने के लिए इस्थान मांगने पर उन्होंने उसे रिदय, इंद्रिय, प्राण, आकाश, वायू, अगनी, जल, प्रिथवी, सूर्य, चंद्र और तप का इस्थान बता दिया उन्होंने उससे कहा कि घी, वृति, उशना, उमा, नियुत, सर्पी, इला, अम्भिका, इरावति, सुधा और दिख्षा नाम की तुम्हारी ग्यारह पत्निया होंगी तुम उनसे स्रिष्टी का निर्मान करो तुम प्रजापति कहलाओगे ब्रह्मा जी की आग्या से रुद्र ने अपने जैसे ही बालक उत्पन करने आरंभ कर दिये और उनकी एक बड़ी सेना बनाकर वे सारे संसार का भक्षन करने लगे इसे से ब्रह्मा जी को बड़ी चिंता होई तब उन्होंने रुद्र को बुला कर कहा कि तुम्हारी सिष्टी से तु सारी दिशाओं में आग लग गई है इसे रोक दो तुम्हें अभी जगत का लियान के लिए तपस्या में रत हो जाना चाहिए रुद्र ने ऐसा ही किया उनके जाने के बाद ब्रह्मा जी ने दस मानस पुत्र उत्पन किये वे मरीची, अत्री, अंगीरा, पुलस्त्य, पुलह, क्रतु, भ्रेगु, वस्ष्ट, दक्ष और नारद थे फिर उन्होंने धर्म, नारायन, अधर्म और मिर्तिव को जन्म दिया उसके बाद काम, क्रोध, लोभ, सरस्वती, समुद्र, पाताल, कर्दम आधि को उत्पन किया ये सभी ब्रह्मा जी के शरीर से मानसिक शक्तियों द्वरा उत्पन हुए अपने मनु विकार से उन्होंने कुहरा और अंधकार प्रकट किया अपने मुखों से उन्होंने चार वेद प्रकट किये फिर उपवेद, न्याय शास्त्र, खोता, उदगाता, अधवर्यू और ब्रह्मा उनके कर्म, यग्यों का विस्तार, धर्म के चार चरण और चारो आश्रम तथा उनके वृतियों का निया मन किया इसी प्रकार उन्होंने आयूर वेद, धनूर वेद, गांधर्व वेद, अर्थात संगीत शास्त्र, इस्थापत्य वेद, अर्थात शिल्प विद्या, इतिहास पुराण और विविध यग्यों आदी का निर्माण किया उन्होंने धर्म के चार पैर, विद्या, दान, तप और सत्य का प्रतिपादन किया और इनके व्रितियों के अनुसार, ब्रह्मचर, ग्रिहस्त, वानप्रस्त और सन्यास आश्रम निर्मित किया अनुसंधान, वार्ता, कर्म विद्या और दन्न नीति तथा ओमकार को प्रकट किया भाष्या के विविध वन्नों और छंदों का निर्माण किया, स्वर्वियंजन मनाए हे विदूरजी, स्वयम ब्रह्माजी शब्द ब्रम्भ स्वरूप है वे व्यक्त भी है और अव्यक्त भी वही आनेकों प्रकार के शक्तियों से विकसित होकर इंद्रियों द्वारा प्रतिभासित होता रहता है ब्रह्मा जी ने विचार किया कि मेरे द्वारा स्रिष्टी का इतना निर्मान किये जाने के उपरांत भी प्रजा के व्रिधी नहीं हो पा रही है ऐसा क्यूं हो रहा है? क्या स्वयम परमात्मा ही इस स्रिष्टी विकास में व्योधान डाल रहे हैं? जिस समय ब्रह्मा जी ऐसा सोच रहे थें तभी उनके शरीड से दो मानव आकृतियां प्रकट हुई उनमें एक नर था और दुसरी नारी थी ब्रह्मा जी के का नाम से उन्हें काया भी कहा गया उनमें जो नर था वह स्वायंभूव मनु कहलाए और जो नारी थी वह शत्रूपा कहलाई उन दोनों के संयोग से मैथुनी स्रिष्टी का शुभारंभूवा और प्रजा की व्रिधी होने लगी मनु ने शत्रूपा से पांच संताने उत्पन किये उनमें प्रियवरत और उत्तानपाद दो पुत्र थे और आकोती, देव होती तथा प्रसूती तीन कन्याए थी मनु ने आकोती का विवाह रूची प्रजापती से किया देव होती का विवाह करदम जी से किया और प्रसूती का विवाह दक्ष प्रजापती से कर दिया। इन तीनों कन्याओं की संतती से ही सारा संसार भर गया। तेरहमा अध्याए वाराह अवतार की कथा। उन्होंने मनु का चरित्र उन्हें सुनाया। श्री मैत्रेई जी बोले। विदूर जी मनु और शत्रूपा के जन मिलेने पर ब्रह्मा जी ने उन्हें संतती उद्धपन करने और श्रीहरी की अराधना करने के लिए कहा था। ब्रह्मा जी की आग्या का उन्होंने पालन किया। परन्तु जब मनु ने ब्रह्मा जी से रहने के लिए इस्थान मांगा तो उन्हें यह देखकर बड़ी चिंता हुई कि प्रलय के उपरांत सारी प्रित्वी अभी तक जल में डूबी हुई थी। उसके उद्धार के लिए ब्रह्मा जी ने भगवान श्रीहरी का इस्मरन किया। तभी उनके नासिका छिद्र से अंगुठे के बराबर एक वराह शीशू निकला। देखते ही देखते वह शीशू हाथी जैसा विशाल हो गया। वे सर्व शक्तिमान स्वयम श्रीहरी थें जिन्होंने सुकर का रूप धारन करके अवतार लिया था। उनके मुक से दो लंबे दात सिंग स्वरूप बाहर की और निकले हुए थे। उन्होंने अपनी गर्जना से समस्त दिशाओं को गुंजरित कर दिया। ब्रह्मा जी ने उन्हें नमन किया और प्रित्वी के उद्धार की प्रार्थना की। ब्रह्मा जी की प्रार्थना पर प्रसंद होकर श्रीहरी ने वाराह अवतार के रूप में जल में प्रविश किया और सारे जल में उथल पुथल मचा दिये। उस समय वे बड़े क्रूर, कठोर और बेहत क्रोध में दिखाई पड़ रहे थे उन्होंने रसातल में पड़ी प्रिथवी को देखा और उसे अपने दातों पर उठा कर जल से बाहर आए उस समय प्रिथवी उनके दातों पर टिकी हुई अध्यांत श्वभायमान हो रही थी उसी समय उनके मार्ग में अव्योधान डालने के लिए महापराक्रमी हिरनयाक्ष ने जल के भीतर उन पर गदा से प्रहार किया परन्तों श्रीहरी ने उसे मारने में एक पल का भी विलंब नहीं किया और उसे अपने खुरों के प्रहार से ही मार डाला भगवान श्रीहरी के दातों पर रखी प्रिथवी को देह कर सभी देवगण, ब्रह्माजी और उनकी रिशी संतति उनकी इस्तुति करने लगे करके प्रिथवी का उद्धार किया है, हम सभी आपको नमन करते हैं, हे प्रभू, दुराचारी लोग आपके इस स्वरूप का दर्शन नहीं कर सकते, आपका यह स्वरूप यग्य रूप है, समस्त, मंत्र, द्योता, द्रव्य, यग्य, कर्म और आहूति आपके ही हैं, जैसे कोई यग्य द्वारा अपनी अभिष्ट सिद्धी को प्राप्त करता है, उसी प्रकार प्रिथवी का उद्धार करके आपने हमारी प्राथना का फल हमें स्वरूप आ है, हे प्रभू, आपके दातों पर यह प्रिथवी ऐसी सुशोभित हो रही है, जैसे वन से निकल कर बाहर आएक किसी गजराज के दातों पर पतियुक्तिक कमलीनी रखी हो, हे नाथ, चराचर जीवों के सुख पुर्भक रहने के लिए आप इस प्रिथवी को जल पर इस्थापित कीजिए, हम सभी आपको प्रणाम करते हैं, हे दयानिधी, रसातल में डुबी हुई इस प्रिथवी को बाहर निकालने का साहस आपके सिवाय और कौन कर सकता था, किन्तु आपके लिए यह कोई आश्चरी की बात नहीं है, क्योंकि आपने ही तो अपनी माया से इस आश्चर्य मय जगत की रचना की है, हे प्रभु, आपके कर्मों का कोई पार नहीं है, आपकी योग माया से यह सारा जगत मोहित हो रहा है, आप इसका कल्यान कीजिए, श्री मैत्रे जी बोले, विदूर जी, उन ब्रह्म वादी मुनियों द्वारा इस प्रकार इस्तुती करने पर सबकी रक्षा करने वाले भगवान वाराह ने अपने खूरूं से जल को इस्तंभित कर उस पर प्रित्वी को इस्थापित कर दिया, उसके उपरांत वे अंतरधान हो गए। कून करने वाले हैं। कामनाई ही क्या, जो अनन्य भक्ति भाव से श्रीहरी के उपासना करता है, उसे अंतर्या में श्रीहरी अपना परमपद ही प्रदान कर देते हैं। ऐसा कौन होगा जो उनकी कथाओं का श्रवन करके आवागमन के चक्र से छुटना न चाहेगा। आक्ष के जन्म की कथा। विदूर जी ने मैत्रे जी से कहा, मुनिवर, जिस समय श्रीहरी सुकर अवतार में प्रिथवी का उधार कर रहे थे, उस समय हिरन्याक्ष नामक देते, कहां से आ गया। उसकी जन्म कथा कृपिया सुनाईए। इसे समझाते हुए कहा, कि वे उसकी एक्षा अवश्य पूरी करेंगे। क्योंकि तुम मेरी अर्धांगनी हो, तुम्हारे उपर ग्रिहस्ती का सारा बोच डाल कर, मैं निशिंत होकर अपने कर्म और स्वाध्याय करता हूँ। किन्तु इसका अर्ध यह नहीं है, कि मैं तुम्हारे कामना पुन्न न करूँ, मैं तुम्हारे एक्षा अवश्य पून्न करूँगा। परंतु तुम अभी एक महुर्त ठहरो, जिसे से लोग मेरी निंदा न करें। यह समय राक्षसों का है, जो अध्यन्त भयानक है, ऐसे सांध काल के समय भूत भावन, भूत पती भगवान शंकर अपने गण, भूत प्रेत आधी के साथ नंदी पर चढ़ कर विजरन करते हैं। वे तुम्हारे श्वसूर हैं, जो तीनों नित्रों से सभी और द्रिष्टी रखते हैं। वे समदर्शी हैं। विवेकी लोग ऐसे समय उनके निर्मल चरित्र का गान करके अविद्या के आवरण को हटाते हैं। अतह यह समय समागम के लिए कदा भी उचित नहीं है। इस प्रकार पती के समझाने पर भी दीती ने कामातूर होकर अपने पती कश्यप जी का वस्त्र पकड़कर खीचना प्रारंब कर दिया। विवश होकर कश्यप जी को उसे एकांत में ले जाकर उसके साथ समागम करना पड़ा समागम के बाद कश्यप जी तो इसनान करके ब्रम्भ का जाप करने लगे किन्तु दीती को इस समय के निंदित कर्म करने के लिए बड़ी लज्जा आई वह ब्रमर्शी के पास पहुँची और अपने अपराध के लिए शमाय आचना करने लगी तब कश्यप जी ने कहा हे देवी तुम्हें अपने किये पर शोक और पाशताप हो रहा है इसलिए तुम्हारे एक पुत्र के चार पुत्रों में से एक ऐसा होगा जिसका सत्पुरुष भी मान करेंगे और जिसके पवित्र यश को लोग भगवान के गुणों के साथ गाएंगे दिती वह बालक बड़ा ही भक्त, उदार हिर्द, प्रभावशाली और महापुर्शों का भी पुज्य होगा वह प्रोड भक्ति भाव से पवित्र होकर अपने अंतह करण में भगवान को धारण कर अपने अभिमान को त्याग देगा उसका कोई शत्रु नहीं होगा स्वयम श्रीहरी तुम्हारे इस पोत्र को दर्शन देंगे वह संसार के शोक को शान्त करने वाला होगा परन्तु तुम्हारे पुत्र अपने अभिमान और पाप कर्मों के द्वारा श्रीहरी के हाथों से मारे जाएंगे विदूर जी अपने पती की बात सुनकर दीती को कहा तो दुख होना चाहिए था परन्तु वह इसी बात से प्रसन हो थी कि उसके पुत्रों का वद्ध श्रीहरी के हाथों होगा पंद्रहमा अध्याय जय विजय को सनक आदी मुनियों का शाप श्रीमेत्रे जी ने कहा विदूर जी दीती को आशंका थी कि उसके पुत्रों द्वारा देवताओं को कश्ट पहुँचेगा इसलिए उसने योग शक्ति से श्री कश्यप जी द्वारा इस्थापित गर्व को अपनी कोख में ही रोक लिया और सौ वर्ष बीत जाने के उपरांत भी संतान को जन्म नहीं दिया इससे सूरी का प्रकाश शिण होने लगा और तीनों लोकों में अंधकार छा गया उस अंधकार को देखकर देवगण अत्यंत भैभीत हुए वे दोड़े दोड़े ब्रह्मा जी के पास पहुँचे और उनकी स्तुति करने लगे उन्होंने कहा कि भगवान आप जानते हैं कि इस अंधकार का कारण क्या है कोई बात आपसे छिपी नहीं है इस अंधकार के कारण दीन और रात का अंतर नश्ट हो गया है सारे कर्म लूप्त होते जा रहे हैं आप कुछ ऐसा उपाय किजिए जिसे से दीती अपने गर्व की संतान को जन्म दे विदूर जी देवताओं की वाणी सुनकर ब्रह्मा जी प्रसन्न हो उठे उन्होंने देवताओं से कहा हे देवगणों मेरे मानस पुत्र सनकादी जो तुम्हारे पुर्वज है संसार की आसकती त्याग कर समस्त लोकों में आकाश मार्ग से विचरते रहते थे एक बार वे बैकूंट धाम में जा पहुँचे वहां भगवान विष्णू हर समय विराजमान रहते हैं गंधर्व हर समय अपनी प्रियाओं के साथ प्रभू की लिलाओं का गान करते रहते हैं जो लोगों की पाप वृतियां भस्म करने वाली हैं श्री हरी के भवन में सौंदर्य और एश्वर्य की देवी लक्ष्मी जी उनके साथ निवास करती हैं जो लोग भगवान की पाप हारनी लिलाओं को छुड़ कर बुद्धी का विनाश करने वाली अर्थ और काम संबंधी अन्य निंदित कथाओं का श्रवन करते हैं वे लोग कभी भी बैकुंठ लोक में नहीं जा सकते हैं विदूर जी परमात्मा ने जीव को यह जो मनुश्य योनी दी हैं यह 84 लाख योनियों में भ्रमन करने के उपरान्त ही प्राप्त होती हैं यह अत्यंत दुरलब है देवता लोग भी इस योनी की चाहना करते रहते हैं क्यूंकि इस योनी में ही तत्व ग्यान और धर्म की प्राप्ती हो सकती हैं इसे पाकर भी जो लोग भगवान की अराधना नहीं करते हैं, वे वास्तों में श्री हरी की सर्वत्र फैले हुई माया से मोहित होकर अधाहा पतीत होते रहते हैं, दिवाधि देव श्री हरी का चिंतन करने वाले लोग मृत्यू भैस से सदैव दूर रहते हैं विदूर जी, जिस समय सनक आदी मुनी श्री हरी के इस्थान बैकूंठ लोग पहुँचें, तब उन्हें बड़े आनंद का अनभव हुआ वे जब भगवान के दर्शनों की लालसा से बैकूंठ धाम की छह ड्योडियों को पार करके सात्वी ड्योडि पर पहुँचें, तब उन्हें द्वार पर हाथों में गदा लिये दो समान आयू के देव श्रिष्ट जय विजय नामक द्वारपाल दिखाए दिये वे प्रवेश करने लगे तो उन दोनों द्वारपालों ने उन्हें रूका जब उन द्वारपालों ने उन चारों मुनी कुमारों को रूका तो प्रभू दर्शन में विग्न पढ़ने के कारण उन्हें क्रूध आ गया उन मुनीव ने कहा अरे मुर्ख द्वारपालों जो लोग भगवान की महती सेवा से प्रभावित होकर यहां निवास करते हैं वे भगवान के समान ही समदर्शी माने जाते हैं तुम दोनों को भी यह स्वभाग प्राप्त है परन्तु तुम्हारे स्वभाव में यह विशमता देखकर हमें आश्चर हो रहा है भगवान तो परम शांत हैं उनका किसी से विरोध भी नहीं है फिर यहां ऐसा कौन है जिस पर शंका की जा सके लगता है तुम दोनों स्वयम कपटी हो तभी तुमने हम पर शंका करके हमें रोका है तुम्हारे मन में यह शंका क्यों उत्पन हुई कि हम भगवान का कोई अहित करने यहां आयें भगवान श्रीहरी तो घट घट वासी हैं वे सब के हिर्दयों में निवास करते हैं यह चराचर प्रहमांड उनके उदर में समाया हुआ है लगता है तुम दोनों पाशदों के बुद्धी मंद है और उसमें खोट है इसलिए तुम दोनों को बैकॉंट से निकल कर पाप योनियों में जाना पड़ेगा उन पाप योनियों में जहां काम, क्रोध, लोब, ये तीन प्राणियों के शत्रू निवास करते हैं सनक आदी मुनियों के कठोर वचन सुनकर, दोनों पाशद उनके चरणों में गीर पड़ें और व्याकुल होकर बोलें भगवन, हम अवश्य आपके अपराधी हैं अता आपने हमें जो दंड दिया है, वह उचित ही है, या हमें मिलना ही चाहिए हमने भगवान के अभी प्राय को ना समझ कर उनकी आज्या का उलंगन किया है इसे से हमें जो पाप लगा है, वह आपके दिया दंड से दूल जाएगा किन्तु हमारी दुर्दशा का विचार करके, यदि दयावश्य आप हम पर कृपा कर सकें तो हमें ऐसी सुबुद्धी दीजिए कि पाप योनियों में गिर कर भी हमारे मन से श्री भगवान हरी के स्मृती नश्ट करने वाला मोह हमें प्राप्त नहो उधर जब साधु जनों के हिर्दों में निवास करने वाले भगवान को पता चला कि उनके द्वारपालों ने सनक आदी मुनियों को भीतर आने से रोका है और इस प्रकार उनका अपमान किया है तो वे श्री लक्ष्मी जी सहित चल कर वहां आये और सनक आदी मुनियों को प्रणाम किया सनकादी मुनिगण श्रीहरी के अदभूत सौंदरे को देखकर अभिभूत हो गये उनके नेत्रे त्रिप्त हो गये भगवान का मुख नील कमल के समान सुशोभी था मधूर मधूर हास्य से उनकी शुभा और भी बढ़ गई थी सनकादी मुनियों न कहा हे प्रभू यद्दपी आप अंतर यामे रूप से दुष्ट लोगों के हिर्दय में भी निवास काते हैं फिर भी उनके द्रिष्टी से ओजल रहते हैं परन्तु आज हमारे नेत्रों के सामने साक्षात उपस्थित होकर आपने हम पर जो क्रिपा की है उसे से हमारा हिर्दय गदगद है हमारे पिता श्री ब्रह्मा जी ने आपका रहस से हमारे सामने वन्नित किया था उसी समय से आपकी रूप माधुरी हमारे हिर्दयों में विराजमान हो गई थी परंतु आज आपके साक्षात दर्शनों का जो सवभागे हमें प्राप्त हुआ है वो हमारे कल्पित रूप से कहीं अधिक बढ़कर है आपकी इस सगून साकार मूर्ति को भक्त जन राग द्वेश से रही थोकर पून भक्ति भाव के द्वारा ही प्राप्त कर सकते है ए प्रभू आपकी कृपा के बिना इन दर्शनों का सवभागे किसी को प्राप्त नहीं होता आपका सुयश अत्यंत किर्तनिये और संसारिक दुखों को नश्ट करने वाला है आपके चरणों में समर्पित हो जाने वाले महा भाग शाली रसिक आपकी लिनाओं का बार बार गायन करते रहते हैं भगवन ये दपी हमारा चित भोरों की भाति आपके चरण कमलों में ही रमन करता है हमारी वाली तुलसी के समान आपके चरण रज का सदयों इस्पर्ष करती है हमारे कान आपके सुयश सुधा से संपूर्ण होते रहते हैं फिर भी यदि हमारा जन्म कभी पाप योनियों में हो तो आप अपने इस मिर्ती से हमें कभी विलग न करें आपने हमारे नेत्रों के सम्मुख यह जो मनोहर स्वरू प्रकट किया है उसे से हमारे नेत्रों को बड़ा सुख मिला है आप साक्षात भगवान हैं हम आपको नमन करते हैं आप हम पर सदयों क्रिपा बनाए रखिए हिंदू रिचुवल्स हिंदू रितिरिवाज ने अपने यूटूब परिवार के लिए राजीव सेहिं के नित्रित्तों में तीर्थ यात्रा की सेवा देना आरंब किया है हमारे साथ आप भारत वर्ष अंतरगत सभी तीर्थ अस्थलों और मंदिरों का दर्शन कर सकते हैं तीर्थ दर्शन कराने का हमारा मुख्य उदेश लोगों में सनातन धर्मे के प्रती आस्था जागरित करना उसके महात में इतिहास और उसमें छीपे रहस्मई विज्ञान को दिखाना है हमारी कोशिश है कि आप सभी को आध्यात्मिक ज्यान पून एवं आरमदायक तीर्थ यात्रा की अनभूती हो जो भी सज्जन अथ्वा माताएं हमारे साथ तीर्थ यात्रा करने में रुच्छी रखते हैं विक्रिप्या हमारे वेब साइट www.hinduritirivaz.com पर यात्राओं के जनकारी प्राप्त कर सकते हैं तथा बुकिंग भी कर सकते हैं क्रिप्या हमें सेवा का अवसर अवश्य प्रदान करें सुलाहमा अध्याय मुनिगण की प्रशंसा से प्रसन्न होकर श्री हरी ने उनसे कहा मुनिगण ये दोनों जै विजए मेरे पार्शद हैं इन्होंने मेरे कुछ भी परवाहन न करके आपका बहुत बड़ा अपरात किया है आप लोग भी मेरे अनुकत भगते हैं अतह इस प्रकार मेरी ही अवग्या करने के कारण आपने इन्ही जो दंड दिया है मैं उसका समर्थन करता हूँ ब्राहमन मेरे परम आराध्य हैं मेरे अनुचरों द्वारा आपका जो तिरसकार हुआ है उसे मैं अपना ही तिरसकार मानता हूँ इसलिए मैं आपसे प्रसंन होने की प्राथना करता हूँ सेवकों द्वारा किये गए अपराध के लिए स्वामी ही दोशी माना जाता है उनके कारण स्वामी को ही अपयश प्राप्त होता है मुझे जो भी कृती प्राप्त हुई है वह आप लोगों के कारण ही प्राप्त हुई है इसलिए जो कोई आपके विरुधा आचरन करेगा वह चाहे मेरी भूजा ही क्यों ना हो मैं उसे काट डालोंगा हे मुनिवर जो यक्ति अपने संपून कर्मफल मुझे अर्पित कर सदेव संतुष्ट रहते हैं वो निश्काम ब्राहमण जब त्रिप्त होते हैं तो मैं भी उसी प्रकार से त्रिप्त हो जाता हूँ जैसे कोई याग्य के यग्य की अगनी में ग्रीत की आहूतियां देकर संतुष्ट होता है योग माया का अखंड और असीम एश्वर्य मेरे ही अधीन है मेरे चरणों से निकली गंगा ब्रह्मा जी के कमंडल में होती हुई स्वर्ग से शुव के मस्तक पर गिरती हैं और फिर वहां से धर्ती पर बहकर मिर्त्यू लोग के पापों का हरन करके उन्हें पवित्र करती है ऐसा परम पवित्र मैं परमेश्वर होकर भी ब्रह्मणों की चरण रज को अपने शीष परधारन करता हूँ फिर मैं आपका अपमान कैसे सहन कर सकता हूँ ब्राहमर दूद देने वाले गौवे हैं और अनात प्राणी मेरे ही शरीर है जो इन्हें मुझसे अलग मानकर इनका अपमान करते हैं उन्हें नरग गामी होना पड़ता है और उनके शरीरों को सर्प वगिध प्रोधित होकर नोचते हैं हे मुनिवर मैं तो आपसे बस इतनी प्रार्थना करता हूँ कि दया करके इनका निर्वासन काल शिग्र समाप्त हो जाने की क्रिपा आप इन पर करें और ये अपनी अधम गती को भोग कर शिग्र मेरे पास लोटाएं प्रभु श्रीहरी की मधूरवानी से मुनिवरों का क्रोध से भरा मन शान्त नहीं हुआ वे श्रीहरी से बोलें हे प्रभु हम आपके आशे को ठिक प्रकार से समझ नहीं पा रहे हैं कि आप हमसे क्या चाहते हैं आप ब्रहमनों के परम हितकारी हैं परंत ब्रहमन, देवगण और सोयम ब्रहमाजी भी आपकी आद्मा है और आप ही उनके आराद्य हैं यहा सनातन धर्म आप से ही उत्पन हुआ है आप ही विभिन अवतारों के द्वारा इस धर्म की रक्षा करते हैं आप ही परम निर्विकार धर्म के मर्म है आपकी कृपा से ही योगी जन सहज रुप से इस भाव सागर के पार उतर पाते हैं फिर भला हम आप पर क्या कृपा कर सकते हैं आप तो अपने भगतों से विशेश प्रेम करते हैं यहां तक कि लक्षमी जी के प्रती भी आपका कोई विशेश आकर्षन नहीं है आप स्वयम ही समस्थ इस्तुतियों के आश्रे हैं फिर ब्राहमनों के चरण धुली आपको कैसे पबित्र कर सकती हैं प्रभ आप साक्षात धर्म है आप सत्य स्वरूप में सभी युगों में विद्यमान रहते हैं आप ब्राहमनों और दिवता के लिए तप शौच और दया से इस चराचर जगत की रक्षा करते हैं अब आप ही अपने शुद्ध सत्व मई और वर्दायनी मूर्ति से हमारे भीतर पनपने वाले धर्म विरोधी रजोगुन तथा तमोगुनों को दूर कीजिए हे देव यह ब्रहमण कूल आपके द्वारा ही रक्षित है आप त्रिलो की नाथ और इस जगत के पालन हार हैं इसलिए आप ब्रहमणों के प्रती इतने नम्ड रहते हैं हे सरविश्वर इन द्वारपालों को आप जैसा उचित समझे वैसा दंड दें अथवा इन्हे पुरशकार दें हम निश्कपट भाव से आपसे सहमत हैं हमने आपके इन अनुचरों को शाप दिया है इसके लिए आप चाहें तो हमें दंड दें वह हमें स्विकार होगा वह मेरी प्रेणा से ही दिया है अब शीग्र ही ये दोनों द्यात योनी को प्राप्त होंगे और वहां अपने क्रोध और एहंकार के कारण नश्ट होकर फिर से मेरे पास चले आएंगे ब्रह्मा जी ने कहा उसके बाद उन मुनियों ने नैना भिराम विष्णू और उनके स्वयम प्रकाश बैकूंट धाम के दर्शन किये तथा प्रसन होकर वहां से लोट आए उसके बाद भगवान ने अपने दोनों अनुचरों जय विजय से बैकूंट लोग छोड़ देने के लिए कहा जय विजय ब्रह्म शाप के कारण पहले से ही श्रीहिन हो रहे थे उनका सारा गर्व नश्ट हो गया था वे ततकाल बैकूंट लोग से नीचे गेवने लगे श्री मैत्रे जी ने कहा राजन दीती के गर्व में इस्थित महारशी कश्यप जी का जो तेज विद्यमान था उसमें भगवान के इन दोनों पार्षदों जय विजय ने प्रवेश किया है उन दोनों असरों के तेज से ही देवताओं का तेज धूमिल हो रहा है संभवत है इश्वर की ऐसी ही एक्षा है जो आदी पुरुष संसार के उत्पति, स्थिति और लय के कारण है उनकी योग माया को बड़े से बड़े योगी जन भी उनकी कृपा के बिना नहीं जान पाते है वे तीनों कुणों के नियंता श्रीहरी अवश्य तुम्हारा भी कल्यान करेंगे सत्रहमा अध्याय फिरन्य कशिपू और हिरन्याक्ष राक्षसों का जन्म और उनकी दिगवी जाए श्री मैत्रे जी ने कहा विदुर्जी ब्रह्मा जी से जगत में फैले अंधकार का कारण जान कर देवता लोक संतुष्ट होकर स्वर्ग लोक लोट गए इधर दीती ने सो वर्ष के उपरांत दो जुड़वा पुत्रों को जन्म दिया उनके जन्म लेते ही तीनों लोकों में अनेक उत्पात होने लगे जिन से लोग अत्यंत भैभीत हो गए इन भयानक उत्पातों से धर्थी कापने लगी ज्वाला मुखी फटने लगी आकाश से उलकाय तूट तूट कर गिरने लगी समुद्र की लहरें बीफर कर आकाश को छूने लगी और चारो और भयानक बवंडर उठने लगे गीदर और उल्लूओं के स्वरों ने वातावरन को और भी ज्यादा भयानक बना दिया यह सब देहकर सनकादी मुनियों के सिवाए अन्य जीव भैभीत हो उठे और सोचने लगें कि अवश्य प्रले आने वाली है उधर वे दोनों आदिदैते जन्म के बाद से ही भयानक आकार लेकर बढ़ने लगें उनका विशाल शरीर हाथियों और परवतिये चटानों के समान दिखाई देता है वे अध्यनत पराक्रमी थे जब वे प्रिथवी पर अपने कदम रख कर चलते तो ऐसा प्रतीत होता मानो भुकम पा गया है उनके काले शरीर से लटकते आभूशन और वस्त्रों से शूरी की क्रिणों के सद्रिश आभाफ फुटती प्रतीत होती थे प्रजापती कश्यप जी ने उनका नामकरण करते हुए पहले जन मिलेने वाले बालक का नाम हिरन्य कश्यपु रखा और उसके बाद जन मिलेने वाले का नाम हिरन्याक्ष रखा हिरन्य कश्यपु ब्रह्मा जी का बड़ा भक्त था उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने उसे मृत्यू भैस से मुक्त कर दिया था इसे से वह उदंड हो गया था उसने अपनी शक्ती के बल पर तीनों लोकों को अपने नियंद्रण में ले लिया था और स्वयम को भगवान मानने लगा था वह अपने छोटे भाई हिरनयाक्ष को बहुत चाहता था एक दिन हिरनयाक्ष युद्ध का औसर ढूंता हुआ हाथ में गदा लेकर स्वर्ग जा पहुँचा उसे देखकर देवता लोग भैभीत होकर इधर उधर चीप गये जब उसने देखा कि उससे भैभीत होकर देवराज इंद्र भी कहीं चीप गया है तो वह भयंकर गरजना करने लगा फिर वह वहां से निकल कर जल में इसनान करने की इक्षा से समुद्र में प्रवेश कर गया समुद्र में घुज कर वह हाथी के समान लहरों को मतने लगा वह कई वर्षों तक समुद्र की लहरों के साथ जूजता रहा इस प्रकार घुमते घुमते वह वरूर देव की राजधानी विभावरी पूरी में जा पहुँचा वहाँ पताल लोक के स्वामी वरूर देव की हसी उडाते हुए उसने उन्हें युद्ध के लिए ललकारा उस मदनमत राक्षस के द्वारा इस प्रकार हसी उडाने से वरूर देव क्रोध में भर गये परन्तु किसी प्रकार उन्होंने अपने क्रोध पर काबू किया और उससे कहा फिर अन्याक्ष जुद्ध का कोई चाओ अब मुझे नहीं रह गया है मैं विद्ध भी हो चला हूँ तुम्हारे शक्ति का सामना तो भगवान पुराण पुरुष श्री विष्णु ही कर सकते हैं इसलिए दैतिराज तुम उन्हीं के पास जाओ वे ही तुम्हारी कामना पुरी करेंगे क्योंकि वे तुम जैसे वीरों को मारने के लिए अनेक रूप धारन करने में चतूर है वह फिर तो बड़ा मजा आएगा रणियाक्ष जोर से हसा उनसे युद्ध करने में बराबरी की टक्कर होगी मैं चलता हूँ कहकर वह तिवर गती से रसातल की ओर श्री हरी से युद्ध करने की लालसा से चल पड़ा अठारहवा अध्याए फिर रणियाक्ष का भगवान वाराह से युद्ध श्री मैत्रे जी ने कहा विदूर जी जब फिर रणियाक्ष रसातल में पहुँचा तो उसने सुकर अवतार के रूप में श्री हरी को अपने दातों पर प्रित्री को रखे उपर की और जाते देखा तो उसने उन्हें ललकारा और गदा का प्रहार उनके पैरों पर किया वह चिलाया मोड लगता है तो कोई मायावी है इस धर्ती को छोड़ दे वरना तु मेरे हाथों से मारा जाएगा आज तुझे समाप्त करके मैं अपने बंधू को प्रसंद करूँगा भगवान वाराहा ने हिरने आक्ष के कटू वचनों पर ध्यान नहीं दिया और धर्ती को जल से बाहर निकाल लाए उन्हें जल से बाहर जाते देख वह चिखा अरे जंगली पशु कायर तुझे भागते हुई लज्जा नहीं आ रहे अरे नर्पिशाच सच में ही हम जंगली जीव हैं और तेरे जैसे ग्राम सीहों को डूंडते फिरते हैं दुष्ट वीर पुरुष तुझे जैसे मृत्यू पाश में बंदे हुए आत्म प्रशंसा करने वाले अभागे जीवों की प्रवाह नहीं करते हैं हमें ऐसा सहस कहां जो हम तुझे जैसे वीर पुरुष का सामना कर सकें तुझे वैर बांध कर हम भला कहां जा सकते हैं लेकिन तु निराश मत हो तु हमें मार कर अपने भायों का शोक दूर करके उन्हें हर्शित कर देर मत लगा प्रहार कर मुझ पर मैत्रे जी ने कहा विदूर जी जब भगवान ने रोश में भरे उस राक्षस का खूप परिहास उड़ाया तो वह तिल मिला उठा उसने बड़े वेक से दोड़कर वाराह भगवान पर गदा का प्रहार किया किन्तु भगवान ने उसके प्रहार से अपने को तिलचा करके बचा लिया इसे से हिरण्याक्ष और भी ज़्यादा कुरधित हो उठा और पागलों की भाती गदा घुमाने लगा तब वाराह अवतार श्री हरी ने कुपित होकर बड़े वेक से हिरण्याक्ष की और छलांग लगाई और दोनों आपस में भीड़ गए जब पहुत देर तक दोनों लड़ते रहे तक ब्रह्मा जी ने प्रकट होकर श्री हरी से उस दूष्ट राक्षस को मार डालने की प्रार्थना की उन्निस्वा अध्याए वाराह अवतार श्री हरी द्वारा हिरण्याक्ष कावद मेत्रे जी ने कहा विदूर जी ब्रह्मा जी के वचन सुनकर भगवान श्री हरी मन ही मन मुस्कुराए और पलट कर इरण्याक्ष के मुह पर अपने दातों से प्राहार किया तथा उसका चेहरा लहू लुहान कर दिया इरण्याक्ष वाराह भगवान के प्राहार से बौकला गया और कुरोध में भर कर उनकी उर्देखने लगा उधर देवताओं ने श्रीहरी से विनती की कि हिरन्याक्ष का वद शिखर की जिये परन्तु तभी हिरन्याक्ष ने अपनी भारी गदा से वाराह भगवान के शरीर पर प्रहार किया गदा के प्रहार को वाराह भगवान ने सहन कर लिया और पलट कर पुनह अपने दातों को हिरण्याक्ष के पेट में गड़ा दिया रख्त की धार बहे निकली और समुद्र का जल लाल होने लगा दोनों के मध्य घमासान युद्ध चलता रहा वाराह भगवान हिरण्याक्ष के प्रहारों को विफल करते रहे एक बार उसने गदा छोड़कर त्रिशूल फेक कर वाराह भगवान पर प्रहार किया तो उन्होंने सुदर्शन चकर का समर्ण करके चक्र द्वारा त्रिशूल के टुकडे टुकडे कर दिये उसके बाद हिरन्याक्ष ने अनेक मायावी प्रहारों से वाराह भगवान का वद्ध करना चाहा किन्तु हर बार वह मायापते श्रीहरी से पराजित होकर बौखला जाता उसका क्रोध बढ़ता ही जा रहा था कभी वह समुद्र की लहरों में तुफान खड़ा कर देता कभी उपर आकाश से पत्थर वर्षा करने लगता कभी रुधीर, विष्ठा, मलमोत्र और हड़ियां बरसाने लगता परंतु श्रीहरी के सामने उसकी एक न चली अंत में वराह रूपधारी श्रीहरी ने उसकी सारी माया को चिन भीन करके अपने पैरों के प्रहार से हिरन्याक्ष को जल के भीतर ही मार डाला विदोर जी इस प्रकार हिरन्याक्ष ने मर कर उस पाप योनी से मुक्ति पाई और वह पुनह भगवान को प्रणाम कर बैकुंठ लोग को चला गया देवताओं ने श्रीहरी पर पुष्प वर्षा की और उनकी स्तूती में स्तूत्र गाने लगे सूत जी ने कहा शोनक जी मैत्रे जी के मुक्ष से भगवान श्रीहरी की यह कथा सुनकर विदूर जी अती प्रसन्न हुए क्योंकि श्रीहरी का चरित्र ही ऐसा है कि जीसे सुनकर सभी को असिम आनंद की अनुभूती होती है जो भी उनकी शरण में जाता है वे ततकाल उसकी रक्षा के लिए नंगे पाउँ भागे चले आते है एक बार एक हाथी जल में प्रवेश करके जल क्रिडा कर रहा था तभी उस जल में रहने वाले ग्राह ने गजराज का पैर पकड़ लिया और उसे पानी में खिचना प्रारंभ कर दिया गजराज को मुसीबत में देखकर हतनिया चिंग हाणने लगी उसने एक एक कर अपने साथियों की ओर देखा सभी विवश थें जल में प्रवेश कर ग्राह के मुख से उसे छुडाने की कोई हिम्मत नहीं जुटा पाया इस पर भी गजराज निराश नहीं हुआ उसने अपने मन को श्री हरी के चरणों में लगाया उसने जल में से एक कमल का फूल अपनी सूंड से उठाया और भगवान श्री हरी को आर्थ स्वर में पुकारा गजराज की पुकार पर भगवान श्रीहरी विश्णू नंगे पैर गरून कर सवार होकर भागे आए और उन्होंने अपने सुदर्शन चक्र से ग्राह का सिर काट डाला इस प्रकार अपने भक्त गजराज की उन्होंने रक्षा की शोनक जी भगवान श्रीहरी दुष्ट पुरुषों पर कभी प्रसंग नहीं होते हैं प्रित्विक का उधार करने वाले वाराहरूप श्रीहरी की इस लीला प्रसंग को जो पुरुष सुनते हैं और सुनाते हैं वे ब्रह्म हत्या जैसे घोर पाप से भी सहज ही छूट जाते हैं यह प्रसंग अध्यंत पवित्र धन और यश्ट देने वाला है और कामनाओं की पूर्ति करता है असीम शक्ति प्रदान करता है बिस्वा अध्याय स्वायम्भूव मनु से आगे की स्रिष्टी का वण्णन शौनक आदी रिशिवा ने ओग्रश्रवा सूत जी से पूछा भगवन विदूर जी ने रिशिवार मैत्रे जी से भगवान वाराह अवतार की कथा सुनने के बाद और क्या क्या पूछा उसे आप हमें सुनाईए उन दोनों में श्रीहरी से संबंधित और भी कितने ही पवित्र कथाय कहीं सुनी गई होंगी जो संपूर्ण पापों का नाश करने वाली होंगी कृपया उन्हें सुनाकर हमें रसामरित पान कराईए नैमी शरणेवासी मुनियों द्वारा इस प्रकार पूछने पर सूत जी ने कहा मुनिगण वाराह अवतार की कथा सुनकर विदूर जी को बड़ा हर्श हुआ उन्होंने मैत्रे जी से पूछा कि प्रजापतियों और मरिची आदी के उत्पन होने के उपरांत ब्रह्मा जी ने सृष्टी को आगे कैसे बढ़ाया क्या उन्होंने अपनी मानसिक सृष्टी का और आगे विश्तार किया या अपनी पत्रियों के सहयोग से उसे आगे बढ़ाया मैत्रे जी ने कहा विदूर जी, भगवान के गती और लीला को समझना बड़ा कठीन है मैंने आपको बताया था कि भगवान ने प्रकृति में सात्विक, राजसिक और तामसिक तीन गुड उत्पन करके आकाश आधी पाँच ततों से पाँच ज्यानेंद्रियें, पाँच करमेंद्रियां और पाँच पाँच देवगणों का निर्मान किया था फिर सभी ततों ने मिलकर सुवन अंड की रचना की उस अंड से विश्व पुरुष और विश्व पुरुष से ब्रह्मा जी का अविर्भाव हुआ ब्रह्मा जी ने मानसिक शक्तियों द्वारा स्रिष्टी की रचना की लेकिन उन्हें शिग्र ही अनुभव हुआ मानसिक स्रिष्टी का विस्तार हो पाना बिना तपश्चर्या के संभव नहीं है तो जो ऐसा कर सकने में अश्रक्त है उनका विस्तार कैसे हो पाएगा इसलिए उन्होंने स्रिष्टी विस्तार के लिए नर नारी को उत्पन किया इनके द्वारा मैथुनी स्रिष्टी से ही इस स्रिष्टी का विस्तार हो सका यह विस्तार नर और नारी के समागम द्वारा ही संभव हो पाया था विदुर जी, स्रिष्टी के प्रारंभ में ब्रह्मा जी ने अपने अंगों से मनू और शत्रुपा प्रकट किये थे उनकी पाँच संतानों का उल्लेख मैं पुर्व में कर चुका हूँ उन्होंने मैथुन धर्म को अपना कर स्रिष्टी को आगे बढ़ाया 21. अध्याय करदम रिशी की तपस्या और भगवान का वरदान विदुर जी ने कहा मुनिवर आप मुझे मनु की पाँच संतानों के विशे में बता चुके हैं मनु के पुत्र प्रियवरत और उत्तान पाद ने सातों द्वीप वाली प्रिथिवी का धर्म पुर्वग पालन किया था उनकी पुत्री देवहूती करदम प्रजापती से ब्याही थी देवहूती योग के सभी लक्षणों से युक्त थी उसने महायोगी करदम से कितनी संताने उत्पन की इसी प्रकार दक्षप्रजापतियों ने भी मनु की करदम से विवाहर अचाया था उन्होंने कितनी संताने उत्पन की वह सारा चरित्र मुझे सुनाईये मैत्रह जी ने कहा विदुर जी जब ब्रह्मा जी ने करदम जी को संतान उत्पन करने के लिए कहा तो वे सरस्वती नधी के तट पर बैठ कर श्री हरी का ध्यान करके तपस्या करने लगे दस हजार वर्ष तक तपस्या करने के उपरांत भगवान श्री हरी ने उन्हें दर्शन दिये करदम जी ने प्रभु को साश्रांग प्रणाम किया और कहा ये प्रभु आप संपून सत्व गुणों के आधार हैं आज आपके दर्शन पाकर मेरा जीवन धन्य हो गया आपके चरण कमलों का ध्यान करते हुए मैं इस भाव सागर से पार हो जाओंगा इसमें किंचित भी संशय नहीं है प्रभु मेरा हिर्दे काम कलुशित है ब्रह्मा जी के आदेश पर मैं स्रिष्टी विकास के लिए ततपर हूँ किन्तु उसके लिए अपने स्वभाव के अनुरूप तथा ग्रिहस्त धर्म पालन में सहायक शील्वती कन्या से विवाह भीतु अनिवार्य है इसके लिए मैं आपकी चरण में आया हूँ कृप्या मेरा मार्ग दर्शन करें भगवान श्रीहरी ने कहा हे विप्रवर तुम्हारे मन की बात को जान कर मैं पहले से ही इसकी विवस्था कर चुका हूँ प्रसिध यश्रस्वी समराट स्वायंभुव मनू साथ द्वीपों वाली प्रिथिवी का धर्म पुर्वक शासन करते हैं वे अपनी महरानी शत्रूपा के साथ तुमसे मिलने आएंगे उनकी एक अती सुन्दर कन्या देव हुती विवाह के योग्य है वे उसे तुम्हे अरपन करेंगे तुम उसका पाणि ग्रहन करके उसकी कोख से नो कन्याओं को जन्म दोगे फिर तुम्हारी उन कन्याओं से विवाह करके लोक रीती के अनुसार मरीची और रिशिगन पुत्र उत्पन करेंगे तुम भी मेरी आग्या का अच्छी तरह पालन करके शुर्द चित्त होकर अपने सभी कर्मों को मुझे अरपित करके मजखो प्राप्त हो जाओगे मैं स्वयम भी तुम्हारी पत्नी देवहुती के गर्ब से जन में लेकर सांख योग की रचना करूँगा ऐसा कहकर भगवान श्री अंतरधान हो गए मैत्रे जी ने विदूर जी से कहा लेकिन करदम रिशी प्रसन्न होकर वहीं सरस्वती नदी के तट पर बिंदू सरोवर नामकिस्थान पर रुके रहें और महराज मनु जी के आने की प्रतिक्षा करने लगें दो दिन बाद ही मनु और शत्रूपा अपनी कन्या देवहुती के साथ वहां पहुँचे और देवहुती के विवाह का प्रस्ताव करदम रिशी के सामने रखा श्रीक करदम जी का आश्रम अत्यधीक रमनिक था वहां का सौंदर्य देखकर देवहुती का मन अहलाद से भर उठा था वह मन ही मन रिशी करदम को अपना पती स्विकार कर चुकी थे हिंदू रिज्वल्स हिंदू रितिरिवाज के दूसरे नए चैनल राजीव सिह को भी कृप्या सब्सक्राइब कर हमें प्रत्साहित करें इस नए चैनल के जरिए हम दूरलब भजनों को राजीव सिह की आवाज में आधुनिक संगीत के साथ आप सब तक पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं इसी के साथ इस चैनल पर दूरलब तीर्थ स्थानों की यात्रा तथा व्लोग्स के जरिये भारत के सभी तीर्थों का आप सब लाइफ दर्शन कर पाएंगे कृप्या इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर हमें अपना आशिर्वाद और स्निह दे देव हूती के साथ रिशिकर्दम प्रजापती का विवा है महराज मनु के प्रस्ताव को सुनकर रिशिकर्दम संकोच से भर उठे तब मनु जी ने उनसे कहा हे मुनिवर वेदमूर्थी भगवान ब्रह्मा ने अपने वेद मंत्रों की रक्षा के लिए आपको अपने मुख से रचा है और उन सहस्त्र चरणों वाले विराट पुरुष ने आप लोगों की रक्षा के लिए अपनी सहस्त्र भुजाओं से हम शत्रियों को अधपन किया है हम दोनों ही श्रीहरी के एक्षानुसार इस धर्ती पर ओतिन्द हुए है यह मेरा बड़ा भागे है जो मुझे आपके दर्शनों का सभागे प्राप्त हुआ है आप कृप्या संकोच छोड़ें और मुझे दीन की प्रार्थना स्विकार कर मेरी कन्या का पाणी ग्रहन करें यह ग्रिहस्थोचित कारियों में सब प्रकार से योग्य है महराज मनू की बात सुनकर रिशिक करदम ने उनका प्रस्ताव स्विकार कर लिया और शुभ मुहुर्त में दोनों का विवाह संपन्न हो गया विवाह के उपरांत महराज मनू और शत्रूपा अपनी पुत्री और दमात से विदा लेकर अपनी राजधानी लोटाए महराज मनू और महराने शत्रूपा अपनी राजधानी बहिर्श्मती पुरी आये तो वहाँ उपस्थित देवगण और गंधरवों ने उनका हार्दिक स्वागत किया और देवभुती के विवाह का समाचार पाकर्तों वे और भी अधिक आनंदित होटे यह वह इस्थान था जहां भगवान वाराह ने प्रिधिपी को इस्थापित किया था उस समय भगवान वाराह के शरीर से जो रोम जड़कर वहां गिरे थें वे रोम ही अब हरे भरे घांस के मैदानों के रूप में फैल गए थे यही पर महराज मनु ने वाराह भगवान की पूजा की थी और इसे अपनी राजधानी के रूप में विक्सित किया था यही रहकर मनु जी नित्य श्रीहरी के गूणों का गान किया करते थे और उनकी लीला कथाओं को सुना करते थे विदुर जी भगवान श्रीहरी की कथाओं का श्रवन, ध्यान, रचना और निरूपन करते रहने से उनके मनवंतर में व्यतीत होने वाले इस्षान कभी व्यर्थ नहीं जाते थे विदुर जी जो पुरुष श्रीहरी के आश्रित रहता है उसे कभी भी शारीरिक, मानसिक, दैविक, मानुशिक अथवा भौतिक दुखों का सामना नहीं करना पड़ता मनुजी सदयों लोक हित के कारियों में लगे रहते थे उन्होंने मनुश्यों के सभी वर्णों का या थोचित प्रवंध किया था इसी से सभी जीव उनका आदर करते थे और निरंतर उनकी स्तुति किया करते थे अब आप उनकी कन्या देव हुति का चरित्र सुनो तेईस्वा अध्याय रिशीकर्दम और देव हूती का चरित्र मैत्रे जी ने कहा विदूर जी माता पिता के चले जाने के उपरांत देव हूती प्रति दिन अपने पती की एक्षानुसार उनके सेवा करने लगी वह अत्यंत सादगी के साथ अपना जीवन व्यतीत करती थी एक दिन करदमुरी ने देव हूती को मलीना वस्था में देखा तो उससे कहा प्रिय तुम मेरी सेवा जिस मनयोग से कर रही हो उससे मैं बहुत प्रसन हूँ परन्तु मैं तुम्हें प्रसन नहीं देख पा रहा हूँ तुम्हारे इस श्रिंगार विहिन रूप का क्या कारण हो सकता है क्या यहां रहकर तुम प्रसन नहीं हो या कुछ और बात है इस पर देव भूती ने करदम मुनी से कहा स्वामी ग्रिहस्त जीवन में पती पत्नी का जो दाई तो है आप उसका निर्वाह नहीं कर पा रहे हैं पती पत्नी का दाई तो है अपने वंश की व्रिधी करना किन्तु आप तो हर समय समाधी में ही लिन रहते हैं आपको अपनी पत्नी की ओर देखने का समय ही नहीं है फिर मैं किसके लिए श्रिंगार करो करदम मुनी का हिर्दय अपनी पत्नी की बातें सुनकर दुखी हो उठा उन्हें लगा कि उनसे बड़ी भारी भूल हो गई है उन्होंने ततकाल अपनी योग माया से एक विशाल विमान तयार किया जिसमें तरह तरह की योग समगरियों का संग्रह था सुख पुर्बक सोने के लिए शय्या थी और सुगंधित पुष्पो की महक से सारा विमान आपुरित था मुनी करदम ने देव हुती से उसमें प्रवेश करने के लिए कहा इस पर देव हुती ने अपनी मैली कुचैली धोती की और देखा और अपने उलजे हुए केशों पर हाथ फेरा करदम मुनी ने अपनी पत्नी के भाव को समझ कर तत्काल बोले कि वह दीव्य सरूवर में जाकर पहले इसनान कर ले देव हुती मुस्कुरा कर दीव्य सरूवर में इसनान करने चली गई वहाँ जल के भीतर उसने एक अति सुन्दर महल देखा वहाँ सेकड़ो सुन्दरियां तरह तरह के रेशमी वस्तर पहने और इतर फुले लगाए घुम रही थे उनकी बागी चितवने और उनके लहराते केश मन को मुहने वाले थे वे सभी मानो गंधर्व सुन्दरियां थे उन सुन्दरियोंने देव हुती को देखा और उसका श्रिंगार करने के लिए यहां आई हुई है उन्होंने स्वक्ष और सुगंधित जल से रगड़ रगड़ कर देव भूती को इसनान कराया और उसे सुन्दर रेश्मी वस्तर पहनाया फिर उसके पैरों के नक्षों से लेकर शिखा तक सुन्दर सुन्दर आभुश मिर्फनओं से श्रिंगार किया आखों में कजड़ा लगाया और केशों को फूलों से गूता देव हुटी का श्रिंगार करके वे उसे जल से बाहर लाईं उसके रूप लावन्य को देखकर कर्दम मुनी का हिर्दय चलायमान हो उठा वे उसका हाथ पकड़कर वीमान में ज जा सकता था मुनिकरदम ने देव हुती को धरती के विभिन्य द्वीपों की आतरा कराई और उसके मन को प्रसन्न किया उसे तरह तरह के स्वादिष्ट भोजिपदार्थों का सेवन कराया और रात्री विश्राम के समय मधूर वचनों से उसका मनुरंजन किया कुछ दिन भ्रमन के उपरांत वे अपने आश्रम में लोटाए और रात्री के एकांत छडों में उसके साथ रमन करके उसे रती दान दिया कितनी ही रातों के बीत जाने के उपरांत देव हूती को पता चला कि वह गर्पवती है मुनी करदम और स्वयम उसे यह जानकर बहुत प्रसनता होई करदम मुनी हर समय देव हूती को प्रसन रखने का प्रयास करने लगे उचित समय आने पर देवहूती ने नो कर्ण्याओं को एक साथ जन्व दिया उन्हें देखकर देवहूती का हिर्दे आनन्द से भर उठा परन्तु मुनी कर्दम ने ऐसे समय उनका न्याओं के पालन का भार देवहूती पर छोड़कर सोयम तपस्यारत होने की बात कही तो देवहूती का मन आहत हो उठा उसने कर्दम मुनी से कहा स्वामी आप ग्रिहस्त जीवन के पालन और वंश व्रिधी के वचन को तो पूरा कर दिया किन्तु इन कन्याओं की परवरिश के दाईतों से आप मुह मोड रहे हैं यह कदापी उचित नहीं है फिर भी मैं आपकी शरण में हूँ आप जैसा करना चाहें करें मैं आपको रोकूंगी नहीं इन कन्याओं की परवरिश के उपरांत जब ये विवाह योग्य होंगी तब इन कन्याओं के लिए योग्य वर्क होजने होंगे आप तो वन में चले जाएंगे लेकिन आपके पीछे इनकी देखभाल क्या मुझे अकेले ही करनी होगी हे स्वामी मैंने आपको इश्वर भक्ती से विमुक कर भोग विलास में लगा दिया और स्वयम भी उसमें अनुरक्त रही तता इंद्रिय सुख भोगती रही लगता है मेरा वह समय वेर्थ ही चला गया आपके परम प्रभाव को मैं पूरी तरह से नहीं समझ पाई आप मुझे शमा करें इस संसार में जिस पुरुष के कर्मों से न तो धर्म का संपादन होता है न वेरागय उत्पन होता है और न भगवान की सेवा ही संपन होती है ऐसा पुरुष जिवित शव है आप जैसे योगी पती का साथ पाकर भी मैं माया जनीत रोगों में लिप्त होकर संसार बंधन से छुटने की इक्षा नहीं कर सके इसका मुझे जीवन परियंत दुख रहेगा चोबिस्वा अध्याय श्री कपिल देव का जन्म मुनिकर्दम की नौ कर्ण्याओं का विवाह और मुनिकर्दम का सन्यास ग्रहन कर परमपद प्राप्त करना श्री मैत्रे जी ने कहा विद्योर जी देव हुती की वेरागय पुर्ण बाते सुनकर कर्दम जी ने देव हुती से कहा कि वह खेद ना करे उसके गर्भ में स्वयम श्री विश्नु भगवान आएंगे और उसकी कोक से जन मिलेंगे अतह उसे भगवान का श्रद्धा पुर्वक भजन करना चाहिए विद्योर जी कर्दम मुनी के कहने पर देव हुती ने श्रद्धा भाव से श्री हरी की अराधना प्रारंब कर दी कुछ समय बाद मुनी करदम जी के वीरी का सहरा लेकर भगवान श्री हरी ने देव हुती के गर्भ में प्रवेश किया देव हुती के गर्भ में भगवान के प्रवेश करते ही स्रिष्टी में मंगल गीतों की ध्वनी उठने लगी गंधर्वों के स्वस्तिगान के साथ साथ अपसराय निरित्य करने लगी आकाश से देवगण पुष्प वर्षा करने लगे सरवत्र प्रक्रिती आनंदित होकर जूमने लगी उसी समय मरीची आदे रिशीगणों से घिरे हुए ब्रह्मा जी करदम मुनी के आश्रम में आये और उन्होंने करदम जी से कहा पुत्र तुम सदेव दुसरों को मान देने वाले हो तुमने सदेव मेरी आग्या का पालन किया है तुम सभ्य हो तुमारी ये सुन्दर कन्याए अब विवाह योगे हो चुकी है स्रिष्टी के विकास में इनका बहुमुल्य योगदान होगा अतह तुम अपनी इन कन्याओं का विवाह मरीची आदे रिशीगणों से कर दो इससे संसार में तुमारा सुयश फैलेगा तुम्हें अब अपनी और देवहूती के चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं है क्यूंकि देवहूती को संभालने के लिए स्वयम नारायन उसकी कोक से जन्म लेंगे वह बालक कपिल के नाम से विख्यात होगा और सांख्याचारियों में सर्वश्रेष्ट होगा विदुर जी इस प्रकार जगत के स्रिष्टी करने वाले श्री ब्रह्मा जी ने उन दोनों को आश्वासन देकर ब्रह्मलोग को प्रस्थान किया ब्रह्मा जी के चले जाने के उपरांत कर्दम जी ने अपनी कला नाम की कन्या का शुप विवाह रिष्य मरिची से कर दिया और अनसुया का रिष्य अत्री से, शद्धा का रिष्य अंगीरा से, हविर्भू का रिष्य पुलस्त से, गती का पुलह से, साध्वी क्रिया का करतू के साथ, ख्याती का भ्रेगु जी के साथ, अरुंधती का वशिष्ट जी के साथ, और शांती का अथरवा रिष्य के विवाह के अवसर पर उन रिशियों को बड़ा आधर सत्कार किया। विवाह के उपरांत सभी रिशिगन अपनी अपनी पत्नियों के साथ अपने अपने आश्रमों को चले गए। उनके पास गए और उनकी स्तुती करने लगे। हे प्रभु योगी जन अनेक जन्मों की साथना के उपरांत अपनी साथना के सिद्ध होने पर जिनके दर्शन करते हैं वो श्रीहरी हम जैसे विशे लोलूपों के घर में अवतिर्ण हुए हैं। आप वास्तों में भक्तों का मान बढ़ाने वाले हैं। हे प्रभु मैं आपकी शरण में हूँ। आप परब्रम्भ हैं। सारी शक्तियां आपके अधीन हैं। आपकी कृपा से मैं आज तीनों रीणों से मुक्त हो चुका हूँ। अब मैं सन्यास मार्ग ग्रहन कर वन में जाना चाहता हूँ। आप मुझे आग्या दीजिए। श्री करदम जी की प्राथना पर बालरूप भगवान ने अपनी योग शक्ति से करदम जी से कहा। मुनिवर, मिरा यह जन्म इस लोक में भौतिक शरीर को छोड़कर मुक्ष प्राप्त करने वाले मुनियों के मार्ग दर्शन के लिए हुआ है। आत्म ज्यान का मार्ग ही इस लोक से मुक्त होने का सर्वत्तम मार्ग है। मैं तुम्हें आग्या देता हूँ कि तुम एक्षा अनुसार जाओ और अपने संपून कर्म मुझे अरपित करते हुए दुर्जय मिर्तिव को जीत कर मुक्ष प्राप्त करो। मैं स्वयम, प्रकाश और संपून जीवों के हिर्दय में रहने वाला परमात्मा हूँ। जब तुम अपने अन्तह करण में मेरा साक्षातकार कर लोगे, तब सब प्रकार के शोकों से छूट कर मुक्ष पद प्राप्त कर लोगे। श्री मैत्रे जी ने कहा, विदूर जी, भगवान कपिल के ऐसा कहने पर प्रजापती करदम जी उनकी परिक्रमा करके वन में चले गए। वहां जाकर परम भक्ती भाव से उन्होंने श्री हरी को अपने हिर्दे में धारन कर, सबी बंधनों से स्वयम को मुक्त कर लिया। इस प्रकार एक्षा और द्वेश भाव से रिक्त होकर संपून भक्ति भाव से श्री करदम जी ने भगवान का परंपद प्राप्त कर लिया पच्चिसवा अध्याय भगवान कपिल द्वारा भक्ति योग की महिमा का वर्णन श्री मैत्रे जी ने कहा विदुर जी पिता के वन में चले जाने के उपरांत कपिल जी अपनी माता देव हुती के साथ बेंदुसार तिर्थ में रहने लगे और समय के साथ साथ बड़े होने लगे एक दिन देव हुती ने कहा कि वह सांसारिक भोग विलास से उप चुकी है इस अंधकार से निकल कर वह अब प्रकृती पुरुष की अराधना में जीवन व्यतीत करते हुए अपने जन्म की परंपरा को समाप्त करना चाहती है माता देव हुती के एक्षा को जानकर श्री कपिल जी मन हिमन उनकी प्रशंसा करने लगे और मधूर मुसकान के साथ अपनी माता से कहने लगे माता अध्यात में योग ही मनुश्यों के कल्यान का मुख्य साधन है इसके द्वारा दुख सुख के निवर्ती हो जाती है इस जीव के बंधन और मोक्ष का कारण मन को माना गया है जब यह मन विशे भगों में आसक्त होता है तब इसे बंधन कहा जाता है और जब यह परमात्मा में लीन होता है तब इसे मोक्ष का कारण माना जाता है जिस समय यह मन, मैं और मेरे पन के भाव से मुक्त हो जाता है और काम, क्रोध, लोब, मुह आदी से तटस्त हो जाता है तब सुख दुख से परे यहां समदर्शी हो जाता है तब जीव ज्यान वेरागय से परे होकर शुद्ध भक्ति भाव से आत्मा को प्रकृती के मायावी आवरनों से मुक्त बानकर भेद रहित, सुक्ष्म, स्वयम प्रकाश, अखंड, उदासिन और परब्रम्भ के रूप में देखता है हे माते, योगियों के लिए भगवान की प्राप्ति हैतो, श्री हरी के प्रति शुद्ध भक्ति भाव के समान कोई अन्य मंगल में मार्ग नहीं है परमातमा के प्रति आसकती का भाव ही संतों के लिए मुक्ष का द्वार है साधु पुरुष कभी दूसरे का अमंगल करने का विचार अपने मन में नहीं लाते हैं वे सदेव हरी किर्टन में ही अपना समय व्यतीत करते हैं ऐसे साधु संतों की संगती करने से श्री हरी अत्यधिक प्रसन्न होते हैं क्योंकि ऐसा संत समाज मनुष्यों के विकारों अथवा दोशों को ततकाल हर लेता है और उनके मन में शुद्ध तथा सात्विक विचारों का प्रादुर्भाव कर देता है इस प्रकार प्रकृती के गुड़ों से उत्पन हुई माया का त्याग करके तथा वेराग्य युक्त ग्यान योग और भक्ती से मनुष्य इस देह में इस्थित अंतरात्मा के सहाचरी को प्राप्त कर लेता है माता जिसका चित एक मात्र भगवान श्री हरी में ही लगा रहता है उसकी संपून ग्यानिंद्रियां और करमिंद्रियां पून भक्ती भाव का सहारा लेकर उस परंपद श्री भगवान में ही लीन हो जाती है इसे निश्काम भक्ती योग कहते हैं यह भक्ती मुक्ती से भी बढ़कर है क्योंकि यह समस्त भौतिक एक्षाओं को भस्म कर डालती है ऐसी निवर्ती हो जाने पर भक्त जब श्रीहरी के लोक अर्थात बैकूंट लोक में पहुँच जाता है तब उसे चीर आनंद की अनुभूती होती है इस आनंद की अनुभूती हो जाने के उपरांत उसे किसी आनंद की आवशक्ता नहीं रहती जिनका मन सदेव श्रीहरी को ही अपना प्रिय, मित्र, सखा, गुरु, सुहर्दय और इष्ट मानता है उन्हें बैकूंट लोक पहुँचने पर दीवे भोगों की प्राप्ती होती है और वे काल चकर के बंधन से सदेव के लिए छूट जाते है भगवान श्रीहरी उन्हें मिर्त्यू लोक के सागर से पार उतार देते हैं माते, भगवान श्रीहरी साक्षात परमात्मा है, प्रकृति पुरुश हैं तथा समस्त जीवों की आत्मा है उनकी अतिरिक्ते किसी अन्य का सहारा लेने से मिर्त्यू पाश से छुटकारा नहीं मिल पाता प्रकृति की समस्त गती श्रीहरी के कारण ही है उन्ही के भैसे वायू चलती है, सुर्य तपता है, इंद्र वर्षा करता है, अगनी जलाती है और मिर्त्यू अपना कर्म करती है योगी जन ग्यान वेराग्य युक्त होकर भक्ती योग से श्रीहरी के चरन कमलों का आश्रय लेते हैं इस संसारी मनुष्य के लिए सबसे बड़ा कल्यान कारी मार गई यही है कि वह पूर्ण भक्ती भाव से भग्वान श्रीहरी के चरन कमलों में अपना ध्यान लगाए और समस्त भौतिक आकर्शनों से अपना मन हटा ले 26. अध्याय प्रकृति के भिन भिन तत्वों के उत्पती का वंडन श्रीकपिल भगवान ने आगे कहा हे माते प्रकृति के विभिन तत्वों को जानने वाला मनुष्य प्रकृति के गुनों से मुक्त हो जाता है विद्वानों का कहना है कि आत्मा का दर्शन प्राप्त करना ही मुक्ष कहलाता है इससे हिर्दय की समस्त ग्रंथियों अथात बंधनों का नाश हो जाता है और एहनकार नश्ट हो जाता है यह सारा आकाश, पृत्वी और पाताल जिसके प्रकाश से जगमगाता है वह आत्मा ही परम पुरुष का अंश है वह अनादी, अनंत, निर्कुन, प्रकृती से परे अंतह करण में इस्फुटित होने वाला स्वयम प्रकाश है यह लीलामई प्रकृती अपने सत्व गुणों से श्रेष्ट पुरुषों का स्रिजन करती है राजसिक गुणों से विलासी पुरुषों का और तामसी गुणों से दुष्चरित्रे व्यक्तियों का निर्मान करती है मनुष्य प्रकृति के इन तीनों गुणों को भुला कर स्वयम ही अपने को इनका करता समझने लगता है इस मिध्या भीमान के कारण वह अपने कर्मों का भुकता बनता है और कर्मों के निरंतर प्रवाह में बहता हुआ जन्म और मित्यू के बंधनों से कभी नहीं छूट पाता जो पुरुष प्रकृति से परे होकर भी प्रकृति में लिप्त रहता है वह पुरुष सुख दुख के बंधनों से कभी दूर नहीं हो पाता देव हूती ने पूछा पुत्र इस विश्व के इस्थुल और सुक्ष मकारें किसके स्वरूप हैं? कौन इनका कारण है? प्रकृति और पुरुष के लक्षन क्या है? तुम मुझे बताओ भगवान हरी के अंश श्री कपिल ने कहा माते जूत्रिगुणात्मक अर्थात सत्व रजित्तम अव्यक्त-नित्य और कारे कारण रूप हैं तथा स्वयम ही निर्विशेश होकर भी संपून विशेश धर्मों के आश्रे हैं अर्थात जिनके द्वारा सभी धर्मों का प्रादुर्भाव होता है उन प्रधान तत्वों को ही प्रकृति कहते हैं पांच महाभूत पृत्वी, जल, अगनी, वायू और आकाश पांच तन्मात्राएं क्रमशह, गंध, रस, रूप, इस्पर्ष और शब्द चार अंतह करण मन, बुद्धि, चित्थ, अहंकार पांच ग्यानिंद्रियां, आक, नाक, कान, रस, त्वचा पांच करमेंद्रियां, हात, पैर, वारी, गुदा, लिंग इन 24 तत्वों के समुह को विद्वान लोग प्रकृति का कार्य मानते हैं जिनकी प्रणा से इस मायावी प्रकृति में गति उत्पन होती है उसे काल, अर्थात, पुरुष रूप भगवान कहा जाता है इस प्रकार अपनी माया के द्वारा सब प्राणियों के भीतर जीव रूप से और बाहर काल रूप से विद्यमान है वे ही प्रमुख तत्व परम पुरुष भगवान है इश्वर का तेज ही समस्त अंधकार को हरने वाला है जो सत्व गूण में स्वक्ष, शांत और चित्त स्वरूप है वही महत्व, अर्थात, वासुदेव है इन्ही के एक्षा से समस्त जगत का प्रदुर्भाव होता है इसके स्थिती होती है और फिर उन्ही में इसका लय हो जाता है अतह भक्ती, वेराग्य और चित्त की एकागरता से प्रकट हुए ग्यान के द्वारा उस अंतरात्मा स्वरूप परमात्मा को इस शरीर में इस्थित जानकर सदेव उनका चिंतन करने से मुक्ष की प्राप्ती होती है 27. अध्याए प्रकृति पुरुष के सम्मंधों का विश्लेशन भगवान कपिल ने कहा माते जल में सूरी के प्रतिवीम के साथ जल की शितलता, चंचलता और आर्दरता का कोई संबंध नहीं होता उसी प्रकार प्रकृति के कारे रूप शरीर में इस्थित रहने पर भी आत्मा रुपी पुरुष वास्तों में उसके सुख दुख के साथ लिपत नहीं होता क्योंकि वह इस्थान से निर्विकार, निर्गूर और ना करने वाला अकड़ता है परंतु वही आत्मा जब शरीर रुपी प्रकृति के गुड़ों से अपना संबंध इस्थापित कर लेता है तब एहंकार से ग्रस्त होकर मैं करता हूँ ऐसा मानने लगता है उस अभिमान के कारण ही प्रकृति द्वारा किये गए अच्छे बूरे कर्मों के दोश से वह अपना स्वतंद्र अस्तित्व खो बैठता है और विभिन योनियों में गुमता रहता है जैसे स्वप्न में देखे गए पदार्थों के साथ कोई भी संबंध ना होने के कारण भी वह सोच सोच कर दुख उठाता रहता है उधारन के रूप में किसी सुन्दर इस्तित्री से स्वप्र में इस्थापित किया गया संबंध कोई माइने नहीं रखता किन्तु उसका इसमरन करके जीव पच्छताता रहता है बुद्धिमान मनुष विशय वासनाओं में फसे हुए जीवों को भक्ती योग द्वारा उनकी वासनाओं से तटस्थ करके परमात्मा की ओर ले जाने का महत कर्म करते हैं हे माते जो मनुष्य श्रधा पुरुवक योग साधना से चित्त को एकागर करके श्रीहरी से सच्ची श्रधा रखता है श्रीहरी की कथा का नित्य श्रवन करता है समस्त प्राणियों के प्रति संभाव और प्रेम रखता है किसी से वैर भाव नहीं रखता समस्त सांसारिक आसतियों का तियाग कर देता है ब्रह्मचर्य और मौन व्रत द्वारा श्री हरी चरणों में अपने समस्त कर्मों और धर्मों को समर्पित कर देता है तथा जो स्वभाव से अपने भागे से जो मिल जाता है उस पर ही संतोष कर लेता है सिमित और सात्विक भोजन करता है सदैव एकांत में श्री हरी का समर्ण करता रहता है शान्त रहता है, कभी क्रोध और एहंकार प्रकट नहीं करता सबका मित्र बन कर रहता है, सभी पर दया भाव रखता है धैरेवान है, प्रकृती और पुरुष से युक्ते इस शरीर से इस्तरी, पुरुष और बच्चों के प्रती भेद भाव नहीं करता अपना अभिमान नहीं दर्शाता, अपनी बुद्धी से परमात्मा के सिवाए किसी अन्य वस्तु पर ध्यान केंद्रित नहीं करता ऐसा व्यक्ति आत्मदर्शि मुनी की तरह नेत्रों से सूरी को देखने की भावती अपने अंतह करण में पर्मात्मा के साथ साक्षतकार करता है और ब्रह्म पद को प्राप्त करता है किंतु जो लोग विशे वासनाव में पढ़कर इस शरीर रुपी प्रकृती में ही रमि रहते हैं और अपने एहम में जीते हैं, वे कभी भी परमात्मा के आत्म स्वरूप को नहीं जान पाते हैं, और विविध दुखों को जेलते हुए विविध योनियों में भटकते रहते हैं। जिस प्रकार जल में सूरी के प्रतिवीम को और दिवार पर पड़ी अपनी परशाई को देखकर क्रमशह आकाश में उदित सूरी को देखा जाता है। उसी प्रकार उस परशाई से मानव देह, इंद्रियों और मन की चंजलता का पता चलता है। जिस प्रकार स्वपना वस्था में अपने आपको मरा हुआ देखकर मनुष्य अपने को मरा हुआ जाल लेता है। और धन नश्ट हो जाने पर अत्यंत व्याकूल हो जाता है। उसी प्रकार भ्रह्म में पड़ा यह मनुष्य प्रकृती के तीनों गुणों के कारण दुख सुख का अनभो करता रहता है। परन्तु जो मनुष्य विवेकी होते हैं वे आत्म साक्षतकार करके अत्वा आत्मा के सत्य को पहचान कर कभी दुखी नहीं होते। देव हूते ने पूझा पुत्र पुरुष और प्रकृती दोनों ही नित्य हैं और एक दुसरे के आश्रे से अपने अस्तित्व को पकट करते हैं। इस प्रकार प्रकृती का आस्तित्व पुरुष के बिना कुछ भी नहीं है। जिस प्रकार गंध और पृत्वी रस और जल अलग-अलग नहीं हो सकते। उसी प्रकार पुरुष और प्रकृती भी एक दुसरे को नहीं छोड़ पाते। अतह जिस परमात्मा के द्वारा पूरुष को कर्म बंधनों में बंधना पड़ता है तब उस प्रकृती के गुणों के रहते हुए उससे मुक्ष कैसे प्राप्त हो सकता है उसका भय तो सदेव बना ही रहेगा श्री कप्रि भगवान ने कहा हे माते जिस प्रकार लकडी से उत्पन अगनी से वह लकडी जलकर भस्म हो जाती है उसी प्रकार निशकाम भाव से किये हुए अपने करमों से अंतह करण के शुद्ध होने पर और बहुत समय तक भगवान श्रीहरी की कथा का श्रवन करते रहने से पुरुष की प्रकृति अर्थात अग्यान रुपी अंधकार नश्ट हो जाता है भक्ति ज्यान और वैरागे इसे नश्ट करने में अत्यंत सहायक होते हैं जो व्यक्ति नित्य प्रति अपने दोशों को देख कर उनका आकलन करता रहता है ऐसा पुरुष सांसारिक बंधनों से स्वता ही मुक्त हो जाता है और वह प्रकृति उसका कुछ नहीं बिगार पाती जैसे स्वपने में देखे गए अनिष्टों का जाग्रित अवस्था में कोई महत्व नहीं होता वैसे ही जाग्रित व्यक्ति पर प्रकृतिक दोशों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता जो व्यक्ति पून भक्ती भाव से श्री हरी में ध्यान लगाय रखता है और आत्म साक्षतकार की रहता है प्रकृति उसका कुछ नहीं बिगार सकते श्री हरी की कृपा के बिना तत्व ग्यान के प्राप्ते नहीं हो सकते यदि योगी का मन मायावी सिध्यों में नहीं उलसता तो उसे निश्शित रूप से श्री हरी का अविनाशी परंपद प्राप्त होता है मिर्तिव की पहुँच वहां नहीं हो पाते अठाइस्वा अध्याय अश्टांग योग की वेधियाँ श्री कपिल भगवान ने कहा माते योग के द्वारा चित्य शुध एवं प्रसन्न होकर परमात्मा के प्रति उन्मुक हो जाता है योग का अर्थ ही है आत्मा का परमात्मा से मिलन यथा शक्ति स्वधर्म का पालन करते हुए दुश प्रविर्तियों का त्याग करना भागे से जो प्राप्त हो जाये उसी पर संतोश करना आत्मे ग्यानियों के चरणों की सेवा करना, विशय वासनाओं से दूर रहना, श्रेश्ट धर्मों का आचरन करना, शुद्ध, सात्विक और सिमित भोजन करना, दिरंदर एकांत में निर्भय होकर साधना करना, मन, वाणी और शरीर से किसी जीव को न सताना, सदा सत्य बोलना, चोरी न करना, आवशक्ता से अधिक वस्तुओं का संग्रह न करना, सदेव ब्रह्मचर का पालन करना, बाहर भीतर से शुद्ध और पवितर रहना, भगवान श्रिहरी की पूजा करना, वाणी का सैयम रखना, उत्तम आसनों का अभ्यास करके इस्थिर्ता लाना, धीरे धीरे प्रणयाम के द्वारा श्वास के आरोह अवरोह को संतुलित करके जीतना, मन को इस्थिर करके इंद्रियों पर नियंत्रन करना, और उसे मुलाधार आदी किसी एक शक्र में इस्थित करना, ध्यान योग गह प्राणायाम में साफ सुथरे स्थान पर सीधे बैठ कर आरोह अवरोह द्वारा श्वास को एक स्वर से लंबा खीच कर रोके और उसे दुसरे स्वर से बाहर की और छोड़े फिर दुसरे स्वर से उसे उपर की और खीच कर पहले स्वर से बाहर की और छोड़े इस क्रिया को पूरक, कुम्भक और रेचक कहा जाता है इसे अनुलोम विलोम के द्वारा करना चाहिए इसे से प्राण का मार्ग स्वक्ष हो जाता है और चित्थ इस्थिर तथा निश्चल होने में सहायता मिलती है प्रणयाम द्वारा शरीर के अनेक रोग स्वत ही शान्त हो जाते हैं जिस प्रकार वायू और अगनी से तपाया हुआ सोना अपने मेल को त्याग देता है उसी प्रकार जो योगी प्राण वायू को जीत लेता है उसका मन बहुत शिग्र शुद्ध होकर चमकने लगता है अश्टांग योग योग के आठ अंग हैं जिनके आधार पर इसे आश्टांग योग अथवा राज योग के नाम से पुकार जाता है ये आठ अंग इस प्रकार हैं यम, नियम, आसन, प्राणयाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि यम ये पाँच हैं आहिंसा, सत्य, अस्तिया, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह अहिंसा में मन, वारी तथा कर्म से किसी जीव को किसी प्रकार भी कष्ट ना पहुचाना है सत्य में इंद्रियों के द्वारा जैसा ग्रहन किया है, उसे वैसा ही वारी के द्वारा प्रकट करना होता है अस्तेय में कोई भी वस्तू अथ्वा पदार्थ बिना उसके स्वामी की स्युक्रिति के न लेना ब्रह्मचर्य में मन, वचन और कर्म से काम भावना पर उन नियंद्रन करना होता है अब परिग्रह में साधक के लिए केवल आवश्यक्ता अनुसार सयम की प्रविर्थी को त्याग कर मात्र शरीर की रक्षा के लिए वस्तू का संग्रह करना चाहिए नियंद्रन ये भी पांच प्रकार के हैं शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और इश्वर परिधान शौच दो प्रकार का होता है आंतरिक और बाह्य शरीर के भीतर अंतह करन को दुष्प्रविर्थियों से मुक्त रखना आंतरिक शौच है जबकि शरीर को बाहरी प्रसाधनों से स्वक्ष रखना बाह्य शौच कहलाता है संतोष में अपनी शक्ती और सामर्थ के अनुसार कर्म करने के बाद जो प्राप्त हो उसी में प्रसन रहना होता है तप में साधक अपने शरीर, प्राण, इंद्रियां तथा मन को अपने अधिन कर लेता है स्वाध्याय में धार्मिक गरंथों द्वारा भगवान की लीलाओं का अधियन किया जाता है एकांत में बैठकर अपनी स्थुल सुक्ष में क्रियाओं प्रति क्रियाओं को जाचना परखना भी स्वाध्याय है इश्वर प्रणिधान में इश्वर के प्रति पून समर्पन भाव रहता है आसन कितने ही प्रकार के होते हैं आसन वह है जिसमें साधक स्थीर होकर सुख पुर्वक बैठकर इश्वर का ध्यान कर सके इसके सिद्ध हो जाने पर साधक को भूख प्यास सर्दी गर्मी कुछ नहीं सताते इन्हें पदमासन, सिधासन, सुखासन आदिनाम दिये गये हैं इनके द्वारा अनेक रोगों का नाश हो जाता है, शरीर स्वस्थ रहता है प्रणयाम हमारे शरीर में इस्थीत अनेक शक्तियों के समुच्चे का नाम है प्राण प्राण के द्वारा ही शरीर जीवित रहता है प्राण का बाह्य प्रतीक श्वास है श्वास के आने जाने से ही प्राण के अस्तित्व का बोध होता है नासिका द्वारा थेफणों में श्वास को खीचना पूरक बाहर निकालना रेचक और अंदर बाहर रोकना कुम्भक होता है जो साधक, श्वास के पूरक, रेचक और कुम्भक अंगों पर अधिकार कर लेता है वह प्राण को जीत लेता है इस प्राणयाम से चित पर पड़ा हुआ अज्ञान अथ्वा माया का आवरन हट जाता है, मन एकाग्र हो जाता है प्रत्याहार शरीर में स्थित दसों इंद्रियों को विशे भोगों से हटा कर अंतर मुखी करना प्रत्याहार कहलाता है धारणा चित को किसी विशेश वस्तु अथ्वा परमात्मा में सनलगन करना धारणा कहलाता है ध्यान जब चित लंबे समय तक अपने इश्ट में लगकर निर्विकार हो जाता है उसे ध्यान कहते हैं समाधी जब साधक ध्यान में पूरी तरह डूप जाता है और साधक तथा साध्य में कोई अंतर नहीं रहता तब उसे समाधी कहा जाता है यह समाधी के स्थिती ही जिवात्मा को परमात्मा के साथ जोड़ देती है इसे ही योग कहते हैं माते कुमार्ग गामी चित्त को धीरे धीरे एकागर करके ध्यान के द्वारा परमात्मा में लगाना चाहिए पहले आसन को जीते फिर प्रणयाम के अभियास से योग साधना करें एक साधक यम नियम में बंध कर आसन और प्रणयाम से वात पित और कफ आदी दोशों को दूर करता है धारणा से पापों को नश्ट करता है प्रत्यहार से विश्य भोग से किनारा करता है ध्यान से उन राग द्वेशों को दूर करता है जो उसे भगवान से दूर ले जाने वाले होते हैं योग का अभियास करते समय जब चित्ति निर्मल होकर एकागर हो जाए तब नासिका के अगर भाग में द्रिष्टी को स्थिर करके श्रीहरी के मूर्ती का ध्यान करें भगवान श्रीहरी का मुख कमल आनंद से सद्व प्रफुलित रहता है उनके नेत्र कमल कोश के समान प्रतनारे हैं शरीर नील कमल दल के समान श्यामवन है उनके हाथों में शंक, चक्र, गदा और पदम है कमल की केसर के समान रिश्मी वस्तर पितामबर उनके शरीर पर लहराता रहता है उनके वक्ष अस्थल पर स्वस्थी चिन्ह अंकीत है गले में कौस्तुक मडी की माला जिल मिलाती रहती है वन माला चरणों तक लटकी रहती है मतवाले भौरें उसके चारों और मधूर गुंजार करते रहते हैं उनके अंग प्रत्यंग में रत्न जडित हार, बाजूबंद, कंकण, किरिट और नुपुर शुभायमान है कमर में करधनी की लडियां सुशो भी थैं भक्तों के इहदे ही उनके आसन है उनका नैना भिराम रूप अत्यंत शांत एवा मन को आनंदित करने वाला है उनके जहां की आती मनुहर है, वे सदेव संपून लोकों द्वारा वन्दित होते हैं उनका परम यश, पवित्र और किर्तन योग्य है जो भी उनका ध्यान करता है, उसे भगवान का बैकूंठ लोक प्राप्त होता है श्रीहरी के चरन कमलों का ध्यान करके योगी और भक्तगण उनकी कृपा के अधिकारी बन जाते हैं जो लोग भगवान के संपून विग्रह का प्रतिपल स्मरन करते हैं, भगवान श्रीहरी उन्हें अपने हिर्दय में स्थान देते हैं यह रूप भगवान का साकार रूप है, जो भी इस रूप का ध्यान करता है, उसे परमपद प्राप्त होता है माते, इस प्रकार के ध्यान से साधक का श्रीहरी में प्रेमुत्पन हो जाता है, उसका हिर्दय भक्ती भाव से द्रवित हो जाता है शरीर में आनंदा तिरेक के कारण रोमांच होने लगता है, आखों से प्रेमाश्रू बहने लगते हैं योगा भ्यास से प्राप्त होई चित्थ के गती, अविद्या के अंधकार को दूर कर सुख दुख से रहित हो परमातमा के दिविय प्रकाश में लीन हो जाती है जिस प्रकार मदीरा के मद से मतवाले हुए पुरुष को अपने गती और वस्तों का ध्यान नहीं रहता उसी प्रकार चरमावस्था को प्राप्त हुए सिद्ध पुरुष को भी अपनी देह का ध्यान नहीं रहता परमानंद के स्थिती में उसे श्रीहरी के रूप माधुरी के अतरिक्त कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता जिस प्रकार एक ही अगनी अपने अलग-अलग आश्रयों में भिन-भिन दिखाई पड़ती है उसी प्रकार एक ही आत्मा अपने आश्रयों के गुणों के अनुसार अलग-अलग दिखाई देता है जबकि वह एक ही होता है भगवान की इस अचिंति शक्तिमई माया को भगवान की कृपा से ही भेदा जा सकता है और प्रमात्मा के ब्रह्म रूप में स्थित हुआ जा सकता है उनतिस्वा अध्याए भगती का मर्म और काल की महिमा देव हूती ने अपने पुत्र कपिल का प्रोचन सुनकर पूछा पुत्र सांख योग के अनुसार प्रकृति पुरुष और ब्रह्म का वास्तविक रूप तुमने मुझे बताया और योग द्वारा परंपद प्राप्त करने का मार्ग भी दिखाया अब तुम मुझे भक्ती योग के मार्ग को विश्तार पुरुभक बताओ तथा काल की महिमा का उल्लेख करते हुए जीव की जन्म मरण की गतियों का उल्लेख करो जिसके सुनने से वेराग प्राप्त होता है श्री कपिल भगवान ने माता के वचन सुनकर कहा हे माते साधक अपने अपने भावों के अनुसार भगवान का स्मरण करते हैं क्योंकि प्रतेएक साधक का स्वभाव और उसके गुणों की सीमा अलग-अलग होती है जो क्रोधी पुरुष रिदय में हिंसा, अहंकार और इर्ष्या का भाव रखकर श्री हरी से प्रेम करता है वह उनका तामस भक्त है जो पुरुष विशय वासनाओ, यश और एश्वरे की कामना से श्री हरी की पूजा करता है वह उनका राजस भक्त है जो पुरुष पापों के विनाश के लिए अपने सभी कर्मों को श्री हरी को अरपन करते हुए पूजन करता है वह उनका सात्विक भक्त है जो व्यक्ति गंगा के प्रवाह की भाति श्री हरी के सागर रुपी धाम की और अपने जीवन का प्रवाह रखता है वह निश्चित रूप से श्रीहरी के धाम को प्राप्त करता है यह निर्गून भक्ति का लक्षण कहा गया है भगवान की सेवा के लिए मुक्ति का भी तिरसकार करने वाला यह भक्ति योग परम पुरुशार्थ अथवा साध्य कहा गया है ऐसा व्यत्ति प्रकृति के तीनों मायावी गुणों को पार कर श्रीहरी के प्रेम पुर्ण स्वरूप को प्राप्त कर पाता है माते, मनुष्य को निश्काम भाव से सभी जीवों पर दया और प्रेम भाव रखते हुए श्रीहरी के प्रती अपने श्रद्धा सुमन अरपित करने चाहिए जिस प्रकार पुष्पों के पराग कणों से उठकर भीनी सुगंध नासिकार अंध्रों तक स्वता ही पहुँच जाती है उसी प्रकार भक्ती योग में ततपर भक्त की पुकार परमात्मा तक पहुँच ही जाती है श्रीहरी आत्मा के रूप में सभी जीवों के हिर्दय में निवास करते हैं जो लोग मोह वश स्वार्थ में लगे रहकर श्रीहरी की मूर्ती की पुजा करते रहते हैं वेकेवल स्वांग भरी पुजा करते हैं ऐसी पुजा कभी भी श्रीहरी को प्राप्त नहीं होती जो व्यक्ति दुसरे प्राणियों के प्रती इर्श्या का भाव रखता है वह एक प्रकार से श्रीहरी से ही द्वेश करता है ऐसे व्यक्ति को कभी शक्ती प्राप्त नहीं हो सकती हे माते जड़ पदार्थों में पत्थरों से व्रिक्ष श्रेष्ट जीव है उनसे अधिक श्वास लेने वाले जीव श्रेष्ट है उनसे भी उत्तम मन वाले प्राणी है और उनसे भी श्रेष्ट इंद्रियों को धारन करने वाले प्राणी है उनसे भी उत्तम वे प्राणी है जो स्पर्ष का अनुभव करते हैं और उनसे श्रेष्ट वे प्राणी है जो रस ग्रहन कर सकते हैं रस ग्रहन करने वालों से उत्तम गंध का अनुभव करने वाले प्राणी है इनसे भी श्रेष्ट शब्द ग्रहन करने वाले प्राणी है उनसे श्रेष्ट रूप का अनुभव करने वाले प्राणी है उनसे श्रेष्ट उपर नीचे दात रखने वाले प्राणी है उनसे श्रेष्ट चार चरणों वाले पशु और पशुवों से भी श्रेष्ट दो पाउवाले मनुष्य है मनुष्यों में भी चार वरणों के अंतरगत ब्राहमन श्रेष्ट है ब्राहमनों में भी वे ब्राहमन श्रेष्ट हैं जो वेदों का ग्यान रखते हैं उनसे भी श्रेष्ट वे हैं जो संशय का निवारन करने वाले हैं और उनसे भी श्रेष्ट वे हैं जो आसकतियों का त्याग करके निश्काम भाव से आचरण करते हैं उनसे भी श्रेष्ट वे हैं जो अपने संपून कर्म और उनके फल तथा अपने आपको भी श्री हरी को समर्पित कर देते हैं इस प्रकार इस संसार में चित्य और करमों के द्वारा समदर्शी भाव से श्रीहरी को समर्पित हो जाने वाले व्यक्तियों से श्रेष्ट कोई नहीं है हे माते इस प्रकार भक्ति योग अथवा अश्टांग योग के द्वारा श्रीहरी की साधरा करने से जीव परम पुरुष को प्राप्त कर सकता है भगवान को ही काल कहा गया है प्रकृति और पुरुष इन ही के रूप है और वे साथ भी है और अलग भी है जो सब को आश्रे देने वाले हैं सभी भूतों के पालन करता है और सभी जीवों का संहार करते हैं वे जगत का शासन करने वाले काल ही यग्यों का फल देने वाले श् भगवान का न तो कोई मित्र है न कोई शत्रू और न कोई सगा संबंधि भगवान काल रूप में सदा सजग रहते हैं और पाप करमों में पड़े हुए प्राणियू का संगहार करते हैं समस्त प्रकृती इन ही के भैसे गतिमान रहती है वे स्रिष्टी के नियंता है इस काल के ही भैसे समस्त गूण, देव, दान, जड़ और चेतन प्रकृती अपने अपने कारियों में सक्रिय रहती है यह अभिनाशी काल स्वयम आजन्मा और अनादी है किन्तों दुसरों का आदी करता उत्पादक भी है यह स्वयम अनंत होकर भी दुसरों का अंत करने वाला है यही सारे जगत की रचना करता है और सनहार भी करता है यही काल पुरुष कहलाता है हमें इसी काल पुरुष की निश्काम भक्ती करनी चाहिए तीसवा अध्याय शरीर में आसक्त मनुष्यों की अधुगती गावन्न शरी कपिल देवजी ने कहा हे माते जिस प्रकार वायू के द्वारा उड़ाय जाने वाला मेग समुह उसके प्रबल वेग को नहीं जान पाता उसी प्रकार यह जीव भी काल के प्रबल वेग को नहीं जान पाता और विभिन योनियों में गिर कर अनेक कश्टों को भोगता रहता है यह अपने सुक के जितने भी साधन एकत्र करता है काल उन सभी को नश्ट कर डालता है इसका कारण यही है कि यह जीव अपने शरीर और अन्य संसाधनों को नित्य और स्थाई माल लेता है यहाँ जीस योनी में भी जन्म लेता है उसी में इसे सुख मिलता है और उसी से इसको मुह हो जाता है यहाँ उस योनी को छोड़ना नहीं चाहता है मनुष्य यूनी में भी यह अपनी स्त्री, पुत्र, माता-पिता, मंधु बांधों के सुख दुख के मुह में उल्जा रहता है और विविध पाप कर्मों में फसा रहता है यह अपने स्वार्थ के लिए चोरी और हिंसा करने से भी परहेज नहीं करता शनिक सफलता को ही यह सुख माल लेता है और अभावों के इस्तिती में भगवान और संसार को अपशब्द कहकर पाप का भागी बनता है जब यह अपने परिवार का पालन पोशन करने में असमर्थ रहता है तो इसके परिवार के लोग इसे बुढ़ा बैल मानकर इसकी उपेक्षा करने लगते हैं इस पर भी इसे जीवन से वैरागे नहीं होता भरे ही परिवार में असहाय होने के कारण इसकी जिन्दगी कुत्ते जैसी क्यों न हो जाए इस प्रकार जो मुढ़ पुरुष इंद्रियों को न जीत कर निरंतर परिवार के पोशन में ही लगा रहता है वह अनेक प्रकार के दुखों को भोगता हुआ मित्यू को प्राप्त होता है जब यमदूत उसके सुक्ष में शरीर को पकड़ कर ले जाते हैं तो मार्ग में उसे अनेक कश्टों को सहते हुए जाना पड़ता है तरह तरह की यातनाएं उसे दी जाती है उसे चलने में असमर्थ जानकर अथवा उसे ठका हुआ देखकर भी वे उस पर दया नहीं करते हैं उल्टे उस पर कोड़े बरसाते हैं और उसे बेरहमी से पीटते हैं यम लोक का मार्ग निन्यानबे हजार योजन लंबा है इतने लंबे मार्ग में उसे तरह तरह की नारकिये यातनाओं को देते हुए यम पूरी ले जाय जाता है साप विच्छू उसे डस्ते हैं उसे खौलते तेल के कडाह में डाला जाता है उसके शरीर के मांस को गिद्ध और भयानक कुत्ते नोच नोच कर खाते हैं उसे परवत शिखर से कटिले जार जखाडों में गिराया जाता है उसे विष्टा और मल आदी खिलाया जाता है ऐसे कितने ही नारकिये कश्ट स्त्री होया पुरुष सभी को भोगने पड़ते हैं ये कश्ट उनके द्वारा दिये गए सांसारिक पापों के आधार पर उन्हें दिये जाते हैं वास्तों में यदी देखा जाए तो स्वर्ग और नरक इसी लोक में विद्यमान है किन्तु मोह और स्वार्थ के कारण अहंकार में भरा प्राणी इसे भूला रहता है और अनेक प्रकार के जगन्य पापों के कश्ट भोगता रहता है माते यह मनुष्य योनी बड़ी साधना के उपरांत मिलती है परंतु मनुष्य इसका लाभ भगवान की भक्ती करके नहीं उठाता यदि वह चाहे तो भगवान श्रीहरी की भक्ती करके अपने नाराकिये जीवन को वह स्वर्गिक आनंद में परिवर्तित कर सकता है परंतु उसका स्वार्थ, लोभ, मोह आदी उसे अपने परिवार तक ही से मित रखते हैं उनके भौतिक सुख के लिए वह अनेक प्रकार के पाप करमों में लिपत रहता है वह यह नहीं जानता कि मिर्तिव के उपरांत उसे अपने पापों का फल अकेले ही भोगना पड़ता है कोई परिजन उसके पापों का फल भोगने के लिए उसके साथ नहीं आता फिर भी वह नहीं समझ पाता और पाप कर्म करता रहता है हिंदू रिजुवल्स हिंदू रितिरिवाज ने अपने यूटूब परिवार के लिए राजीव सिहिंके नित्रितों में तीर्थ यात्रा की सेवा देना आरंब किया है हमारे साथ आप भारत वर्ष अंतरगत सभी तीर्थ अस्थलों और मंदिरों का दर्शन कर सकते हैं तीर्थ दर्शन कराने का हमारा मुख्य उदेश लोगों में सनातन धर्मे के प्रती आस्था जागरित करना उसके महात में इतिहास और उसमें छीपे रहस्यमही विज्ञान को दिखाना है हमारी कोशिश है कि आप सभी को आध्यात्मिक ज्ञान पून एवं आरंदायक तीर्थ यात्रा की अनभूती हो जो भी सज्जन अथ्वा माताएं हमारे साथ तीर्थ यात्रा करने में रुच्छी रखते हैं वे कृप्या हमारे वेब साइट www.hinduritirivas.com पर यात्राओं के जनकारी प्राप्त कर सकते हैं तथा बुकिंग भी कर सकते हैं कृप्या हमें सेवा का अवसर अवश्य प्रदान करें एकतिस्वा आध्याय मनुष्य योनी में जीव की गती का वर्णन श्री कपिल देव ने कहा हे माते जब यह जीव मनुष्य योनी में जन्म लेता है तब उसे 84 लाख योनियों के दुखों को भोगने के उपरांत ही यह योनी प्राप्त होती है उन योनियों में किये गए करमों के अनुसार ही उसे मनुष्य योनी में भी अनेक प्रकार के वर्ग प्राप्त होते है कभी वह सुख संपन परिवार में जन्म लेता है कभी वह निर्धन और मध्यम वर्गिये परिवार में तो कभी वह विकलांग होकर जन्म लेता है अंधा, लंगडा, लूला, बहरा, रोगी आधी जन्म उसे पुर्व कर्मों के अनुसार ही प्राप्त होते हैं उसका रंग रूप भी उन्ही कर्मों के आधार पर तै होता है मनुष्य जन्म की प्रक्रिया पती पतनी के संयोग से होती है स्त्री के गर्भ में मनुष्य के वीरी का बीज, स्त्री के रज डीम्ब से संयुक्त होकर पल्लवित और विकसित होता है लगभग नौ मास तक वह गर्भ के नर्क में पड़ा अनेक प्रकार के कश्ट जिलता है जब उसे प्रभू के एक्षा से स्मरन शक्ति प्राप्त होती है तो वह पूर्व जन्मों के सुख दुख का अनुभो करता है तब वह जीव भगवान से प्रार्थना करता है कि वह बड़ा अधम है उसने अब तक विवीध योनियों में पड़कर जो पाप कर्म किये हैं उन्ही कर्मों के अनुसार उसकी यह गती हुई है किन्तु हे प्रभू अब तो उसे इस जीवन मरण के चक्र से मुक्ति देदो इस देह के उदर में पड़ा हुआ वह मल मुत्र और रुधिर के कुए में पड़ा अनेक प्रकार के रोरव कष्ट भोग रहा है उसे मुक्ति दो प्रभू आप दयालू है आपकी कृपा के बिना इस जीव का कहीं भी उद्धार नहीं है सभी जीव संसार में अपने मुढ़ बुद्धी के अनुसार ही समस्त दुख सुख को अनुभो करते हैं यद्यपी इस गरभाशे में अनेक प्रकार के कष्टों को वह भोग रहा है किन्तु यहां से बाहर भी कम दुख नहीं है सारा संसार ही माया के कारण अंध कूप बना हुआ है उसमें गिरने की उसकी कोई इक्षा नहीं है क्यूंकि वहां जाने के उपरांत जीव को आपकी माया घेर लेती है और उसे एहंकार क्रस्ट कर देती है जिसके कारण उसे फिर से संसार चकर के बंधन में बंधना पड़ता है अतह प्रभू उसे जीवन मिर्त्यू के इस फंद से अब मुक्ति दो माते वह नो दस माह का जीव माता के गर्भ में पड़ा रहकर इस प्रकार भगवान के स्तुति करता है तो प्रसवकाल की वायू उसे बाहर की और धकेलती है बड़े कश्ट से बालक के बाहर आते ही उसकी पुर्व जन्म के स्मृति नश्ट हो जाती है बाह्य कश्टों को जहलता हुआ वह जोर जोर से रोने लगता है माता पिता और बंधु बांधो उसके रोने के कारण को नहीं समझ पाते और उसे भुखा जानकर उसका पालन करते हैं शिशू अवस्था में होने वाले उसके कश्टों को अनुमान से समझ कर ही वे उसका लालन पोशन करते हैं जब पल कर वह युवा वस्था को प्राप्त होता है तब उसे संसारिक भोग विलास, काम, अर्थ, लोभ, मोह आदी चारों और से जकड लेते हैं उन्हीं के बीच रहकर वह अनेक पाप कर्म करता है और सुख दुख को भोगता है बुद्धी और विवेक का सहरा वह केवल अपने स्वार्थ के लिए ही लेता है संसार का यह काम मोह मनुष्य को ही नहीं, देवताओं को भी नहीं छोड़ता एक बार स्वयम ब्रह्मा जी अपनी मानस पुत्री सरस्वती के रूप माधूर्य पर आसक्त होकर उसके पीछे पड़ गए उन्हें अपने पद और गरिमा का भी ध्यान नहीं रहा सरस्वती अपने पिता की दुशित मनोकामना को समझ कर मरीगी का रूप धारन करके वहां से भाग खड़ी हुई ब्रह्मा जी ने भी मरीग का रूप धारन किया और उसके पीछे भागने लगे तब ब्रह्मा जी के मानस पुत्रों सनकादी मुनियों ने अपने पिता को समझाया और उनके मर्यादा हीन आचरन के लिए उन्हें भटकारा तो उन्हें बड़ी गलानी हुई प्रयाशीत स्वरूप उन्होंने अपने उस शरीर को त्याग कर दिया और शोका को उल्होकर तपस्या में लीन हो गया पर मातमा से उन्होंने अपने आचरन के लिए शमा मांगी और अपनी पुत्री को अभःदान दिया माते एक नारायन श्री हरी को छोड़कर ऐसा कौन सा पुरुष है जिसके बुद्धी का हरण इस्तरी की माया ने न किया हो यह इस्तरी अपनी मा की चित्वन से बड़े से बड़े दिकजों को अपने जाल में फसा कर उन्हें अपने चरनों में गिरने को विवश कर देती है परन्तो जो पुरुष योग के वाहन पर आरूड हो जाता है अथवा श्री हरी के प्रती पून भक्ती भाव से अपने को समर्पित कर देता है उनके लिए नरक कादवार कभी नहीं खुलता स्त्री में आसक्त रहने के कारण तथा अंत समय में भी स्त्री के ध्यान में लगे रहने से जीव को स्त्री योणी ही प्राप्त होती है इस प्रकार स्त्री योनी में जन्म लेने वाला जीव पुरुश रूप में प्रतीत होने वाली श्री हरी की माया को ही धन, पुत्र, ग्रिह आदी देने वाला पती मानता रहता है और मोह में पड़ा हुआ मृत्तिव की ओर अग्रसर होता है हे माते, इस प्रकार जीव अपने भागे के अनुसार विविध कर्मों को भोगता हुआ, विविध योनियों में पड़कर विभिन लोकों में आता जाता रहता है यही जीव का जीवन और मृत्तिव का चक्र है अतह ज्यानी पुरुष को मृत्तिव भे, दीनता अथवा मोह कभी नहीं होता वह जीव की गती को समझ कर अपना लक्ष श्री हरी को ही निश्यत करता है और भगवान के ध्यान में आनंद की अनुभूती करता है बत्ति समा अध्याय मिर्त्यू लोक से अन्य लोकों में जाने के तीन मार्ग श्री कपिल देवजी ने अपनी माता देवभूती से कहा माते मनुष्य इस धर्ती से तीन मार्गों से होकर अन्य लोकों में जाते हैं मैंने अभी अभी आपको स्त्री और धन की अस्तिर्ता के विशे में बताया था संभवत आपके मन में यह संदेह हुआ हो कि इस समस्त संसार में जीवों की उत्पती, मादा, अर्थात, स्त्री जाती से होती है और धन से अनिक प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं फिर यदि इन दोनों का ही त्याग कर दिया जाए तो संसार का कारे कैसे चलेगा इसके लिए मेरा कहना यह है कि स्वचंद रूप से नारी और धन का मर्यादा विहीन उपभोग मनुष्य को नरक की और धकिलता है ग्रियस्थी के मध्य इन दोनों का उपभोग बूरा नहीं है यह सकाम कर्म के अंतरगत आता है जो मनुष्य ग्रियस्थाश्रम में रहकर परमेश्वर की उपासना करते हुए इस भव सागर से पार उतरना चाहता है उसे अपनी पत्नी और परिश्रम से उत्पन किये धन का साथ कदापी नहीं छोड़ना चाहिए अपितु पती पत्नी मिलकर उस धन से अपनी आवशकताओं के पूर्ती करते हुए अतरीक्त धन से लोक कल्यान तथा धर्म परायन का कार्य भी करें ग्रिहस्थ जीवन में पाप की कमाई की कदापी इक्षाना करें जितना हो सके देव कर्म, पित्री कर्म, श्रीहरी की पूजा, साध्वों और निर्धनों की सेवा करके अपना हित संधान करें जो व्यक्ति ग्रिहस्थ धर्म का पालन, शुद्ध मन और सेवा भाव से करता है और निश्काम भाव से परमातमा का ध्यान करता है वह मिर्तिव के उपरांत देव यान अथवा सूर्य मार्ग से बैकूंठ धाम जाता है किन्तु जो ग्रिहस्थ अज्यानी है वे न तो पितरों की पुजा करते हैं और न दिवपासना ही करते हैं उनका सारा समय अपना स्वार्थ सिद्ध करते हुए अपने परिवार को पालने और इंद्रियों के सुखो पभोग में ही व्यतित होता है वे यह नहीं जान पाते हैं कि श्रिहरी की पुजा किये बिना सुख प्राप्त हो ही नहीं सकता वे अपने अहंकार के वशिभूत होकर सभी कर्मों को अपने द्वारा ही संपून हुआ मानते हैं ऐसे लोग मित्यू के बाद चंद्रमंडल के मार्ग से होकर पित्रू लोग को जाते हैं और कुछ दिन वहां ठहर कर फिर संसार में जन्म लेने चले आते हैं तथा आपने कर्मों के फल भोगते हैं माते सूर्य जब उत्तरायन के शुक्ल पक्ष में होता है तब मिर्त्यू को प्राप्त व्यक्ति सूर्य मंडल से होकर बैकूंड में जाता है परन्तु जब सूर्य दक्षडायन के क्रिश्न पक्ष में होता है तब मिर्त्यू को प्राप्त व्यक्ति चंद्र मंडल की राह से देवो लोग को जाता है वहां का सुख कर्मा नुसार भोग कर वह व्यक्ति पुनह संसार में जन्म लेता है जो मनुष पाप कर्मों में लिपत रहते हैं वे 84 लाख योनियों में गिर कर रौरव नरक का दुख भोगते हैं माते जब तक मनुष इंद्रियों का सुख नहीं छोड़ता तब तक उसका शरीर अंगुठे के बराबर बना रहकर जीवन मिर्त्यू के चक्र में फसा हुआ घुमता रहता है परंतु जो व्यक्ति पून तथा निश्काम भक्ती भाव से श्री हरी की पूजा करता है और अपने सभी सांसारिक कार्यों को करते हुए अपने सभी कर्मों को श्री हरी को समर्पित करके जन्म से मिर्तिव तक का अपना समय व्यतीत करता है वह व्यक्ति सीधे देवयान से बैकूंठ लोक को जाता है मुक्ति प्राप्त करके वह सभी प्रकार के आवा गमन चक्र से छूट जाता है वह फिर कभी इस संसार में दुख भोगने के लिए नहीं आता इसे निरगुन भक्ति कहते हैं जो व्यक्ति श्रीहरी की राजसी भक्ति करते हैं वे कई जन्मों से मुक्ति पा जाते हैं वे पहले मिर्त्यु के उपरांत ब्रम्ह लोक में जाते हैं अवधी व्यतित हो जाने पर वे वहां से गिर कर किसी दुसरे जन्म में मुक्ति पाते हैं जो व्यक्ति अपने वन्न के अनुसार कर्म करते हुए दुशित कर्मों से दूर रहता है जो व्यक्ति श्रीहरी की पूजा वास्मरन प्रेम और भक्ति से करे और जो व्यक्ति श्रीहरी के चमतकार सभी जीमों में देखे तथा किसी से भी शत्रुता न करके प्रेम करें सभी को समदर्शी भाव से देखे वो हव्यक्ति श्रीहरी की कृपा से शिग्र मोक्षपद पराप्त करता है हे माते ग्रिहस्त, ब्रह्मचारी, योगी, वानप्रस्थी, सन्यासी, पती और भक्त सभी की प्रिती प्रभुचरणों में रहती है उनके मार्ग अलग-अलग होते हैं, फिर भी उनका लक्ष एक ही होता है वह लक्ष प्रभुचरीहरी के चरणों में नमन करना होता है लेकिन जिसके मन में परमात्मा के पती प्रेम नहीं है उसे यही मानना चाहिए कि उसके पाप उदय हुए है ऐसा व्यक्ति अम्रित रस को छोड़ कर समुद्र का खारा जल ही पीता है श्रीहरी के चरणों में जिसकी भक्ती है, प्रीती है, सेवा भाव है उसे संसार से विरक्ते ही समझना चाहिए संसार में रहते हुए भी वह अपना भला बुरा समझता है अतह माते मैंने यह सारा ग्यान आपको दे दिया है इसका पालन करने से जब आप इस संसार को छोड़ कर जाने लगेंगी तो आपको किसी बात का भी दुख नहीं होगा दुख सदेव नश्वर पदार्थों के प्रती मुह करने से उत्पन होता है इस ग्यान से आपको अवश्य ही मोक्ष प्राप्त होगा ए माते मेरा आपसे बस एक ही निवेदन है कि इस ग्यान को किसी दुष्ट, दुरविनीत, घमंडी, दुराचारी, अहंकारी और स्वार्थी तथा भोगी व्यक्ति को नहीं सुनाना ऐसे व्यक्ति श्रीहरी के भक्तों से द्वेश रखने वाले होते हैं किन्तु जो अत्यंत श्रद्धालू हैं, भक्ते हैं, विनई हैं, प्रेमी हैं, दुसरों के प्रती द्वेश या इर्श्या भाव नहीं डखते सभी प्राणियों से मैत्री भाव रखते हैं, गुरू की सेवा में तत्पर रहते हैं, शान्त चित हैं, विशे वासनाओं से अना सकते हैं, शुद्ध हिर्दे हैं, उन्हें यह ग्यान आप अवश्य दें जो मनुष्य श्री हरी में चित लगाकर, शद्धा पुरुवक उनके चरित्र का श्रवन या कथन करेगा, वह निश्चय ही श्री हरी के परमपद को प्राप्त होगा तेतिस्वा अध्याए मैत्रे जी ने कहा, विदूर जी, श्री कपिल भगवान के वचन सुनकर, देव हुटी के मोह का परदा हट वेया उन्होंने श्री कपिल जी को प्रणाम किया, और कहा, पुद्रे, मेरे पती महर्शी करदम जी ने कहा था, कि मेरी कोक से स्वयम भगवान श्री हरी का जन्म होगा आज तुम्हारे तारकिक वचनों को सुनकर, मुझे विश्वास हो गया है, कि मेरे पती ने सत्य ही कहा था तुम वास्तों में श्री हरी के ही अंशावतार हो, मैं तुम्हें बार बार नमन करती हूँ तुम ही इस स्रिष्टी के नियंता हो, ब्रह्मा जी का जन्म तुम्हारे ही नाभी कमल से हुआ था तुम ही पुन निश्क्रिया, सत्य स्वरूप, संपून जिवों के प्रभु तथा सहस्त्रों शक्तियों से संपन्न हो हे प्रभु, तुम्हारी यह कैसी लीला है कि जिनके उदर में प्रले काल आने पर सारी स्रिष्टी लीन हो जाती है उन्हें ही मैंने अपने गर्भ में नो माहतक धारन किया आप पापियों के दमन और अपने भक्तों तथा धर्म की रक्षा के लिए स्वेक्षा से ही देह धारन करते हो वारा अवतार की भाती आपने यह कपिला अवतार ग्यान की इक्षा रखने वालों को ग्यान का मार्ग दिखाने के लिए लिया है भगवन आपके नामों का श्रवन करने वाला चांडाल भी पुझनी हो जाता है फिर मनुष्य का तो कहना ही क्या है जो श्रेष्ट पुरुष आपके नाम का उचारन करते हैं उन्हें वेद, ज्ञान, तप, हवन, तिर्थाटन और सदाचार पालन आधी का ज्ञान स्वतन ही हो जाता है मैंने जान लिया है कि आप ही साक्षात परब्रंभ परंपुरुष है आपके वचनों से मिरे हिर्दे पर पड़े माया के आवरन हट गये हैं मैं आपको नमन करती हूँ विदूर जी, माता देव भुती के इस प्रकार कपिल भगवान के स्थुती करने पर मातरी वत्सल कपिल जी ने सहज मुस्कान के साथ कहा माते, मैं कोई भगवान नहीं हूँ मैं तो तुम्हारा पुत्र हूँ तुम्हारी कोख में रहकर जो ग्यान मैंने प्राप्त किया है उसे ही मैंने तुम्हारे सामने रख दिया है मुझे जो कुछ भी मिला है, तुमसे ही मिला है मुह तथा आज्यान के कारण तुम पिताश्री के मोह में पड़कर इसे भुला बैटी थी परन्तु अब तुम्हारा वह मोह अंधकार छट गया है अतह अब तुम इसके द्वारा शिर ही परंपद को प्राप्त करोगी ब्रह्मवादी सभी मूनिजन इस मर्म को जानते हैं पिताश्री भी जानते थें इसलिए ऐसे ब्रह्मवादी जन्म मिर्त्यु के चक्र में नहीं पड़ते किन्तु जो इससे अंजान बने रहते हैं वे जन्म मर्ण के चक्र में पड़कर अनेक दुखों को सहन करते रहते हैं मैद्रेजी ने कहा विदुर्जी इस प्रकार भगवान कपिल देव ने अपने श्रेष्ट ज्यान का उपदेश देकर अपनी ब्रह्म वादनी जननी देवहुती से अनुमती ली और वहां से पुर्वदिशा की ओर चले गए तब देवहुती भी सरस्वती नदी के तड़ पर योगा भ्यास करती हुई समाधिस्त हो गई उन्होंने ग्रिहस्त धर्म का त्याक कर दिया किन्तु पुत्र वियोग के कारण वे अवश्य व्याकुल रही पती पहले ही वन गमन कर गए थे अब पुत्र भी उन्हें छोड़ कर लोग कल्यान के लिए चला गया था परन्तु उन्होंने यह मोह भी त्याक दिया और समाधिस्त ही एक दिन भगवान श्रीहरी का चिंतन करते हुए शरीर भी त्याक दिया विदुर जी इस प्रकार देवहूती ने कपिल देवजी द्वारा बताये गए मार्ग से थोड़े समय में ही परमात्म स्वरूप श्रीहरी को प्राप्त कर लिया जिस इस्थान पर उन्हें सिध्धी प्राप्त हुई थी वह इस्थान त्रिलोकी में पवित्र सिध्ध पीठ के नाम से विख्यात हुआ हे निश्पाप विदुर जी आपके पुछने पर मैंने आपको भगवान कपिल और देवहूती का परम पवित्र चरीत्र सुनाया भगवान कपिल देवजी का यह मत अध्यात में योग का गूढ रहस्य है जो पुरुष इसका श्रवन और किर्टन करता है वह भगवान गरून ध्वज की भक्ति से युक्त होकर शिगर ही श्री हरी के चरण कमलों को प्राप्त कर लेता है श्री मैत्रे जी से ज्ञान का उपदेश पाकर और भगवान की लिलाओं को सुनकर विदुर जी का मन हर्शित हो उठा इस प्रकार 33 अध्याय के साथ श्रीमद भागवत का तृतिय इसकंध पूर्ण हुआ इस प्रकार 33 सकंध के साथ श्रीमद भागवत कथा का प्रथम भाग पूर्ण हुआ इसके आगे की कथा का श्रौन आप भागदो में करेंगे तो मिलते हैं आपसे भागदो में तब तक के लिए धन्यवाद जैश्री हरी आपसे छिए का तो में का श्रौन आपसे लिए